तो बच्चों आज हम लोग क्या पढ़ेंगे यहां पे उपर देखो तो सब लोग क्लास नाइन्थ न्सी एर्टी मैट्स एक्सरसाइज 2.1 लेकिन इस 2.1 को सुरू करने के पहले इसके पीछे की कहानी समझना जरूरी है जैसे इसे क्या बोलते हैं बहुपद पॉलिनॉमियल बोलते हैं तो इसका कंसेप्ट सीखना जरूरी है नहीं तो फिर ऐसे हम कुश्चन करवा देंगे तो तुम्हें इसे ताक्ते रजाओगे मूँ बनाके और फिर बात में कहोगे एक को समझ में नहीं आया सब फालत हुए वही से कर दिया मजा नहीं आया तो समझ में आये मजा भी आये इसलिए आप लोग पहले कंसेप्ट सीखो तो बच्चा लोग बहुपद की अगर बात करें तो तुम्हें ऐसे ऐसे मिल जाएंगे नए नभीले ऐसे तीन एक्स प्लस नाइन एक्स का स्क्वायर प्लस वन कहोगे यह तो हम कहीं देखे थे बच्चपन में देखे थे ना बच्चा ऐसे ऐसे मिल जाएंगे बिटा ऐसे ऐसे बड़ा तेड़ा मेड़ा मिल जाएंगे ऐसे मिल जाएंगे लेकिन इनके बारे में हम इनकी थो यह सब जानोगे तो थोड़ा सा तुम्हें मजा भी आएगा और तुम्हें समझ में भी आएगा चलो आओ जल्दी आओ फट आफट दिलीब सिंग ठीक है कमेंट आ रहा भाईया आ रहा बाबू आ रहा है चलिए पूजा कुमारी कुड इबनिंग अधिती गुपता पुस्पलता काजल कामा घानी जी यह सोधास ठीक है सब का कमेंट आ रहा है बेटा देखो तुम्हारा क्या नाम है मिश्टर निकुल तुमको निकॉल देंगे हम यह भी जान लो यह तो तुम चुपपढ़ लो चुपपढ़ लो चलो अचा एक बात बताओ क्या यह सभी है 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 मुझे लग रहा है लाइट कम है क्या कि अ कभई लाइट कम मैं इसके बारे में तो हम अभी कुछ नहीं कहेंगे बस इतना ही कहेंगे कि अभी आप देखते रहो बस और हां एक चीज और मैंने बोला बहुत देर से देखो यार बच्चे 100 प्लस हुए नहीं आप अगर सो से कम बच्चे हैं तो बिल्कुल मजा नहीं हरी जान लो सभी जितने भी साथी जुड़े हो ना आप तो बहुत ही प्यारे हो हमारा बात मानते हो तो आप जल्दी से अपने वर्ट्सअप ग्रूप में अपनी वर्ट्सअप स्टेटस में हर जगा इस लिंक को शेयर करके आजाओ ना बाब उजल्दी से एक मिनट में आधा मिनट लगेगा मानलो 80 90 बच्चे अगर तीन तीन बच्चे लेके आते हैं तो 270 बच्चे हो जाएंगे भी फटा फट तो कर दिये सभी भई देर ना करो ऐसे मज़ा नहीं आती हाँ जल्दी करो ऐसे सही नहीं है जान लो देखो थोड़ा मुझे लग रहा है जूम भी कर रहा है क्योंकि मैं हट जाता हूं न तो मुझे खोजने लगता है कहां गया कैमरा हमारा जो है अब बीज गड़ितिये अब ऐसे उल्टा लिख रहा है का देखो समझो है आप आप सभी जल्दी से पहले सेयर करके आओ नहीं तो ऐसे फिर मज़ा नहीं आ रही है जान लो मैं बार बार बोल रहा हूं जल्दी सेयर करके आओ तुरंत बीज गड़ितिये बेंजक अब बाई हिंदी ये गलत हो सकती है मुझे नहीं मालूम लेकिन इंगलिस सही रहाएगा ठीक है इसे बोलते हैं आलजेवरिक एक्सप्रेशन ठीक है बच्चा तो ये जो तीन मेहमान हैं इनका इतिहास जानना बहुत जरूरी है तब हम बहुपत सीख पाएंगे आसानी से समझ पाएंगे और जो इस कालास को शेर नहीं करें है ना बच्चा शेर कर दो नहीं तो जान लो अब सीधे सीधे बोल रहा था भी तक फटाफट हटा देंगे जो नहीं कर रहा जानival चल दी शेयर करके आओ दुरंता ऐसे मज़ा नहीं आ रही चलो देखो मैं सुरू करूं टाइम बेस्ट ना हो हमारी यह भरपूर कोशिस होती है कलास पहले से सीडियूल रहती है तुम लोग पहले से के शेयर कुछ नहीं कर देते CT नारायन सिंग बेटा तेज नारायन सिंग कमेंट आ रहा आपका जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें क्योंकि बिना सब्सक्राइब के कमेंट नहीं आता है ठीक है बच्चा ठीक है बाबू तो चैनल सब्सक्राइब कर लो तो आपका भी कमेंट आएग है अगर आपको यह आएगा तो concept इसे मानेंगे कि हाँ पूरा clear है चर्पद या variables means वो होता है यहां से समझो जैसे a b c d मतलब डाट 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 जेड तक कुछ समझ में आपको यानि ए से ले ह pacing करना के जड़ा के जितने भी लेटर आपको कहीं भी मिलेंगे वह चर्पद होते हैं जने बरीयबल कहा जाता है क्या जाता आप बारियबल कहा जाता है तो कुछ समझ में आया जैसे अगर मैं तुम से पूचा की P चर पत है कि नहीं है अगर मैं पूछा R क्या है वरियेबल है से तो आप कुछ समझ भाई है ह sincerity कुछ समझ में बाई है गंगा पाटिल आया समझ में अब आपसे एक सवाल यहां से पूछा जाए कि चरों की संख्या कितनी होती है नंबर आफ वरियेबल यानि टोटल नंबर आफ वरियेबल कितने हो सकते हैं तो भाया हो एवी सीडी में कितने अच्छा तो कुछ अईसे नालायक है जो कहेंगे चार अच्छा एबी सीडी अरे इडियाड एवी सीडी का मतलब केवाल डी तक नहीं एटू जीनना है 26 लेटर अच्छा ना कितने 26 ना रिया पटेल बहुत पीछे हो गई हो बहुत अच्छी बात है तुम अभी और पीछे हो जाओगी हां जब कलास नहीं देखोगी हर दिन तो का आम तो को खीच के पकड़ के लाएंगे का आगे पढ़ाया तो जा रहा हर दिन तो यह चीज आप समझ गए एसे लेकर के जड़ तक के सभी लेटर जितने भी हैं वो सभी क्या कहलाते हैं वरियेबल कहलाते हैं इसके बारे में आपका तो बात यहाँ पे क्लियर हो गई तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं समझो एसे जड़ तक के सभी अचर क्या कह लाते हैं वरियेबल कहलाते हैं बच्चा दूसरा आता है इकांस्टेंट यानि की अचर पत क्या होते हैं जितनी भी गिंति की संख्याय नहीं होते हैं जैसे one से लेकर के लेकिन जीरो से नहीं हाँ पर जीरो अगर आएगा कहीं तो कोई मतलब नहीं निकलेगा one two three four five dot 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 anant तक यह आप कह सकते हो कि वो संख्या है जिनको हम गिन सकते हैं वो सभी क्या कालाती है बच्चा समिक्षा कुमारी आरा समझ में पूजा आरा समझ में हर्स कुमार चिराग चिंटू मनोज कुछ बच्चों की सिखायात है कि मेरा नाम नहीं बोलते हैं वै इडियर तुम पहले कमेंट करो ताब बोले ना तुमारे मुह में तो दही जमी है हाथ में पता नहीं गोबर लियो क् अगर तुम नाम के पीछे पढ़ोगे तो नाम नहीं होगा यही तो एक मुसीबत है इनसान जो चाहता है ना उसके लिए कुछ करम करना पड़ता है करम नहीं करोगे तो नहीं होगा तो बच्चा यह है दाल यह है चावल दाल चावल एक में मिला के पकाओ तो क्या बनता है खिचड़ी बनता है ना डाल चावल दोनों एक में मिला के पकाओ तो क्या बनता है खिचड़ी तो इन दोनों को मिला के क्या बनता है खिचड़ी नहीं बनेगा यहां बीच गड़ती है बनेगा अलजेबरिक expression बनेगा है ठीक है क्या बनेगा यहाँ पर अलजेब्रिक expression बनेगा तो चलो कोई अलजेब्रिक expression आप लोग बताओ एक बार कोई पोचिस करके बताओ मैं देखता हूं और बताओ कोई भी एनिमन बना लोग क्या कोई ट्राइ करके देखो, अगर मेरी आवाज कमाएगी तो बता देना, टेंसन मतले न, आप एक भी पैसे का, तो बेटा बीज गड़िती ये बंजक क्या होता है, जब कोई एक चर और एक अचर मिला के बनाते हैं, जैसे माल लो मैंने एक चर ले लिया, X, और एक अचर ले लिया म खिचड़ी बन गई, नहीं, ये एक चर पद है, ये अचर पद है, ये क्या बन गया, एक बीज गड़िती है, बेंजक बन गया, अब इसमें एक वर्ड और तुम्हें मिलेगा आगे, वो क्या है गुडांक, गुडांक मीन्स कोफिसियंट, ठीक है, तो बट्टा गुडांक का होता बच्चा, गुडांक क्या होता है, जैसे तीन यक्स है ना, तो जो यक्स है ना, इसके साथ में जो गिंती लगी है, लटकी हुई है, वो क्या इसका गुडांक है, यानि हम बोलें, यक्स का गुडांक क्या है, एक्स का गुडांक क्या है, तो बेटा यक्स का गुड अंक क्या है बताओ 17 है यानि जो परियबल्स के साथ में नंबर लगा है वो क्या है उसका गुड़ांक है को समझ में आया लुलू हां सभी समझ पाए ना तो छापलो फटा-फट छापलो फटा-फट जल्दी से विल्कुल देर ना करो बहुत जल्दी लिखो इसको उसके कि चले आगे चलिए इतना लिखिए पहले लिख लो भाई लिख लो मैं सामने से हट जाता हूं कि चलिए आगे बढ़ते हैं इसको मिटाते हैं तो यहां से आप लोग कुछ समझ पाए कि नहीं बताओ अगर नहीं समझ में आया तो बिल्कुल आप टेंसन मत लेना बस मुझे बता देना कि यहां नहीं समझ में आया ठीक है लेकिन जो टाइम से आये हैं जो चच्चा नहीं है क्योंकि वो टाइम से जुड़ते नहीं है तो हम कुछ नहीं जानते उनके लिए कि सबको समझ में आया चलिए तो हम लोगों ने क्या पढ़ा वरियाबल कंस्टेंट और अलजेबरिक एक्सप्रेशन यह तीनों-चारों इन सब की पहचान कर लिया आप सभी गुड कुमारी कमेंट आ रहा तुम्हारा ठीक है चलो अच्छा है संकेत सुनिल कुमार गुपता राम राम भाही राम राम चलो तो बच्चा अब हम देखेंगे चर पदों का जोड़ना घटाना गुड़ा भाग यहां पे कुछ चीज़ें आपको समझना है और सीखना है जैसे मानलो कि मैंने लिखा तीन एक्स और इसमें मैंने लिख दिया साथ एक्स तो क्या जानते हो यह दोनों जुड जाएगा क क्योंकि आपको हम तैयार करें क्लास के लिए बोलो जुड जाएगा ना कि नहीं जुड़ेगा देखो इसके लिए कुछ चीज़ें यहां पे तुम्हें और भी सीखना होगा वह क्या सीखना है सजातिये पद सजातिये पद यानि लाइक टमस और एक होगा बिजातिये पद आज के इस जमाने के हिसाब से समझें तो सजातिये पद का मतलब होता जो अपनी जाती का लोग हो जोसे कोई ठाकूर है कोई ब्रहमड है कोई यहीर है कोई कुर्मी है समझ रहो तो वह अपने अपने विरादरी की बात होगी यहां पर समझ भा रहो कि नहीं सजातिये का मतलब यहीं हुआ बयवारी ग्रूप में अगर तुम्हें समझाए तब लेकिन अभी यहां पर तो यह सब बताओ यहां पर समझो सजातिये बद को इंगलिस में बच्चा लाइक टम्स बोलते हैं या लाइक ए लाइक इधर दिखेगा क्य मतलब यह होता बच्चा जैसे वे पद जो चर और घात दोनों को मतलब एक परकार से इक्वल करके चलें मतलब अगर हम सिधा सिधा अगर एक सब्द में बोलें इस कहानी को भीना गुमाए हुए तो जिन दो पदों के चर और उनकी घाते समान होती है वो सजातिये पद कहला इनकी घाते साथा आते है नियुक्त फीक हdessाञे जिन दो पदों की घाते और चर समान होते पदाता है कि कमेंट करके बता जल्दी से तो भाई किदने लोग है अशे जिनको सजाती ये पदाता है लाइट मुझे लग रहा बहुत ही मायकार हां मैं दिख पा रहा हूं कि नहीं कि देखो मैंने होल्ड किया एक-एक मिनट के लिए हमें लग रहा है सब कमेंट के साथ कमेंट कर रहें तभी ज्यादा कमेंट नहीं आ mandat तब है कर एक मिनिट पुझा भाई रुब्लकर यह सब गरियार है मनीं तो सब की Mara कैने तो बहुत ज्यादा काफी करते और तो निए धाना नोग मैं सब जो बच्चे कुछ जुगार लगाने आये हैं चेटिंग वेटिंग करने वो अपना करके निकल ले हैं क्योंकि उनको कुछ करना है नी लाइफ में तो समझो हां तो बच्चा हम बात कर रहे हैं सजातियवद क्या होता है जैसे यहां पर हम कुछ खिचडी माडल लिख रहे हैं इन में से तुम ढूड़ोगे जैसे तुम को मैंने बता है ना एक्जामपल सभी लोग जानते हो खिचडी तुम्हें दे दिया जा बनाके बोला जा इसमें दाल दाल निकालो तो तुम दाल दाल भी इनके निकाल लोगे ना अलग कर लोगे ना बस वैसे ही तुम्हें करना है देखो यहां से समझो जैसे मैंने लिख दिया तीन अक्स यहां पर मैंने लिख दिया पांच वाई का स्क्वाईर और यहां पर मैंने लिखा एक्स का स्क् 15 y का स्कॉएफ और यहां पर है यक्स और यक्स के बाद है एक यक्स योईर यह बता इसमें कुछ सजातिये यको तो आठ पार तो ही आठ पुम्हा भी और भी स्दाट्य बनें से क्या कुछ सजातिय पत हैं कि इसमें क्या कुछ सजातिय पता है यहाँ पर धाट्य यहां पर सजातिय पतह हैं बह inferior देखक्र01 सबसे पहले सदातीपद के लिए हम देखते हैं उनकी घात बराबरसुनी पहले उनके चर बराबर होने चाहिए मतलब जो चर उसमें वह की उसमें भी होना चाहिए хотя अबर आप अभी आपी मने बताया थाओ अभी की वो एक ही जाती के होने चाहिए जाती मतलब समझे रहो ना तुम मैंने भी एक्जांपल दिया था चलो तो बच्चा इसमें अगर हम तीन एक्स को ले लें तो क्या इनके जैसे सकल सूरत का और कौनों है हमें सोचो ढूणो है की नहीं आमन सिंग बेटा नहीं पता है तो सीफो तब आएगा ना पढ़ोगे तब आएगा ना कलास याद रखना साम को साथ से आठ डेली साम को साथ से आठ मैद और सुबह उठ जाना सो करके सुबह साथ से आठ वजए के बीच में साइन्स होगा तो टाइम तो नहीं बूलोगे ना सुबह भी साथ से आठ साम को भी साथ से आठ सुबह साइन्स साम को मैद इंगलिस का कलास जल्दी ही चलेगा बस हम आपके लिए नया टाइम बताएंगे थोड़ा फ़बेट करो तो बच्चा तीन यक्स है फिर पांच वाई स्कॉयर है फिर यक्स है देखो अभी मैं देख रहा हूँ इसमें क्या है तीन यक्स में यक्स है ठीक है इसकी घात की बात करें तो जिसके कुछ नहीं होता ना उसकी घात एक माना जाता है तो यह क्या है एक गात है इसमें तो चब यक्स हैं लेकिन गाट इसमें एक होनी चाहिए इसमें दो है इसलिए नहीं है इनको परकशन Express इसमें साथ में और णोट बगया दूंट कि सजयती नहीं इस चाहिए इसमें पाट बिकार दूंट कि इस में थो हैनी यक्सुब आइए कि बहुता है तो इसी घात क्या एक है। अब को गुरुंजी तीन नहीं है इसके गुढ़ांग से कोई मतलब नहीं है तो बच्चा इसका जो साथी है वो आप~~~~ 수도 दोनों की जोड़ी बन गई अपनी बस अब इनके साथ और कोई दूसरा बीच में नहीं आएगा अब तुम कहोंगे का दू लोग के जोड़ी बनाते हैं का नहीं इसमें पूरे में केवल दो ही पद इस तरह के थे इसलिए मैंने दो लिखा बाकी और होते तो वह भी इसी में लोगर तो ये तो हो गए दो एक जैसे सजाथिये प도 यह दोनों क्या हो गया एक जैसे सजातिये प Од क्यूंकि इनकी घाते भरबर है और इनका हो चर है वह आ क्वाइप कंड़ क송 में और लूएब पकडर है भाईया कोई है बिजय संकर पांडे सोनु यादो चिराग रुपेश राजा बाबु मनोच सिंग बेटा मनोच सिंग पढ़ लो काजल के पीछे ना पढ़ तुम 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 अच्छी बात है इतना देर से मैं देख रहा हूं तुम्हारे काजल लगने की जो है और जतने भी बच्चे अभी अभी जुड़े हैं भाईया इस सेसं को लाइक नढ़ रहे बाबु जल्दी करो यार वाई स्क्वायर मुझे लग रहा है इसका है साथी इसमें एक ना परदीब बिल्कुल ठीक है देखो बाई लीजेंड गेमिंग ने बताया है बहुत अच्छे हरसीड देखो यहां पर समझो पांच वाई का स्क्वायर इसमें सबसे पहले वाई का स्क्वायर खोजो कहीं इसमें तो है नहीं यह तो हो गया इसकी हो गई अब इससे कोई मतलब नहीं है इसकी भी हो गई है इससे भी कोई मतलब नहीं है इसमें देखो वाई है नहीं इसमें वाई ह वाई है लेकिन वाई का घात एक है अगर तुम देखो तो यह जो घात लगी थी इसमें दो यक्स पे लगी थी वाई की घात एक थी तो बच्चा हमें वाई की घात दो होनी चाहिए एक नहीं होनी चाहिए इसमें देखो वाई है नहीं इसमें है वाई का घात दो है 15 है तो को तो मैं चैप्टर पे चलूं खतम कर दूं तुम्हें भी पढ़ना ना पड़े और मुझे भी पढ़ाना ना पड़े अधित्य कुमार बेटा क्या लिख रहा तुम एक कैमे क्या लिख रहा है तो थोड़ा सांस लेने के लिए इस पर छोड़ दिया करो चलो देखें आगे बढ़े तो यह हो गया अगर आप यहां पर देख पा रहे हो तो भाईया यह इन सब की क्या हुआ जोड़ी बन गई जिन लिख में करें अगर तुम देखो दित्टिया और निकाल लो एक सकाइस काइसक्वायर जैसे Count को इसłem है तो तर एक सकाइसक्वायर कि जैसे अगर कोई बात करें तो यह सकाइसक्वायर तो इसे क्या हो गया सजातिवर इनको कोई और इस्ट्राइल में घहर्लो येलो ये लो चलो ये दोनों हो गए अब ये दोनों भी सजातिये हैं आपस में क्योंकि इसमें एक्स की घात दो है इसमें भी है इसमें वाई का एक है इसमें भी वाई का घात एक है तो ये सजातिये पता आप सभी लोग सीख गए ना कि सभी सीख गए ना कौन बत्तिमीजी कर रहा भाई कोई गड़बड कर रहा है का बताना अगर कोई करेगा गड़बड तो सब लोग एक साथ में कमेंट करना उसे एकदम से ब्लॉक कर देंगे हम बेटा या सराज सिंग पढ़ लो हाँ अमन सिंग ने महिमा सर फोन अमरे भाई का पढ़ रहे हैं हम तुमको बताने की कौन सी जरूरत है दादी तुम पढ़ो या ना पढ़ो कोई पढ़े कुछ लोग ऐसे होते हैं अपना बहुत अच्छा से परिचे देते हैं सर फोन मेरी दीदी का है पढ़ रहा हूं मैं अब य कर रही हो कि तुम्हारा भाईया पढ़ रहा है कोई पढ़ रहा है तुमका कमेंट कर रही है ऐसे तो को मतलब नहीं है चलो कि यह आप लोग इसमें लाइक एंड अनलाइक टम समझ गए सजातीय और बिजातीय पद समझ गए तो बच्चा अब मैं सोच रहा था कि आपका य जो है ना बेसिक है एक दम मतलब उस पर आधारी जिससे तुम्हें जब चैप्टर कराया जाया तो कोई समस्या नाए कोई नहीं आफ़त ना कि पकड़े इसलिए मैं इसको करवा रहा हूं हूं समझ रहा हूं है अब इसमें मैं थोड़ी सी और कुछ आपको आगे एक्स्प एदन नहीं जो ऄह Caitr bomb वालों में हमारे जहांती हो कि कि नाम कैसे कैसे होते हैं सीधे साथे बगवानके नाम पर आहां हुआं तो आगे बढ़े हैं क्या हो रहा था आगे ठीक है तो हम पढ़ रहे थे अब मुझे यह बताओ कि तीन एकस प्लस एकस प्लस दूई और प्लस एकस का स्कॉरर और प्लस तीन अगर इसको हल करों तो कितना आएगा देखो आज मैं एकसरसाइज नहीं शुरू करूंगा आज मैं सिर्फ आपको सिखाओंगा ठीक है बैटा रोहिस तुम बहुत ज्यादा आगे जा रहे हो तुम् मारा कमेंटर में देकंब राएं बहुत है चलो देखो आगे तो बच्चा इसको क्या करना है इसे हमें छोटा करना है हल बल करके जो भी हलू है तो आप इसमें देखो पकड़ो इनको तीन यक्स है और यह क्या है यक्स यह दोनों सजातिये नेवारी फ़का है इन दोनों कि आपस में क्या हो गी में हम नहीं समझ defensive यह दून कुछ गया पैसमेश जूड़ जाएंगे मतलब विम्मulsive आप यह इंप यहहां जबत संसा समझ हो जाएगी क्या है क्या है क्य Armenian यह समझ रहा他 तो पानी में नमक डाल के गुल जाता है न तो हमें re ripping भी खानाउन गर नमक ये तो आगल हो आज नहीं होता है या गोई क्यों कि उसमें पूल जाता है तो भी जैसे गुल में तो सजातिये पद होते हैं और आपस घुछा Vors में अगर पानी में चीनी फोलो तब लेकिन यहां पे क्या बोलेंगे यहां पे तुम्हें बाद में बात करूंगा पहले तूम बताओ तो अगर CINI पानी घोल ते नग motion जो पतुम्हें लेकिन अगर एक वाल्टी पानी में तुम एक मूठा या पांच किलो लाके गिट्टी डाल दिये उसी में पत्थर तो वह गलेगा नहीं न तो उस तरह यह पिजातिये पद होते हैं पानी और पत्थर की तरह होते हैं वह आपस में मिलते नहीं है उन्हें बीच में उचित दूरी बन कि यह दोनों का है यह चीनी और पानी इनको मिला करें रस बनेगा मतलब यह क्या हो जाएंगे दोनों जूड़ेंगे तीन और यह एक यहां पर एक चीज और चूट गया था बच्चा देखो जैसे यह तीन है और यह एक से न तो जुड़ता है तब इनका गुडांक गुड कितना है कोई बताए कितना है इसके आगे पीछे कुछ नहीं दिख रहा तो इसका गुड़ांग हमेशा वन माना जाता है और इसका गुड़ांग क्या है तीन है तो तीन में जोड़ोगे फाइनल में क्या होगा हैं तो इससारा से दोनों जुड़ेंगे बच्चा तो यह क्या हो जाएंग चार एक्स हां जो भी पन साथ में लगा रहेगा उसे लगाना नहीं भूलना आइसा लग जाएगा यह हो गया है सबको समझ में आया उसके बाद अब प्लस टू आप देखो यह दो क्या है एक अचरपद है ना इक होगे आपका क्या आंसर लेकिन अगर इसे सरल करना था कहीं आपको इस तरह से मिला था तो बच्चा इसे ऐसे छोड़ो जो कमजोर होते हैं सभी पार्ट में उन्हें मालूम है कि वह कितना पड़ें कोरोना बैच में बिना पड़े पास हो गए उनके बगवान ही मालिक है योगी बाबा तो मालो चले जाएंगे का दूशाल बाद तो क्या होगी मालूम नहीं बच्चों दिया अभी फिर आएंगी लाहबाद में बाद में तैयारी करने आएंगे तो दूख पावर पांच उनका मलूम है निकाह होगा तो क्या करेंगे इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि सिखात हूं जिससे थोड़ी सी बाद के लिए मुसीवत कम हो जाए हां चलो राज बर्मा बेटा तुम तो जाने वाले हो अब इसमें जब आंसर लिखते हैं फाइनल तो सबसे बड़ी घात पहले लिख देते हैं फिर उससे चोटी घात लिखते हैं फिर उससे चोटी यह अब तो फाइनल में आंसर हो गया अगर इसको सरल करना होता तो इस तरह से ठीक है सबको समझ में आया ना भाई 200 पार कर दो आप जल्दी बताओ 3x का square plus 9x और plus 1 और प्लस x का square और plus इसमें क्या अबच्चा yax क्या इनको आप सरल कर सकते हो जल्दी बोलो क्या इनको सरल कर सकते हो हां समिक्षा कुमारी भाई देखो तुम लोग गडबड कर रहे हो जान लो बार्चीत ना करो चलो इसको सरल कर सकता है कोई एनिवन इसमें से बता दे जल्दी से अगर कोई कर सकता है तो मनु राजपूत कितना आएगा अरे इमें तो बड़ा पानी है यार मैंने नीचे लिखा कितना आएगा जर बताओ सोचो और बताओ एनिवन सरोज बिजय संकर राजकुमार तिवारी ठीक है एनिवन और कोई भाई नीचे मैंने एक इक्वेशन दिया है इसे तुम्हें सिंप्लिफाई करना है थोड़ा से सरल करके इसे आसान भासा में परस्तुत करना है देखो बच्चा अगर तुम इसे अच्छे से नहीं पड़ोगे तो जब मैं चैप्टर कराऊंगा 2.1 तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा तो मैं त तुम सीखने वाले नहीं हो बेटा चलो तीन एक्स का स्कॉयर है यह जुड़ेगा ने इसमें क्योंकि यह 9 एक्स है यह सजाती है नहीं यह बेटा जुड़ेंगे इनके गुड़ांग केक है इनके 3 है तो मैं यहां पर हल करूंगा उपर फाइनल में 4x का स्कॉयर हो बेटा और सब्सक्राइब हो कोई जिरे एक्षा और पालेज में के आप देखो को यह अफा कोई आप यह ज़्यार कर दिया बच्चे बहुत अच्छे चलिए तो यह आपका क्या हो गया यह सरल भासा में मतलब इस परकार से कहें तो इसका सद्सेश परकार नहीं सब्सक्रा इसलब सिम्पलिफिकेशन कर दिया या फिर इसे हम हल कर दिये जहां तक यह हो सकता था यह तो फिलाहल अब तुम सीख गयो हो चोटा-मोटा अब बुड़ा की बात करते हैं देखो कोई जाना नहीं अगर गड़ित सीखना है तो जाना नहीं नहीं सीखना तो दुबारा आना यह भी बता रहे हैं यहां पर कोई तमासा तो दिखाते नहीं हो यहां पर सिर्फ पढ़ाया जाता है देखो समझो अगर मैं तुमसे बोलूँ अब कुछ लोग कह रहे होंगे तीन तीन कहें लिखरा बार-बार यह मेरी खोपड़ी में आके बिना मतलब कवेट गया जल निकल चलो पांच यक्स का गहाद दो और इसमें तीन और यह यक्स का गहाद पांच बच्चा अगर इनका दोनों का गुड़ा करा जाये तो क्या होगा जल्दी बताओ क्या होगा अगर इन दोनों का हम मल्टीपल करें तो क्या होगा चलो जल्दी बताओ देखो यह कलास उनके ल क्योंकि बहुत से बच्चे कमेंट नी कर पारे मएं देख रहा हूं क्योंकि वह चैनल सब्सक्राइब ने करे सब्सक्राइब फ्री होता है कोई पर में लागेगा तुन सब्सक्राइब करो आप भी कमेंट करो है जैसे पर देखो ऑन कर système दिब्या दावत कर रही हैं तरुसुना कर रहे हैं लालीमा पवन राज विसाल सिंग बेटा बहुत अच्छे अधिती गुपता देखो कुछ बच्चों ने इसके आंसर भी बताए हैं कुछ लोग तब इससे देख रहे हैं दात निकालके मारेंगे ना अंदर गुष जाएग कोसित तो करोगे नहीं एक को है एक अगर कोई कुछिन देया जायत्य तो तो भी चूंतर करो कम से कम तब बताएं भी सोचें भी कि यहां बताएं लेकिन तुम एक-को कोसित नहीं करोगे तो बताओ crystalline कि allowed निया पार कैसे अउसने कि हमिसे ने बताहे हूं चलो बेटा जब गुड़ा करते हैं तो गुड़ा करने में जो अचरपद होते हैं उनका अपस में गुड़ा कर लेते हैं तो इनका पांच में गुड़ा करेंगी 15 हो जाएगा यक्स का घाथ 2 और यक्स का घाथ 5 तो गुड़ा करने पर घाथे जूड़ जाती है तो फाइनल में ये 15 यक्स की घाथ साथ हो जाएगा कितना हो जायगा 15 Self wavingagain सबको समझ में आया को अच्छा एक बात बताओ इसमें यह किसको नहीं समझ में आया जिसको नहीं समझ में आया जल्दी से बोले नू कि क्या कोई ऐसा खिलाड़ी है जिसको नहींemen جा है कि कमलेश राम बेटा तुम पढ़ाई कर लो तो अच्छा है कौन किस राज्जे से जुड़ा है वो तुम बाद में इंक्वारी करना चलो हरीश कुमार कमेंट अभी कहां फास्ट जा रहा है अभी तो मैं पंद्रा सिकेंड का रोंक लगाया हूं अभी मैं रोंक हटा दूं देखो बाढ़ आ जाया कमेंट की कि सबको समझ में आ गया ना मुझे लग रहा है चलो बच्छा एक और बताओ एक और बताओ तुम यह कंसेप्ट सीख लो तुम्हारे काम का है चलो दो आई नीचे तेन एक्स अच्छा यही बता दो कितना आएगा फाइनल में बहुत ही छोटा सा सिंपल सा ही कोईसान है कित चांदनी मनुराजपूत इक्सपलोर अर्थ अमित सिंग बगवाना उज्वला चलो ठीक है बच्छा देखो समझो बहुत ही सिंपल है वेरी सिंपल सा है आप इसे कर सकते हो इसमें कोई मुसीबत की बात नहीं है बटा चलो ठीक है तो इसका अंसर जो मैं बता देता हूं त तो फाइनल में दो यक्स वाई आएगा लेकिन एक्चुली होता क्या है मैं अगर पूरा एक्स प्लेंग करूं तो यह एक्स का घाद 2 है ना बच्चा तो यक्स की घाद 2 अपान यक्स का मतलब यह होता है यहां से समझ लो साइड में यह तो अंसर आगया तुमारा इसका मत पूरा होगा तो फाइनल में दो यक्स का वाई अंसर हो जाएगा ठीक है समझ में आ रहा ना सबको ठीक है तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे पॉलिनियूमियल बहूपद क्यों यही तो चैप्टर है बहूपद आपको क्लियर दिख तो रहा है बहूपद क्या होता है इसकी परिभासा हम आपको दो तरह से देंगे पहली डिफनीशन अगर आप यहाँ पर देखो बच्चा तो पहली इटीजा चैन आफ टर्म्स अब कहोगे इंगलीस तो मुझे नहीं समझ में आ रही है बता रहा हूं इटीजा चैन आफ टर्म्स यह केवल एक लाइन की परिभासा है लेकिन इससे आप लोग नहीं समझे होंगे हिंदी वाले को तो कुछ पल्ले ने पढ़ा होगा इका लिख दिया इटीजा चैन आफ टर्म्स मैं हिंदी में बता रहा हूं आप टेंसन मतलो हिंदी में पूरा विस्तार से जैसे तुम चा और उनके घातांक के जोड़ घटाना गुड़ा इवं भाग की किरिया वाले बीजगणितिये बेंजक यानि अलजेबरिक एक्सप्रेशन को बहुपद गहते हैं कुछ दिमाग में गुसा फिर से सुनो शर अचर एवं चरों के गुड़ांक घातांक के जोड़ घटाना गुड़ा भाग वाली किरिया और आगे क्या वाले बीजगणितिये बेंजक को पहुपद कहते हैं जैसे देखो यहां पर एक एक एक्जामपल देखो अगर मैंने ल सकार्ट मैं प्लस 9 Ybq यह एक बहुपद है यह तो गुरुच 2 एक दुधाद समीकरण भी है तहां वह भी है यह न sachनल समीकरण भी लेकिन पहले पहले बहुपद समीकरणबा अधाध में दैसे हम लोग पहले इंसान है और उसके बाद einige या कुछ समझ में आ रहा है काजल जी गुड इबनिंग हरसीद गुड इबनिंग बच्चा गुड इबनिंग विसाल कुमार परजापती सूरत सरोज तो अगर आप चाहो तो यह definition लिख लो अगर सच्चे दिल से पढ़ोगे तो पूरी guarantee लेते हैं तीन लाख बच्चों का विस्वास है टॉप करोगे mathematics में लेकिन इमानदारी से पढ़ोगे जो हम पढ़ा रहे हैं इसको पढ़ोगे नोट्स बनाओगे कापी में लिखो गए तब ऐसे नहीं कि आके कलास देख लिए थोड़ा देर थोड़ा देर फलाने कमेडी देख लिए निकल लिए तो ऐसे नहीं होने वाला है जब कलास शुरू हो तब जुड़ो जब खतम हो तब कलास छोड़ो जितना पॉइंट लिखवाए उसको नोट करो कापी में एक एक बात सुनो समझो दिल दिमाग सब इधर रखो तब है आएगा चलो देखो समझो तो यह हो गया बहुपद आप समझ गए यानि कि कोई भी चर अचर चर अचर मैं कल बहुत अच्छे से बताया हूं बच्चा चर को वरियेबल बोलते हैं अचर को कांस्टेंट बोलते हैं इनका जो सलूसन होता एक परकार से इनकी जुक्रिया होती चाहे वह जोड़ घटाना की हो या गुड़ा भाग की हो तो इस तरह से जो एक अल है ललित कुमार समझ में आ रहा है अधिती गुपता बहुत अच्छे बेरी गुड़ एन एक्सप्रेशन आप मोर देन टू एलजेबिक टर्म्स इच काल पॉलिनॉमियल बिलकुल करेक्ट तो सीबसी वाले जो बच्चें वो तो सब समझ गये होंगे इसलिए हम दोनों लें ने क्सक्राइब तो कार के कुल पलस होता नहीं पॉत ऐसे भी हो सकता बचा थिन एक्स वाई है ये भी क्या전에 और है लो कोहीं बता ये हैं है कि ये बहुन है यह भोपद है ये नहीं मनो जादो टेली गराम पर साइंस की पीडियाप नहीं आया बेटा पीडियाप अभी तुरंते नहीं आएगा पहले कुछ पढ़ाया जाएगा तब आएगा जब एक चैप्टर खतम हो जाएगा साइंस का तब पीडियाप आएगा यह नहीं कि आज दूपॉइंट लिखवाय तो इसे एक प्रकार से रहाएखिक बहुपद बोल सकते हो आप लोग ठीक है क्या बोल सकते हो रैखिक बहुपद बोल सकते हो अगर बात करें हम इसमें कई से बहुपत तो बोली नहीं सकते हो क्योंकि इसमें दो से अधिक अगर पद है मतलब मोर दें तीन से अधिक अता बहुपत होता है तो यह एक पद है इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं जो टम्स होता है पद इसके दो भाग होते हैं एक आप आपका चर वाला पार्ट होता है कि एक चर वाला होता है तो बत्चा अगर चर वाले पद की बात करें तो यह बैरियेबल पार्ट क्या है बार spikes को और यह reference क्या यह reference रे घांश्टेंट कि हिंदी वाले इसको लेख लें पज células के यह चरपत है चर्मतलब यह चा और राचर को समझ रहो न यह चीज होता है आप सभी समझो यहां पर बच्चा देखो सभी ध्यान से पढ़ो बाकिक दूसरा काम ना करो तो अब हम आगे बात करते हैं जो मतलब की बात है वह यह आप लोग समझ गए यह भी बताना जरूरी था कोई भी पद में दो पार्ट होता है एक कंस्टेंट पार्ट होता है अब चलो इसके आगे इसमें ब ceremonial यह है एक परकार से बात करें लोग के बारे में बात करना है घक ते जो चोटे भाई-वैन हैं कवह कहँ हो कि आख़़ आप लुक रहे क्या है क्या हो था हच भीडियो रूंक रहे क्या है क्या कि अब SPD条να अगे समझते अब आप लोग sự हेडिंग लिखो नहीं हेडिंग लिखो जो बना रहे हैं उसको बनाओ तीन आपको कालम बनाने है ऐसे वहां पर आपको समझना है देखो बच्छा जो लिखवा रहे हैं इसका नोट से जरूर बनाओ अब मैथमेटिक्स की पीडियाप नहीं देंगे बेटा याद रखना क्योंकि गड़ी तु हाँ चलो बनाओ ऐसे बनाओ कि ऐसे बनाओ सभी बच्चे कि तना बनाओ गें तीन चार लाइन बनाओगे ठीक हैं बच्च्चा देखो दूए इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता एक पद देखो अब मतलब समझो मैं आपको क्या सिखाने वाला हूं बहुपद की पूर्ब पीडियों के बारे में बात कर रहें जैसे हम लोग हैं तो हम लोग की पूर्बज के बारे में कोई बात करें अगर हमारे पूर्बज के बा बारे में चर्चा करते हैं तो बहुपद के पहले क्या होता है मॉनोमियल जिसे बोलते हैं एक वद ग्वद जो अभी मैंने आपको लिख के दिखाया था वैसे ही कुछ होगा जैसे मालों नौ वाई लिख दिया यह क्या है एक पद है ठीक है बच्चा अगला लिखो बायो नो इसका मतलब होता है बच्चा दूइपद यह वर्ड याद रखना अगर आप सीबसी वाले हो या यूपी वाले हो भाईया कौनों भी बोर्ड है हिंदी मीडियम हो एंग्लिस मीडियम हिंदी-ंग्लिस आपको दोनों वर्ड आने चाहिए अगर आगे चलके आपका प्लान आई दो मजा नहीं आएगी कि गनेज बर्मा बेटा और देर में आओ हैं टाइम पर आओगे तब समझ में आएगा ठीक है आगे लिखो ट्रेनोमियल ट्रेनोमियल मीज तिरपद देखो अगर शिस्टम से पढ़ोगे तब आएगा पूरा टाइम पढ़ोगे तब लिखो ट्रिन मतलब तिरपद अब मैं ते टाइटल लिखवा दे रहा हूं देखो बच्चा दूइपद का मतलब जैसे मनलो 7y प्लस 1 यह दूइपद हो गया अब दूइपद हो जाए जैसे तिरपद मानलो 9x का स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस वन यह तिर पद हो गया अगला आता है आपका जिसके बारे में हम सारी कहानी कर रहे हैं पॉलिनॉमियल यह बहुपद यह क्या बच्चा यह बहुपद है यह तीन से अधिक पद बच्चा एक पद अगर होगा तो बाइनोमियल बोलेंगे तीन पद होगा तो उसे क्या बोलेंगे बहुपद बोलेंगे सब्कों समझ में है ना यह साइधी बनालो यह बनालो तुम्हारे बहुत काम हो सकता है काम आपके परिप्रामें बच्चा ऐसे कम पूछ लिया जाए उगा नंबर में हाँ ऐसे दिया जाए एक ठीभि पूंस लिया जाए दिया कि इसमें देखो एक बीच में चिन्द लगा एक पदिये है एक पदिये दूरी पद कि सचीन रावत थोड़ा सा लेट हो गया बहुत अच्छी बात है अब टाउल लेट हो जाओ तुम हम तो सोचते हैं कि तुम और लेट में आओ ना समझ में आए तो दूबारा हमना बताएं अधिति गुप्ता समिक्षा प्रिया सर्मा बाल कृष्णा दूबे सबको समझ में आ रहा है न तो भाई आप लोग इस सेशन को लाइक करो बाबु ऐसे मज़ा नहीं आ रही ठीक है बिल्कुल मज़ा नहीं आ रही अगला कंसेप आपको सिखाने चल रहे सभी जल्दी से सेशन को लाइक करो और अपने दोस्तों में एक बार सेयर करके आओ जो सेयर नहीं कर रहे हैं यह आपके वी जिम्मेदारी होती देखो पूरा दिल से मैं पढ़ा रहा हूं और वो भी बिल्कुल फ्री पढ़ा रहा हूं मैं टाइम कर रहे हूं आपके लिए अलग से अप्लिकेशन की एक कलास बंद करके मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो आप लोग कलास को सेयर करो जल्दी से तुरंट सभी साथी सेयर करके आजाओ और फिर हम आगे बढ़ते हैं अन्स यादो धोनी गुपता ठीक है इसको मिटाता हूं इ इसक्रीन साथ लेलो जल्दी से इसक्रीन साथ लेलो मैं हट गया हूं चलो मैं बोलता हूं तो इसका मतलब यह थोड़ी कि मैं पांच दिन रुका रहूंगा तुम इसक्रीन साथ लेते रहोगे हैं ऐसा तो नहीं होने वाला ना अच्छा तो अब आप लोग टाइटल डालो बहुपद की घात क्योंकि अभी घात के बारे में हम अध्यन करेंगे बहुपद की घात चलो हेडिंग डालो बहुपद की घात लिखो कौन है ये डंडा करा है यार एकदम इस सब मारें परिसान कीके रख दीए सही बता रहा हूं निकुल कुमार अब्बु कुमर ठीक है बच्च पड़ाई कर लो पड़ाई कर लो लिखो बहुपद की घात टाइटल डालो आप जानते हो किसी भी बहुपद की अगर एक घात होती है दिखतां तो उसे क्या बोलते हैं कोई जानता है तो बताए एक घात वाले बहुपद की घात लिखो बच्चा डिगरी आफ डिगरी आफ पलिनॉमियल डिगरी आफ पलिनॉमियल बहिया ये कौन सी डिगरी की बात हो रहे है जरा ध्यान से समझना संकेत कुमार आरहा कुछ समझने बच्चा आकास यादो नहीं नहीं वो नहीं है मोनोमोनियल जो काका बोल रहे है वो सब नहीं वो सब हो गया उसकी काम कतम हो गई नहीं मोनोमियल नहीं वो तो एक पद है उसकी बात अलग है यहां घात की बात हो रही है गहात की बात हो रही बेटा देखो उसे लीनियर पॉलिनॉमियल बोलेंगे ठीक है बहुपद की गहात में लिखो इसमें भी आप लोग बनाओ ऐसे जैसे अभी मैंने बनाया था वैसे चलो कालम बनाओ ऐसे बनाओ यह मारकर मुझे लग रहा है बहुत जादा नहीं चलेगा थोड़ा हलका चल रहा होगा ना कि चल रहा है दिख रहा है ना बच्चा देखो बहुपद की घात है अब यहां पर हमें तीन परकार का बहुपद आपको दिखाना है तीन परकार का बहुपद देखो समझो फिल हाल तो भी मैं तीन ही दिखाऊंगा आप लिखो अगर मालो यहां पर बी वाई है और प्लस सी है तो यहां पर चर की अधिकतम घात क्या है बही कोई बताए ऐसे बना लो चाहें चर की अधिकतम घात चर की अधिकतम घात क्या है एक है तो भाईया अगर चर की अधिकतम घात होती है एक तो बच्चा इसको बोलते हैं रैखिक बहुपद क्या बोलते हैं रैखिक बहुपद मतलब समझो वह एक पद बहुपद दुईपद बहुपद अलग है बच्चा हो दुईपद बहुप बहुपद को भी रेखिक बहुपद बोलते हैं जैसे सेबन वाई प्लस वन है ना इसमें जो चर पद है उसकी अधिक्तम घात एक है अगर हम पिछला जो अभी पढ़ाए उसके अकार्डिंग देखेंगे तो यह दूई यह दूईपद है यहां लेकिन बहुपद वर्ड नहीं आएगा यह दूईपद है अगर किस टाइब का यह बहुपद है आप ऐसे बोलोगे तो यह रेखिक बहुपद है समझ रहे हो ना लेकिन पद इसमें दो हैं घात एक है घात अधिकता में एक है क्योंकि वाई पे कोई घात नहीं तो एक मानी जाती है किसी भी चर्पे अगर कोई घात नहीं होती तो एक मानी जाती है तो बच्चा यहां पर जो घात है यहां पर अगर तुम देखो वाई प क्या है बी और सी कंस्टेंट है बच्चा बी और सी क्या है basta 1967 पीजिटगा पे 1 आगे देखो आगे देखो एसक्वाई स्कुरेर क्लिए वाई स्कुरेर प्लस प्लस गवाई तकval डेम अभी स्में देखो इसमें वाई की अधिकतम ना यहाँ पर लिखो चरकी अधिक्तम घाथ कि दो लिखो लो फटा-फट लिखो चरकी अधिक्तम घाथ 2 देखो अगर अच्छे से सम्झों कि बच्चा तो समझ में आएगा प्राजेश कुमारी बोल रहे हैं इक्सरसाइज बताओ तुम तो यहां से निकल लो तुरंद निक चलो यहां से इनको exercise करवादो question चाप लें बस यह इनको समझने से कोई मतलब नहीं कि दुई घाद बहुपद कि जिनकी चर की अधिक्तम घाद दो होगी वो क्या होगा दुई घाद बहुपद होगा एक और लिखो ay cube plus by square plus यहां पर कुछ भी मानलो e मानलो इसमें लिखो चर की अधिक्तम घाद चर की अधिक्तम घाद तीन तो भाईया इनको क्या बोलते हैं तिर घाद बहुपद क्या बोलते हैं तिर घाद बहुपद परिक्षा में आएगा ना तो मुँ बनाया रहे ना exercise करके बैठे रहो exercise करके बैठे रहो कुछ नहीं होने वाला है कांसेप्ट सीखो सब कुछ सीख जाओ तो exercise तुम खुद ही कर लोगे अभी देखना ना कर लेना तो बताना खतम हो गया जैसे exercise करवाएंगे न तुमको इतना तैयार कर देंगे कि तुम्हें कुछ नहीं बताना पड़ेगा सब कर लोगे लेकिन अगर वही तुम्हें कांसे पड़ने नहीं मतलब है इनको बस यही मालूम चले कि समीक्षा कहां से है बस इनका कल्याण हो जाए यह इतने में ही इनका मतलब सब कुछ पूरा है चलो अंसिका बर्मा अधी बर्मा जी बिल्कुल कमेंट आरा आपका चलो हो गया इस्क्रिंसाट ले लिए अब हम चलेंग जब तुम इसे कांसेप्ट को सीखे होगे नहीं तो फिर वहां भी मुव बनाओगे तो हम कुछ करने वाले हैं नहीं हां चलो विटाएं इसे भाई इमारे जो टेक्निकल टीम के सदस्त हैं जो फालतू की बातचीत करने इन्हें बलाक करो अब इन्हें बिल्कुल छूट नहीं देना है तुरंद फटा-फट सबको बलाक करो हम बोल रहे हैं जो भी फालतू की बातचीत करें उन्हें बलाक करो पांची लोग देखें ना दोसों लोग देखें लेकिन पढ़ने वाले बच्चे देखें हां आलतु को बात चीत नहीं चलो अब exercise 2.1 खोलो exercise खोलो फटाफट देना करो चलो exercise open करो फटाफट मनु राजपूत परदीब धकड रमेश पालिवार बेटा इंगलीज भी चलेगा इंतजार करो कि सीवम कुमार जब चैप्टर खतम होगा तब नोट्स आएगा मैथ वाला नोट्स नहीं आएगा मैथ वाला तुम्हें यहीं पढ़ना पड़ेगा हां मन्टू मन्टू एक्सरसाइज प्याजाओ एक्सरसाइज 2.1 कुईस्ट नमबर फाइस्ट पहले मुझे मारकर में स्याही भर लेने दो जिससे खुब मस्त चले यह ठीक है आप लोग देखो कलास को लाइक नहीं कर रहो मजा नहीं आरी जान लो हम बंद कर देंगे बस मैं खोपड़ी जहां संकीन तहां में बंद किया बोला हूँ एक बार की भईया कलास को लाइक कर दो बाबु लाइक कर दो लेकिन बाबु का है सुने इनका का जाता है सबी जितने भी बच्चे जुड़े हैं कलास को तुरंद लाइक करें बहुत जल्दी करें देर ना करें आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं और अगर आप जिम्मेदारी निभाएंगे तो हम आपको डेली पढ़ाएंगे फ्री में बिल्कुल यूटूब पे लेकिन आप कलास को रोज अपनी वाट्साप स्टेटस में लगाओगे मैं अभी चेक करूंगा कौन-कौन लगाया है आज मैं खुद देखूंगा कोई दू कौन ना करना मेरे पास हां चलो तो बच्चा चैप्टर की बात करें 2.1 सभी बुक खोल लो पहले फटाफट एक मिनट पहले आप लोग सेयर करके आओ तब बात करेंगे हम चलो जल्दी जाओ सेयर करके आओ सभी सभी जाओ तुरंद सेयर करके आओ पहले कलास को तब आप कुछ करेंगे तुरंद करो फटाफटेर ना करो यह से मज़ा नहीं आ रहे हैं देखो बस आदा मिनट लगेगा अब सेयर की बटन पे किलिक करो ले जाके अपने टेली गराम पे वाटसाप पे फेस्बूक पे जह अब तुमारे दोस्तों लोग जाता हूं वहां पे लिक दो कि जिनको भी मैद सीखना है ना इंथ में पढ़ना है आजाओ अब इतने तो करना है कि अभी मेरे बोलने के बाद 30 लोगों ने राइक किया है तीस लोगों ने कि अभी पागेल का नंबर है लेलो सब लोग लेना हो तो लेलो बहुत परिसान नहीं है इनका नंबर लेलो सब लोग भाई हो गए कर दिया आप लोग तो चलो बच्चो फिर टाइम ना बिताते हुए आगे देखते हैं यह बताओ कौन-कौन किताब लिया है बेटा यह बताओ किताब लिये हो एं-C-R-T वाली तो बच्चा अगर किताब लिये हो तो पहला कुश्चन देखो कहरा है कि निम्लिकित बेंजकों में कौन-कौन एक चर में वहुपद है और कौन-कौन नहीं है कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए एक बार फिर से सुनो exercise 2.1 क्लास 9 की NCRT mathematics का सलूशन है कुश्चन कहरा है कि निम्लिकित बेंजकों में से कौन-कौन एक चर रासी में रैखिक समीकरण है नहीं स्वारी एक चर रासी में बहुपद है कौन-कौन नहीं है ये भी बताना है और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है समझो आरती पाल आरा कुछ समझ में स्याम सुन्दर देखो बच्चा पहला है पहला 4x का स्क्वायर माइनस का 3x प्लस का सेबन क्या ये एक चर रासी में बहुपद है पहले तो मुझे तुम सबही ये बताओ इसमें कौन सी चर रासी है जल्दी कमेंड करो एक सूर में इस समीकरण में या इस बहुपद में चर रासी कौन सी है? सबको दिख रहा ना बच्चा ओललू तुमी से पूछ रहा हूँ इसमें कौन सी चर रहा सी है कमलेश मेवाडा सिवम मौम्मद हाफीज एक चर में बहुपद है अच्छा मनोज यादो ने बहुत सही बताया है बेरी गुड तीन चर है बहुत नलायक होया तुम तो एकदम पागला हो सही में रंजु देवी तुम मत आओ आज अभी अच्छा है इसमें जो चर रासी है बेटा वो यक्स है क्या है यक्स है अगर पद की बात करें तो तीन पद है चर वरियबल यक्स है ठीक है क्योश्चन में कह रहा है कि बिंजकों में से कौन एक चर रासी में बहुपद है और कौन नहीं है एक चर रासी में बहुपद कौन नहीं है इसका मतलब यह है कि जैसे यह फोर एक्स का स्कॉयर होता माइनस यह तीन वाई प्लस यह सेवन होता तो ये नहीं था क्यों नहीं था? क्योंकि इसमें यक्स भी है वाई भी है इसमें दो चर्रासी है क्या है भाईया? इसमें दो चर्रासी है बाबू यक्स भी है वाई भी है इसलिए ये एक चर्रासी में बहुपद नहीं था लेकिन इसमें यक्स है यहां भी एक्सय है इसलिए क्या है ये एक क्षरासी में भुअपद है कि मैं कि समझ गए ना बस इतना ही लिखना और कुछ नहीं लिखना इसमें आगे लिखेस्व बधा से लिए गए बासुम में ऐसी एक चर्रासी वाला नहीं रहा जाता ये रिसप सिंग आरा समझ में दसरत कुमार क्या बोल रहा भई चलो तो ये हो गया आपका अगला इसमें दूसरा वाला देखो बच्चा दूसरा वाला कह रहा क्या ये एक चर्रासी में रहखिक समझ करण है वाई स्क्वायर प्लस अंडरूट दो बताओ क्या ये बहुपद है एक चर्रासी में बहुपद है या नहीं है देखो बच्चा इसमें एक चर रासी जो है वो क्या है चर क्या है इसमें वाई है और एक के चर है वाई ही तो है बाकी और तो कुछ है नहीं इसमें इसलिए क्या है यह एक चर रासी में रैखिक बहुपद है स्वारी रैखिक बहुपद नहीं है रैखिक का कामी नहीं इसमें जो पूछा है तुम्हें सिर्फ इतना ही लिखना है एक चर्रासी में बहुपद है बस तीसरा देखो बच्चा तीसरा कह रहा है थ्री इंटू अंडर रूट टी और प्लस टी इंटू अंडर रूट दो अच्छा एक बाद बताओ इसमें सभी यह बहुपद है या नहीं है मतलब एक चर रासी वाला बहुपद है या नहीं है कोई बताया निमन क्या ये एक चर रासी वाला बहुपद है कि नहीं है भाईया बताओ नहीं है बच्चा देखो इसमें अंडर रूट टी का तो वर्गमूल निकलेगा नहीं कि कोई वर्गमूल निकल के कोई पुरुड संख्या आ जाए इसमें ना तो दो कावर्गमूल निकलेगा तो यह नहीं होगा क् 이쪽 थिक है समझत रह रह cidade क्योंकि इसमें नहुंकि पर कशिक परकार से अगर देखो यह अपर तो फोरथ करकार था नहीं नहीं है इसमें है इसमें देखो जो चर था वो स्वतंत ता उसमें कोई लफड़ा नहीं लगा था पीछे तो यह नहीं होगा यहां इसमें लिखो के नहीं यह एक चर रासी वाला पाउपद नहीं है जुझे है चॉथा जब्चा का कहह रहा ही यह वाइप लस टू अपान वाई देखो भाईया इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो वाई प्लस टू वाई का पावर माइनस वन लिख सकते हो कि नहीं पहले तो यह बताओ सभी आयोस जी ऐसे लिख सकते हो ना बच्चा ये भी क्या है एक चर रासी वाला बहुपद नहीं है क्योंकि इसकी घाद जो है वो पूर्व संख्या नहीं है क्योंकि इसकी घाद क्या है पूर्व संख्या नहीं है घाद पूर्व स समझे सिंग तो तुम पढ़ लो नीज भाग कर।י हम Аप देंगे अन। शों यह हो गया समझगे ना। तो इसमें और भी पार्ट है पाच 700 देखो कि इसमें एक और है आप लोगों में都 कोई इना बताएगा समें नहीं है 5 नमबर पार्ट बहुपद है या नहीं है देखो बच्चा जो 5 वाला है वो कह रहा है कि X का पावर 10 प्लस Y का पावर 3 प्लस T का पावर 50 यह बड़ा खतरनाक है बड़ा अजीव टाइब का यहां पर समझो यह कैसे है देखो यहां पर यहां पर समझो 5 वाला यक्स का पावर 10 प्लस Y का पावर 3 प्लस T का पावर 50 कह रहा कि क्या यह एक चर्रासी में बहुपद है एक चर्रासी में बहुपद है तो बच्चा यह बहुपद तो है लेकिन एक चर्रासी में बहुपद नहीं है यह तीन चर्रासी वाला बहुपद है तो कुश्चन में क्या कह रहा था निमनलिखित बेंजकों में कौन-कौन एक चर्रासी में बहुपद है और कौन-कौन एक चर्रासी में बहुपद नहीं है कारण के साथ अपने उत्तर जीए तो यह लिखो यह एक चर्रासी में बहुपद नई है क्योंकि इसमें तीन चर्रासी या एक्स कामा वाई कामा टी सामिल है यह तो समझ गये ना सभी को समझ में आ रहा है ना बच्चा संकेत दोनी गुपता प्रिया सर्मा अधिते दुबंसी ठीक है बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड बेरी गुड अगर मैं पढ़ा दूं इन सब को पूरा कंपलीट कर दूं आप लोग क्लास को सेर करके आओ तो मैं अगला कोईश्टन भी पढ़ा दूं पूरे एक गंटे पढ़ा दूं अगर बच्चे हंड्रेट की प्लस हैं तब मैं आधा गंटा पढ़ाई दिया उतना देर हो गया आप लोग जल्दी से 200 प्लस करो फटा फट मैं एक्सरसाइज खतम कर देता हूं आज चलो देखो जल्दी जल्दी पढ़ लो रिवाइज कर लो खतम कर लो किताब जो तीन महीन हम सब सभी साथी जल्दी सेयर करके आओ कुईश्टन नंबर दूसरा हम लिखते हैं आपे भाई देखो जितने जादा लोग देखेंगे हमारा भी उद्देश से पूरा होगा और हम बीख भूना करो जैसे आया करो तुरंन सेयर किया करो और नए बच्चे सब्सक्राइब समझ रहु है नवच्चा तो जितने भी नएто साथ ही है सबस्क्राइब करें दूसरा देख करो करें और जो सब्सक्राइब नहीं करें वह receptors रहा होगा तक यह नहीं सबस्क्राइब कर रहा है उसका पर That's a क्यों भाई रुका हुआ है का रुख गया ना भाई रुखा हुआ है का वीडियो रुखा है थोड़ा सा इंतिजार करो कि यह फ्रीज कर रहा है मुझे लग रहा है ना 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 पच्चों हमारी वाद सुन पा रहे हो आप लोग देखो थोड़ा सा रुख जाओ भाई पता नहीं इसमें कौन सी आफ़ाथ आ गई यह तो गुस्सा लग रही इसको देख करके अगर मैं बंद कर दूँ तो फिर से इस पर सुरू हो जाएगा कि नहीं हो बंद करता हूं देखो कोई जाना नहीं अभी इसी चलेगा फिर से चलेगा जाना चलो बच्चा फिर से आगे हम हां आगे ना कि नहीं चलो ठिक कोई दिक्कत नहीं है आप देखो तुम तुम नीचे का जो नंबर था न वह भी बदल गया कलर दीला चल रहा था अलग चलने लगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अभीने दूबे बच्चा पढ़ाई कर लो और कुछ मत देखो हां को गया चल रहा है ईफल डोल रहा हूं मैंना चलो हाथ पैर ह पैर हील रहा मेरा क्विश्टन नमबर दूसरा लिखो भाई या डिस्टर्ब वह जाता बीच बीच में करा कि निमनलिखित में से परतेक में x2 का गुडांक लिखिये परतेक में से x2 का गुडांक लिखिये तो लिखो टू पलस x2 पलस x2 पलस x2 पलस yaks ये बच्चा question number second का पहिला पार्ट है इसमें यक्स का गुडांक कोई बताएगा कोई बताएगा कोई बताएगा इसमें यक्स का गुडांक कितना आएगा कह रहा है कि निमलिखित में से परतेक में यक्स स्कॉायर का गुडांक गयाद करना बच्चा गुडांक मैंने कल बहुत अच्छे से समझाया है ग कोफी सी एंड बोलते हैं ऐसे कुछ होता ना इंगलिस कि देखो बच्चा यह एकसिस्क्वाइर है इसके आगे पीछे कोई गिंती है नहीं जैसे अगर यह सेवन एकस का इसक्वाइर होता और मैं तुमसे पूछता कि यकसिस्क्वाइर का गुडांग क्या है तो बच्चा इस यह केवल y cube है इसके आगे पीछे कोई गिंती नहीं है तो यहाँ पे हमेशा 1 माना जाता है और इसका गुडांग क्या होगा 1 होगा समझ रहो ना उसी तरह से अगर ये सिर्फ x का square है तो इसका गुडांग हमेशा 1 माना जाता है यानी यहाँ पे क्या है 1 है इसलिए इसका गुडांग क्या होगा 1 होगा तो इस तरह से इसमें x square का गुडांग आप लिखो गए x square का गुडांग बराबर 1 कितना है वन है तभी बच्चे एक बात ये बताओ किसके किसके पास किताब है क्या आप लोगों के पास किताब है बोलो यस विसाल कुमार परजापती रोहिज सिंग मनु राजपूत दसरत ललिद अभी किताब लिए हो ना बच्चा भाई देखो न esti वाली बुक लेके बैठोगे तो मज़ा आएगी समझ लो नहीं लेके बैठोगे तो मज़ा नहीं आने वाली है लिख ले न बस इसमें 165 का गुडांक 1 है बाकी कुछ लिखना नहीं है च्छापना नहीं है तुमें रमेस प्रिया सर्मा इनके पास किताब है उनका सब मिल रहा होगा मज़ा आभी आ रही होगी चलो दूसरा यह हुआ इसे दिया है तू माइनस एकस स्क्वाइर प्लस एकस क्यूब अच्छा इसका जो आंसर बता देगा ना उसे हम मानेंगे कि वो बहुत जानता है और खुब बहुत सारा जानता है पच्चा इसमें एकस का इसक्वार का गुडां कोई बता दे निमन कितना है पूजा कुमारी दोनी गुपता कैलास कुमार रजक परतिभा कुमारी लीजेंड गौड गेमिंग अनिल मालविये मनोज बच्चा देखो कलास बिलकुल फ्री होती है रात क साथ से आठ के बीच साइंस भी होता है बिलकुल फ्री दोनों टाइम आओ और पढ़ो घर बैठे मैथ और साइंस और आपके जो भी दोस्त दोस्त हैं उनको भी बता दो क्योंकि एक अगस्त से कक्षा दसका भी बैश सुरू हो रहा है एक अगस्त से सभी बच्चे आओ तुमारे पास कभी दो चलें आगे लेको जो ग्यारा बतारा उसका गलत है जो वन बतारा उसका भी गलत है बहुत अच्छे चिराग पटिदार फूजा दंगी अंसिका बर्मा आपका भी सही है माइनस है बाबु देखो यहां पर माइनस का चिन्न पहले है ना तो इसका गो बता रहा है उसका गलत है कितना है बच्चा माइनस वन है इस बात को ख्याल रखना अग्ठी आउर है भाई या पाई बटा दूई इंटु एक्स स्क्वाइर और प्लस एक्स इसमें एक्सी स्क्वाइर का गुडांग क्या है कोई बताएं इसमें यक्सी स्क्वाइर का गुडांग क्या है इसमें बहुत सिंपल है बता लोगे तो इस तरह से आपका दूसरा क्यूश्चन भी खतम हो गया तीसरा कहरा है 35 गहात के दूइपद का एक और सो गहात के एक पदी का एक एक उधारण दीजिए 35 गहात के दूइपद और सो गहात के एक पद का एक एक उधारण दीजिए भाईया कहां रखोगे इसा उधारण लेकर के हां चलो कर लो भाई दीप राज जी आ रहा समझ में हां सब को समझ में आ रहा ना राजेस पांडे ठीक है अगला कुश्चन में देखता हूं इसमें और कौन कराने लायक है वैसे सब तो मुझे नहीं लग रहा कराया जाए 2.1 इसक्रीन साथ लो फटा फट मैं सामने से हटा हूं नहीं तो फिर आ जाओंगा तो फिर छुप जाएगा तो फिर तुम देखते रहोगे मूँ बनाके हां चलो 35 गात के एक और 100 गात के दुई पदी का एक एक उधारन दीजिए ठीक है इसका भी उधारन लिख लो कि वह से मुझे लग रहा है चालिस मिनिट हो गया कलास का टाइम ओबर भी हो गया ना 35 गात कोई भी एक बना लो ना यारो जैसे वाई का घात 3 गात 35 क्या पूछ रहा था 35 गात के दुई पद तो तीन वाई का घात 35 प्लस वन कर दो प्रस तीन वाई का घात 35 प्लस वन 35 गात का दुई पद हो गया यह कुश्चन नंबर होगा सिकेंड फर्ष्ट कुश्चन हम पहले ही पढ़ चुके हैं गुडांक क्या होता है पहले तो कुश्चन आप लोग किताब लिए हो तो जानी रहो निम्न में से निम्न में से मैं प यक्स इसक्वायर का गुडांक पताईए यह बताना है गुडांक को इंग्लिस में कॉफिसियंट बोलते हैं तो बच्चा इसके आगे दीख रहा है न देखिए मैंने आपको चर और अचर पढ़ाया है जब आपका दूसरा चैप्टर सुरू हुआ उसके पहले ही इसको मैं हाँ ठीक है सीवेसी के लिए भी है गुडांक को इंग्लिस में कॉफिसियंट बोलते हैं क्या बोलते हैं कॉफिसियंट बोलते हैं ठीक है तो बच्चा चलो लिखो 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 इसका जो पहला है सिकेंड का फर्स्ट पार्ट है तो टू प्लस यक्स का स्क्वायर प्लस एक्स हमें क्या करना है एक्स स्कुयर का क blocking निकालना है तो बच्चा लोग यह देखो इसमें यक्स का स्कुयर है कहा यहां कहीं एक एक रेड़ Pensy में उसको भी लेता तो अच्छा रहता यक्स का स्क्वायर जो है वो देखो तो यह दिख रहा है न यह है तो हम इस पद को पकड़ेंगे अरपित यादो जी बहुत अच्छे इसके साथ देखो गुड़ा में कोई गिंती है क्या नहीं है आप कहोगी यह कौन सी बात बता रहे हो एक मिनट यह तो पूरा छेका हुआ यार इसको थोड़ा साइड करता हूं यह लो बस चलो अब देखो इसके साथ कोई गिंती नहीं है जैसे एक छोटा सा उदारन समझ लो जैसे अगर यह सेवन एक्स का स्कोईर होता तो यहाँ पर हम कहते कि एक्स स्कोईर के साथ गुड़ा में सेवन है क्या है सेवन है अगर यह 19 एक्स का स्कोईर होता तो यहाँ पर हम कहते कि एक्स स्कोईर के साथ गुड़ा में 19 है समझ रहे हो ना बच्चा तो यहाँ पर ए कि बात करें तो वो seven है क्या है seven लेकिन अगर यहां पर एक सिसक्वायर के गुडांग की बात करें तो क्या होगा बताओ रंजुदेभी आप बताओ दोणी गुप्ता सूरज ब्रो सचेत टेक्निकल इंडिया बताओ चलो क्या होगा अब कोशेज करो ना यार थोड़ा सा क्या है कुछ नहीน मतलब कोई गिंती नहीं दिख रहे है तो बच्चा अगर कोई गिंती नहीं होती है इसी नियमें गुडानक होता वह माना जयाता है क्या होता है व् mixed सिव म कुनार का सबसे नायंटीं होगा उन्नी सदो सही होगवा 9 होगा 19 भाथ बहुत अच्छे बेरी गुड बेरी कुल बहुत अच्छे कपिल थिक है ख्ञज ऑके यहीं इसंदी घएग हाथ में भी होती हे बच्चो अगर यहां पर यक्स है ना इसकी कोई घा नहीं खोपड़ी कोई नहीं बैठा इसके वान माना जाता थो किया माना जाता है वान माना जाता है तो यहांपे घात की बात करें करेंगर कुछ नहीं तभी वन होती है उस तरह से इसका जो गुड़ाँक क्या है एक है तो हम चलते हैं अपने कुश्चन पर यहांपे समझोत्ство को यहां पर सीधा सीधा मैं नहीं बता सकता कि आपको सिर्फ आंसर बता दूं क्योंकि हमारा उद्देश से है हर किसी को समझाना तो जो इसमें ज्यादा माश्टर बनते हैं उनको कभी नहीं पढ़ना औरना वो हमारे यहां पढ़ पाएंगे इनको सीखना है वो पढ़ सकते ह कि हम step by step सब बताएंगे तो लिख लो नीचे किसका निकालना एक सिस्कॉार का ला कि टुड़ा अंक बराबर 1 इंग्लिस मेडियम उल्ले कोफिसियेंट आप एक्सिस्क्वाइर कल वप पस हो गया यही तो निकालना था अब तुम कौंगी कोफिसियन की स्पेलिंग भी नहीं आ रही भाई स्पेलिंग तो जन्बे करते हो क्या लिखू फालतू मुझे तो हिंदी मीडियम पढ़ाना लेकिन मैं इंग्लिस बता दे रहा हूं जिनको पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं ठीक है कुश्चन उनके में कुछ ऐसा होगा इंग्लिस मीडियम की बुक मैंने तो नहीं देखा मेरे पास तो नहीं हिंदी मीडियम है लेकिन उनके में ऐसा ही कुछ लिखा होगा न मतलब फालूइंग करना है ऐसे कुछ करके होगा सिंटेंज जो भी होगा ठीक है चले कीता मोर्या हां राज बर्मा बेटा बहुत अच्छा कह रहे हो तुम पढ़ लें तब बात करें न ठीक है अच्छी बात है कम से कम सुधर तो रहे हो तुम चलो अच्छा एक बात बताओ इसका जो सिकंड पार्ट है जितने भी बच्चे एंसी आर्टी बुक लिए है सब में मिल रहा है सिधा सिधा यह है टू माइनस यक्स का स्कॉयर और प्लस एक्स का क्यूब है तो बच्चा इसमें क्या होगा भया राजा इसमें का होगा हां सोचो इसे यह भी है वैसे यह भी है कोई बताया निवन गेमिंग मीना आर्या फैमली बहुत अच्छी बात है तुम लेट हो गई तुम कल भी लेट होना कल भी लेट होना तुम्हें आवार्ड देंगे लाइस्ट में हम पढ़ा देंगे तो सब को क्योंकि तुम रोज लेट आती तो बच्चे आप चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लो जिससे कि आप भी कमेंट कर पाओ ठीक है और अगर आप चाहते हो कि मुझे रोज पढ़ना है और फिरी पढ़ना है न तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बाबू ठीक है चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस कलास को ल करना वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब सिर्फ एक दिन होगा रोज नहीं होगा सिर्फ एक दिन सब्सक्राइब होता है लाइक और सेर रोज रोज चलो इस यह हो गई कुछ भी फलाने बहुत अच्छा आदमी रहें- नीक आदमी रहें जिल्डा करते थे हर किसी के सहयता करते थे और ऐसा बुड़ा जो रहे जा रहा गरी आरा सब को लाठी फैंग बिखने मरूत मिफ़ा है ऐसलिए कि यह मां इने किसमें माइनस मेrim यह माइनस के साथ ही नीचे उतरहेगा मतलब इसका करम है यह समझे लो माइनस का स्क्राइब क्या है माइनस का एक स्क्राइब तो इसमें अच्छा जो गुडांक होगा माइनस वन होगा क्या होगा माइनस वन अगर कोई भी पद माइनस में है तो उसका गुडांक भी क्या होगा माइनस में होगा ठीक है समझ रहो ना पेटा यादो जी गेमिंग तुम जी एफ हो अब तो नहीं बना पाओगे लेकिन तुम्हारी जिंदगी भरबाद हो जाएगी जरूर यह कंफरम है समझ रहे हो न क्योंकि हर चीज का टाइम होता है पढ़ने का टाइम है पढ़ लो तेको यह कमेंट कर रहे हैं मेरी जी एफ अब तुम किस काम के हो बताओ तुम्हारा कोई क्यों बनेगा हां कुसी काम के हो बताओ आज कर लोग क्या खोजते हैं मालू मैं तुम्हें किसी काम का होना चाहिए बंदा तुम किसी काम के हो नहीं करो कि क्या तुम ना तुम पढ़ लिख रहे हो ना तुम कमा रहे हो तो कुछ काम भी रहेगा चलो आगे तो पढ़ लो इसलिए यहां पे समझो अगला इसका जवाब देदो तुम्हारी बनवा देता हूँ आज चलो चलो अगर तुम्हें एक कुश्चन का जवाब कर देदो तो मैं आज से तुम्हारी फिक्स कर वान देता हूं भ बैइप यक्स स्क्वायर प्लस यक्स चलो भाई बताओ यादव जी गेमिंग यादव को बलाग वह बदनाम ना करो इसमें एक्स स्क्वायर का गुडांग क्या होगा यह बताओ तुम मनोच सिंसा ही बोल रहे हो अच्छी बात है लेकिन बच्चे हैं चोटे हैं तो एक आत बार देख लेता हूं मैं भी मजे में बाद में इनको बलक तो करूंगा यह मुझे मालूम है अगर दुबारा फिर रही करेंगे तो वो तो बोलूंगा नहीं बलक करते समय बोलना नहीं जाता है चुप्पे से बलक कर दिया जाता है चट पटा नहींगे बस क्या होगा कोई बताएगा मनु राजपूत भैरो गेमिंग पूजा कुमारी रंजू चिराग बलराम सर्वन हिमान्सू प्रीतम तनू जेके लाइट बहुत अच्छे तुम लोग कभी फास्ट जा रहे कमेंट और फिर कर दूँ क्या मुझे लग रहा हुआ कुछ समय होल्ड किया गया ना कमेंट 15 सीचेंड होल्ड है ना नहीं 15 सीचेंड जरूरी भी है ना कि नहीं जरूरी है लोग बंदी कर देता हूं एक दम से खूब कमेंट करो दाब के चलो हाँ खूब करो खूब दाप के कमेंट करो चलो ओके गुड तो ठीक है बच्चा आगे बढ़ते हैं समझते हैं इसमें यकसी स्कॉयर का गुडांक निकालना है तो हम पूरा-पूरा पद पहले उतारेंगे समझ रहे हो ना पूरा-पूरा पद जैसे यह समझ लो कि अगर किसी इसको पेट में बिमारी है तो डाक्टर के पास पूरा इंसान ले जाना पड़ेगा तो कुछ सिसमें हमें इसमें जिसमें करना है शवर कोफिसिएंड़ करना strength, हम पूरा पूरा पद लेंगे मतलब- iqs2 थे тsk लेंगे इसके साथ में method कि आप रिए इसका जो बदा मतलब इसके साथ बड़ा में मसदल फिका लगा हुए मतलब गुड़ा में लगा हुए अंक ही क्या कह लाताया गुड का लाता है तो यह पाई पान्टू क्या होगा की स्का किसी को कोई परेसाँ आफ़त कोई मुसीवत नहीं न देखो मैं सामने से हड जाता हूं तो तुम आगे इसे लिख सको तो बच्चा यह तो आपका पहला कुषचन के सारे पार्ट हो गए खतम अब सिकेंड कुईस्टन हो गए आपका खतम थार्ड कुईस्टन पर आगे बढ़ते हैं पहले मुझे एक बात बताओ सभी बच्चे कमेंट करके कि कौन-कौन बुक लिया है कौन को नहीं लिया है इमानदारी से बताएंगे जो बुक लिये हैं वो हाँ बोलेंगे ओर जो नहीं लिये है ना वो ना बोलेंगे चलो बताओ किताब लिये हो ना यह पूछना मेरा फ़र्जी से लिए है क्योंकि बिना किताब के बिट्टा तुम्हें समझ में तो आएगा नहीं हां छटपटाओगे चाहे जितना आएगा नहीं तो NCRT किताबें ले लो चाहे आप किसी भी बोर्ड से हो जारखंड बोर्ड है बिहार बोर्ड है यूपी बोर्ड है सीवेस्टी है कहीं से भी हो किसी भी बोर्ड से हो आप लेकिन आप किताबें जरूर रखो ठीक है सिबेस्टी वालों के लिए ये है हिंदी में हो या इंगलिस में हो question सेम है अगर आप मिलाओगे तो question सेम है कोई भी अंतर नहीं सिबेस्टी में यही question है same to same ठीक है रेनु चोधरी ठीक है very good सभी किताब लिए हो इसमें कुछ जूटा बोल रहे हैं न्यृसनाहितानि आ है जो जूट नहीं बोलना जो जूट बोलना न exclusivo नहीं बोलना चलो चाहिए कहां से होगा वो बताएंगे तुम को नोट सो गर नहीं मिले जो जूट बोलेगा और क्या है तो अगला गहात के दुई पद का और सो गहात के एक पद का एक एक उदाहरण दीजिए 35 गहात के दुई पद का और 100 गहात के एक पद का एक पदी का एक एक उदाहरण दीजिए तो बच्चा जो दुई पद होता है बच्चा बाबू उसको बोलते हैं क्या बोलते हैं बाइनोमियल बोलते हैं क्या बोलते हैं बाइनोमियल बोलते हैं यह जो सीबेसे वाले हैं वो लिख लें बाइनोमियल यह क्या होता है दूइपद क्या होता है यह दूइपद हां सही लिखाओ ना हिंदी हां दूइपद का उदाहरण और क्या है एक पद का एक पद को इंहलीज में क्या बोलते हैं मॉनोमियल मॉनोमियल जिन में वानली वन टर्म भोता है यह तो लीख लो सबसक्ति मैं तुम इसमें रूंका किपन्हें मैंने तुम्हें चर अचर बहुत अच्छे से पढ़ाया चार आचार पढ़ाते समय मैंने कहा था कि बेटा तुम्हें mathematics की बैक्सीन लगा दे रहे हैं तुम्हें मैत वाली कभी बिमारी नहीं होगी लेकिन तुम पढ़े ही नहीं क्या करूँ तब तुम साक्षी का कमेंट देख रहे थे जब मैं पढ़ा रहा था आज क्या होगा ऐसे दूइपद का मतलब होता है वही जिसमें दूइपद हो हां दूइपद हो मतलब टूटम्स पद मीन्स टम्स इंगलिस में ठीक है ये टम्स मतलब पद तो दूइपद हो लेकिन घाद कितनी हो 35 तो तुम कुछ भी बना सकते हो इस तरह का एक चोटा सा उधरन अगर ले लो चाहे तो यक्स कघाद 35 और प्लस 7 यह भी हो गया कुछ लोग कहेंगे नाई गरूजी हमारे कितब यह हम तो कुछ और दिया है तो बच्चा देखो तुम ऐसे भी लिख सकते हो आई कघाद 35 और माइनस करना ही मतलब कुल मिला के सीखो मिन मतलब पूछा क्या है हमें कोई ए यगार आप सबिसे को ना मालुमें तो बता देना हम उंपी सीख लेंगी है चलो तो तो 26 और उसमें से कुई भी आप एक भांगे कोई भी ऄगी लेलो चाहे एक से लेलो अग्साखे लेलो तो डह बी लेलो कुछ भी लेलो ठीक है इसमें क्या दर急ी कि गहात लगा ना है उत कि इसके साथ में कोई ना कोई गिंति जोड हो गया घट अब कुछ लोग कहेंगे कहें गुरू जोड़कों इसे भी कर सकते हो इक है का हाइट 35 अब अपन है यह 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 जोड़ा दो है कि यह भी सही है यह इसके अलामात्यार यह कुछ concur दिखो साथ में और एक चीज़ और समझ लो भाई दूइये लोग होना चाहिए तीन हो जाएंगे मामल अगर बढ़ा जाएगा यानि इसमें तुम्हें काट यह और भी नहीं जोड़ सकते हो तब तो पिर यह कुछ आउर हो गया एक पद अगर आपने एक्ष्टा जोड़ दिया तो पिर यह दूइपंद नहीं रहा और क्या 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 करना यह दूइपाद होना चाहिए कोई बी चरह हो कुछ भी हो जो ठीक संतोज तिर पाथी समझ में आ रहा है असम मलिक विसाल समझ में आ रहा ना बच्चा मनोच सिंह अच्छा एक बाद बताओ मेरी आवाज भट रही है क्या मतलब आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि आवाज जो है मतलब मदूर मदूर नहीं निकल रही अच्छे से मतलब बड़ तो बता देन आ क्योंकि थोड़ा धीम करना पड़ेगा सिस्टम यहां से तेस होगा न ऐसा कुछ है का फिर आवाद धीम हो जाएगी फिर मतलब आपको थोड़ा धीमा सुनाई पड़ेगा बहुत तेज नहीं सुनाई पड़ेगा ठीक है फिर आगे चलें चलो थोड़ा सा मैं बैलूम धीमा कर देता हूँ आवाज का आप देखोगे आप तो आपको आवाज उपर खुपड़ी सो लगा दो बस यह हो गया अब तुम कहो कि का है गुरुजी वाई पर ही सो लगाएंगे इसी से दुस्मनी है का नहीं तुम कुछ भी यक्स लिखके उसके उपर सो लगा दो क्या करना है कि 35 गात के दुइपद और सो गात के एक पदी का एक उधारण दीजिए तो तुम इसमें कुछ भी लिख सकते हो लेकिन ध्यान रहे यह 100 नहीं कम होना चाहिए 100 रहना चाहिए खोपड़ी पे इसके साथ में कोई जुड़ना नहीं चाहिए अगर कोई जुड़ा लेकिन तुम्हारा कोई आ गया या आ गई ना तुम्हारा मामला डिश्टर्ब हो जाता पढ़ाई वड़ाई होती नहीं है तो बस वैसे है इसको भी अकेले ही रखना है डबल नहीं होना चाहिए तब ही चलेगा अच्छे नहीं तो गड़बढ़ा जाएगा है समझ रहो न तो यह सिंगल ही होना चाहिए बस हम फिलहाल लिखे है वाई का हंड्रेड हमें यही अच्छा लग रहा था तो आपका यह कोईश्चन हो गया खतम रेम चंद बच्चा समझ में आ रहा है कुंदन कुंदन पंडित जी समझ में आया है चलो नाम तुम्हारा है लव गर्ल तो तुमको कलास में कहा मजाएगा अब यह कह रही कि आज की कलास बोरिंग लग रही है बोरिंग मतलम इनको कुछ गर्म गरम चाहिए मतलम में पढ़ाना बंद करके कुछ और करूँ अब यह हम नहीं कर सकते हैं हमारा पेशा को यह अलग है चलो अगले कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं अभी पढ़ लो गाना वना सुना देंगे डान्स वांस कर देंगे अभी ठोड़े देर पहले पढ़ लो हां अगला कुश्चन तीसरा हो गया चौथा कुश्चन नमबर फोर क्या करना है find the power मतलब आपको दिये गई क्वेशन की घात निकालना है क्या निकालना है आप लोग जानते हो घात क्या होती है देखो बच्चा घात में क्या करना है कहरा कि निमनिलिखित बहुपदों में से परतेक बहुपद की घात ग्यात कीजिए ठीक है घात ग्यात कीजिए ये बताओ सबके बुक में मिल रहा भईया कुश्चन देखो बच्चा अगर नहीं मिल रहा है ना तो तुम बहुपद चैप्टर खोलो और तरीका सीखो मानलो हो सकता है हमने यहां पर एक्वेशन में कुछ और लिखा है तुमारी किताब में ए लियुपद खाय है आप समय करन पर बिलकुल दहान नहीं कि आपकी बुक में क्या समय कर इसे कोई मतलब नहीं तुम तरीका सहीखलो समझ रहे हो ना कि आ झाज बढ़ा है किसी के घर जाना है और उस घर जाने का कई रास्ता है तो तुमको केवल मतलब उसका घर मालूम होना चाहिए बस अब तुम किसी बीट रास्ते से उसके घर जाओ पहुचोगे तो वही ना सिपधारे इसा समझी की अबिए इसकूल जाने के तुम्हारे घर से जर्ए कही रासता है ड़ुटाया जर्ची चलुकर जा घमिए ना चाहिए प्छवार्ष जाओ तो मतलब तीन रस्ता है ना तो तुम्हें स्कूल पता होना जी कहाँ है वैसे यह गडित काकुष्चन है। तुम्हारी किताब किसी भी परकासन की है ये एक्सरसाइज किसी भी नंबर पे है चाहे दूसरे पे है पच्वें पे है कहीं भी है तुम्हें केवल तरीका आना चाहिए तुम पहुंचोगे वहीं समझ रहो ना तुम किताब में कुश्चन डूड़ो गया करे गुरुजीत हमारे मिलते है ना हम कहें पड़े हमारे कामे करने है तो फिर ऐसे कुछ होने वाला नहीं है समझ गये ना चलो देखो पहलूम कम हो गई कि आवाज कमारी क्या तुम्हार पहुंचोगी स्पूर्ट आवाज तो आ रही भाई चलो ठीक है देखो यहां पर बहुपद की घात ग्यात कीजिए तो बिटा पहला जो बहुपद है चल जा भाई चलो देखो फाइफ एक्स क्यूब प्लस फोर एक्स का स्क्वायर और प्लस सेबन एक्स इसमें कितनी घात होगी कोई बताएगा इसका अंसर हां इस ट्व्सी स्टूडियो अवाज तो सही आ रही बच्चा अच्छा जिसके में धीमा आ रहा होगी तो चलो मैं थोड़ा बढ़ा देता हूं उसमें क्या करना है लो ठीक है मैंने बढ़ा दिया इसमें जितने भी पद दिये गए हैं उसमें जो अधिकतम घात है जैसे गर में देख लो अगर 4 भाई है तो सबसे बड़ा है उन्यता बनता ज़्यादा वही मालिक राता है वह हमी पापा लोग कहते है भाई यह सबसे बड़ा है सबसे बड़ी जिम्मेदारी सीखिए ऐसा होता है कभी आपके घर में कि नहीं कोई बहन है या भाई है जो सबसे बड़ा होता है वो सबको दुद्धी पढ़ा का मार मार कंट्रोल किये रहता है लेकिन हमारे लोग कह हम मानने वाले हैं हम कहा एंगे उनका कहिन आया है या फिव कषण न मैं पड़ रहे उनकी दीदी या उनके भएया भले उनसे दस साल बढ़े हैं यह बहा लिए वो कहेंगे पढ़ ले लड़के पढ़ ले पड़ी चाहना पड़ी तोसे का मतलब तो यह सब हमारे हां की सच्चाई है हमारे देश के गाउं की सहर की हमारे का मतलब हमारे नहीं तोरो किया इसे है कि मैं चल लो गया समझ में आए न अगले पर चले मिंखिए त्रफी केंड़ वाला देखो छाइंस वारी का स्कॉर इसमें कोई बताय क्हा ऩग गाथ और वाल केंगिंघ माकई कि दो मुझे अरण सबको कि असमझ में आ रहा हना मज़ा आ रही की नहीं देखो आप लोग वीडियो को like कर रहा हो season को बच्चा देखो मुझे नहीं मज़ा आ रही है जान लो तुम धीक हैं करने के थाड़े 300 प्लफ लाइक होना चाहिए अभी थाड़े 300 प्लस तुरंथ क्योंकि बच्चे अगर धाए 300 है तो लाइक तो उसका मतलब ज्यादा ही होना चाहिए ना क्योंकि कुछ बच्चे आते जाते रहते हैं चलो तो आप लोग फटा फटी सेशन को लाइक करो फिर मैं नेक्स्ट कुष्चन पर बढ़ता हूँ अगले कुष्चन पर बढ़ता हूँ लेकिन उसके पहले इसमें एक इंप्वार्टेंट है वो बताना जरूरी है वो इंप्वार्टेंट मैं बताऊंगा लेकिन पहले तुम ल समय नहीं है कि मैं तुम्हें दूबारा समय दूँ तो बच्चा हो इसमें का इठी पार्ट है किसी घातांक वाले का तीन फिरी का कितना पावर होगी यह पूछ रहा है मतलब यह भी क्या है इसकी भी आपको घात बताना है लेकिन यह मुझे लग रहा थोड़ा गलत लिखाए हो जाए कुछ लायक तो बचा रहने दो जल्दी करो जल्दी करो 100 by 300 तो करो और जो भी साथी हमारे सेर नहीं करें कलास को वह सेर जरूर कर दें देखो इठी नालायक जुड़ा है आदे से स्टडी इनका नाम है इस्टडी यह इतना बड़ा क्या कहूं नहीं बोलना पाकी तो इनको इस दुनिया में कुछ मिलेगा नहीं अब तुम्हें बता दो कि फेस्बुक चलाती हो कि नहीं बेटा पढ़ लो पढ़ लो नहीं फेस्बुक नहीं बुक छोड़के फेस्बुक में लगोगे ना तो बरबाद हो जाओगे जो भी लाइक नहीं करेगा उसको ड़ा काटेगा देखो कमाल कमाल के हमारे बच्चे है तो भाई बट्षी करो फट़ा फट आगे बढ़ते हैं चलो देखो समझो तीजसे आप वोलते हैं बोलते हैं तो 60 वाला कोई भी अगर RNA कोई नंबर यगांग है दीजिट है और उसकी घात हमेशा 0 मानी जाती है क्या होता यह जीरो मानी जाती है इसकी घात हमेशा सुनन्ग इन भाज में तो बढ़नों से किस अधार से में ऊचेब मों से में कि 195 का घात कितनी होगी वाट इद पावर आफ 195 जल्दी बताओ तुरंत बताओ एंजल ठीक है बहुत बहुत थैंक्यू आपको दिल वसे थैंक्यू अच्छा वाला थैंक्यू सुन्दर वाला थैंक्यू चलो 195 की घात कितनी होगी देखो क्वेश्चन पूछूना तो इमानद क्यात तो प्रितम ठीक है बहुत अच्छे अजारों बच्चों के कमेंटार है वाई हजारों से भी ज्यादा कमेंटार है अगर वो अकेला हे उसके आगे पीछे कोई नहीं है तो उसकी घात हमेसा वन होती है समझ रहो ना अभी तक इन्होंने लखत और लवगर लिखा था मैथ लवगर लिख लिया क्योंकि मैंने इनको कुछ बोल दिया तो इनको लगा नहीं मैथ लिख लूँ तो अच्छा रहेगा चलो ठीक है अच्छी बात है कम से कम तुम्हारा दिमाग तो जागा तो बच्छा ये चार हो गया इसके बाद पच्छवा कुछिशन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं पच्छवा पढ़ो चलो अलाल तो पी तुम्ही पढ़ो हाँ पढ़ो पच्छवा कुछिशन पढ़ो क्या है हाइप नंबर कुछिशन रीड करो मतलब पढ़ो तेखो मैं बता रहा हूं कहरा कि बताईए कि निम्हिलिखित बहुपदों में कौन कौन बहुपद रैखिक हैं कौन दुई घाती हैं कौन त्री घाती हैं मतलब बताना है कौन कौन से बहुपद रैखिक हैं कौन दुई घ mathematics और 2.1 में बेटा खोल लो question no.5 ठीक है परशना वली आप में लिखा है अध्याय लिखा है कुछ भी लिखा है 2.1 खोल लो चलो चलो देखो यहां पर समझो पहला question क्या कह रहा है यक्स का square प्लस यक्स के रहा है यह दूइपदी है या तीर पदी है या फिर रैखिक बहुपद है किस तरह का बहुपद है बताओ लक्षमी वर्मा की कमेंट है आपका ऐकोसिस कर लो फटा-फट टाइम है राम नाम की लूट है लूट सको तो लूट कवंत काल पच्छता होगे जब प परनेवाद बदावना बहुत-बहुत भेश मцहिए कि टेर सारा थैंक्यू एक्समया है इसमें क्या करना है इसमें पताना है कि कितना है एक बंगतर है अया है मैं यह से बताओ अगर अगर बीच में एक प्लस है या एक माइनस है सब पदों की संख्या दो होगी अगर बीच में दो प्लस है या दो माइनस है सब पदों की संख्या क्या होगी तीन होगी लेकिन ये हर जगा लागून नहीं होगा तो तुम ऐसे समझ नहीं पाओगे इधर देखो इसमें कितना पदा है बच्चा ललू-लाल कितना पदा है यमें बताओ सागची अदो, आर्या फेमली, गोपाल, संतोस, नरेश, चिराग, प्रितम, गोपी अदो, अन, आयूस, पुजा, ठीक है देखो, मतलब समझो, ये भाईया दुई घात हैं, इमें एक घात हैं, इनका जो है सिस्टम हो बराबर नहीं एक दूसरे के ये एक दूसरे में जुड नहीं सकते हैं, जुडेंगे भी तो बगल बगल बैठे रहेंगे किसी मिया बीवे में लड़ाई जगरा हो जाए, वो कहीं चले भी जायां, अगर तब भी उदर उदर को मुऊ करके बैठे तो ये क्या होंगे, मतलब चाहके भी नहीं जुड पाएंगे, क्योकि ये दूनों की घातें हैं वो अलग अलग हैं अगर एक चिन है तो दो पद माना जाता है, तो बच्चा देखो इनकी घाते बराबर हैं, घात बराबर है ना बच्चा, घात बराबर है ना, जब घात बराबर होती है तो इनके गुडांग गुडांग जुड़ जाते हैं, तो इसका फाइनल में आ जायेगा 2x का स्कॉर, त कितना पद है एक पद है तो हम पदों को तभी डिफाइड कर सकते हैं कितना पद है उसमें जब उनका कैलकुलेशन एकदम अंतिम चरण तक कर लें कि इसके आगए अब कोई कुंजाइफ नहीं है कि बैटरी डिस्चार्ज हो गई है और मैं देख नहीं पाया भी तक अभी बंद भी होने वाला था एक आये को बज़रा है बेज़्जती न करवा वाई एक मिनट रुख जाओ में लगा दूँ चलो कि इसमें पदों की संख्या कितना है एक है इस बात को ध्यान रखना है यह क कह सकते हो लेकिन इसको नहीं कह सकते हो इसको कुछ समझ रहे हो ना एक पदी बदी की बात हो रही है ऐसी कुछ और भी था दूपद एक पदी था ठीकर झाल से क्या हो रहा है और आप उसे हल करते हो सिंप्लिफाई करते हो और वो हो जाता है तो फाइनल में जो बचता है वही उसका क्या करेगा निरड़य करेगा कि वह एक पदी है कि दूइपदी है समझ रहे हो ना तो किसी को बाहर से फटा पुराना कपड़ा पहिने और साइकिल फेजा रहा तुसको गरीब मत समझना हो सकता हो बीमडबू को पैसा जेब में रखा हो हां समझ रहे हो ना कोई बढ़िया से अगर कालर खोल के जा रहा है चंडिया के गाड़ी से इसका मतलब राजा नहीं है हो सकता हो करजे लेके गाड़ी लिया हो हमारे देश में बहुकाल चलता है समझ रहे हो ना हमारे देश में बहुकाल चलता है इसका उधारन मैं इस लिए बताया कि जो यह कुश्चन है ना उसको देख करके तुम पहले डिसाइड नहीं कर सकते हो कि वह एक तो अगला देखो यह बुक वाला है आपका एक्स माइनस एक्स का क्यूब यह कितना पदी है पताओ यह कितना पदी है बोलो गीता मौर्या दोनी मनीश आर्ति गुपता हीना साहू देखो इसमें अगर आप कोशिस करो हल करने का तो इसमें कुछ हो गका बया इनकी एक गात है इनकी तीन गात है यह किसी भी तरह से एक दूसरे के बराबर है नहीं तो इसमें मुझे ने लगता कुछ होने वाला है कुछ नहीं होने वाला बेटा तो यह दूइपदी है क्या है दूइपदी एक बार मैं आपको फिर से दोहरा दूँ आप पढ़ रहे हो कक्षा 9 की ncrt math exercise 2.1 चल रहा है अध्याय 2.1 चल रहा है प्रसना वली 2.1 चल रही है सवाल नंबर प्रसन नंबर या question नंबर पांच चल रहा है और पांच में सिकेंड है दूसरा पार्ट कुछ समझ आया चलो तो तीसरे की बात करें अगर इसमें third part की तो बच्चा यह है y plus y का square और plus 4 इसमें कितना पद है यहां पर समझो सपना आजय गेमिंग दरेश भाई ज्यादा तर तो हमारे गेमिंग वाले हैं क्योंकि जो छोटे चोटे बच्चे हैं पिल्ले भर के न यह सब एकठी चैनल बना लेते हैं दिन बर गेम खेलते हैं इनको पढ़ने बढ़ने से कोई मतलब नहीं है क्योंकि टाइम बदल गया पहले वो समय था जब कोई बच्चा नाइन्थ में एट में कि हाई स्कूल इंटर तक अगर मोबाईल लेके जाता था तो खूंडा जाता था कि स्कूल में मोबाईल काहल आया है आज कख्चा दो का बच्चा भी मोबाईल में स्कूल चला रहा है मतलब उसको इस कथन को और करनी को सब उल्टा कर दिया कि स्कूल मोबाईल में चलेगा आप यानि इस्कूल ही मोबाइल में आ गया मोबाइल में इस्कूल नहीं ले जाना है मतलब इस्कूल में मोबाइल नहीं ले जाना है इस्कूल ही मोबाइल में आ गया है है ना इसमें तीन पद है क्योंकि यह ना जुड़ेगा इसमें ना घटेगा कोई बदलाव नहीं हो सकता ती लें लें जोड़ा ओड़ा है नहीं कुनक का बताएं एक दिया और बताओ यह कितना पद है यह में देखो आपके बुकिया में दिया हो गई सत्वा नंबर सेवन एक्सक्यूब इसमें कितना पद है बताओ उपासना चाइना अवस्थी नाम तुम्हारा बहुत अच्छा है तुम थोड़ा लेट नहीं हुए हो बेटा तुम बहुत लेट हुए हो कलास खतम होने वाली है कमाल कहें लल्लू चचा तुम 8 बज़े आ रहे हो कह रहे हो कि थोड़ा लेट इनका नाम बहुत बड़ा है इतना चौड़ा था है मुए पढ़ नहीं पाया क्या नाम था यह कह रहे हैं कि सौरी हम थोड़ा लेट हो गए है मतलब कलास तो हमारी चल रही साथ बज़े से यह जुड़ रहे है आट बज़े इका कह रहा है तिरगहात गलत बताया है उपासना तिरगहात नहीं बता रहा हूँ यह तिरपद है तिरपद है यहां पर एक पद बहुपद यह कौन सा मतलब है वो बताना है क्या क्या बताना था इसमें घात वाला बताना था क्या कि यह पांचमा चल रहा है न एक मिनट एक मिनट एक मिनट देखो मैं दोनों एक साथ बता देता हूं सब क्लियर हो जाए कुछ लोगों को कंफ्यूजन है जिनके बुक में घात वाला बताना और जिनके में पद वाला द करना था ठीक है समझो समझो में पहले से ही कलियर कर देता हूं समझ्लो टेकर इसमें अगर पद की बात करें तो यह दूइո है है लेकिन अगर घात की बहुत करें तो यह कौern सा है यह त्रिगत है याद क्योंकि इसमें क्या है माइकिसम्यम घात तीन है ठीक है तो लिख लो इसको त्रिगाती चलो फटा पड़ लिखो हां हां में दोनों चीज इसमें क्लियर कर देता हूं थोड़ा सा इसमें देखो आप लोग क्योंकि मैं कुछ और बता रहा था यानि इसमें दोनों चीज में आ answer मिला है रहो कोई दिक्कत नहीं है आपहे समझो एई जलत नहीं बताया आपया तुम लोगका दिमाग साही नहीं है देखो कुष्ट्र में आप से हां मैं मानता हूं कुष्ट्र में आप से पूजा अै घात के बारे में भात करना हैं करना इक है नहीं कि क्या हम पद के बारे में बात कर रहें घात के बारे में बात नहीं कर रहें यही कह रहे हो ना आप लोग यही कह रहे हो ना तो हम दोनों चीज के बारे में बात कर लेते हैं यह तिरपद है हाँ अगर घात की बात करें तो यह दूई घाती है क्योंकि इसमें अधिकतम घात क्य तो यह तिरपद यह है K racial और एस पहाई कीम पेदा है यह लेकिन अगर घ़ात की बात करें करती है यह को पढ़र हो रही थी किसमें हम आपको के बात करें थे घात में बात नहीं कर रहे थे लेकिनमे इसमें इसमें क्या आ पावर के बारें बात करना है यह जरूरी है कुछ नहीं बात करो या ना करो लेकिन मुझे यही ध्यान नहीं था क्योंकि मैं कुछ और बता रहा था ठीक है लेकिन जो बता रहा था वह सही था उसमें कोई गलत नहीं था में कुछ और समझा रहा था आपको समझाना कुछ और था बस इतना है यह हो गया इसका जो फाइस्ट पार्ट है इसका जो फाइस्ट पार्ट है उसको मैं बता देता हूं उसको भी समझे लो आपके काम का इसमें सिर्फ यही उत्तर है तिरगाती उत्तरमाला में आपके पूछाई नहीं है ठीक है लेकिन मैं बताया हूँ इसलिए मैं लिखाऊं चलो तो कुछ एक्स्ट्रा सीख लोगे तो खराबेगा नहीं पहले के बारे में बात कर लेते हैं जो पहला मैंने छोड़ दिया मतलब बता दिया आपको आगे चल दिये तो जो बच्चे उत्तरमाला मिलाएंगे हाँ उन्हें दिक्कत होगी क्योंकि मैंने पादि के बारे में बात किया है घात के बारे में बात नहीं किया है तो बच्चा पहला कोई च्छन था यह न एक आपको इसमें बताना है कितना घाथ का है बस आप nutrition दूई निहीं क्वाला ये आपका अंसर से अुझाना नविजार उत्ट खात नहीं से डूई पत है इन दूक्ट ईंच समझ गए न ये दूई करन आ है अगर पद की बात करें तो क्या है दूइपद है जानते हैं तो और उह यह से कुछ बता थह ना मोनोमियल और भाइनो मियल दूइधाय क्वाइध है उने ुखाट है तो मतलब क्वाइटरेटीग समझा है यहां से का मदलत दूइपदी नहीं होता है दोनों में अंतर होता है जैसे यहां पर देखो अगर एक स्कॉायर प्लस तीन एक्स प्लस वन लिखूं तो बच्चा यह क्या है यह दूइघाद समीकरन है यह क्वाड्रेटिक की क्वेशन है लेकिन अगर पद की भात करें तो तिरपद है जैखो जो चीज पढ़ो ना उसको एकदम गोल के पी जाओ समझ रहो ना इसमें तीन पद है एक दो तीन इसलिए क्या है तिर पद है इसकी अधिकतम घाद दो है अधिकतम घाद दो है इसलिए क्या है यह दूइघाद समीकरन है समझ में आया ना तो सब चीज समझो प्रकाल का समी करण है लेकिन हम आपको इसमें एक एक्स्ट्रा यह भी बता रहे है कि वह कितना पद काने है ठीक है था साइनस का बैटा मिल जाईगा ना साइन्स का पीडियाप मिल जाएगा देखो पहला चैप्टर खतम हो गया है आपका पीडियाप आज राद तक हम डलवा देंगे टेलीग्राम चैनल पर ठीक है साइन्स का पहला पार्ट खतम हो गया है उसका टेलीग्राम चैनल पर आपको पीडियाप मिल जाएगा लेकिन एक क्योंको कि कुछ वोगा नहीं तो आपका तूपॉइंट वन हो जाएगा खतम हां यह भी देख लो सत्मा वाला यह कहरा कितना घात का है चलो बताओ जल्दी बताओ जो पॉइंट वन का पचवा का सत्वा ये कितना घात का है भाई चलो जल्दी से पटा पट कोशिस करके बताओ आप लोग देखो बच्चा अगर इसमें हम घात के बारे में बात करें अगर इसमें घात के बारे में बात करें तो ये तिर घाती है क्योंकि अधित्तम घात क्या है तीन है लेकिन अगर पद की बात करें तो ये एक पद है क्या है एक पदी है क्या है बच्चा ये एक पदी है एक पदी मतलब मोनोमियल है ये मोनोमियल है औरे क्या बोलते हैं उसे वन पावर को क्या बोलते हैं इसका तिर घात को इंगलिस में क बहुत कमाती है इंग्लिस क्या बोलेंगे इसे जैसे दोगात को क्वाट्रेटिक बोलते हैं हाँ है ट्राइनोमियल ऐसे कुछ होता है हाँ है यही होता है तो समझ रहे होना आप लोग समझ में आ रहा है ठीक है ओके बेरी गुड बहुत अच्छे बहुत अच्छे काफी कोशिस कर रहो भई अंजली ठीक है दिलीब सबका हो गया सब लोग कर लिए ठीक है चलो बच्चे बहुत अच्छे तो आपका यह 2.1 एक्सरसाइज खतम हो गई एक्सरसाइज 2.2 क्या पढ़ना बच्चा लोग एक्सरसाइज 2.2 पढ़ना है जिसे हिंदी वाले कहेंगे परसना वली या अध्याय जो भी तुमारी कित में दिया हो 2.2 यह कलास हिंदी और इंग्लिस दोनों मीडियम के लिए इस बात को ध्यान रखना ठीक है बच्चा चलो बूक लिए हो पता नहीं कौन ना मतलब मैं क्या बोल दूं इनको यह जब कलास शुरू हो जाएगी तो वाटस अप पे डारेक्ट वीडियो काल करेंग मतलब इसम हद कर देंगे कि मतलब क्या बोलूं कि पता नहीं कोन ना लायक है कि मुझे कमेंट ने दिखता ना कॉल करने लगता है मेरा कमेंट टूक जाता है चलो देखो समझो परस्णावली 2.2 तो बच्चा लोग जिनके पास तो किताब है वो तो किताब में कुईश्चन देखें और जिनके पास किताब नहीं हमें देखें हां दोनों में से काम करो चलो कुईश्चन कह रहा है कि निमनलिखित पर बहुपद 5x-4x2-3 के मान ग्याद कीजिए बहुपद का दिया भाया बहुपद को बच्चा बोलते हैं पॉलिनॉमियल इंगलिस तुम्हारी कोसिस कर रहा हूं कि थोड़ा सीख जाओं जिससे साधी भीया होई जाए चलो कि इस पर क्या करना है आपके बुक में तीन पार्ट दिख रहे होंगे तो बच्चा हो बाबू हो राजा हो इसमें जो तीन पार्ट दिख रहे हैं इसका मतलब है कि यक्स बराबर 0 रखने पर इसका मान ग्याद करो दूसरी कंडिशन में यक्स बराबर माइनस 1 रखने पर इसका मान ग्याद करो मतलब आपको तीन कंडिशन दिया गया तीनों चलो में एक एक ट्राई करता हूं और आपको दिखा देता हूं इसमें से कोई ऐसी महान आत्मा है जो इस प्रस्न का यादो जी दान बहुत निकल रहा है मंजन उंजन कर लियों मुझे लग रहा है चलो देखो तो इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे एक्स इक्वल जीरो रखने पर और और इंगलिस मीडियम वाले हैं वो लिखेंगे पुट एक्स इक्वल जीरो मैं फिलहला हिंदी में तो जहां-जहां पर यक्स है वहां-वहां पर बच्चा क्या करोगे आप जीरो रखोगे तो यह हो जाएगा 5 इंटुX की जगा पे जीरो माइनस 4 और इसकी जगा पे क्या जीरो मतलब जीरो का क्यूब स्कॉयर देखो दो घाट लगी होती तो इसको स्कॉयर बोलते हैं ती गात लगी होती है तो क्यूब बोलते हैं ठीक है और पलस का थ्री कि देखो सून ना एक ऐसा बिगड़ा हुआ अउलाद है जीरो एक ऐसी बिगड़ी हुए अउलाद है कि जिसके साथ मिल जाती उसको बरबाद कर देती है इसमें से भी कुछ ऐसी अउलाद है जो कमेंट कर र अट्रह इसमें एक 0 है ना इसका गुड़ा भाग हो रहा है कुछ नहीं रिखे लाइच में जीरो को सब खतम कर देगा फाइनल में यह भी जीरो जाएगा जो इतना मोटा बड़ा दिख रहा है लाइश में का बचेगा इती तीन बचेगा देख्वों तीन इनकी फैमली से तीन इनकी फैमिली से अलग इस लिए है क्योंकि इसके बीच में प्लस का चिन लगा है तो यह जीरो नहीं होने पाएगा मतलब बीच में एक रोंक लगी है तो इस तरह से यह जीरो-जीरो से कोई मतलब है नहीं फाइनल में तीन बचेगा अब चाहे तुम प्लस लगाँ या ना लगाँ कोई मतलब नहीं वाले है अभने आरे सुपर स्टार वो मिला के बताएं उत्तारमाल मिल रहा की नहीं ह chromosome पूरी किताब में उत्तरमाला मैच करेगा NCRT से लेकिन जब पर्मिय संक्या पड़ोगे तो रेफनल नमबर में उत्तरमाला नहीं मिलेगा क्योंकि वह एक ऐसी कहानी है जिसका उत्तरमाला निश्चित नहीं होता है ठीक है संजीव कुमार अधिती गुपता राहुल यादो नाब्या गुपता कुछ समझ में आ रहा है अब कुछ लोग सोच रहे हैं कि मेरा नाम नहीं लेते हैं जिनका नाम ले रहे हैं वो कैसे इनको जानते हैं देखो हम सब को जानते हैं बस ऐसे नजर गुमाते हैं इधर क कर्मेंट तो 180 की स्पीड में जा रहा है किसी का पढ़ लिया तो पढ़ लिया चलो यह पहला हो गया बच्चा ठीक है तो फ़र्ष्ट का अंसर हो जाएगा क्या आएगा तीन दूसरा सिकेंड पार्ट पर आजाओ बच्चा एक सीक्वल माइनस वन अच्छा मुझे एक बात बताओ एक्स कमान अगर इसमें माइनस वन रखें तो क्या कोई इतना अच्छा बच्चा है जो मुझे उत्तर बता देगा एक्स कमान माइनस वन रखके कितना आएगा परदीव जी इसका तीसर को लिख लो तब फिर हम आगे करें तीसर का पार्ट इह में है बच्चा एक सीक्वल दो यह तीनों करने है पहला मैंने कर लिया अब यहां पर समझो परिया सिकंड पार्ट में क्या करना बच्चा एक्स कमान माइनस वन रखना आ हैं तो मिझरीय मोरे लिखेंगे अब कि मैं इंग्लिस में लिखांगा पूट एक्स एकवल माइनसह भंदी मिझ्यम में गाली नहीं यह देंगे वह लिए ग्स बाराबर तो यह ऐसे बनेगा ठीक है उसके बाद में माइनस चार और यक्स का स्कॉायर का मतलब बच्चा माइनस वन का स्कॉायर प्लस तीन इसको हल करके मुझे बताओ कितना आएगा यह वाटसप पर कोई नालायक बहुत देर से कॉल कर रहा है उसके खुजली मची है मैं उसको बुलाक करके तो आता हूँ है रुक जाओ या तो मैं फोन करके इसको बता दूँ या फिर मैं क्या करूँ है चलो आगे बढ़ें ठीक है तो बच्चा इसको जब हल करेंगे तो क्या होगा यहां से समझो समझो थोड़ा से फाइब का जब माइनस वन में गुड़ा करेंगे एक चीज आप समझ लो मैं यहां पर बताऊं या कहां पर बताऊं अच्छा दिख तो रहा है न वैसे क्लियर हो रहा है न मैं इसको लगाया रहूं नहीं मेरे लिए खत्रा है तो माइनस वन इसका जब मल्टीपल होगा तो माइनस का पांच हो जायगा इसका कहानी थोड़ी सी लंबी है यह माइनस प्लस कैसे हो जाता मैं आपको बताऊंगा आप थोड़ा सा इंतजार करिए Po Dalman कर analyst कर्वाद नो फिर मैं इसका आपको पूरा फंडा इसका बताऊं गा किork यह माइनसौब देखो अगर कोई बी ग इनने जो खतम हो जाता है वैसे होता जैसे आज कल की राजनीतिक पार्टियों में जो बहुत ही गंदे भरष्टाचारी लोग होते हैं वो अपनी पार्टी छोड़ करके सरकार जिसकी है उसकी पार्टी में चले जाए तो उत्तार जाते हैं से मुएसे यह होता है समझ रहो ना उनकी सारी गलतियों उनकी सारी कमी असाद दूर हो जाती हैं तो चलो आगे बढ़ते हैं भाई मुझे इसमें कमेंट देखना पड़ता है तो यह दिककत पाल देते हैं मेरे लिए नहों चलो ठीक है तो यह हो गया तो इससे क्या मिला कि भाईया हो जो इसَّ का स्क् exceptions होगा त तो क्या होगा तो होगा क्या फिर देखो समझो फिर ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस फाइनल में कुल मिलाके जो आएगा वो माइनस में ही आएगा और प्लस का तीन अच्छा एक बात बताना सभी क्या आपको ये समझ में नहीं आ रहा है सवर्य आवस्थी अगर नहीं आएगा तो मैं इसको अभी थोड़ा डीटील में बता दूँगा आप टेंसन मत लेना चलो तो बच्चा अब यहाँ पे एक कहानी बन रही है कि पलस पलस जुड़ता है माइनस माइनस जुड़ता है ठीक है समझ रहो ना पलस पलस जुड़ता है माइनस माइनस जुड़ता है तो भाईया यह दोनों न जुड़ेंगे यह दोनों जुड़ेंगे यह माइनस है यह माइनस है समझ रहो ना इनमें कोई समानता होनी चाहिए यह तो यह जुड़के 9 हो जाएंगे और यह पलस का 3 फाइनल में जो आएंगे भाई साहब बाबू इन में आएंगे माइनस छे ये बता इसका उत्तर माइनस छे आराग नहीं अनुराग जी बहुत अच्छे राजिव कल्पना बैभो पूजा कुमारी वाटसअप याद हो आपको तो बिल्कुल नहीं आएगा संभव नहीं कि आपको समझ में आजाए ऐसा हो इनी सकता है चलो देखो इसमें भाई कुछ लोग बुढ़े लोग जुड़े हैं 180 साल वाले उनको समझ में नहीं आएगा तो हमारी गारंटी नहीं है चलो ठीक है यह हो गया मिटाएं कि आप लोग इसक्रीं साट ले लिया और इसको ठीक है जैसे हल हो जाये तो इस्क्रीन साइट निकाल लिया करो जिससे की लिख सको बाद में आराम से दीरे दीरे पानी पीपी के नहीं तो वैसे तो मैं मिटा दूँगा तो तुम लिख पाओगे नहीं अब एक्स कमान दो रखके निकाल लो सभी बताओ मैं नहीं करूँगा चलो मैं देखता हूं कौन- अमनोज सिंगर इक्स कमान दो रखके मुझे इसका मान बताओ हर कोई बता है नहीं यह थपड़ मारूंगा खीचके जानलो चलो जल्दी बताओ यक्स कमान दो रख करके बताओ अ पिरियंका इनका भी दूसर क्या रहा है दादी इतना पीछे कहे हो तुम हां इतना पीछे कहां से काम चलेगा कपिल मनु राजपूद पूजा कुमारी यंसिका पटेल रतन समोटा इनका नाम है हम समोसा बोल रहे थे ठीक है ठीक है अच्छा है टेक्निकल सर्मा जी ठीक है कोशिस कर रहे अच्छी बात है देखो बहुत कर लोग माइनस बता रहे हम भी उत्तरमाला वाला मिला लिका कितार है कर लो कर लो बच्चा कर लो कर लो कर लो कि चिराग पटिदार तुम्हारा तो कभो नहीं आने वाला है तुम पढ़ते नहीं हो तुम के वल दूसरे काम करते हो हम हां तो यक्स कमान अगर दो रखोगे इम लिए परदनी चalen ऑंगे face कि माइनस में तीन माइनस कटिन हाए ठीक है सब्सक्राइब यह आपका हो गया खतम पहला कोईश्चन खतम हां कोईश्चन खतम पैसा हाजम अब अगले में चलो बढ़ो उपासना अवस्ति बहुत अच्छी बात है कि आप लेट हो गई महाना आत्माय जो होती वहीं लेट होती है वकी छोटे-मोटे आत्मी लेट नहीं होते चलो यह होगे खतम अब एक ब अब इसतार से पढ़ाना है प्यार से पढ़ाना है तो आप लोग यह बताओ किताब उताब लिये हो कि नहीं हम आई देखो किताब कहां पी लेकर बैठोगे तो खोपड़ी में थोड़ा बहुत गुसेगा हम अगर नहीं समझ में आरा ना जिसके बाल चिला दो जिसके समझ बिल्कुल नहीं आ रहा है को पड़ीक बाल चिला दो आधा लेटर तेल सुबेरे ठोका करो सरसो आला इस समय तो तो तेल भी महिंगा होगे जिनको खरीबना है कि हाँ दिमाग धीर धीर ना तेल पड़ेगा ना तो गूमेगा तो फिर आने लगेगा तो सभी किताब लिये ह तो बच्चा किताब लिये हो तो सुनो ना बता रहा हूं सुनो देखो किताब लिये हो तो कुष्टन नंबर सिकेंड पर आ जाओ एक्सरसाइज 2.2 क्लास 9 का NCRT मैथ चल रहा है यहां पर लिख दूं कि देखो राइटिंग वाइटिंग अच्छी बन रही है नहीं एंसी जाने दो चलो उसके आगे जानगे तुम तो कुष्टन नंबर सिकेंड में क्या कह रहा है है हां देखो एक बड़ी आफ़त यह है कि कुछ बच्चे हमसे सिकायत करते हैं कि कौन सा बोर्ड पढ़ाते हो उनके मार परिसानी बड़ी रहती फोन करते हैं कौन सा बोर्ड पढ आते हो तो बेटा देखो में तुमको एक बात बता दूना अगर मैथ में दो में पांच जोड़ोगे तो पांच दूशाथ होगा न यह साथ यूपी बोर्ड में भी होगा सीबसी में भी होगा बिहार बोर्ड में भी होगा जारखन बोर्ड एंपी बोर्ड हर किसी के बोर् तो चैप्टर आपका आगे पीछे हो सकता है लेकिन है सब वही समझ रहो ना इफ लिए पढ़ो पूरा इमानदारी से बिल्कुल भी टेंसन मतलो हां यह मुख NCRT से मैं पढ़ाता हूं जो केंद्र सरकार की NCRT ऐसा मानलो होती है मतलब में NCRT में का मतलब जानते हो कुछ राज्य आस्तर पर NCRT होती है तो यह राज्य वाली नहीं है क्योंकि हमें पूरे देश के बच्चों को पढ़ाना है कि वह एक राज्य नहीं कि मैं यूपी वाली ले लूँ यूपी की NCRT या फिर बिहार की NCRT ऐसा कुछ नहीं है अगर जो बच्ची CBSC बोर्ड पढ़ते हैं वो देखेंगे तो उनका कोईस्टन सेम टू सेम मैच करेगा CBSC बोर्ड के बच्चों से कोईस्टन सेम टू सेम मिलेगा उनकी लैंग्वेज सिर्फ इंगलीज है बाकी एक्वेसन वही है मिला लेना जो CBSC वाले है ठीक है तो चल मतलब क्या है बहुपद को इंगलीज में पॉलिनोमियल बोलते हैं जो CBSC वाले उनको मालूम होगा क्योंकि वह हिंदी नहीं समझते हैं सिर्फिवाला के अलग है दुनिया रहती है तो देखो यहां पर हमें क्या गयात करना है बई समझो यहां से मुझे लग रहा है लाइट कुछ जादा है का हम ज्यादा गोरे दिख रहे हैं का लाइट जादा है मतलब चमक रहोगा जादा आप लोगों को थोड़ा सा कम कर द देखो मैं अफिली भाइस में आगे ना अपने काला काला दिखा बूट जीक से ना समझो इधर देखो तो कुष्चन क्या है हां एक चीछ समझो यह ऐसे लिखा होता है इसे पी आफ जीरो बोलते हैं कहीं किसी से कुष्चन उच्चन बताना तो पढ़ लेकते हैं कुछ देखा है तो पी आफ एक्स ठीक है बोलना तो सीख लो कम से कम मैं थाया ना है और अगर इसको देखें यह पी आफ के यह आपको आफ लगाना है बस उसका नाम बोल देना जो अंदर में बंद हैं समझ गए ना तो बच्चा इसमें क्या करना है कुष्चन नबर सीकेंड में कह रहा कि पी आफ जीरो पी आफ वन और पी आफ टू ग्याद कीजिए और जो इक्वेशन दिया गया है अब मैं इसका हिंदी नहीं लिखूंगा एक बार पढ़ दे रहा हूं फिर से सुन लो कुष्चन कह रहा है निम्नलिखित बहुपदों में से परतेक बहुपद के लिए पी आफ जीरो पी आफ वन और पी आफ टू गयाद कीजिए तो बहुपद क्या दिया है ददा यह दिया है हां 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 वाई का स्कॉयर माइनस का वाई और माइनस का वाई के बाद प्लस का वन इसका क्या निकालना है पी आफ जीरो निकालना है देखो इसका मतलब समझो भाई यह यह पी आफ जीरो का मतलब यह है कि जहां-जहां पर वाई है वहां वहां पर सुन लाके ठूस दो हां भास्पश होई का आंस्प प्रियंका और भाई सावधान रहो दूनों इसे मिनन धोनों बोला एकट्था दोनों कमेंट कट्था दिख गया मुझे और मैं समझ भी गया कि तुम लोग कहा कर रहो हैं ऐसा नहीं है कि मैंने ही समझ रहा हूं जो लोग चैटिंग कर रहे ना पू कि एक पाइनल में तो फाइनल में कितना हो जाएगा बच्च यह जीरो हो जाएगा यहाँ प्लस का वन तो आप कहोगे की फ जीरो इक्वल क्या यह एगा वन ठीक है कियो बही जाए पकल नहीं लग रहे है का यह कि नाई ठीक है कोई दिखकत नहीं कि चलो help एक जगह पे जीरू रख दिया वन notor हो गया ना देखो बच्चा एक एक पार्ट में तीन तीन पार्ट हल करना है समझ रहे हुए हो ऊहना एक एक equation में same to same equation में same to same sorry equation नहीं से polynomial बोलेंगे हाँ एक परकार से बभुपद है तो इसमें अब हमें क्या निकालना है पहले तो यह कुश्चन में लिखे दें तब बताई दूखा पी आफ वन निकालना है इसका कोई मान बताएगा सोनम राय ठीक है कमेंट आ रहा है आपका ठीक है अच्छी बात है बेरी गुड चलिए आदेश यादो अंसिका राजीव आदित्य परसांत पटेल यह बच्चा सुनो हमाईसे इतना बेवकूप तो नहीं है कि हम भर बढ़ा आपके लिए जाएंगे तुम पहले कलास को लाइक करो सभी चलो तूरंत लाइक करो एक मिनिट के अंदर उसके बाद आगे पढ़ाते हैं टाइम भीताओगे न तो इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता थिक ना इसलिए टाइम नहीं बिताओ तुरंत लाइक कर दो जितने भी नए महमान आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जल्दी करो फिर मैं प्याफ वन निकाल के बता रहा हूं आपको बहुत जल्दी करो भाई जल्दी करो ना करोना करोना बोलने से करोना निकल रहा है क्या जमाना आ गया है हां मैं तो लाइक करने को बोल रह जल्दी करो जल्दी देर नहीं और हां जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब नहीं करें तो भी कमेंट कर पाएंगे कोई पैसा लगता है जल्दी करो फटा फट कि शिराग पटिदार बेटा तुम्हें बलाक कर दूंगा क्योंकि मैं तुम ना मेरी नजर में कई दिन से चुब रहे हो कि तुम बड़ा कूज़रा खचरा बेजते रहते हो कब ऑइमोजी बेज दोगे कब ऑडिबा बेज दोगे कब ऑबल्टी बेज दोगे मैं तुमको देखता रहता हूं रोज बंटी सिंग, कौन गलत आंसर दे रहा है, कौन है गलत आंसर दे रहा है, ऐसे बढ़ोगे, रुको बताता हूँ मैं इन लोगों को, ठीक है, रुको चलो, इधर पहले इसको कर लेते हैं, तब इनका बताते हैं, देखो बच्चा, तुई आफ y 1 निकालेंगे न, इसमें जहां जहां पर y है, वहां वहां पर 1 रखोगे, ठीक है, तो y का स्क्वाइर है, मतलब यह 1 का स्क्वाइर हो जाएगा, माइनस y की जगा पर 1 और प्लस का 1, फाइनल में यह 1 का चाहे जितनी बार स्क्वाइर करो, जैसे कोई TV कमरीज हो, उसको चाहे इतना गी पिया दो, तेनर त लगा दो, कितनी भी लगा दो, इसका मान एक के आएगा, कितनी बड़ी घात लगा दो, लाखो में लगा दो, इसका मान के आएगा, हमेशा वन आएगा, तो उसी तरह से इसका दो घात है, तब यह वह नहीं आएगा, और माइनस का 1, प्लस का 1, देखो बच्चा जो एक जै गड़ जाएगा ठीक है तो बहुआ यह प्लस वन है यह वन है तो यह जूड़ के टू हो जाएगा अब बीच वाला यह सीधा साथ है इसको किसी के साथ जूड़ने का मतलब नहीं है यह माइनस का वन कि ऐना यहेगार आगे जगह है तो चलो कि किद आइगा बच्चा कर लो कर लो कर लो फटीक है कि है सोरभी परजापति बहिए सora बीचिए आपको तब आएगा जब आप रेगुलर क्लास देखोगी ना मामा के हां बंडारा थोड़ी है कि एक दिन आ गई मिल गया लेगी पर साथ चली गई रोज आके पढ़ो तब आएगा ना एक दिन में नहीं आएगा चलो देखो जो बच्चे रेगुलर नहीं पढ़ रहें उनको नहीं आ रहा होगा और एक बात ये भी समझे लो बेटा पिछली कलास नहीं देखे हो तो उसे देख लो चैनल पर पढ़ा है ठीक है तो पहले कुष्टन में तीन मान निकालना था क्या क्या निकालना था पी आफ वन पी आफ जीरो पी आफ वन मैंने दो निकाल दिया पी आफ तीन निकालना इसको मैं आप निकाल देता हूं ये ल आप 2 अखागे इसका स्कॉायर होगा उथी दो और फाइनल में आपका 4 हो गया माइनश कर 2 और प्लस काी जान से आप फ्लस फ्लस एड़ करोगे मैंने काई बार बताया है जो जो नंबर पॉजिटिव है वो आपस में जूड़ेंगे ठीक है तो यह चार एक पांच माइनस दो फाइनल में आएगा तीन घटा होगे यह आपका अंसर हो गया जैसे मैंने अभी बताया था ना जो नालायक नालायक टाइप के हैं वही जूड़ेंगे जो अच कर लो इसमें कुछ बच्चे बात करें कुछ बच्चे पढ़ रहें तो जो पढ़ रहें वह पढ़ने वाले हैं वह आपस में जूड़े हैं उनका मतला पढ़ाई है जो नहीं पढ़ने वाले वह चैटिंग कर रहे हैं क्योंकि नहीं पढ़ने वाले आपस में जूड़ गय जलो आ इसक्रीन साट लेलो मैं इधर शूप जाता हूं थोड़ा सा लिख रहा हूं का वहां मेरी भी फोटो ले ले ना इसक्रीन साट में मेरी भी फोटो आनी चेहिए थोड़ी सी देखो आ गई अब आया तुम लोग किचो गए नहीं तो हूं फ़ गले रहेंगे का दिन पर सब अ देखो अभी आपका कुश्चन हो गया आ कितना हो गया एकुश्चन साई बॉप एकषजिस बहुकल का को किस्चन सिक्यंड का पहला हो गया है थधरन माइन करना है Four पी ऐस अगर हम एक कुश्चन बताएं तो आप दो कुश्चन करो एक बताएं तो दो करो तब अच्छा होगा अगर तुम सोचो कि मस्टरवा सब लिख दे थाम उतार ले तो बच्चा फिर कुछ होए होए ना समझ रहो ना लक्षमी बर्मा ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं था मनें कहा नहीं मास्टरों नहीं बोल रही रहा है भटरों नहीं मैंने आपका वीडियो देखा यूटूब से नम बल्ल या है हम बोले चलो ठीक है बहुत तुम तेज बोल रहे हैं मैं डर रहा हूंँ तुमसे फिर मैंने रख दिया बाद में अपना कॉल-aल किया होगा फि ot bin saama कर तो च्छार्वर माइनस hai अगला लिखो अज़िका क्यूं है Denson myself के अब यह इसमें विए आपको यूं निकालना है Build 1 सो पी आफ मेस जीरो निकालना जालना में कि आप 2 निकालना है si बहुत अच्छे इतना सुन्दर सुन्दर बच्चे जुड़े हैं ना कि वो पढ़ नहीं रहें सिर्प बाती कर रहें चलो ठीक है ठीक है तुम किसी चीज में एक्सपर्ट बन जाओ किसी भी चीज यह दो देखो हमें क्या-क्या निकलना भाई इदर साइड में मैं लिख देता हुँ पी आफ 0 निकलना है ठीलिक निकलना दिख रहा हैना nro of 2 निकलना है कि यह 3 निकालना है मैं क्या बोल रहा हूं हम फी आफ 0 कुछ तो लोग नहीं सुन पा रहे होंगे पी आफ जीरो यह इनका नाम है च्छा का छोटे वाले का हाँ चलो तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं मनीस मानी बच्चा देखो हमारे पास इतने करमचारी नहीं है कि मैं तुम को हर चीज का पीडिया बनवा बनवा के दूँ और तुम बैठ के आराम से लेते जाओ समझ रहे हो ना अभी कोर्स लेने को कहेंगे पांच रुपया जमा करने तो द पर दे सकते हो का जुगार लगा यहां जाओ बइठ जाओ है इस एक भी निठी फोन आया था वो बताओंगा बाद में चलो आगी उकर ता गुरुजी जितना पैसा लगेगा हम देंगे बस हमारा बिहार बोर्ड में आपकी बार निकलवा दो बस हम कर देखो तुम्हारा य पहर टेबल वहां वहां पर क्या रखेंगे 0 रखेंगे तो यह टी के जगापे 0 प्लस यह टू इस टी की जगापे जीरो का स्कॉयर और माइनस इस टी की जगा पर 0 का क्यूब बस इतने तो करना था हमें ठीक है ललित मीना भूत अच्छा बेरी गुड आग लगा दो ठीक है तो यह टू प्लस जीरो और यह प्लस देखो बच्चा 0 का स्कॉर करोग्वे जीरो होगा है है तो आपको बच्चा चाहे छोटा हो चाहे तो यह पड़ा हो असर उतने करता है है वैसे यह है जाय जए वैसे ज्दशन inग्स बिचे में पलत में लगा तो छी मिला के जीरो दो ऋश्चा जाता लगंए तो यह कितना हो जाएगा जीरो और माइनस यह जीरो हो जायेगा इसकी चुरकी पर जाए जितनी घात लगा दो कोई मतलब नहीं है सेम हो ऐसे जैसे कोई इंसान मर जाए तो उसे चाहे जितना कुछ खिला पिला दो कुछ होने वाला है नहीं तो वैसे यह जीरो है इसकी घात चाहे जितनी लगा दो जितनी भी लगा दो कोई मतलब नहीं वह 0 ही रहेगा तो यह क्या हो जाएगा जीरो भाइया यह सब जीरो-जीरो है इनके आगे पीछे कौनों है यह नहीं है तो यह जो बचे को बस समझ गए न सभी पंकज यादो समझ में आ रहा है पंकज का बाई दो चार चार आ रहा है और कोई निकाला अच्छा ठीक है अब यह बताओ तुम सभी अब मैं नहीं बताने वाला हूं एक एक बच्चा बताओ पी आ फोन क्या होगा जहां जहां पर टी है वहां वहां पर वन रखोगे सभी बच्चे तुरंद करके दिखाओ मैं तुम्हें दो मिनट का टाइम दे रहा हूं और दो मिनट भी जादा है कि जल्दी करो बेटा देर ना करो हां कि जल्दी करो पी आफ वन का मान बताओ आप सभी मैं आपसे कुश्चन पूछा हूं चलो जल्दी करो फटा फट बोल दो भाई बोल दो जल्दी से और है सुनो दादा कलासवा की की लाइक करें जो कलास को लाइक ने किया भाई तुरंद लाइक कर दो फटा फट रहार पहुंचा है तीन-चार-फांस लाइक गरीव आदमी को भी कुछ आगे बढ़ाओ ना सुन्त सिंह बटा तुम तुम्हारे लिए तुम्हेरे पास कोई सब्द ही नहीं है हिमान्सु बर्मा, गीता मौर्यातुल, संतोस, सुरेश, मनीशा, दिलीब, तनू, राज, कल्पना, जुंगी, जंगली, सबका कमेंट आ रहा है चलो ठीक है तो सब कुछ ठीक है ओके है बिल्कुल चल भाई, चल भाई, चल भाई, चल भाई, चल भाई, ठीक है तो बच्चा इसका मान वन अगर तुम रखोगे देखो मैं इसको लगाया तो हूँ नहीं अभी तो मुझे मलूमें नहीं कहाएगा देखो मैं बता देता हूँ वन रखोगे क्या है एक आधो 20 ही रहेगा यह फान हो ईसपर रख उती वं का मुल्टी पलता करो गया की अ benzulu का मैं आधोiantes नि-' Renee मिनगलें रहेगा मंसाइड कर दे रहा हूं लेकिन बताओंगा नहीं दैसे मैं बताया उपर वाला वैसे तुम कर लोगे देखो सार्ट कर्ट में बता रहा हूं यह आएगा तू प्लस वन प्लस यह टू और माइनस यह वन बस इतरह आएगा दू दू चार एक पांच दू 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 चार एक पांच आज मैं से गया चार इसका करेक्ट आंसर फोर होगा क्या होगा हो रहा हैगा चार आएगा परसांद जी ठीक है मंदाकिनी सूर्य वनसी समझ में आ रहा बच्चा अब बच्चा हो की नहीं हो लेकिन मुझे तो लग रहा है कि बच्चे ही हो क्योंकि नाइंथ की कलास चल रही इसमें कभी-कभी बहुत से गारजियन भी पढ़ते हैं तो उ थोड़ा सा लाजसरम के साथ बोलना पड़ेगा वहीं घरगार जीन देख रहे होंगे अगर सिर्फ बच्चे बच्चे देख रहे हैं तब तो अलग बात है नहीं कहेंगे यह बहुत गडबड आदमी है हो गया मिटाएं चलो तो पी आफ तू निकालो कोई अब आप लोग तो निकालोंगे 5 to कि चलो बाऊचो निकालके बताओ यह यहनी दो रखना आपको जहां जहांँ टी है वहां वहांपर क्या रखना है कि चलो ठीक है देखो यहां पर समझो आप लोग हैं कई लोग मुझे पता है चलो ठीक है अच्छी बात है देखो हम भाई हमारा यह उद्देश से होता ना कि बच्चे बोरना हो बच्चों को नीद नह लगे और बच्चों को मजा है इसलिए मुझे थोड़ी एक्टिंग करनी पड़ती है चलो ने तो बच्चे पढ़ना कहा चाहते हैं यह पढ़ना थोड़ी चाहते है पी आफ टू कमांड निकालो कितना आएगा जहां जहां पर टी है वहां वहां पर दो रखना है मसूद बर्मा मसूद आरम सौरी बर्मा जी नीचे थे उसमें आ गया थे लिजेंड गौड गेमिंग अदित्ते मिस्टर परफेक्ट शिवं तरनू आओ पवां ओमा ठीक है चलो तो जहां जहां पर टी है वहां वहां पर हमें दो रख देताना है ये दो तो पहले सही था इस त्मीकी जगह पर दो रख दिया इसकी जगह पर यह दो अब एसे ले लिया और टी करी स्कुराइर का मदलब दो का स्कुराइर माइनस थी का क्रीwest कियुक मदलब दो कं ciao бы है कि यह दो ऐसे ही रहेगा आइसे का है रहेगा पहले जाő मिघ & a गलत पक्का गलत कि यह माइनस का चिन थाना थी माइन सी इस नहीं बदलेगा ठीक है बच्च अब देखो इसमें जितने जितने प्लस में नंबर हैं सभी जूड़ जाएंगे जो जो माइनस में हो घड़ जाएंगे इसमें दो तरीका है चाहे तो तुम प्लस माइनस इनको काट पीड़ दो यह खतम हो जाए लफड़ा कटम हो जाए सिर्फ चार बचेगा और चाहे तो तुम्हें काम करो इन सब को जोड़ो आठ तूटा कर लोगे वो थोड़ा गंदा लगता है ठीक है हाँ लेकिन अगर यह कुश्चन बढ़े हैं नंबर तो आपको पहले काटना आसान रहेगा बाद में जोड़ की घटाना फिर कोई मतलम नहीं रहेगा जिसमें हम लोग पढ़ रहे हैं बहुपद बहुपद को इंग 2.1 जो है वो खतम हो गया है 2.2 में दो कुश्चन मने किया है अभी तक आप लोगों ने भी किया है और 2.2 में केवल 4 कुश्चन है तो तीन और चार आज हम लोग कर लेंगे यह चैप्टर खतम हो जाएगा ठीक है आप समझते हैं पहला कि सत्यापित कीजिए कि दिखाए ग निम्निस्तितियों में संगत बहुपद के सुन्यक हैं और यह मान का दिये गए हैं दादा यह देखो यह चैचा लोग इसे हैं यह क्या है भाईया 3x प्लस 1 और इनके छोटकव जो दिये गए हैं वो क्या है माइनस वन अपान थिरी मतलब आप समझ रहो आईसे पूछ रहा है कि सिद्ध कीजिए क्या सिद्ध कीजिए सिद्ध यह कीजिए कि भाईया फलाने आपके लड़के हैं जैसे आप से कोई कहे मातलु मैं आज के जमाने में ना मैज्च करता है कि अजो का ना है तो बच्चा क्या कर रहे हो भई कुछ समझ में आ रहा है चलो सुन लेते हैं मतलब की बात समझते हैं क्या करना है इनको सिद्ध करना है कि दिखाए गए जो मान है इनके क्या है बहुपद सुन्यक है सुनक को क्या भोलेंगे बच्चा zero above polynomial English medium उलेCVSC जीडोड वाले समझे ले zero पहलिनॉम्यल तो हमें ये पॉरोब करना है कि जो value दी गई है एक्स की वो क्या है इस polynomial का zero है वो कैसे होता है जीखो समझो अगर ये दिया गए अमान हम इसमें put करेंगे रखेंगे तो अगर यह total value 0 हो जाती है तो हम लिखेंगे कि यह जो दिया गया मान है इस बहुपद का सुन्यक है अगर 0 नहीं होता है कुछ भी आ जाता है x y z 1 2 3 4 5 8 10 20 40 तो लिखेंगे कि दिया गया मान इस बहुपद का सुन्यक नहीं है चलिए try करते हैं कि आजओ फटाफट तो बच्चा क्या करेंगे अब लोग हम इसमें मान रखेंगे चाहे तो यहां पर लिख लो कि यदी कि पी आफ माइनस वान अपान थ्री ऐसे लिख लो कोश्टग में अच्छा लगेगा काम आण कि तूनने आता है कि तूनने आता है तो तो पी आफ एक्स इक्वल थ्री एक्स प्लस वन का यह लिख लो कहानी लिख लो जरूरी है का यह बराबर माइनस वन अपान थ्री एक तून्यक होगा वह यह हिंदी मीडियम वालों के लिए लाइन लिखना जरूरी इसलिए है क्योंकि अच्छा लगे कि जैसे दाल भाद वनाये हो और भाईया उसको फ्राई कर लो अच्छा सा बढ़िया से अल्ला सुनते आज मिला करके तो क्या हुआ रही तो वही दाल लेकिन उसका टेस्ट बदल गया बदल गया कि नहीं ज्यादा मेहनत भी नहीं लगी और उसका टेस्ट कई गुना बदल गया तो वैसे इसमें है बच्चा तुम हल तो इसको करोगे मान तो निकालोगे सिद्ध भी करोगे लेकिन अगर यह लाइन लिख दोगे न तो यह फराई हो जायागा एक परकार से मतल हमारी जीएफ नहीं तुम कभी यह वर्ड नहीं सुन सोचते ने बने दिमाक में समझ रहो ना जो कुछ नालायक टाइप के हैं वही कमेंट करते हैं एक काम करता हूं मैं यह बिना मतलब का ही तो कमेंट कर रहा है ना पढ़ो चाहे तुम जाओ भाड में पढ़ोगे तो है नहीं मुझे मालूम है 60 सिकन्ड के लिए तुम्हें मैंने रोंक दिया चलो अब तुम्हें जादा खुजली नहीं होने वाली है एक दम पर एसान करके रख दिया जो पढ़ने वाले हैं उनको भी नहीं कमेंट करने दे था हां तुम्हें पढ़ना लिखना तुह लाइप मे अब इसको लिखने के बाद मैं मिटाओं गए स्क्रीन सांट आप लोगों नहीं लिया तो ले लीजिए अब मैं मिटा करके आगे बढ़ता हूं चलिए ठीक है मैंने आपको पूरी कहानी बता दिया पूरा मंत्र बता दिया बैटा अब तुम अपने से कर सकते हो मतलब का काम समझो यहां से अपने से कर सकतो यहां पर अब यहां से हम P of minus 1 upon 3 निकालेंगे यानि इसका मतलब यह है कि जहां जहांपर X है वहां वहां पर minus one upon three रखोगे यह हो जाएगा three into minus one upon three और plus का one ठीक है बच्चा तो भाईया यह तीन से तीन कट जाएगा देखो गुड़ा में है न ऐसे कट जाएगा यह है तो final में यह minus one उपर बचेगा और plus का one equal का हो जाएगा बबवा equal zero हो जाएगा यह zero आ गया न तो आप लिखोगे क्या लिखोगे zero हो गया बस बात खतम अब नीचे लिख दो आता हां लिख दो गेदा अच्छा लगेगा आता हां यक्स इक्वल माइनस वन अपांथरी बहुपद तीन एक्स प्लस वन का तुन्यक है अब यह मैं हर एक में नहीं लिखूंगा यह पहला था इसलिए मैंने इसको सजाद हजा के आपके लिए करवाया है अब मैं सभी में नहीं लिखूंगा बच्चा ठीक है यू उतारलो इसको इसको इसक्रीशार ले लो पहला हो गया मैंने पूरी कहानी बता दिया अगर तुम नहीं समझे तो वीडियों को बैठ करके फिर से देखो बहुत अच्छे से बताया हूं पूरा दिल से बताया हूं चलो इस इसक्रीन साट ले लो चलो अच्छा पोज पे चलो ले लिए खिचबे नहीं करोगे तम कब तक खड़े रहेंगे मिटाने भी चल रहे हैं तो यह हो गया आपका पहला का पहला पार्ट बच्चा अब इसका दूसरा पार्ट करते हैं हम लोग अच्छा एक बात बताओ इसमें से कौन-कौन किताब लिया है कौन-कौन नहीं लिया और बेटा एक लाष्ट वार्निंग सुन लो जो लोग चैटिंग कर रहे हो गल्फेंड वाफ्रेंड का मफला चला रहे हो ना उनको ब्लग कर देंगे तो फिर दुबारा तुम्हारा कभी कमेंट नहीं आएगा पढ़नी पाओगे इसलिए अपना दिमाग अगर पढ़ाई बच्चे जोड़ दो आखे चैटिंग करो किसके लिए नहीं हो पढ़ने वाले जो हमारा कार्य को देख रहे हैं उनके लिए तुम्हारा टाइम बरबाद करने लिए दिए नहीं चलो आगे चले चलो तो इसका सिकेंड पार्ट देखो बेटा समझो सिकेंड पार्ट देखो सिकेंड पार्ट दिया है पी आफ एक्स अच्छा चार से बताएं तीन तुमारे काका करेंगे जिनको आ रहा है उनके छटपटी मचिए पी आफ एक्स इक्वल 5 एक्स माइनस का पाई देखो बच्चा इसमें का दिया है माइनस का पाई इसमें दिया है एक्स का वैलू 4 अपान 5 क्या दिया है Kyx, equal, four upon five, यह मान रख करके आपको बताना है किया जिरो आता है नहीं आता है अगर जिरो आयेगा तो यह इसका सुन्यक होगा और अगर जिरो नहीं आएगा तो सुन्यक नहीं होगा ठिक है समझ में हा रहा ना सबको समझ में हा रहा न बाबू चलो तो अब हम क्या करेंगे इसके मान रखेंगे लाके इसमें धकेल देंगे पि-आफ जहाँ जहाँ एकस है वहां वहां फार अपान 5 रखेंगे तो यह हो जायेगा 5 इंटो 4 अपान 5 माइनस का पाई यह पाई वहाई लगा है सीधा-सीधा, पहले से मालूम चल रहा है यह नहीं होने वाला 0 यह फोर माइनस पाई आएगा और अगर तुम्हें काम करो इसमें मान भी रख दो पाई का तब यह जीरो नहीं होगा तो आप लिखोगे वही लाइन जो मैंने लिखा था अब मैं दुबारा नहीं लिखूँगा यहां पर ठीक है क्या लिखोगे यहां पर लिखोगे क्या लिखोगे लिख दो क्यूंकि ऐसे चिंद बना तो अच्छा लगेगा चूंकि पी आफ वोर अपसाइव does not equal 0 does not equal 0 आता है x equal 4 upon 5 आता है x equal 4 upon 5 दिये गए बहुपद 5x minus pi का सुनिक नहीं है दिये गए बहुपद 5x minus pi का सुनिक नहीं है ठीक है Mr. Perfect बेटा पढ़ लो अगर तुम्हें तो थोड़ा सांत रो ज्यादा उछलो नहीं हां समझ रहो ना मुझे तुम्हें अकेले नहीं पढ़ाना न मरे पास और भी हजार बच्चे देख रहें उनको भी तुमुझे ख्याल रखना है ना तुम्हें तीन नंबर आ रहा है तुम उछल रहा है नहीं चोड़ दो सब छो से बताओ पेपर में तुमारे जैसे ना ऊपर को पर करके लटक जाता है नीचे को सिर करके नुक आता नहीं है जो आ रहाए उसको भी करओ जो तक कहता है मुझे उतना रिबाईज करोगे मैं उतना आंगी रिबाईज जरूरी है नगे तुम लोग खुद से बताओगे इसके आगे वाला मैं अकेले नहीं करूंगा अगर पढ़ना लिखना है तो समझो यहाँ पे देखो अगला यह दो पार्ट इसके हो गए तीसरा पार्ट है बहिया कह रहा है इसमें कि यदि पी आफ एकस इक्वल गिवेन क्या दिया भई x का square minus 1 इसमें दो value दिया गया है x equal 1 भी है और minus का 1 भी है यानि आप क्या करोगे एक बार x की value 1 put करोगे एक बार minus का 1 put करोगे अगर p of minus 1 equal 0 आ जाता है तो आप कहोगे कि minus 1 जो है वो x square minus 1 का एक सुन्यक है और अगर p of 1 ये भी 0 आ जाता है तो कह दोगे ये भी सुन्यक है मतलब जिसमें 0 आ जाएगा कह दोगे वो सुन्यक है जिसमें नहीं आएगा वो क्या है सुन्यक नहीं है ठीक है धेम राज सर्मा बच्चा देखो यहाँ पर कोई rally नहीं हो रही है तो कोई राजनीतिक कमेंट से कोई मतलब यहाँ पर है नहीं ठीक है समझ गए ना चलो तो अब हम एक एक मान निकाल लेंगे चलो अच्छा तुम लोग बताओ मैं करूंगा नहीं बताओ तुम अब मैं बताया हूं न p of 1 जहाँ जहाँ पर यक्स है one रखो और मुझे यह बताओ जीरो आएगा या नहीं हाँ या नहीं बोलो अतुल कुमार सबसे पहले बता रहे हैं राहू ले दो देव की दुकान बहुत अच्छा भाई देवी की दुकान कहां से आगे तुम तुमारी तो खोच जारी थी कई दिन से इधर यार जगा थोड़ा कम है यार जहाता है इधर से हाँ चलो बिनोद म्यूजिक विसाल कुछ तो बता रहे हैं कि है और कुछ तो बता रहे नहीं है ठीक है बच्चा देखो समझो मैं बता देता हूँ जहां जहां पर x से 1 पूट करोगे बेटा तो यह ऐसे बनेगा फाइनल में 1-1 इक्वल 0 तो जो बता रहे थे हैं उनका सही है आप लिखोगे क्या लिखोगे अरे भाई लिख दो ना कुछ चनमत यही दिया था कुछ और था यक्स का स्कुएर माइनस 1 था ठीक है आप लिखो क्योंकि पी आफ वन इक्वल 0 इसलिए दिया गया मान एक्स बराबर 1 बहुपद एक्स स्कुएर माइनस 1 का एक सून्यक है ठीक है क्या है सून्यक है वैसे तो आपके उत्रमाला में इसका अंसर हाँ या नहीं में दिया होगा बस मतलब सून्यक है या नहीं है आपको हां या नहीं बताना ऐ इसमें लाइफ में आप हां लिख तो तब भी सही है केवल हां लिख दो बस चलो समझो है अगला वाला भी कर लोगे आ commodity बता देता हूँ छोटा साय कुछ बच्ची कम जोर है लोगे अब जहां पर यक्स है माइनस का रखोगे एक माइनस का 1 का स्कॉायर और माइनस का 1 माइनस का स्कॉायर कर दोगे तो प्लस हो जाएगा चैनल यह प्लस ऻो जाएगा माइनस फिर तो जीरो आज नो प्लस वर जाएगा है यानिYO नहीं अर jrage i.s स्क्रिंसार्ट लो मैं देखता हूं इसमें और कितना कुष्चन है 2.2 है ना इसमें अब मुझे लग रहा है सिर्फ एक है कुष्चन और बच रहा है बस जल्दी स्क्रिंसार्ट ले लो बचवा फटब फट ले लो ले लो तुरंद ले लो देर नहीं चलो तीन नंबर हो गया अब एक ठीवर बचा है दोनों है ठीक है दोनों क्या है इसके सुन्यक है मतलब जीरो आप पॉलिनॉमियल पेदान्त पांडे कुछ समझ में आ रहा है आ रहा ना भईया तो चौथा वाला कर लोगे की नहीं सभी बच्चे बताओ हाँ या नहीं इसका नेक्स्ट पार्ट कर लोगे या मैं बताओं जो बच्चे कर लेंगे बोले हाँ जो नहीं कर पाएंगे बोले नहीं चौथा पा आपकी साथ पढ़ने में मुझे बहुत अच्छा लगता है मुझे भी बहुत अच्छा लगता है लेकिन पढ़ने वाले होता बना कुछ तो ऐसे कचरे जुड़ जाते हैं जिनको देख करके खून खूल जाता है उनको पढ़ने से कोई मतलब ही नहीं चौथा पार्ट कर लोगे सबी कर लेंगे लगबों कुजा कुमारी देखो बैटा NCRT की मैं बात कर रहा हूं जो में NCRT है प्राइबेट किताबों की बात नहीं कर रहा हूं जो मुख NCRT भुक है उसके एकार्डिंग चार कूश्चन है अगर आपकी कोई प्राइबेट भु कोई नया नहीं होगा इसी में से कुछ होगा घुमा फिर आके लिकास सिंग राजपूत कि देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं नहीं नहीं लो सब कर दे रहे हैं तुम छाप लो हां छाप लो समझना नहीं एक को पहली बात तो टाइम से जुड़ते नहीं है साथ बजे कलास सुरू होगी तो यह जुड़ेंगे एक गंटा बाद इसमें एक्स का दो वैलू दिया है एक्स का मान क्या क्या दिया है माइनस का वन दिया और दो दिया है दोनों मान पर आपको ट्राई करना है चलो ठीक है देख लो मैं एक के बताऊंगा इसमें का बस आप बजे हमारी कोशिस है एक अगस्त से चलेगा कोशिस तो भरबूर है कि सब कुछ चले लेकिन क्या करूं मैं भी तो इनसानी हूं नहीं कि हाँ चले गदस का भी चलेगा तो पी आफ माइनस वन मान रखो जहां जहां पर यक्स है वहां वहां पर माइनस वन रखो लाकर यह हो जाएगा –1 और यह प्लस का ओन और यह हो जाएगा –1 और मार गुगा 2 यह माईनस्प्लस भाईय हो जाएगा 0 और यह माईनस्प्लस का हो जाम माईनस्प थीन व॥ाइनल मेंगो सब 0 हो जाएगा तो आप लिखोगे हां हां ठीक है कि लिखोगे हां एकस बराबर माइनस वन दिये गए बहुपद पी आफ एकस इक्वल एकस प्लस वन इंटु एकस माइनस टू का एक सुन्यक है जो को मैं बोल दे रहा हूं जो पढ़ने वाले लिखने वाले बच्चें वो लिख लेते हैं ब दिया गया मान एकस बराबर माइनस वन दिये गए बहुपद पी आफ एकस इक्वल एकस प्लस वन इंटु एकस माइनस टू का एक सुन्यक है बस हो गया ठीक है समझ में आ रहा है ना नीली मा एको बच्चा जो भी नए साथ ही जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले बाबू आप लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब करते हो किवल पढ़ते हो चले जाते हो फिर अगले दिन आपको कलाफ नहीं मिल पाती है यह यह मुसीब करना और बीना सब्सक्राइब किये तो आप कमेंट भी नहीं कर पा रहे होंगे यह भी तो एक पबंदी होती है तो चलो आप लोग करोगे आपकी बारिमान दारी से मैं मान रखते रहा हूं हल करो गया रेटी हो ना चलो तो पी आफ अब टू हम हर जगा जहां जहां यहां रखेंगे तू रखेंगे इसको भी ट्राई करेंगे तो चलो बच्चा मुझे यह बताओ अब तुम सभी यह दो माइनस दो यह यह हल करने पर जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा है पर अंजलतिवारी ठीक है ठीक है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड चलो बताओ जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं देखो आप सब्सक्राइब कर लो तो आप भी कमेंट कर पाऊगे इसलिए आपका कमेंट नहीं आ रहा क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो और जो सब्सक्राइब नहीं कर रहा है वो कमेंट नहीं कर पाएगा अगर आपको य संधीत नितीज सतनामी रूपेश आयन तिवारी बेरी गुट बहुत अच्छे बच्के। निर्जल यादो रामकिसोर प्रीतम रोट जीवम सुकला राजबीर गीत मोर्या पंकज यादो थनु हजारेज चंद्रकांत पाठक आवाज कट रही इनकी पाठक जी क्या सबकी आवाज तो नहीं कट रही है तो यह हो गया आपका यह कुष्टन ही खतम हो गया 7 इसमें का कुछ कटीन वाला है वो मैं करवा देता हूं 4 और तो हो गया पाच्माँ पार्ड तुम Those both कर लोगे मैं नहीं करवाऊंगा चालओ करवा देता हूं पाचमा आपके लिए हों मौर्ख है पाचमा होमवर्ख है खुद से करके बताओ थार्ड question में इसके आठ भाग हैं टाइम तो थोड़ा लगे गाना कई भाग है इसके मतलब यह पापा है इनके आठ लड़ी का है अब तो सरकार अमारी नियम ला रही हम दो हमारे एक क्या बिनमना है कुछ आप लोगों को भी समझ में आए कि नहीं इसमें चलो पहले कुष्टन देखो आप लोग अभी समझना अभी टाइम बहुत बचा है वो सकता है आप लोगों के नियम टाइम तक नियम आ जाए कि हम दो हमारे कोई नहीं समझ रहे हो ना यहां पर इतना पापूलेशन हो जाएगी कि ऐसा रूल आजाएगा भाई ना अब मना है यक्स इक्वल माइनस यह मापान यल यह मैं बता रहा हूं इसलिए चुकि इसमें यह यल यम बी सीडी दिया है तो हो सकता है तुम्हें कुछ दिक्कत हो इस वजह से मै अर्मी तैयारी फिटनेस बहुत अच्छे दीपक यादो जोती मतलब इनका दोनों नाम है यह आधा मेल है अधा फीमेल है तो पी आफ माइनस यम अपान यल निकालोगे यह मान लाके एक्स की जगह पर रखोगे तो बच्चा यह एक्स की जगह पर ध्यान दो यहां पर यह यहां पर एक्स है उसकी जगह पर तुम क्या रखोगे माइनस का यम अपान यल कुछ समझ रहे हो कि नहीं इसको थोड़ा और लंबा चोड़ा करके लिखें जिससे तुम और अच्छे से समझ सको देखो समझो क्या करेंगे इसको थोड़ा नीचे लिख दें क्योंकि हमारी कोशिश है कि तुम्हें समझ में आए है एक एक पॉइंट भूलो नहीं ये यह न है यक्स की जगह पे हम क्या रख रहे है माइनस का यम अपान यल यह यह यन हर में है यह आन्स में थीक है बच्छा और यह प्लस का यम अलग से इक्श्ट्रामे अर्ये यह कट जायएगा ग भाइया लोहा से जब आग टकराती तो का होता है मतलब आग में लोहा डालो गे गरम होगा और उमें पानी डाल दो गया होगा तो बूत जाएगा न बस वही से यह क्या होगा अब खतम होजागा जीरो आजाएगा आजये मोहंती कुछ समझ में आ रहा बच्चा देखो एक बात आप लोग समझ लो एक बात आप समझ लो कि आप लोग सभी बच्चे कलास को बिना कहे रोज लाइक किया करो बाबू ऐसे मज़ा नहीं आती है जानलो मेरा दिल तूट जात अंदर से एकदम लाइक जरूर किया करो ठीक है ऐसे मत मारो मुझे भी जब तक मैं थोड़ा एक्टिंग किया करूं तब तक तुम लोग स्क्रीन साट ले लिया करो अपने हो इसलिए बता दे रहा हूं बाकि नए बच्चों को नहीं बताता हूं समझ रहो ना कुश्चन हो हो जाए तो मैं कुछ और करने लगता हूं कि उतना देर में तुम समझदार हो इसक्रीन साट ले लो तुम्हें मालूम है कि इसके बाद मिटा के इसको लीप पोत के अगला करवाएंगे न हूं चलो समझ गए ना कलपना यादो कुछ समझ में आ रहा है तो यह आपका हो गया इसमें का एकाद पार्ट और है जो बड़ा खतरनाक है मैं उसको भी करवा देता हूं है मैं का करना था मैं तो अहीं नहीं लिखा नीचे लिखो लिखो इसको करने के बाद नीचे लिखो ऐसे जैसे इसके पीछे वालें बताया हूं मैं इसमें आठ पार्ट है मैंने पांच पार्ट में सब बोल बोल के बताया चिला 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 के उसी तरह से इसमें भी लिख लो समझ रहो ना अगर अभी अभी जुड़े हो तो वीडियो को थोड़ा बैक करके देखो लाइब सेसन अब थोड़ा भीस्तार से लिख दोगे तो थोड़ा अच्छा हो जाएगा है ठीक है चलो तो बच्चा यह आपका कितना हो गया अच्छा तभी इसमें कोनों बता रहा था आठ पार्ट है कि अरे गदों मैं वह आठ की नहीं बात कर रहा था न्या वाला कुश्चन की बात कर रहा था ना सत्वा में देखो दिया है P of X equal 3X का स्क्वाइर माइनस का 1 यहाँ पर X का 2 मान दिया बच्चा, बड़ा खतरनाक है यह मान, बड़ा डेंजरस है यक्ठी तो ही दिया है, यक्ठी यह फलाने चाचा है, यह थोड़ा हूँ रहे ठेह हुए है पहलें से यह दोनों मान बारी-बारी इसमें रखके आपको बताना है कि 0 होता या नहीं होता है, ठीक है परजापती सागर, बहुत-बहुत धन्यवाद आपको, free A student, दिल से धन्यवाद, दिल की गहराईयों से अंदर वाला धन्यवाद चलो, ठीक है, बहुत आगे बढ़ोगे, यह हमारी सुब कामनाएं है, चलो, तो अब क्या करेंगे हम पहले एक बार माइनस का 1 अपान अंडर वूट 3 रखेंगे, और एक बार 2 अपान अंडर वूट 3 रखेंगे, दोनों बारी-बारी रखेंगे, अगर 0 हो जाता है तो लि नहीं है बस, तो यह हो जाएगा, पी आफ, ए सुनो, सबको थांक्यू जो बोल रहा हूँ ना, मैं सब लोगों को नहीं बोला, मैं उसको बोला जो लाइक करा था, नहीं तो सब लोग उसमें हिस्सा बटाओ, चलो, तो यह 3 जहां पर एक्स का स्कॉायर है बच्चा, उसकी जगह पर माइनस वान अपान थ्री रखोगे, ध्यान से देखो, यह अक्स के चुर्की पर क्या लगा है, ऐसे समझे लो जैसे तुम्हारे पापा है, और वो करजा ले लें कहीं 10 करोण रूपया, 10 करोण रूपया करजा ले लें, उसके बाद वो कुछ दिन बार निपट ज होती है, वो उसका उत्रादिकारी उसका बेटा ही होता है, अगर नहीं तो बेटी होती है, यह होता है लेकिन क्या है खिर वोसमपती कहीं बना कर नहीं जाता बल्कि बहुत गढ़ जाता है, और व बताने लगा बीच में यहाँ पर बच्चा इनके खुपड़ी का लगा इसक्वायर लगाए अब इसकी जगह पर एमान रखा जा रहा है तो यह स्क्वायर जो है ना इनकी उपर से खुपड़ी पर अहट के इनके ऊपर लग जायेगा समझ गए ना क्या होगा इनके उपर लग जाएगा चलो तो यह क्या होगा अब यह चली नहीं रहा आप तो भाईया रूप जाए कमिनेटी इसको थोड़ा जाड़ने फूंकने दो इसके नजर लग गई तुम लोग ध्यान से इतना देख रहे हो तो यक्स कमान रखो माइनस का वन अपान अंडर उट तीम इसका स्कॉयर क्योंकि यह स्कॉयर एक्स के उपर लगा था इसलिए इसके उपर लग गया और माइनस का क्या होगा वन ठीक है अब बच्चा इसको समझने के लिए तुम्हें थोड़ा इधर चलना पड़ेगा लचमान रेखा खीच रहा हूं इसी अंदर में समझना इस रेखा के बाहर मत जाना देखो बच्चा जैसे अंडर उट तीन है न अगर हम इसका स्कॉयर करेंगे तो तुम जानते हो क्या होगा वह यह तीन का स्कॉयर करना तो तुम जानते हो तीन का स्कॉयर करना तो जानते तो यह कितना आ गया अंडरूट नो आया न और इसका वर्गमूल करोगे बचवा तो तीन आएगा तो कुल मिला करके हम तुम्हें यह सिखाना चाहते हैं कि अगर कोई भी नंबर है जिसका अंडरूट पे चिन लगा है मतलब उससों पर एंडरूट लगा है अर उसके बाद किया है अंडरूट लगा है लेकिन उसका इसकौइर है तो तुम डारेट उस नंबर को लख सकते हो बस यह सब पूरी कहानी लिखने से अच्छा है तुम डारेट 3 लिख दोगा यह नी सिसका मान क्या थीन होगा? समझ गए ना है और देखो अगर अंडरूट में पांच का स्क्वायर लिखा है तो बच्चा इसका मान क्या होगा पांच होगा तो यह याद रखना मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहां पर भी हल करेंगे मान रख देंगे तो तुम चट बटाने लगो गया कैसे होई गई हां समझ गये ना हम लो पता वीडियो को टक पटा करहें है मैं जाम हो गया का भई कैमरा इस नाट बीजिबल फ्री जो रहा वीडियो अच्छा ही है मतलब कर दो बताओ मुझे लग रहा है कि रूका हुआ है को मतले ना तुरन्त हीलने वॉल अभी मां जिन्दा हूं तो मैं जिंदा हूं तो मैं चलूँगा भी टेंसन मतलो रुकॉब को मैं फिर फे चला देता हूं न इने खाल बील रहा हूं हानवाथ वात हील रहे हैं देखो देखो खुपडी भी मेरी मेरी कि दिल रहना यह सब कैप्चर कार्ड का कमाल है यहां पर कई डिवाइस लागे होते हैं एक साथ में तो कुछ डिवाइस होते हो थक जाते हैं और रुक करके मुझे गाली देने लगते हैं अब इतना सुबहरे से नादा है मुझे कभी तो आराम करने थे भाई इसमें मेरी क्या गलती है चलो ठीक है अब चलने लगा होगा ना चलने लगा ना परसांत कुमार जैसे तुम हीना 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 कर रहे हो ना वैसे अभी तुम हीना होगे अभी देर नहीं रुको परसांत कुमार तुम्हें लास्ट वार्निंग दे करके पांच मिनट होल्ड किया इथैर चलो में तो यह क्या होगा website ममें आपको इसका सारा कहानी बता दिया अब यह होजाएगा माइनस होन की स्क्राइर करोगतुम था जाएगा प्लस होATE गार यह प तो यह कट जाएगा यह था झाईगा यह हई जो बचेगा बहिया भूबार वो बचेगा 1-1 और फिर 0 आजाएगा क्या आजाएगा 0 अले सुन्दर्फ लिख लो तो आप इसका क्या अंसर लिखोगे हाँ क्या लिखोगे हाँ लिखोगे बस हो गया ठीक है या फिर वो लंबा वाला बात लिख दिना जो मैंने बताया है चूकि पी आफ माइनस 1 अपान अंडर रूट 3 इक्वाल 0 इसलिए दिया गया मान एक्स बराबर माइनस 1 अपान रूट 3 दिये गया बहुपद पी आफ एक्स एक्क्वाइर माइनस 1 का एक सुन्यक है थोड़ा सा बुद्धी लगाओगे लिख लोगे बुद्धी नहीं लगाओगे तो लटके रहोगे चाटा गट्टा जीसे हां समझ लो चलो चंदन बर्म समझ में आरा ना बच्चा वापस आ गया वापस आने दो देखो मैं इनको एक मौका देता हूं जिंदगी हर किसी को एक मौका देती है न तो जो भी यहां गलती कर रहा बेटा उसे मैं एक बार 5 मिनट के लिए रोकता हूं उसे एक मौका मिलता है कि देखो समल जाओ तो तुम्हें फिर पर्मानेंट के लिए क्या कर दिया जाएगा यहां से परखास्त कर दिया जाएगा सेवा से बाहर हो जाओगे फिर चलो आज मैं तीसरा ही करवा भी पाऊंगा चौथा कुश्चन नहीं होगा क्योंकि तुम लोग चाहते हो मैं सभी करवा हूं अब इसमें तुम्हें सब मिटा दिया अगला मान लिखके खुद से कर ले ना इसमें एक और मान दिया था दूई बटा रूट तीन कर लोगे ना इसमें एक मान और दिया था दो बटा रूट तीन कर लोगे ना बोलो सत्वे में दो मान दिये थे पहला मैंने करके दिखा दिया वन अपान माइनस वन अपान रूट तीन कर दिया अब दो बटा रूट तीन करके ऐसे कर ले ना अगर जीरो आ जाएगा तो लि पाल तू की न टंकी न करो हां चल लो तो मैं इसको मिटाता हूं अब यहां से समझो बिटा एक मिनट एक बात सुनो तुम लोग बाई कलास को बाबू लाइक करो यार ऐसे मजा नहीं आरे ठीक है जितने भी नए बच्चे है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें बिल्कुल फ्री यूटूब पर पढ़ो रोज साम को साथ बजे से लेकर साथ बचकर चालिस मिनट तक साथ बचकर चालिस मिनट तक हम दो चार दस मिनट देर तक पढ़ा देते हैं वह हमारी खुसी है हां साथ चालिस तक होती है कलास बाकी साम को 7 से 740 टाइम याद रखना रोज के लिए याद रखना तो भाईया यह दिया है 2X प्लस 1 इसमें X का मान दिया है बच्चा X का मान 1 अपां 2 दिया है क्या दिया है X का वैलु 1 अपां 2 दिया गया आपको X की वैलु 1 अपां 2 पुट करना है if the value of fee of minus इंग्लीज के चक्कर में उल्टा हो जा रहे हैं सुनो इफ द वैलू आप फी आफ वन अपान टू इज इक्वल जीरो इस गिवन वैलू एक्स एक्वल वन अपान टू विल वी जीरो आफ पॉलिनॉमियल 2x प्लस वन अरे इंग्लीज बोलने की प्रेक्टिस कर रहा हूं तुम लोग भी समझ जाओ थोड़ा मोड़ा समझ में आया ना कुछ उल्टा-पुल्टा की नहीं देशी भासा में समझ लो कि अगर दिया गया मान एक्स का जो है एक बटा दो इसको रखने पे जीरो आता है तो यह दिया गया मान एक बटा दो दिये गया बहुपद दो एक्स प्लस वन का एक सुन्यक होगा कि समझ गए ना लेकिन उसके पहले हमें आज पढ़ना है रिमाइंडर थेवरम क्या पढ़ना है सेस्फल परमिये कि सभी के बास किताब है एंसी आर्टी वाली ठीक है बादे एंसे आर्टी गंटा न बच्चा अज हम लोग पढ़ेंगे सेस्फल परमिये क्या पढ़ेंगे कि सेस्फल परमिये जिसे बोलते है रिमाइंडर थेवरम सथ है ऑस तो प्रूम्स आज हम लोग पढ़ेंगे बेटा भाहरो पढ़ लो तो अच्छा है नहीं तुम्हारी गेमिंग आडी ना तुम्हारे गर चली जाएगी और तुम्हें आथ निकल लो गया तो पढ़ लो कमेंट ठाल दूना करो अभी 45 सिकेंड का मैं होल्ड किया हूं भी मैं तीन मिनट का साथ दूंगा फिर तीन मिनट यह सो लाइक भी नहीं हुआ तुम लोग सेघर भी नहीं करें जिए च्छा लोग क्या करना चाहते हो पढ़ना चाहते हो यह फटाफट जल्दी लाइक कर दो च्लुझ Спाश्पल doğrubia क्योंकि जो आगे का एक्सराइग एक्सपल अलवा कि अगर आपको आपको क्कोो सेस्प करना है और यह जरूरी है कि दो मिनिट हम बेट कर रहे हैं आप लोग जल्दी से कलाश को सेयर करके लाइक करो पुरन हंडेड प्लस लाइक पहुंचाओ पहले 200 लाइक कि यह कलाश चलेगी एक गंटे में पढ़ाऊंगा दिमाग पकाऊंगा नोचूंगा अपने आपको आप लोगों की कोई जिम्मेदारी नहीं होती है क्या होती है ना आप फिरी में पढ़ रहे हो घर बेटे पढ़ रहे हो बाबु तो कर दो ना इतना सा करना है इसमें कोई ब मैं इसलिए रुका हूँ कि आप लोग कलास को सेर कर दो जल्दी से सभी सेर कर दो एक एक बच्चा जब तक सेर नी करेगा और लाइक नी करेगा तब तक मैं सुरू नी करूंगा और बहुत इंप्वार्टेंट टॉपिक है आज का जो टॉपिक है बेट अगर इसको तुम तो आज समझ लो फिन नाइंत में दिक्कत बड़ी बारी है जल्दी सेर सभी सेर कर दो एक एक बच्चा जब तब खेयर हुआ कि अगर कि रुको मैं इनको ब्लॉक करके आता हूं और उसके बाद फिर आगे बढ़ता हूं ठीक है क्योंकि यह कुछ कि अलग तरह के भी प्राणडी आ जाते हैं जो 24 गंटा फोन करते हैं इनको चाहिए कि हर समय बात हुआ हो गया सभी कर दिए कोई नहीं बचाब सभी कर दिये भई अभी तो डेर्ड़ सो प्लस भी नहीं पहुंच यार मतलब कैसे क्या चाहते हो तुम लोग पढ़ना चाहते हो न पढ़ना चाहते हो ना बच्चा तू पॉइंट टू में कुश्चन चार अच्छा तू नमाद याद दिलाए कौन है यह महानात्मा कौन थी भाई जो याद दिलाया मनोज याद हो ठीक है मनोज जी मैं उसको ही पहले बता देता हूं चलो सेस्पल पर मिये बाद में बताऊंगा पहले कि शुकर नंबर चार करलो क्या शुकर देखता हूं अदा मिनट और मु absolute करें और बिना सब्सक्राइब करें आप कमेंट नहीं कर हो इसलिए आप सब्सक्राइब करो बल्याइज कि हो गए 200 पहुंचाना है 200 पहुंचाना है वह जाएंगे बस सिंपल सा है देखो तुम्हें कुछ टेंसर नहीं लेना कि 200 कई से आएंगे कहां से आएंगे सबी जितने वी बच्चे हैं अपने वर्टसप के गुरूप में सेर कर दो दो चार जो भी हो आपके जो गुरूप में हैं या मोवाइल में अंतलब कॉंटेक्ट हैं वर्टसप में चाचा चाची अंटी अंकल भाईया भावी देदी सब को बेज दो बस-बस कोई ने-पोई किसी ने किसी काम का चुकि पढ़ाई सब के काम की होती है तो चलिए सुरू करते हैं नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिबार पीबियार स्टडी में तो बच्चों आज आप पढ़ेंगे क्लास नाइंथ की एंसी आटी उसमें सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे 2.3 सेसफल परमिये बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं उनमें आदित्य कुमार है राहुल कुमार है राहुल बाबु भी है भैरोडराम गेमिंग रूपेस प्रियंका अमित संजना तिवारी चे दूबे प्रितम विश्वास और प्रतिम अभिसकर्मा धोनी अंसिका संजय सिंग यसराज बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं माफी चाहते हैं सब का नाम नहीं ले सकते हैं चलिए हम अपने टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं तो बच्चों सेसफल परमिये हम नहीं ठीक है जो हेडिंग लिखा ना विटा वो मिटाया नहीं जाएगा तो चलो ठीक है कि ओके बेरी गुड चलो तो टूपाइंट टू का जो कुस्ट्ट फोर था वो क्या कहता था चलो पढ़ते हैं टू पॉइंट टू का कुस्ट्ट नमबर फोर आप लोग किताब में देखो अपने सभी देखो कह रहा है कि निमनलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिति में बहुपद का सून्यक ग्याद कीजिए क्या करना बच्चा सून्यक कल में बताया नहीं था इसको क्या माले बताया था नहीं बताया था सायद कुछ बच्चे ब editor न॓ पर बैए चलो देखू ठीक है तो मीछ नमबर चार và यह यह तो इसका क्या करना में सून्यक कर इंकालना है सुननर को इंग्लीज में बोलते हैं zero of polynomial मतलब इस polynomial के zero find करने हमें जो सीबसी वाले हैं उन के पी आफ एक्स एक्स प्लस फाइब तो इसके क्या करने हमें जीरो फाइंड करने मतलब सुन्यक निकालने हैं तो बच्चा सुन्यक निकालने के लिए हम क्या करेंगे पी आफ एक्स जो दिया है उसे जीरो के बराबर करेंगे ठीक है जीरो के बराबर करके इसके क्या निकाल ल के बराबर होगा तो यहां से यक्स कमान निकालोगे बाबू माइनस का पांच होगा और यह माइनस का पांच क्या है इसका सुन्यक है क्या है इसका सुन्यक है लिख लो स्क्रीन साथ ले लो रूपेश बेटा देखो मोबाइल नुमबर यहां जो कमेंट कर रहा हो ना बहुत लाते लात मार खाओगे समझ लो कुछ समझ रहो कि नहीं पढ़ने आयो नहां कोई नटंकी थोड़ी हो रही है पढ़ लो यह तो भाग जाओ तुरंट भाग जाओ मैं सीधा सीधा बोल रहा हूं बुरा लगे तो लगे लेकिन सिर्फ पढ़ने वाले बच्चे रहें कि इनको कुछ करना है इनको यहीं सब करना हो यहां से भागे तुरंट तो यह क्या हुआ आपका हो गया अंसर इसे आप लोग नोट कर लो इसक्रेंसाट ले लो मैं इसमें थोड़ा सापको और एक लाइन कर देता हूं वो क्या है समझ लो इदर साइड में इसके पीछे वाला जो हो अपद के जीरो है यानि सुन्यख है या नहीं है तो हम लोग क्या करते थे जो मान दिया होता था उसको इसमें रखते थे अगर सुन्ने आ जाता था तो लिखते थे कि यक्स की जो बैलू दी गई है उसको equation में put करने पर polynomial में put करने पर 0 आ रहा है आता ही इसका सुन्यक है करते थे ना तो बच्चा हो इसको एक बार चलो इधर verify कर लेते हैं वैसे question में कहा तो नहीं करने को लेकिन मैं आपके विश्वास के लिए इधर करवा देता हूं इसको उतारना नहीं केवल समझे लो देख लो बस तो जो हमारा polynomial है P of x यह है x plus 5 और हमने इसका जो सुन्यक नि किवल एक्स की जगह पर अगर हम एक्स की जगह पर माइनस पांच रmeal तो यह जीरो आना चाहिए तो बच्चा यह से हो जाएगा माइनस का पांच प्लस का पांच इकूल के आजए गा जीरो सुन्नि हो रहा है न अगर कर लो इसका कोई मतलब नहीं था इसको मैं आपको किवल संतुष्टी के लिए करवाया कि आप समझ जाओ इसका मतलब क्या है जो बच्चे पीछे का कोईस्टन नहीं देखे हैं चैनल पर वह कलास है कल वाली वह देख लें बेटा दूबे जी नाम लेके जो कमेंट कर रहे हो कि समझ रहे हो ना जो नाम लेके कमेंट कर रहे हो किसी का यहां पर नहीं है किसी का नाम कोई लेके कमेंट नहीं करेंगे अब पूरी तरह से कडाई के साथ हैं पर पढ़ाई के साथ तुम लोग की कुटाई भी जरूरी है लेकिन यहां कुटाई का तातर पर है कि तुम बल और बिना उस सेवा के तुमारी हड़ी मजबूत होती नहीं है आपको पता है कलास 9 में हर बच्चा पढ़ रहा है कोई बच्चा बड़ा हो करके आईस बनेगा अधिकारी बनेगा जीले का डीम बनेगा और कोई बच्चा उसी जीले में सफाई कर्मी बनेगा नाला में यहां कच्ड़ा में गुष गुष के नली साब करेगा समझे लो बहुत बड़ी बात बता रहा हो दिमाग से सोच लो अभी तुम नाइंथ में पढ़ रहे हो तुमारा भविस से आगे बच्चा है तुम ही में से कलास में एक कलास में सो बच्चे होते हैं 50 बच्चे हैं कोई तो और कोई उसी जिले में सनक पिजाड़ू लगाएगा क्यों सफाई कर्मी बनेगा ना कोई तो कौन बनेगा भई जो पढ़ रहा है मानदारी से कुछ कर रहा है वह अगे बढ़ेगा वह अधिकारी बनेगा और का यह जो नंबर दे रहा फ्लाने का नाम लेके कमेंड कर रहा वह क्या करेगा वह उसी काम में आएगा समझ लो तो अब तुम अभी सोच लो कि तुम्हें सफाई कर्मी बनना है या फिर जिले का मालीक बनना है कुछ बड़ा करना है उसी अधार पर पढ़ो हाँ जैसे काम करोगे वैसे तो मिलेगा ना जो बहुत तो काटोगे चलो इसक का सिकंड़ पार्ट क्या है पीया एक से क्क् Soon सिंपल सी बात है इसको जीरो के बराबर करते हैं पी आफ एक्स को जीरो के बराबर करते हैं पी आफ एक्स बराबर क्या करेंगे जीरो तो पी आफ एक्स कमान कितना है बहिए इसका मान कितना है एक्स माइनस पांच है तो बिटा यह एक्स माइनस पांच बराबर क्या करोगे जीरो तो यक्स कमान के आएगा पांच आएगा देखो मैं दो लाइन में इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मेरे पास जगा नहीं है नहीं तो तुम सोच वाइसे करना इसे नहीं करना इसको नीचे एक तरफ करते जाना है एक मिनट रुको में इतनी लंबी कहानी फालतू का लिखा देता हूं मुझे confusion हो रहा है कुछ बच्चे ऐसे नूट कर लेते हैं और वह सोचते हैं कि मुझे ऐसे ही करना है तो बेटा ऐसे नहीं करना अगर तुम्हारी कापी किताब में जगा है तो इसको एक ही लाइन में करना है तो ज्यादा अच्छा लगेगा ठीक है नितीस दालना है मतलब 0 कि हाइंड़ जीरो आफ गिवन पॉलिनोमियल तो सिकेंड है प्याफ एक्स इक्वल एक्स माइनस फाइव यह दिया है अब यहां पर जगा है तो यहां पर बनने का काम तो प्याफ एक्स इक्वल जीरो के बराबर करेंगे तो यह इसका मतलब ही हुआ तो कमान पांच आई एंसा हुआ ऐसे लगाना था एक ही जगा पर निचे थोड़ा सा कम जगा थी इसलिए मैं उसको दो बार में अर्जेश्ट कर रहा था बगल बगल आजेक्स समझेते यह पांच क्या है इस बहुपद का क्या है सुन्यक है रोच्य थी एक फरकार से बहुपद नहीं है है κण दूइपद है नहां दूइपद बोल सक्यों अ कुछ बाइनोमियल न एबटा निकुल तुम नाम लेके कमेंट कर रहे हो ना नाम लेके कमेंट कर रहो नो पढ़ लो बता रहूं बाघ बारिकल राहूं टो मेरे चलती ही और नहीं देखाई ऑम तो चैनल पर अ है बात में देखे ले कि अब आज के लिए है लेकिन रोज रोज छोड़ो के नहीं मिले इसलिए रोजमाथ चोड़ो c graduates आठ बजे चली थी ना आज ठीक है आगे चलो देखो ये दो पार्ट हो गया तीसरा पार्ट है इसमें का भाई पी आफ एक्स इक्वल टू एक्स प्लस पांच इसका तुम लोग अंथर मुझे बताओगे चलो इसका सभी बच्चा बताएगा कितना आएगा भाई इसका सुन्यक बताओ देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है सटर्डे को कल टेस्ट होगा और कल 200 रूपए का सर्प्राइज होगा जो बच्चा तीन कुष्टन अधितम कर लेका दस में से उसे 200 का सर्प्राइज मिलेका तुरंथ याद रखना जितना पढ़ाया हूं उसी में से पूछा जाएगा बहुत छोटा-छोटा कुष्टन तुम लोग की कापी चेक होने वाला भी तो समझ रहो ना कापी चेक होने वाला प्लान भी बना रहे हैं लेकिन उसमें कंडीशन होगी कि तुमें अपने अंसर एक निश्चिट टाइम दे दिया जाएक को इसन लिखने के बाद उतने जल्दी हमारे पास आजाने चाहिए य नहीं ऐसे नहीं होने वाला थिक है कितना आएगा यसराज सिंग बता रहे हैं बाई मनोज कुमार माइनस पांच बटा दो बता रहे हैं दिलीप माइनस पांच बता रहे हैं और लीडर गेमिंग डॉन तुम लोग का लग-लग उत्तर आरा सबका एक उतर आएगा सब का सुनिक निकलना भालों के लिए इस बन संग्गी अवियो इसका 0 निकालना भी इन फंड करना है ऊपारलों के लिए संग्डißtर, मैं भी इंग्लिस में बोलेंगे 0 कि तो फैन्डेश बन व्ल जिछा लोग पृनिम्य यह क्या तो क्या करते हैं बच्चा यह जीरो के बराबर करते हैं, यह तो करते हैं न, तो इस कमान क्या है यह लाकि इदर पतक दो ना इसमें, 2x plus 5 equal 0, निकाल लो, यह चर्चा इधर जाएंगे, तो माइनस में हो जाएंगे, और यह दद्दा इनके नीचे अग लटक जाएंगे, बस होईगा, माइनस 5 बटा 2 इंच करेक्ट, माइनस 5 अपांट 2 इंच करेक्ट अंसर, मुझे ज़्यादा इधर नहीं लिखना चाहिए मुझे ग्यान हो रहा है मुझे उतर ज़्यादा लिखना चाहिए जिससे मैं यहां कम से कम ऐसे खड़ा तो हो सकूँ लग कुछ समझ में आ रहा है रादे स्याम मातो बिटा जो भी नए बच्चे अभी जुड़े हैं बाबु कलास को लाइक कर दो जिससे कि आपको अगली कलास भी मिल सके और आप बिल्कुल फ्री पढ़ सको घर बैठे ठीक है एक बात बता दें आप सभी बच्चे टेली गराम चैनल जरूर जोईन कर लेना अगर जोईन किये रहोगे तो डेली उस पर लिंक भेजी जाती है जब कलास सुरू होती है वाटसब की सुविधा नहीं बच्चों माफी चाहते हैं हमारे पास तीन लाग बच्चे हैं वाटसब में 256 लोग जुड़ते हैं तो हम कितना गुरूप बनाएं वाटसब वाले हमें कहते हैं तो आप इतना फारा मैसेज बचते आप फराड कर रहे हो वो उनले बंद कर देते हैं तो इसलिए आप टेली कराम चैनल करो अ कि और यूटुप चैनल सब्सक्राइब करो पढते रहो बड़े प्यार से घर तो वह विंडो बतन दबाओ बंडो के बाद पी-सी-टी-र-स से कुछ बटन होती ना इक मिन बता रहा हूं कि पिनल एक मिनट खाए अहां बिंडो के साथ साथ तुम्हें यह यह उफ 10 एक परकार से नहीं घुच्ट अखिव डेल मेरे अज़ये में लगभाग है यह तरह इस ह बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए प्रीतिविसकर्मा पर्दीप चंद्रकांथ पाठक चेतन ठीक है बेटा वकूर आलम निकल लो यहां से तुम्हारे लाइक नहीं पढ़ाई उड़ाई तुम्हारे बसका नहीं चाओ तुम नहीं पढ़ पाओगे यह काफी देर से परेस सकते हो तुम कहuben देते हैं परदान-gmental मों मेरा नमबर आयए क tengokil मेरा इनसान तुम एवड़ का अश,-ड़ान-मबर देख différentes तुम से छोटे ही लेकिन तुम कि तुम खुदे दिये पड़े हो चलो अगला कि इसलिए मैं समझाता हूं रोज समझाता हूं रोज बताता हूं पढ़ लो कि पी आफ यक्स इक्वल 3-2 इसको क्या करना है इसमें आप लोग बताओ देखे सबसे पहले कौन बताता है जल्दी बताओ इसका पॉलिनोमियल का जीरो के आएगा जैसे मैंने बताया था वैसे ट्राइ करो कितना है अब मैंने बताओंगा अगले एक्सरसाइज पर चलते हैं तुम लोग कर लेना सब अब सब कर लेना मैंने बताओंगा ठीक है अब 2.3 स्टार्ट कर रहा हूं ठीक है अब इन्हों दूबे उसको फोन करके गाली दें क्या हाँ बिल्कुल दो तुम लोग मैं बोल रहा हूं ठीक है सब लोग जो नंबर देना उसको फोन करके खुब घरियाओ जी वर के गरियाओ बिल्कुल पूरा खुली चूट हमारी तरफ से कमेंट में नंबर क्यों दे रह आएगा उपर कमेंट में उसको खटेगा ही नहीं ठीक है चलो आपकी आने दो है हां नंबर दो सभी लोग नंबर दो चलो दो जो नंबर देना सब का नंबर ले लो खुब घरियाओ उसको जी भर के दुबारा ना करें वह पढ़ने लिखने आयों कि नहीं कि देखो यहां पर समझो इसको क्या करना है इसमें जीरो फाइंड करना है तो हम लोग पहले इसको क्या करेंगे लिखक जी रोको बराबर करते हैं और इसका वैल में जूह जुन है थिरी एक माइनस दो दिया है इसको जीरोके बराबर करों एand हालो कि रिक्स कमांद मान थ motrice भी हो गया हाँ चलो लिक्लो फटा फट लिक्लो सिवं कुमार प्रिया सर्मा बहुत अच्छे राधे सया मातो बेरी गुट बिए गुट बहुत अच्छे बहुत अच्छे इंका लेलो नर्प सबी लोगत रोहित चौहान यह कापी परेसान है इंका नमबर लेलो देखो पिन कर दिया हूं उपर रोहित चवहान का नंबर लेलो सभी लोग इनको सुनाना जरूर अगर नंबर सही होगा तो क्योंकि यह काफी परिसान है सुनने के लिए उत्साहित है नंबर ले लो ऊपर दिया गया है चलो और किसी का कोई सवाल बेटा देखो मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कोई अपना नंबर कमेंट ना करो किसी को डिस्टब ना करो ठीक है यह को डिलीट कर दिया चलो अगला अब तुम लोग कि मैंना अच्छी बेज़िती करूंगा चलो करो तीन अक्स इसको कर लोगे अब इसमें तो मुझे नहीं लगता कि कुछ बहुत बड़ी बात है इसका कोई आंसर बताए कितना आएगा अब सभी बच्चे कर लेंगे तो बच्चा यह चैप्टर खतम होता है ऎ सुपेतेश आफ्चल बच्चे सब करले न जैसे मैंने फाइस्ट फर्ट सिकेन्ट्र लेके फ़ाइपफ तक किया है वैसे इसमे के अभी एके पार्ट बचाए इक पार्ट बचाए कर लेए बस लोग्या ठीक है एक ही पार्ट और बचा है तो चलो अब नया पार्टी स्टार्ट करते हैं ठीक है बच्चा नया पार्टी स्टार्ट करते हैं चलो चलें शुरू करें अगला नेक्स्ट आप लोग हेडिंग डालो सेस्फल परमिये हेडिंग डालो सेस्फल परमिये चलो जल्दी करो सेशफल पर्मिये लिख लिए इंगलिस में सेशफल पर्मिये को रिमाइंडर थरम बोलते हैं क्या बोलते हैं रिमाइंडर थरम तो बिटा एक मिनिट मैं एप्लिकेशन का लिंक पिन कर दे रहा हूं आप लोग PBR study app डाउनलोड कर लेना जिनको पूरा complete class ही क एपन डीफ भी विमाइ भी चल्वर कि मैं डीक कर्विश पिरवी पूरं सेस्ट करें जल्दी जल्दी पढ़ा दू बहुत बड़ी बात नहीं आप लोग यह बताओ आपको कुछ समझ में आया इंद ना मैंने आपको पढ़ाया ecoas में आया अट आया समझ में ना तो चलो अब next नेक्स्ट मतलब अगला क्या है 2.3 2.3 का जो भी concept है वो सेसफ़ल परमिये पर डिपेंड है तो सबसे पहले हमें सेसफ़ल परमिये पढ़ना होगा सेसफ़ल परमिये पढ़ने के बाद ही हम आगे कुछ इसमें कर पाएंगे अभीनों दूबे पढ़ाई कर लो अच्छा अछी बात है पढ़ाई कर लो बात्ची संडे को करते हैं संडे को आना रहें थ 동 एक बदाउनलोड करके ट्राई करना फिर मुझे बताना अ कि सेस्फल पर्मिय यह क्या है जानते हो कि नहीं यह बताओ कौन-कौन इसको जानता है रिमाइंडर कि थेवरम कि रिमाइंडर थेवरम क्या है जानते हो देखिए जैसे हम लोग भाग करते हैं तो हम लोग को मालूम है उसमें क्या क्या आता है भाग करने पर भाजफल होता है जिससे हम लोग भाग करते हैं जिसमें भाग किया जाता है वो भाच्य होता है जो उपर जाता है जिसे बोलते हैं जो उसका मेन होता है वो क्या होता है भाग फल होता है मतलब उसका रेजल्ट होता है कुलमिला के मेन मुख्य और जो बच जाता है नीचे वो क्या होता है सेसफ भी है लाइब टेस्ट हो गएरा बहुत कुछ है धेर सारा चीज मिलेगा डाउनलोड करना चलो देखो समझो कि तो सेस्पल पर्मिये के बारे में अगर हम बात करें तो आप लोग यह जानते हो कि नहीं का होता यह अझे परन ऐब यह सुने कि निए 1 मिनिट रूखो लिखने ने साथ भाज़्य बराबर है लिखो भाज़्य बराबर अभाज़क गुड़े भागफ़ल हां मि और धन्ट जेश कि भाज़य का मतलब मतलब होता है दिवाइजर और भागफल मतलब कौशियंट एंड रिमांडर प्लिस कर देते हैं ठीक है समझ रहे हो न तो बच्चा इसमें क्या करना है हमें समझो यहां से हमें इसका कांसेप्ट समझना है कि आखर यह सेजवाल पर्मीए क्या है तो आप इसको लिख लो तो उसके बाद फिर हम आपको आगे लिखवाते हैं इसका मुख्य क्या चीज है जो आपको समझना है वो चीज आप समझ लो जो बच्चे NCRT किताब लिए हैं वो बुक खोल लें हैं NCRT की चाहे सीबेसी बोर्ड के हो यूपी बोर्ड के हो बिहार बोर्ड एंपी बोर्ड जार्खंट बोर्ड केरल करनाटक पस्चिम बंगाल कहीं से भी हो आप NCRT बुक लिए हो तो पेज नंबर 46 कोलो पेज नंबर 46 पर आपको सेजफल परमिये दिख रहा है रिमांडर थेवरम दिख रहा है इसीबेसी वालों में दिख रहा बच्चा की नहीं हां एक 42 पर तुम्हें दिया होगा लेकिन वो नहीं है 42 पर जो दिया है वहां से कहानी में होगा तो किसी में 46 48 में होगा 42 घूंड लो आगे पीछे सेश्पल परमिये उसमें देखो लिखा गया क्या लिखा गया है कि मान लीजिये P आफ-एक्स एक से अधिक या एक के बराबर घात वाला एक बहुपध है कि मान लीजिये पी आफ एक्स क्या है पी आफ एक्स एक से अधिक मतलब एक या एक से अधिक घात वाला एक बहुपद है और मान लीजिए पी आफ एक्स को क्यों आफ एक्स से भाग दिया जाता है किससे इसा माने लेने को तो कह रहा है कह रहा है कि मान लीजिए P of X को Q of X से भाग दिया जाता है नहीं X minus A से भाग दिया जाता है ऐसा बोल रहा है आगे कह रहा है तो भागफल Q of X होता है क्या होता है भागफल Q of X होता है यही क्या है सेस्पल पर्मिय हैं नहीं मिल रहा है । तुमको नहीं मिलेगा भाई पढ़ने वाले बच्चे इसे वड्योग याद खाने इनको नहीं मिलने वाला है इनको तेकेवल सोना चाहिए दालबात खा करके दुपारीयम गंटा सोना चाहिए आँ साम को नहीं बोलेंगे जाने दो चलो यह हो गया यह आप समझ गए तो यह पूरा इस्ट्रेक्चर है आपका रिमेंडर थेवरम का अभी मैं इसको थोड़ा सा चलो समझो इदर साइड में दिखो किताब में नहीं मिल रहा है वो भी केवल समझें किताब केटाब के क сказал मिल रहा है समझ लो बस जिनकी मक्ष किन एंसि इतरो Adobe्र मिल रहा होगा देखो कुछ लोग को मजा को मजा आ गया धालबात काके दुन बारीया मैं बहुत आज़ुक अब बेंग्जति हो गए बाई वह रिक्ति लेकिन यहीं बात है। है हम भी ऐसा करते था पहले हम नहीं तो आब आगे left उसमें करना क्या है इंगलीस में लिखाऊ हुगो Pennsylvania इसमें यह बतायो अंगलिस में लिख के कि डिवाइजर देखो अभी में हिंदी में लिखा था यह मत कहना तुम कि हिंदी वाला नहीं देख रहे हो हिंदी वाला मैंने लिखा था मिटा दिया कि इस पेलिंग और आपना सही कर लेना अगर गड़बड होगा तो कि एंटी है प्लस रिमाइंडर अभी मैं हिंदी में लिखा था यही चीज अब मैं इंगलीस में लिख रहा हूँ आप लोगों ने लिखा था तो उसे लिख लो ठीक है तो बच्चा देखो अब इसे हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं इसका पूरा भयानक रूप समझो यहां से कि देखो बेटा 45 सिकेंड में कमेंट रोका हूं एक एक बच्चा का नहीं तो यह लोग ना इतना कचणा कर देते ना यहाँ पे कि तुम यहाँ पर पढ़ नहीं सकते थे देखो समझो कि यहाँ पर समझना क्या है डिवीडियंड यह पी आफ एक्स क्यों भाई यही था कि दिवाइजर क्या था एक्स माइनस एक बार फिर से पढ़ लो किताब लियो देखो जिनके पास किताब नहीं उनको अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा किताब लिये हो तो पेज नंब छहालीस पर दिया सेसभाल पर मिये उसको खोल लो उसमें क्या कह रहा है मैं फिर से बोल रहा हूं अगर नहीं है तुम्हारे पास किताब लिख लो मैं जो बोल रहा chociaż लो आराम fine लूगा लिख है आगे क्या कह रहा है जब पी आफ यक्स को एक्स माइनस ए से भाग दिया जाता है तो भागफल क्यू आफ यक्स भागफल को पड़िये तो आवा थे उपर रहे ना यह आता है ताथा या फिर और जो भी लिखाओ किताब में शेसफल आफ यक्स है तो सेफ़ यह नीचे आफ बचेगा ना आराफ यारा फैक्स नहीं या प्याफ आफ रहोगा न क्या है जो एक मिनट रूख को दिखा रहा हूं चलो अब दिखा है नीचे दिखाल क्या है राफ एक यह क्या है पूरी इसकी कहानी है तो हम क्या लिखेंगे डिफीडियन मतलब या भाज यह भाज जे इसको पकड़ क्या इलिख है दिवाइजर यह भाजक भाजक मतलब इह लाग पट़को ये यह नौ नहीं है मैंने लिखा है एफार एप्पल कि एफार एप्पल है तो इसको तुम नौ लिख लो नौ नहीं है मतलब कान से सुनो दिमाग से समझो और हाथ से लिखो तभी चलेगा अगर तुम सिर्फ छापोगे तो मज़ा नहीं आएगा ठीक है अब प्लस कोर्शियंट कितना आया है क्यों आफ यक्स और प्लस में से सक्क्याaufen यह कहानी है अब चलो इसको पूरा हमेंहा कर अपको बिस्तार से दिखाते हैं ऑर जनीज कुछ समझ में आ रहा है बच्चा राहूल बाबू require राजीव प्रकाशन में भी 46 पर है ठीक है बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारी किताब में मिल गया तुम खुस हो गया चलो मुझे भी याद आगया तुम लाइक ने कर रहे हो तो जल्दी से लाइक कर दो यागे बढ़ते हैं फिर टाइम जादा है नहीं बेश्ट करने के लिए फटा फटा लाइक कर दो तुरंट आ क्या रखना है एक रखना है ठीक है इतना साही करना है जहां एक मतलब कोई भी गिंती रख दो भाया एक मतलब कुछ भी एक कोई मतलब अगर बोले तो पूर संख्या कुछ भी रख दो एक चलो देखो कैसे यहां पर अगर हम ए रखते हैं तो पी आफ एक वल यह हो जाएगा बिटा ए माइनस ए प्लस प्लस शंजो कि यह क्यू आफ एक्स कीव आफ एक्स का मतलब क्या हो पहले बता मुझे जल्दी बोलो कि आफ एक्स का मतलब यहां पर ए रहेगा अंदर में कोश्ठग में कि यह वजाएगा क्यूत ए प्लस आफ यहां पर है मलत यहां पर मतलब यह प्लस और एक्स का मतलब है ठीक है इतना समझ में आए हा nutrition सेसपल तो लेकिन अलग से जोड़ा गया था ना तो यहां पर कहा कि वाफ था क्या था यह तो रिमाइंडर अलग से जोड़ा गया था ना एक मिनट सुनो यहां पर तो सिर्फ और सिर्फ हमें रिमाइंडर लिखना है यहां पर आर आप से कोई मतलब भी नहीं है रिमाइंडर बताओ मुझे चलो बताओ क्या हो जाएगा एक्स माइनस ए अरे यार मतलब इतना देर से दिमाग नहीं काम कर रहा है यह भाजक यहां पर गुड़ा होता है यह जा रहा है आप लोग भी काफी सोच रहा होंगे गलत गलत पढ़ा रहें अभी हिंदी में लिखाता तो गुड़ा ही लिखा था ना कि उसमें भी यहीं लिखा था प्लस देखो कभी कभी थोड़ा बहुत मिश्टेक हो जाती है सोरी इसके लिए चिन वह गयरा थोड़ा सा प्लस कर देखो जाता है वह से फैनल तो नहीं हुआ लेकिन है कुछ लोग क्या करेंगे मिश्टेक वाला पार्ट काट करके वाइरल कर देंगे कहेंगे यह तो गलत बढ़ा रहें मतलब पूरी कहानी समझो हाँ चिन्नी की थोड़ी मिश्टेक थी मैंने माना आगे जाकर के टाट करेंगे जैएगा और श对शान चल जाया देओ कि जिए स्सक्राभाद वालू चल जाय से जाया ऑफ गढ़ मुस्की आज वह जाए में तो यह नहीं होता यह प्लस कर देते तो आगे जाली नहीं होने यह व्या अ dedic जाता तो आगे यह समझ लो ऑसी गलत रास्ते कि फाइनल में इसका गुड़ा करोगे जीर हो जाएका किवाल आर बचेगा या नियों कहें सकते एक हे 15 कुल किया बचेगा वचेगा कि आथ कूल मिला करके फाइनल आपका हो यह इसे लिख लो यही था शेसफल परमिय यह क्या है सेसफल परमिय ठीक है समझ में आया न सबको सबको समझ में आया चलो ठीक है लिख लो यह आपका क्या था रिमाइंडर थेवरम क्या था यह रिमाइंडर थेवरम अब हम लोग इसी अधार पर कुष्टन करेंगी किताब वाला लेकिन मुझे लग रहा है आज टाइम नहीं बचेगा न किताब वाला कुष्टन एकसरसाई 2.3 खोल लो मैं एक बता देता हूं उसी तरह से तुम लोग ट्राइ करना फिर कल बता दूंगा ठीक है मनीशा सर्मा लाइफ लाइफ लाइन सूर्य वन्सी तेजस्वी बहुत बहुत धन्यवाद रूबी दुबेदी हाँ जी बताइए आडर करिए इसक्रिंसाट ले लिया मैं मिटाओं इसे लीपूं की नहीं चलो जैसे हल हो जाओ वैसे इसक्रिंसाट ले लिया करो तुरंदेर ना किया करो और बाद में अराम से फुर्सत में बैठके एक एक अच्छर चापा करो क्योंकि यहां ज्यादा टाइम तो होता नहीं कि तुम छापो और मैं बैठा रहूं है तो बच्चा 2.3 खोल लो जो बच्चे एंसी आइटी वाली बुक लिये हैं चाहे वह यूपी बोर्ड है सीबेसी बोर्ड है कोई भी बोर्ड है और कुछ तो बता रहे हैं कि राजीव परकासन में भी वहीं पेज है तो ठीक है 2.3 खोलो आदेस यादो बिटा पाढ़लो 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 सब मिलेगा पाढ़लो यह आप एक édक और कोई ए पढ़ा कंथा थोड़ी हो है कभी संग बजएगी तुमको मिलेगा थोड़ा-थोड़ा नहीं पढ़े रहो गेसं कुछ ना मिलेगा समझ रहे हो ना मनोज सिंग ठीक है और अंगाबाद से हो तूँ वहीं बैठे रहो बोलो मत 2.3 देखिए बच्चा इसमें मतलब क्या है यह सेस्पल पर्मिय हम लोगों ने क्यों पढ़ाया पता है सेस्पल पर्मिय इसलिए पढ़ा है क्योंकि जो 2.3 का आपका पहला कुश्चन है वह कह रहा कि यक्स का क्यूब प्लस 3 एक्स का स्कॉयर और प्लस यह तीन एक्स प्लस वन इसमें क्या कह रहा है कि निमनलिखित में से भाग देने पर सेसफल ग्याद कीजिए मतलब फाइनल इसका ये है कि इसको भाग करना है किस से है इनसे करना चच्चा से यक्स पलस उन से इनको भाग करना है तो भाईया जैसे मैं तुमको कहूँ कि बेटा तो तुम काओगे इसमें कौन बड़ी बात है इसको तो मैं करी लूँगा हट प्रतिमध कभी ओजाएगा था टाएगा प्रतिम्ह आप में कभी ओजाए गार पिन्टु दुटा ड़्याइज है कर लोगे नहीं कर सिस इसका घृट इसमें करना है देखो ओ तो जैजे कुछ लोग तो इसे कह दे रहे हैं हाँ जैसे लग रहा है अलुवाय खाय लेंगे बास पानी ने पियेंगे यह हो जाएगा लेकिन इतना आफानी फे नहीं हो जाएगा मतलब थोड़ा कठिनाई करनी पड़ेगी इसमें तो हमें क्या करना है बच्चा इसको भाग करना ही नहीं है अभी जो रिमांडर थेवरम पढ़े हो ना उसी को इसमें लाके ढखेल देना है क्या करना है रिमांडर थेवरम लाके इसमें ढखेल देना है हमें भाग नहीं करना है भाग करेंगे तो बड़ा लंबा जाएगा मैं वह भी बता दे रहा हूं को ऐसे भाग करते हैं देखो एक बार समझ लो एक बार समझ लो भाग करते हैं तो बहुत बड़ा हो जाता है कर तो लोग देखो यहां पर समझो इसमें भाग करने का मतलब यह है कि यह से बनेगा उदर यह दिख रहा है न देखो एक्स का क्यू प्ल यहां पर से तुम 3 थैने स्कॉयर चुंद जूड़ जाएगा तो बही साहब यह चार एक्स स्कॉयर हो जाएगा बावू ऊपर से तुम 3 द्योंतार लोगे उपर से तुम सीम्हां चाहिए कि यह काई है तो गलत है क्यों और यहां भी चिन्द बदलेगा तो यह घटेगा दो एकस का है बचे गाऊ किया बचेगा डोयकस का स्कॉायर बचेगा और और प specs Джories आप ऊपर हम कितने ले जाएंगे दो यकस ले जाएंगे इसमें गुड़ा करेंगे तो जाएगाBar और रह सल लोगों को यह बिलकुल लेना पड़ रहा होगा है नwegen यह इतना असान नहीं है हाँ आएगा अगर आप सिष्टम से सीखोगे तो आएगा आएगा सिष्टम से सीखोगे तो आएगा अच्छा एक बात बताओ इमांदारी से इसमें कितने लोगों को यह समझ में आया मैंने जो किया दो इस्टप अगर किसी को समझ में आया तो बच्चा लिखो हां यह यह हां यह यह मैं लिखो जलदी आया समझ में किसी कुष समझ में आया न आया तो ना लिखो ह। है यह कुछ थोड़ा बहुत देखो ये तरीका काफी बड़ा होजाता है काफी लेंती हो जाता है। ठीक है है ईक सूरे क्या प्राव्लम कुछ मिष्टेक को इसको मुझे करना भी नहीं जो भी एओ व सही है तो यह क्योड़ा लगता है हमें यह तरीका करना ही नहीं है हमें क्या करना सेसरफल पर मियूझ करना है जो कि आप ने पढ़ा है यह तरीका थोड़ा लंती हो जाता है इसमें अधिकांस बच्चों का गलत भी हो जाता है इसमें टाइम भी लगता है तो यह तरीका करना ही नहीं है ठीक है कोई बात नहीं जिनको नहीं समझना है बहुत अच्छे हैं क्योंकि वह तरीका यहां पर करना ही नहीं तो हम इसको मान लेंगे क्या इसको हम मान लेंगे जो उपर दिया है उसको पहला पद मान लेंगे उसको दूसरा मान लेंगे डाय चलो है तो समय इसको मान लेंगे पीओ अफ एक्स क्या मान लेंगे पीओ एकस मेंब लेख यकस का q प्लस 3 x का स्कॉएर प्लस 3 x प्लस 1 लिख लो आप लोग इससे इसको क्या मान लेंगे q आफ एक्स चुक्कि हमें इससे क्या करना है भाग देना है ठीक है अब सेशफ़ परमी यह क्या कहती है सेजफल पर्मिये क्या कहती है बता मुझे सेजफल पर्मिये अभी तुम निकाले हो पी आफ क्या निकाले थे बराबर क्या रहा था अभी निकाले हो ना अभी अभी निकाले हो सभी सेजफल पर्मिये से हमें क्या करना है क्यों आफ एक्स को जीरो के बराबर कर देना है यहां है शेशपल पर मिएसे कर upon से एकारडिंग तूरिमायंडर ठोरम एकारडिंट्टू रिमांदर ठोरा अब इधर आज़ाओ नीचे जगा मैं इसलिए मैं इ encanture men3 यॉर्म क्या करोगे बत्या इनको क्या करोगे क्यों आफी X equal 0 करोगे तो Q of X command X plus 1 equal 0 तो X command क्या गाएगा minus 1 क्या हैगा minus 1 अब देखो यह क्या answer हो गया बताँ क्या यह answer है कर यह answer नहीं है यह answer नहीं है क्यों कि अभी यह मान तुम ले जाकर में वाले में रखोगे ठीक है त reality जो आपक पी आफ एस है तो यहां पर किया रखोंगेे प आफ read देखो इसमें मान रख रहा हैं इसमें फ याफ एक्स वाले में तो जहां-जहां यक्स है वह में एक्स हो यह माऊनस ओं का का जो हुआ ऐसा क्यों हुआ क्यों क्यों यहां पर 100 का का तो इस वजह से इसका मान रखा माइनस वन तो माइनस वन का होल क्यूब हो गया बीच में प्लस तो ठीक है तीन भी ठीक है यहां पर देखो आप यक्स का स्कॉयर है तो यक्स का स्कॉयर है इसलिए यहां पर माइनस वन का स्कॉयर हो जाएगा और प्लस यह तीन और गुड़ा यक्स यक्स का मतलब minus one और प्लस वन इनको हल करना है जो भी आएगा यह आपका क्या हो जाएगा फाइनल हो जाएगा फाइनल फट्वर थोड़ा कट रहा है तो मैं उसको कबर कर लेता हूं थोड़ा सा रुप जाओ कैमरा में इधर गिर्रा देता हूं अलका खिसका देता हूं तो हमें क्या करना है अब इसको समझना है मैं इसको समझा दे रहा हूं कि थोड़ा मुझे चवड़ा करने दो इसे हां चलो समझ लो समझना है आपको तो यह क्या हो जाएगा भाई माइनस वन का कितना बार भी गुड़ा कर दो तुम क्या होगा भाई माइनस वन का कितना बार भी गुड़ा कर दो वो माइनस और वह सो मैंस जो गाएब तो यह माइनस 1 हो जाएगा और यह 1 का computer करोगे प्लस हो जाएगा और यह 3 हो जाएगा और यह माइनस 3 प्लस 1 he plus plus जूढ़ेगा बिट्टा यह माइनस का चार है और प्लस का चार We मैं क्या आगा जीरो आएगा n पार्ट हम लोग करेंगे जो एक्स का क्यूब माइनस एक्स का स्कॉएर और प्लस 6x-1 को एक्स माइनस एसे भाग दीजिए तथा सेस्फल ग्याद कीजिए फाइनली यह कहना चाहता है कि आप रिमेंडर थोरम ठूसिये इसमें और उत्तर निकालिये जैसे देखने हो काव होते हैं मुष्शचव मुष्चब्राइब निकलता जाता है तो ऐसमें क्या करना है लेकिन इसका बैलु इसमें डालना है मंदलब करना है रखना है इसका मान निकल और उत्तर निकल जाएगा चलो कि आगे बात करते हैं मनोज यादो परिति इसकर्मा अंकुर बिसकर्मा हिमान सूप क को नहीं ना ठीक है तो पहले हम क्या करेंगे इसको पी आफ एक्स के बराबर मान लेंगे यह पी आफ एक्स है तो यह मैंने उतार लिया और यह मैंने उतार लिया मतलब यह लिए खास्टो कि एक हैं तो आपका क्यू आफ x है ये जो आई-से बना रहे ना इसको क्यू ए ब्रेकर ने यह से, fatal देते हैं इसको पड़ते हैं क्यू आफ आफ एक्स आप मतलब रे यह चछा रहेंगे निया छोटके बाले आफ तो मतलब इसका नाम बोलोगる इसका बोलोगे इन दोनों के बीच में इसको होगे एल्पाफ यह बोलना सीकलो कम से कममानलो हम कहें चलो कूश्चन पढ़ो तो तुम realistically है ऐसे ऑसे बना गरम में को सुखना करते हैं यह मान निकालके अलिक देञे को सुनने कर दिया कैसे कर दिया क्यूं कून कमानिक निकालोगे जो कि मुझे ओला है अब यह मान ला करके रख दोगे कि पी आफ एक्स में ला करके वह मान रख दोगे तो पहले तुम्हें पी आफ एक्स तो यह A का क्यूब हो जाएगा माइनस यह A पहले से है और यह A का ही स्क्वायर हो जाएगा प्लस 6 इंटू A माइनस A उन्हों बताएगा कितना आएगा गुलसन कुमार आयूसका रहा है ठीक है तुम भी किसी से कम नहीं हो अच्छा है अभी अभी नाम ले लेके सबका कमेंट करो फिर कहना असर जी मुझे तो ऐसे बोल रहा है तो तुमको ना एक बढ़ा का मारेंगा दूसरा वाला माइनस A का क्यूब है तो यह दूनों कट मर जाएंगे अपना फाइनल में इनका अस्तित खतम हो जाएगा और बचेगा 6 A माइनस A बराबर 5 ही बचेगा यह वैसे कट जाएंगे जैसे चुनाओ के समय हिंदू मुसलिम हमारे यूपी में कटते मरते हैं कोनो पीला बांद लेगा कोनो निला बांद लेगा कोनो लाल पगड़ी बांद लेगा सब अलग पार्टी हो जाएंगे क्यूं कि नेता लोग उनकी बजाते हैं समझ रहो ना हां चलो तो आप से भी इस क्लास के माध्यम से हमारा एक ही अनुरोध होगा कि अगर आपका कोई दोस है वो किसी भी जाती समुदाय का है अगर आप किसी अलग पार्टी को सपोर्ट करते हैं राजनीती में वह अलग तो आपको आपस में बाहर नहीं करना चाहिए क्योंकि कल को अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी तो आपका दोस्त ही आपका सहयोगी बनेगा आपके नेता म यह लिख लिए पहला हो गया इस्क्रीन साट ले लो मैं सामने से हट गया हूं आप इसका स्क्रीन साट ले लो जल्दी से गोपी आदो एस्टडी चैनल बल्राज बोस ठीक है बच्चा बेरी गुड बहुत अच्छे लोकुस यूपी असी घर्ल बेरी गुड बल्राज अभी नहीं चलो सिकेंड टम में एक्जाम में आया सीवेसी का गाइडलाइन्स है का है बता रहे हो गाइडलाइन्स बाद में देखना पहले पढ़ो चलो हो गया तो मैं इसको मिटाता हूँ बच्चा आपका फर्स्ट पार्ट हो गया इसका स्क्रीन साट ले लो बाबू स्क्रीन साट ले लो अगर किसी को कोई बात हमसे कहनी है जो यहां पर हम नहीं सुन रहे हैं आपकी तो आप देखो नंबर चल र ज्यान से नहीं पढ़ पाते हैं क्योंकि मालो 200-300 बच्चे भी लाइब देख रहे हैं हम कमेंट देखेंगे तो फिर हम आगे नहीं पढ़ा पाएंगे इस वजह से मजबूरी है नहीं देख पाते है तो इसमें का आपका दूसरा हो गया तो तीसरे कुश्चन पर आगे यह तो ऐसे हो गया जैसे पडोसी हमरे चच्चा है उनके ठीक खतरनाक लड़का है उको नो बढ़ूत बड़ा अपराद कर दिया अब फिर पुलिस कहरे जांच करो इनका लड़का एक नहीं है तो इनका है या किसी और का है यह भी कोई बात हुई तो क्या करेंगा उसका ट कि 7 plus 3x 3x का क्यूब प्लस 7x का एक गुड़नखंड है 3x का क्यूब प्लस 7x का एक गुड़नखंड है बेटा अभी तुम लोग का कमेंट में थोड़ा धीमा कर दूंगा क्योंकि कुछ लोग इसमें कापी पेष्ट कर रहे हैं और मैं देख पा रहा हूं यह पता नहांलाय का एक भी 10th prior weiterhin नहीं आаемся बहुराएं रुपार लिखरा सीपचरे मैंध का नंनाद में इसलगार कॉरन मतलब नहीं है पढ़ लिए हो तेक बात और भी दिमाग में अपने रख लो चीजों को सीखना जरूरी है तुमारे सिलेबस में आये पेपर में आये कोई जरूरी नहीं है आपको आना चाहिए सीखो सीखो लर्न करो पढ़ाई का मतलब सिर्फ नोकरी करना एकजाम में पास होन अब तीस सिकेंड में करो चलो अकलेस कुमार बेटा देख रहा हूं मैं तुम्हें हाँ नाब्या गुपता होगी रात नो बजे रिवीजन होगी ठीक है चलो हाँ सभी बच्चे याद रखो इसी चैनल पर रात के नो बजे से आपका मैथ का रिवीजन चलेगा मैथ का बीजन होगा पीछे सुरू से एकदम पहले चैप्टर से तो आना जरूर ठीक है चलो तो बिटा यह कैसे करोगे जांज करना है ना देखो अगर मैं तुमसे एक छोटे से लाहजे में बात करूं कि बच्चा यह बताओ राजा कि जांज कीजिए सिद्ध कीजिए कि संख्या बारा का इक गुरणखंड गुरणखंड को इंगलिज में फैक्टर बोलते हैं क्या बोलते हैं तो जांच कीजिए मतलब सिद्ध कीजिए कि बारा का फैक्टर चार है सिद्र करके बता benefici जल्दी बताugen सभी है या नहीं है है या नहीं है बताओ अब तुम करोगे हाँ घुरु जी इसका फैक्टर का मतलब क्या होता है कुछ लोग क्हुंठ नहीं पता होगा कुछी लोग क्योंपल नहीं पता है न तो पढ़ो आज समझ में आ जाएगा तो चार से कट जाएगा तो बारा आएगा चार तीह बारा यानि बारा का गुड़न खंड क्या है कि मतलब चार है समझे लो ठीक है फैक्टर है यह तो देखो कौनों बता रहा नहीं है रिसु तिवारी ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड़ बच्चे बेरी गुड़ बरसा सिंग मनोच को बला करें कबेल उंडे आइसे बोल रहे हैं कुछ ऐसे नलायक हैं क्या करेंगे उतना काट लेंगे दस सिकंड का कहेंगा रहे तो गुरु जी आईसे कलास में बोल दिये आई सा कहें बोल दिये और यहां दंडा करके रखे हैं लोगों के उसको नहीं बताएंगे नहीं उसको नहीं बताएंगे कि हां मतलब हम का कर रहे है कि जाच कीजिए चलो ठीकछ करते हैं छोड़ het Fair of x है जो मेन वाला है और यह इतना है यह क्या है क्यों आफ एक्स सेवन प्लस तीन एक्स तो इसको क्या करना है जांच करना है कि इसका गुड़नखंड है या नहीं है फैक्टर है या नहीं है तो इसमें सेस्पल पर्मिय लगाओगे अगर यह इसका गुड़नखंड होगा तो सेसपल 0 आएगा अगर गुड़नखंड नहीं होगा तो सेसपल 0 नहीं आएगा ऐसे समझे लो चच्चा जैसे मैंने अभी बताया था कि 12 का जो गुड़नखंड है वो 4 है 12 का गुड़नखंड क्या है 4 है तो अगर हम 4 से इनको भाग करेंगे तो यह 4 तियां 12 मतलब सेसपल के आएगा जीरो सेसपल 0 आएगा लेकिन अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि कका यह बताओ सातरा सातरा का गुड़नखंड 4 है कि नहीं है बताओ बोलो बेटा मनोज सिंग पढ़ लो पढ़ लो पांच मिनिट तुमको चुट्टी पे कर दिया हूं चलो तो संतना का गुड़नखंड 4 नहीं है यह इसका फैक्टर नहीं है नहीं है क्योंकि जब इससे हम इसको बहा करते हैं तो चार चुका 16 यह सेसपल आजाता है इसको certified नहीं कर पाता है यह संतुष्ट नहीं होता है मतलब यहां पर reminder बच जाता है इसकी कुछ इच्छाये पू का फिनिस हो गया तो यह क्या इसका गुड़नखंड है उसी तरह से अगर हम इस समझ में आया ना चलो देखो समझो अब को इदर साइड में समझो है मैं तो भाग करने का दो तरीका है एक तो हम πά mensenšक्टिकर दे और एक X ön अगर हम इसको इससे भाग करेंगे यह लंबी विधी वाली तो यह बड़ पड़ जाता है पिर त bombers लोग कहोगे गुरुजी समझ में नहीं आ हम आ रहा है पता नहीं का बघ्क कि जाएगी तुम्हारे साथ समझ नहीं पाओगे देखो कि समझो तो इसको हम क्या करेंगे सेस्फल पर्मिये परियोग करके लगाएंगे यानि रिमाइंडर ठेवरम यूज करेंगे और फिर हम इसे आसानी से कर सकते हैं ठीक है तो नीचे लिखो आप सेस्फल पर्मिये से कि बराबर कर सकते हो तो इस तरह से यह आपका हो जाएगा यहां दिख रहा है यहां से हम यक्ष का वैलू निकालेंगे माइनस साथ बटा तीन आएगा कितना आएगा साथ उधर जाएगा माइनस हो जाएगा तीन इधर जाएगा गुड़ा में है तो भाग में हो जाएगा कि इतना ठीक है सत्य प्रकाश समझ में आ रहा है अंकुर बिश कर्मा चेतन प्रियंका जी तेंद्र बाबु देखो चैटिंग ना करो भी तुम लोग की जिन्दगी थोड़ा पढ़ने लायक है हम लोग के जैसे आधा बुड़ा हो जाओ तब करना एक टाइम हो तार चीज का समझ रहे हो ना अभी नाइंत में पढ़ते हो पढ़ लो अभी जुन लोग को ज्यादा चरस चड़िये ना उठंडाई जाएंगे कुछ दिन बाद फेलो लो जाएंगे नमई में दसाइम भी फेलो जाएंगे तो बाबु काएंगे बेटा चलो तुम भाई चराओ अब और यह मान रखदो अगर वह 0 आगया तो लिख देना गुड़न खंड है और अगर नहीं आया तो क्या लिखोगे कि गूड़न खंड नहीं है लिखो यहां पे अब आप इसमें मान रखोगे P of X equal 3 X का Q plus 7 X इसमें क्या रखोगे इसमें मान रखोगे तो बेटा ये P of minus का 7 upon 3 रखोगे याद रखना minus का 7 upon 3 तो 3 into ये minus का 7 upon 3 इसका Q plus 7 into minus का 7 upon 3 बहुत बड़ा लग रहा है, भाइजे बहुत बड़ा हो जाएगा, फ्रल्मिल के इससे फाइनल है, यह 0 तो नहीं आएगा, यह जीरो तो नहीं आएगा, क्यों, देखो, बाई साहब, यह 3 गुड़ा, 7 सत्ता उन्चार, 7 सत्ते 443 होगा, तो यह माइनस 343 होगा और 3 तरिका 9 तरिके 27 होगा और यह का होगा 7 सता 49 माइनस का 49 बटा 3 होगा तो यह माइनस भी हो जाएगा फाइनल में यह 0 होगा नहीं इसको हल करने का कोई मतलब नहीं पहले से इसके लच्छन लग रहे हैं तो हल करने से क्या मतलब है हल करने से कोई मत तो को हम नीचे लिख दें गए नीचे लिख दो इतना करने के बाद कि दना कर लो उसके बाद छोड़ देना तो हम कर लेना आगे ल्त genome कर लेना कोई मतलब कर लेना लेकिन अद्れ पहले से उसके लक्षण दीख रहें वो जीरो नहीं होने वाला है तो अगर आपको इतना समझ में आ गया तो लाश्ट में आप नीचे यह लिखोगे क्या लिखोगे चूकी कि वाफ एक्स डजनाट इक्वाल जीरो अता है कि यहीं तो था ना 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 कि एक मिनट रुको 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 ऐसे लिखोगे पी आफ यक्स डिवाइड वाई क्यू आफ एक्स यह डजनाट इक्वाल जीरो आता हां आता हां देखो हम P of X इसको मान रहे हैं और Q of X इसको मान रहे हैं तो हम इसको डारेक्टरनल लिख करके कोड भासा में लिख रहे हैं लेकिन उसका मतलब वही होगा ठीक है अताहा Q of X फिर कामा लगाके बहुपद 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 P of X का एक गुड़नखंड नहीं है ठीक है जागरती समझ में आ रहा है सौर्य आवस्थी UPSC गर्ल मनोज लीडर गेमिंग बेटा देखो तुमको इतना मारेंगे ना कि तुम्हारा दिमाग जो है ना वह काम करना सुरू कर देगा इतना बड़ा नालायक है देखो इसको बला करो भाई से बला करो तुरन पता नहीं कहा कहा पाईदा हो जाते हैं इनके माँ बाप भी गलती कर देते मुझे ऐसा लग हाँ इंगलीज में ऐसे लिख सकते हो 3x 3x नहीं 7 plus 3x is not a factor of 3x cube plus 7x लिख लो जल्दी से मैं हट गया हूं सामने से मिटाता हूं फिर जल्दी करो मैं मिटा दे रहा हूं कि एल एस बर्मा कि संजना कुमारी कि संजना कुमारी कि किसका नाम ले रहा है कौन ले रहा है कि नरेश बेटा पढ़ लुबाबू अब एक बात मुझे सभी बच्चे यह बताओ किसके किसके पास किताब नहीं है कि जिसके पास नहीं दो नूकर जिसके पास है बोलो यस किताब है क्या आपके पास किताब लाइक के बैठों तभी मजा आएगा हाँ 490 बटनो आ आएगा ठीक ऐसा ही कह रहे हो चलो बुक लियो ना विनोध सभी लियो ना चलो ठीक है सिदार्थ रतन अभिने राहुल अभिषेख रीडिंग कलासेज देखो कमाल कमाल के गुरुजी है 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 तो आपका यह चैप्टर खतम हो गया 2.3 2.3 है इंडेड इंगलीज में इसे बोलेंगे ना फिनिस्ट हो गया है तो 2.3 फिनिस हो गया तो अब शुरू होगा 2.4 2.4 ओके चलो तो 2.4 पढ़ लेते हैं चलो ठीक है नाट प्रॉब्लम हम है सलोनी नाम तो तुम्हारा बहुत अच्छा है लेकिन तुम्हारा कमेंट बड़ा खतरनाक है तुम्हारे जैसे लोगों से ही यह दुनिया गरुगा रही है नहीं बोलूंगा है क्या बोल रही है फ लाहल आप लोग देख लिये होंगे तो तो बच्चा 2.4 एकसरसाइज खोलो एकसरसाइज 2.4 आज पढ़ा देना चाहिए नहीं बताओ कल पढ़ाया जाए अब है पाहिला कोईस्च्चन है काई नंबर चार डाल रहे हो 2.4 आज पढ़ाया जाए भारती बवन बुक है अच्छा कोई भी बुक है NCRT पाठेकरम से पढ़ाया जाता है तो सब के लिए होता है अगर आप कांसेप्ट सीख जाओगे बिटा तो सब के लिए है कोई भी बुक लिए हो किसी भी परकासान राइटर की है इससे कोई ज्यादा फरक नहीं पढ़ता है नो इफेक्ट कोई फ्रॉक नहीं पढ़ता इससे चलो ठीक है कि देखो अभी मुझे कुछ लाने जाना है दूद लेने जाना है हुआ है साम कुदेर हो जाती दूद भी ने मिलता है हां तो फिर वजिसे चलता है कि चले तो लोग से बता दे रहें क्योंकि तुम लोग अपने हो गंदालाल इनका नाम बड़ाजी टाइप है यह गंदालाल मुझे बोल रहा हूं ना इनका नाम गंदालाल है ठीक है बाई गंदालाल चलिए तो यह अगला एक्सरसाइज प्याओ बताईए कि निमनलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुड़नखंड एक्स प्लस वन है फिर से सुनो बंदो बताईए कि निमनलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुड़नखंड एक्स प्लस वन है यह क्या करना है यह बताना है क्या करना है यह बत लाना है चलो फिर लिखते हैं कि कुष्टन नमबर पहला है कि निमलिखित बहुपदों में से न तो इसका जो पहला बहुपद था भाईया वह था एक्स का क्यूब प्लस यक्स का स्कायर और प्लस यक्स प्लस वन तो आप लोग मुझे यह बताओ क्या इसका एक गुड़नख यह जबाब दीजिये निलिमगा आवैयुशका रूबी दुबेदी पंकज राजकुमार तिवारी सुरज सरोज स多सस्य बेटा जबाब दो जल्दी-जल्दी फटा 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 पांच घंटा ना लगाया करो चलो छलो चलो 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 है पूनम देवी प्र प्राण्यल वर्तिका की कौन काका लिख रहा है आप लोग मुझसे फ्रेंडशिप करना चाहते हो तो यूटूब पे सर्च करो कृष्णा कुमार यादो हिंदी स्टोरी एंड सब्सक्राइब कामाल क्यों यार तुम तो रजा तुमसे तो हम भी फ्रेंडशिप करेंगे अभी रुख जापड़ा लें तब चलो कहरा इसका एक गुड़नखंड है या नहीं है इसके लिए क्या करोगे भाईया इसमें आप फैक्टर नहीं अब यहां पर गुड़नखंड पर्मिये कहानी पहले थी वही कहानी इसमें भी है अगर यह इसका एक गुड़नखंड होगा तो इससे इसको भाग करने पर जिरो आएगा कुछ समझ में आया कुछ पल्ले पड़ा हाँ जैसे भाग में था बाब वैसे इसमें भी है ठीक है समझ रहे हो ना तो चलो बएखो इदर कमेंट आरा मुझे लग रहा है नैने शिंग इसका अंसर जिल होगा तागल की दिलाना यह इस बतानाा है कि इसकी आझा सनस्राइब का चल मी दिला x plus 1 बहुपाद xq plus x का π्लस x plus 1 का एक गुडनखंड है क्या है गुडनखंड है लिकलो तो तो इससे इसको भाग करने पर क्या आएगा 0 आएगा हम इसको माल लेते है पी आफ एकस इसको माल लेते हैं कि आफ एकस लिकिन अभी तुम लोग हो जाओगे ना के इजह धू एक काम करो यह कहाणी लिखने के पहले उपर लिखो गे इसको लिखने के पहले धान से सुनो जिससे थोड़ा आसान हो जाए लिखना न पड़े अब इधर समझो एक मिनट सुनो यह जो लिख लिया है वो मिटाएगा नहीं वैसे तो तुमको लिखना नहीं पहले समझना है समझना है पहले छापना नहीं है तो हम यहां से हल कर रहे हैं मान रहे हैं ठीक है तो तुम सबसे पहले लिखो के माना माना यक्स का क्यूब प्लस यक्स का इस्क्वाइर प्लस यक्स प्लस वन इक्वल पी आफ एक्स और x plus 1 बराबर q of x यह तुम सबसे पहले मान लोगे तब कुछ करोगे ठीक है जैसे इस question को लिख लिए लिखने के बाद पहले यह लिखोगे माना या फिर English वाले लिखेंगे let's let's x q plus x का square plus x plus 1 equal p of x and x plus 1 equal q of x इसको मान लोगे मानने के बाद नीचे लिखोगे यदी अब तो तुम दूसरे लेंगोज में इसको लिख सकते हो आसान भांसा में यदी पी आफ एक्स उल्टा हो रहा है यदी q of x बहुपद क्या बहुपद देखो अब यहां समझो सार्ट कट में क्योंकि आपको एक्जाम में करना बिटा तो यहां पर यह पूरा बहुपद लिखने की कोई जरूरत नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि मैंने एक कोड भासा मान लिया उसे यदी q of x बहुपद पी आफ एक्स का एक गुडनखंड है एक गुडनखंड है तो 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 क्या होगा ऐसे लिखोगे q of x से भाग करोगे किसको p of x को भाग करोगे यह ऐसे इक्वल जीरो होगा देखो यह concept सीखना बहुत जरूरी है लिखना पूरी कहानी जो लिख रहे हो ठिक है समझ में आ रहा है ना अमिज सिंग बेटा तुम दूसरी आइडी से आ गए ना दूसरी आइडी से आ गए ना तुम मनोच सिंग बच्चा तुमको तुम्हें मन कर रहा कि बला कर दूं क्या कह रहा है उसा ही रहेगा कि नहीं पढ़ना तुम चाहते हो नहीं पढ़ना तो चाहते हो नहीं चलो लना संजना समझ में आ रहा है लहेंगे में वाईव यह इनका नाम है भाई क्या खतरनाक नाम था क्या करेंगे अब हम इसे ट्राइ करेंगे जैसे वैंने कहा था उस तरह से लिखू चलो करो अब इतना पहले माना था फिर इसको लिखने के बाद नीचे लिखेंगे सेसफ़ल पर्मीय से सेसफल पर्मीय से मतलब रिमाइंडर थेरम बाइंडर थेरम क्या होगा बाबू Q of X equal 0 होगा वही तरीका पूरा करोगे जो अभी तक करते आए हो जो अभ तक करते आए हो वही परक्रिया पूरा करोगे इसमें भी ठीक है? समझो इसको कर लो अब इसका मान क्या है? X plus 1 है equal 0 है तो यहां से तुम्हें X का मान 1 आएगा कितना आएगा? 1 आएगा और भी माइनस में कितना आएगा? 1 आएगा माइनस में देखो नहीं दिख रहा है तो बता दो दिख रहा ना भाईया? यह लो मैं दिखा दिया हूँ, चलो यहां से क्या आएगा मान? 1 आएगा इतना लिख लिए, चलो अब यहां से तुम निकाल लोगे क्या यह निकाल लोगे पूरा पूरा फी आफ एक्स एक्स क्यूब प्लस एक्स का स्क्वाइर प्लस एक्स प्लस वन यहां से तुम निकाल लोगे इसको तो बेटा यह माइनस वन हो जाएगा माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का स्क्वाइर प्लस माइनस वन और प्लस यक्स यह हो जायेगा ठीक है इनको हल करके मुझे बताओ जीरो आएगा की नहीं अखिलेश कुमार बेटा तुम लोग पढ़ नहीं रहे हो नहीं सुधरने वाले हो तुम एके बड़े दिन बाद आये हो सोनम तुम ही का कर ले रही हो यहां पर यहां बाताचीत तो कर रहे हो तुम लोग बकाईती तो कर रहे हो पढ़ थोड़ी रहे हो चलो इसक्रीन साट ले लो और इसको अभी पूरा करना है संदधे चाब प्रेशर्च अधयर सोच बीचार के बतां उचार की पारी प्षयायओ लोनी समझ में आ रहे हैं सलोनी अभी ने चलो चलो बताओ उस बच्चे इसको बाताऊ जीरो संद्धा करो लाइक कर बाब्व ऐसे मजा नहीं आ रही राज़ा फटा फट लाइक करो करो चलो अब मैं इसे आगे बढ़ाता हूँ है अब मैं इसे आगे बढ़ाता हूँ पुजिचन मैं मिटा दिया हूँ यह माना वाला मैंने मिटा दिया उपर क्योंकि अब मुझे इसे हल करना है नीचे जगा है नहीं नीचे जगा नहीं तो क्या करेंगे उपर आएंगे समझो कि सारे मान ला करके इसमें रख देंगे इनको हल करोगे माइनस वन का क्यूब तो क्या होगा बच्चा माइनस वन होगा बाबू यह प्लस और माइनस वन का स्कॉयर क्या होगा प्लस हो जाएगा यह प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और यह प्लस हो जाएगा कि फाइनल में प्लस प्लस जूड़ जाएगा माइनस माइनस जूड़ जाएगा तो यह इतना आएगा यानि जीरो आएगा लाश्ट में क्या आएगा सुन ने आएगा ठीक है तो आप क्या कहोगे अगर यह 0 आ गया तो आप लिखोगे आ तहां दिया गया बाउपद फलाने बोपद का एक गुणनखंड है इतना करने के बाद जो लिखना मैं बता दे रहाँ लिखो लिखो चूंकि P of X divided by Q of X equal 0 अता 0R अहा लिख लो अता पी आफ यक्स का Q of X एक गुणनखंड है क्या है गुणनखंड है बस हो गया काम खतम भीबेक कुमर प्रीतम विश्वास और कोई बच्चा और कोई बबूब फत्तब बता दूना कुछ समझ शुमझ में आ रहा है तुमें कि नहीं आ रहा है मनोच पूननदेभी हैि सब को समझ में आ रहा है है अच्छा इक बात बताओ इसमें कुछ कुछ German वाजा भी आ रहीक नहीं ही तन में मजा वाला कुछ करूं ऐसां कि मजा नहीं है और नया जुकर हैं अंदी उंदे में पड़ो तो प्रेमी प्रेमका की कहानिया बताएं रसलंकार के साथ लेकिन हिंदी पड़ाने क्टाइम है नहीं हाँ रायल मुंडा शिंदू कमलेस एस्टडी चैनल सिवं धोनी जितेंद्र सबको आ रहा है अंदर से जल रहे हो उपर से ठंड़ा रहे हो न चलो ठीक है तो यह आपका हो गया आपनी चलिख लो अता क्या है ऐगा वह गुड़ंखंड है कि सो इसका सिकर्ण पार्ट देखो बाबू सिकर्ण पार्ट देखो सम्जों याँ पर सो नम रहा का देखो मूं टूटके नात निकल गया है पता नहीं का हुआ है औगी घाए है तो इसे केंड पार्ट में बताओ जीरो आएगा कि नहीं है इसे केंड पार्ट में सुने आएगा या नहीं आएगा है है देखो यार यहां पर गर्मी बहुत तेज है यह इसी का प्रावलम है जो बनता है वहीं अरे डेयर सारी वजा है यार मल इच्छपन सवार हो जाता है न तो प्रावलम होती है एक्चुली यहां पर प्रावलम है कुछ ऐसे आएगा ठीक है चलो बिटा समझो अब समझो तुम लोग सिकेंड वाला कहे रहा है एक्च का पावर फोर प्लस एक्स का क्यूब और प्लस एक्स का स्कुएर और प्लस एक्स प्लस वन यह कह रहा है कि यह बताओ बच्चा क्या क्या इस एक्वैसन का यह प्लस वन एक गुड़नखंड है यह नहीं है यह आपको बताना है ठीक है बात समझ में आ रहा है न हां मिस्टर पर्फेक्ट मैं तुमको बला कर दूं का मिस्टर पर्फेक्ट क्या बोल रहे हो बच्चा कि बताओ फटफट कि बोलो कि शलोनी एंड सलोना पढ़ाई कर लो नहीं उठाक पटक देंगे ना बाग जाओ यहां से समझ रहा हो ना चलो तो आप वही पर किरिया यहां पर भी करोगे सब कुछ वैसे ही करोगे माना लिखो माना पी आफ यक्स इक्वल यक्स का पावर फ च्वार मुझें आसी आरे ही मों के कमेंट जो कह रही है तो ऑन लाभ यू अश्ट७ी क्योंकि उनका क्या है पता नहीं क्या है श्ट्यी करना घूलाइं अच्छी लगती है यह लग चुछ ले love you baby अभी बताओ इनका कौन समझाए इनका कौन समझाए इनकी तो वही हाल है जैसे नंगे खड़े हैं और इनको देखके कोई हसरा है तो इसे क्या मान लोगे कि वाफ यक्स अब सेस्फल पर मिये से लगा दो कि वाफ यक्स को जीरो के बराबर करोगे यक्स प्लस वन इकपल जीरो तो यह माइनस वन आएगा क्या आएगा माइनस वन अब देखो अब इसमें लाके मान रखोगे V of minus 1 हम क्या रखेंगे जहाँ जहाँ X है वहाँ minus 1 रखेंगे तो बच्चा ये minus 1 का घाद 4 बनेगा बाबू ये minus 1 का घाद 3 बनेगा ये minus 1 का घाद 2 प्लस ये X की जगा पे minus 1 और plus 1 ये पूरी कहानी आपकी बनेगी अब इसे समझो समझो और पूरा समझने की कोशिस करो ठीक है UPSC गरल को बलाक करें रुक जा इसका थोबड़ा तोड़ता हूं मैं रुको ये 1 आएगा ये minus 1 आएगा और ये plus 1 आएगा ये minus 1 आएगा ये plus 1 आएगा अग ये नालायक ये नहीं पूछेंगी ऑफड़ा नहीं की से आ रहा है नहीं इनको प्रूही मतलब नहीं को चैटिंग करने को मिले जा बस मस्त हDaily समय पादा नहीं कहां पहुंच गए है यह काद पांच में आठ में उनको छबाटा है काइसे काम कौन सा सिस्टम है नहीं फार्ण हो गई है कि अब प्लस-फलस जुट जाएगा ये वण ये वण और ये वन ये वण तो बेटा हो जाएगा ये कि ये चछां दोनों जूड़ के अपडिन हना आएगा कहो हि से तो जीरो का या नहीं है दो चलो आप बताओ यह नलाइक का कह रहा है पिलीज मनोज सिंग हूं मैं हमको पढ़ना है अनबलाग कीजिए अच्छा बेटा तुमको पढ़ना है तुमको तो पढ़ना है नहीं तुम्हारे तो बसका नहीं पढ़ना तुमको अनबलाग नहीं करेंगे अभी तुम्हारी नहीं करसों कर दूसरे को नहीं परता दूसरे को कर रहा है K छीरो नहीं आएगा तो आप किया लिखोगे के अब नीचे लिखोगे यहां पे पी आफ एक्स डिवाइड वाइड वाइड क्यू आफ एक्स डज नाट इक्वल जिरो आता हां आता हां क्यू आफ एक्स बहुपद पी आफ एक्स का गुडन खंड नहीं होगा इसको करने के बाद नीचे कहानी लिखलो पी आफ एक्स डिवाइड वाइड क्यू आफ एक्स डज नाट इक्वल जीरो डज नाट इक्वल जीरो का मतलब है बिटा इसका मतलब है बबुआ कि तुम जीरो के बराबर करके काट दोगे जीरो के बराबर करके जीरो का चिन काड़ दोगे इसका मतलब यह है कि वो उसके बराबर नहीं है निचे लिखोगे अताव P आफ P नहीं Q Q आफ X बहुपत P आफ X का एक गुड़नखन नहीं है इस नाट अफ हीक्टर आफ दिस पॉलिनोमियल ओके चलो बरसा कुछ समझ में आया कि इसे बरस रही हो ललिच चौधरी जूही तनु हजारे रवी संकर सुभम यादो मुकेस दीके सैनी कुछ दिमाग उमाग में आ रहा है बुझा उजा रहा है कि नहीं बुझा रहा है बच्चों फैस्ट कुष्चन है पहले तो इसका मूल मंत्र समझो क्या है इस प्रस्न में आप सभी क्लास नाइन्थ का NCRT मैथ याद रखना NCRT मैथ बुख खोल लो पेज नंबर बावन है अगर आपके पास रियल वाली NCRT है तब राजज पर आधारित NCRT या फिर किसी राइटर की अधर से NCRT पर आधारित होगी तो उसमें नहीं मिलेगा लेकिन अगर मुख NCRT बुख है तो पेज नंबर बावन खोल लो कुष्टा नंबर पहला कहता है पताईए कि निमनलिकित बावपदों में से किस बावपद का एक गुड़नखंड X प्लस 1 है तो बच्चा निमनलिकित बावपद में 5 से 6 बावपद दिये है जिसमें तीफरा ये है हमें ये बताना है कि X प्लस 1 जो है ये छुटका हुआ जो है इसका बावपद है वो गुड़नखंड है क्या है इसमें कैसे समझेंगे वो तुम्हें एक आदर से एक्जामपल बताया कि तुम्हारा दिमाग थोड़ा खुले जिनको नहीं आ रही देखो आप ECLPU बच्चा पढ़ लो पढ़ लो विकास सिंह राजपूद गुड़ इवनिंग देखो कि समझो मैथमेटिक्स में आते हैं एक छोटा सा और उदारन करते हैं अगर हम आप से तुमसे पूछें इधर साइट देखो समझो कि बच्चा ये बताओ सिध करो क्या संक्या 22 का एक कंद 2 है यर नहीं हो सभी बच्चे बोलो यस யा ж नो हम पताओ दो आप लोग बताओ क्या संख्या 22 का एक गुड़न खेंद 2 है 8-2 अगर है तो बोलो यस नहीं है तो बूल दो नो हे वहा नहीं हिए तो भाई आओ समझो यहाँ पे बाबू यह इसका एक गुड़न खंड बाईस का दो जो है वो इसका गुड़न खंड है पक्का है क्यों है तुम्हें पता कैसे चला क्योंकि चचा ओ छोटु चचा से भाग करेंगे इनको आई से आई से उपर से दो उतारेंगे दो एक कम दो यह भी लपेट लेंगे सब जीरो आ जाएगा यह नहीं ले बनाएगा अच्छा यह बताओ तुम लोग सभी बच्चे ध्यान से समझो अगर मैं तुमसे बोलूं कि यह बताओ चच्चा संक्या 45 का एक गुड़न खंड तेरा है बोलो देखो टॉपिक पर ही बात कर रहा हूँ जब तक तुम पॉइंट को गहराई से नहीं समझोगे कुष्चन कुष्चन रटते रहो खोपड़ी पीटते रहो कुछ हिलने वाला नहीं है इसलिए समझ लो चाहे देशी उदारन से चाहे पर देशी उदारन से कैसे भी समझो तुम पॉइंट को समझो बस गोबिंद जी पेटा पढ़ाई कर लो पूस्पालता तुपॉइंट आफ रीडिंग कुनाल यादो मीना बर्मा राचकुमार तिवारी ठीक है बेरिकूर तिवारी जी बिसकर्मा जी ठीक है बर्मा ठीक है यह सरने में जो मैं बोल रहा हूं बत्रह से बोलना नहीं चीए क् यूब बड़ा कड़ पड़ चलता है चलो ठीक है फिल हाल है नहीं है क्योंकि फ्लाने काका से इनकी पटती नहीं है पटती कैसे नहीं है इनको जब भाग करते हैं हम 13 से तो यह कटेंगे पूरा-पूरा कहेंगे ना तुम तो अलग बिरादरी से हो बनेगा नहीं ऐसे बात समझ रहो ना हिं ठास बहु को जगड़ा होता इन में ये बराबर कभी भी जीरो के नहीं है अगर जीरो होंगे नहीं तो क्या है यह सारा मैं यह सुना रहे था उसको समझाने के लिए मैं इसको समझाने के लिए तो वही तरीका लाकर कि करोगे इस इस बहुपद को बड़े वाले बहुपद को इस छुटकववा से भाग करोगे और अगर भाग करने पर से इस पर जीरो आया तो लिख दोगे हाँ X plus 1 is a factor of polynomial P of X P of X हिंदी में बोलोगे X plus 1 दियेगे बहुपद P of X का एक गुड़नखंड है यहां P of X का मतलब है यह पूरा यह P of X का मतलब क्या है यह पूरा इसका एक नाम रख दिया गया छोटा सा जैसे देखो कच्छा दस में तुम्हारे सो बच्चे हैं किसी का नाम पंकाज है किसी का रोहनी है तो कलाफ नाइथ का मतलब सब आजाएंगे तो उसी का मतलब यहां पर रखा गया यह थोड़ा बड़ा हो जाएगा इस तरह से है ना इस तरह थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो यह भी तरीका सही है भाग करके तुम देख लो अगर जीरो आ गया तो गुड़नखंड है नहीं है लेकिन यह मेथड बहुत लंबी भाग विदी होती है इसलिए हम इसको त्याग देते हैं क्योंकि हम इंडिया वाले जुकाड़ खोजते हैं परदान लगाएंगे सेस्फल पर्मिये चलो सेस्फल पर्मिये में हमें यह पूरा कहानी नहीं करनी पड़ेगी तुम बड़ी चलो मनोच समझ में आ रहा है मोकेश कुमार रूपेश अनूप चिव राजपूत प्रिया सर्मा यादो जी गेमिंग तब को आरा बिट्टा है चलो अब यहां पर लिखेंगे सेस्फल पर्मिये से क्या लिखेंगे सेस्फल पर्मिये से यह मैंने मान लिया देखो यह एक्वेसन था इसको मैंने पी आफ एक्स के बराबर मान लिया जो चुटका हुआ था उसको क्यू आफ एक्स के बराबर मान लिया चुटका हुआ का मतलब जो गुड़नखंड कह रहा था उसमें है तब के बुग में दिया है हां देखो प्रि माइनस वन है अब इसी तरह से सेस्पल परमिये की सहायता से ही हम आगे बढ़ेंगे हमारे में नीचे जगा नहीं है इस वज़ा से हम बगल में हल कर रहे है तो तुम्हारे में अगर जगा है चाचा तो तुम बगल में नहीं करना नीचे ही करते जाना अब ये जो यक्स का वैलू है इसे लाके इसमें डखेल दोगे पुट कर दोगे अगर ये 0 हो जाता है पूरा पूरा तो कहोगे कि यक्स प्लस 1 जो है इसका एक गुणनखंड है और अगर 0 नहीं होता तो गुणनखंड नहीं है तो चलो पी आफ 1 निकाल लेते हैं माइनस 1 न जहां पर यक्स है ध्यान दो ये यक्स है न यक्स की जगा माइनस 1 चलो यक्स का घाट 4 है तो माइनस 1 का घाट 4 करोगे तुम जिसे बोलेंगे माइनस 1 का पावर 4 और फिर प्लस ये 3 है यक्स का पावर 3 है न यहां ध्यान दो यक्स का पावर 3 है न बाबू तो क्या करोगे यक्स की जगा पे माइनस 1 रखोगे तो ये माइनस 1 का पावर 3 हो जाएगा और प्लस 3 यक्स का स्कॉयर है तो ये 3 ऐसे ही रहेगा यक्स की जगा पे माइनस 1 का स् प्लस यह माइनस वन और प्लस यह वन कि यह पूरी कहानी है इनको हल कर लो कि सत्यम एजेंट गेमिंग कि पच्चा समझ में आ रहा राजा कुछ आ रहा रहा है कि नहीं से देखे जा रहे हो बस आ रहा है ना चलो देखो बीच बीच से सामने से हडता हूं तो तुम स्क्रीन साट ले लिया करो अब देखो भाईया वन का कितना बार भी तुम घात लगा दो वह वन ही रहेगा यह वैसे है बुड़वा कुछ इतना में मिस्री दूद गी पिला दो जवान नहीं होगा सोला साल के जवान हो जायगा तो फिलाल किसोर आवस्ता में हो गया मान लो तो जो बुडवा बुडवा ही रहेगा चाह जितना तेल मसाला लगाओ जैसे देशी कहावत है कूप कुर्दोष बच्षिया नहीं बना तो वही तरह इसकी हाल है कि माइनस वन है या प्लस वन है दो नए तो इसकी का चाहिए जितना लगा तो तुम कि इसका मान हमेसा वह नहीं आएगा या जितनी घात इसकी का दो ये लो कि इतनी घात कर दो सका आमई हमेशा वनन आएगा तो ये चच'll Κभि बदलने वाले है नहीं अ? अब देखो आगे समझो देखो तुम लोगों को हमारी कोशिस है कि नीद ना आए इसलिए थोड़ा मजा किया अंदाज में भी बताना पड़ता है ने तुम सोने भी लगते हो न यह प्लस एक चीज यहां पर बहुत ही important समझने वाली है ध्यान दो अब लगंडे बातचीत का यह कर रहा है ध्यान दो इदर देखो सुनो सुनो अगर one या कोई भी नंबर है कोई भी नंबर है मानलो हमने वह नंबर को ए से मानलिया कोई भी नंबर है अगर उसकी घात बच्चा सम है क्या है उसकी घात कोई सम संख्या है जयान से समझ लो पढ़ना आगे तो नहीं पढ़ना तो फिर इसे पटकते रहोगे होगा कुछ नहीं तो अगर उसकी घाज सम संख्या बेटा अंदर में वो माइनस है चाहे वो संख्या 2 है 5 है 8 है 1 है कुछ भी है तो उसका जो फाइनल आंसर हमेंसे प्लस में आएगा क्या आएगा प्लस में आएगा किवल यह समझो बास बाकी नहीं है कि जैसे उद्धारण देखलो अगर माइनस वोन का घाज चार है तो चार एक संख्या है तो इसका आंसर प्लस वनाएगा कि अस आज़ लेगा और अगर कोई संख्या मालब ए है इसकी घाज बी सब्सम है क्या यह बिटा विसम है कि यहां देना अंदर में संख्या मायनस होगी, याद रखना, इसको नहीं स conception, नहीं, अंदर में संक्या मायनस रहेगी, जैसे வा मायनस हो नहीं, समझो δεν समझें, यह समझना है, तो अगर यह मायनस है और यह बिसम भैट्टा, तो हमएIGHT ऐसा सान्सर मायनस में है इस इस बात को याद कर लो, कंठस्त कर लो, दिमाग में बसा लो, खोपडी में रख लो, नहीं तो फिर इसी में कन्फ्यूज हो जाओ गए, इसमें जहाँ थोड़ा सा चिन्न मिश्टेक हुआ, तुम गिरे, साधानी हटी दुर गटना गटी, एक चिन्न गडबड हुआ तुमार कुईश्चन माटी कर देगा, इसलिए ध्यान से समझो, हीना, तुम कहे हीना रही हो इतना देर से, हाँ, तुम कहे परसालो, फढ़ लो, ज्यादा ना उड़ो, फढ़ लो, अभी बहुत टाइम है, उड़ने का, देखो समझो, यह वन हो जाएगा, इस तरह पर, यह माइनस वन हो जाएगा, और माइनस वन का तीन में गुड़ा करोगे बिटा, तो बच्चा, माइनस और प्लस यह माइनस हो जाएगा, अब मैं फिर ना बताओंगा तुम्हें, जाने दो, जो नहीं समझ रहे हो, तो फिर जाओ, मुझे क्या करना है, यह तीन हो जाएगा, यह माइन यह या, इनू, बोलो, हाँ? उन्हें भगवान भी न सिखा पाएगा अभी तुम्हारा नाम इतना अच्छा है तुम्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा है अच्छे बताओ तुम लोग कलास अगाने सेर कर रहा है लाइक भी नहीं कर रहा है इसका स्क्रेंशाट लो मैं इसका फाइनल आंसर कर देता हूं फिर मैं तुम्हारा बताता हूं चलो कलास को सेर कर ओ ऐसे मजा नहीं हा रही दिल ना तोड़ो बाई एकदम एकदम ना तोड़ो देखो यहां पर लिखो यह इतना आ गया ना आब यहां पर लिखो क्योंकि सेजफल सुनने नहीं है आता हूं उसके बाद लिख लेना मैं बोल दे रहा हूं आता हूं आता हूं एकस प्लस वन आता हूं एकस प्लस वन दिये गे बहुपद दिये गे बहुपद पी आफ एकस का एक पुडन खंड नहीं है समझ मैं है ना एक बार फिर से सुन लो मैं बता दे रहा हूं ये आंसर लिखने के बाद छोड़ना मत लिखना जरूरी है लिखना जरूरी है देखो क्या लिखोगे लिखोगे चूकी ये चूकी का चिन्ने ऊपर दूठी बिंदी नीचे एक ठी सेस्पल सुनने नहीं है क्योंकि सेस्पल सुनने नहीं है आता है एक्स प्लस वन दिये गए बहुपद पी आफ एक्स पी आफ एक्स का मतलब ये लिखना ये साथ बजकर पंधरा मिनट से अभी इस चैनल पे हो रही है लेकिन चैनल अभी बदला है कुछ दिन के लिए तो इस वजह से थोड़ा सा बदलब टाइम आपका पंद्रह मिनट बढ़ा है इस पर ठीक है वागी हम पीबियार स्टडी लहाबाद पर साम को साते बजे लाइब आजाते हैं वहां आप लोगों को पकड़ के गिर्रा गिर्र करो क्योंकि यहां पर हम चापने का टाइम नहीं दे सकते हैं माफी चाहते हैं आपो कि जब तक तब तक टाइम दिच जाएगा कि तो वाट्स अप यादो जी आप आ गए आपी का तो इंतजार था आई ये ऐसे यार वो मुझे तो बनता है नहीं आई ये आपका इंतजार था है ना लेकिन अब नहीं है अब खतम हो गया चलो क्योंकि आ गए न तो खतम हो गया ये आपका हो गया थर्ड पार्ट इसमें कब फोर नंबर कौन कौन कर लेगा परणजलतिवारी कर लोगे बच्चा एकसरसाइज 2.4 कुश्चन नंबर फाइस्ट का पार्ट नंबर फोर कौन कौन कर लेगा बोलो हां कर पाओगे की नहीं रूबी दुबेदी लिख रही हाई ही ना बेवी ए बेवी का बच्चा पढ़ लो नहीं जान लो फिर आगे क्या होने वाला है पिर ऐसे दूसरें को बेवी बोलोगे अपना तो बेवी आएगा नहीं पढ़ लो जिससे तुम्हारा भी कुछ बेवस्ता हो जाए चलो कि कर लोगे ना देखो सिंपल सा जैसे इसको थार्ड वाला करें हो वैसे फोर वाला भी कर लोगे हां जैसे थार्ड इंटरनेट डिस्कनेक्ट हुआ है यह सब इतने नलायक टाइप के वच्चे हैं कि मैंने क्या बोलूं यह को लाइट नहीं है बहुत कम लाइट है बूच जैसे दिखरा हूंना मैं लाइट चली गई सब्सक्राइब कि मैं आपकी बात सुन रहा हूं आप बिल्कुल परिसान ना रहों इक अखित है मैं हमारी बी कुछ अपनी चाटिंग भी देख रहा हूं लेकिन हमारी भी कुछ अपनी मजबूरिया है उन्हें भी हमें देखना है समझ रहो ना इसलिए हम नहीं बोल रहे हैं क्योंकि हमें पढ़ाना है हमारा कोर्स भी आगे बढ़ना चाहिए न अब तुम मानलो 200 लोग कोई टॉपिक वे में तुम कोड़ना कम से कम वह संपोल पड़रें को मिलती नक्री सभ लोग को है वापी लोग सब्सक्राइब क्शिव करना सब्सक्राइब पर्मcoleवादर का इक गत्या सकते हैं किनने पंड़ Snapdragon और हां हमारे जो technical team वहले देख रहे हैं बच्चा इन लोगों को बलाक करते जाओ भाई जो फाल्तू का commentometer कर रहे हैं इन्हें दुब लॉख करते जाओ्पूर्द अच्छा रहेगा मैं बता दे रहा है हूं बलाक कर दूठीक है कोई दिक्कत तो लाइट चली गए थी इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था अब फिर से हो रहा है ठीक है समझ रहो ना मुकेश को बलाक कर दो एकदम से पर्मानेंट मुकेश कुमार को पर्मानेंट बलाक कर दो बाई इनको दुबारान बलाक निकरना चलो तो यह आपका हो गया था थार्ड पार्ट हो गया था बच्चा फोर पार्ट पे हम लोग बात कर रहे थे कौन कौन कर लेगा फोर पार्ट आप लोगों ने बोला कि नहीं कर पाएंगे कुछ लोग कुछ लोग बोल नहीं कर पाएंगे तो चलो हमारी तो जिम्मिदारी हम तो करवाएंगे तो मैं 4 पार्ट भी करवा दे रहा हूं इसमें अंडर रूट और लगा है तो यह रूट और देखके थोड़ी से धड़कन बढ़ रही है इसलिए मैं इसको करवा दे रहा हूं लिखो चौथा पार्ट लिखो बच्चा एक्स का पावर फॉर तभी बच्चे लिखो ऐसे मजा नहीं आ रही हां तुरंद लिखो यक्स की पावर फॉर एक मिनट डुक जबाइब फॉर पार्ट कहां गया और नहीं है थ्री है न रुक जा कुश्चन देखने तो नहीं तो कुछ और हो जाएगा तो फिर तुम लोग कहोंगे मिल नहीं रहे है यक्स का पावर थ्री है माइनस यक्स का स्क्वार माइनस ये टू प्लस अंडर रूट टू इन्टू एक्स प्लस अंडर रूट टू तो बच्चों ये बताना है आपको क्या इस बहुपद का एक गुडनखंड एक्स प्लस वन है बताअप लोगों को बताना है क्या इस बहुपद का एक गुडनखंड एक्स प्लस वन है भोलो है नहीं है को सारी परकिरिया वैसे ही करनी है सारा मंतर वही लगाना है बस किवल कुईश्चे नेων हो गया है प्रसन अलग वो गया वाकी सब वाच्छे ही करना है समझ में आ रहा बच्चा मनोज सिंग तुम डाल डाल तौम पात पात समझ रहे हो ना मैं तुम्हारा हर एक कमेंट देख रहा हूं तुम डिलीट वहले कर रहे हो और मैं तुमको डिलीट करने वाला हूं चैनल से जल्दी देखो बहुआ से बच्चे बता रहें नो बिट ख। अपने से को सिस करो सभी कूछ होने माला देखो फ сор्श कोशन में चार पार्ट था मैंने तुम्हीं एक बता यह दो बताया तीन बताया 8 1976 स्भक्स करना है लेकिन मैं बताई देता हूं साट mangoule में इसको बहूठ सा पी आफ यक्स के बराबर मान लेंगे ये जो बहुपत दिया गया है इसे पूरे को पी आफ यक्स के बराबर मान लेंगे हाँ और जो गुडनखंड है कह रहा है या नहीं है उसे क्यू आफ यक्स के बराबर मान लेंगे ठीक है नीचे लिखेंगे सेसफल पर्मिये से दो बैटा ये एक्स का बालू माइनस वन आएगा Kolle किया इसफल पर्मिये करेंगे ये हमारा सेसफ़ल परमियह होता है इसका मान एक्स प्लस वन है तो बैटा ये एक्स का बेलू मैनस वन आयगा क्या आएगा मैनस वन आएगा समज में आया अब ये जो माइनस वन है इसे दिये मुख्य बहुपद में यानि बढ़का लंबा वाले में रख दोगे अगर सब 0 हो गया तो लिख दोगे एक्स प्लस वन दिएगे बहुपद प्री आफ एक्स का एक गुड़न खंड है अगर 0 नहीं हुआ तो लिख दोगे नहीं है बस इतना ही करना है कि दौरव से आदित कुमार बेटा पढ़ाई कर लो अदित कुमार तुमें लाश्ट वार्निंग मत चाने तुम्हें ना वावुत दूर बेजनेवाले हैं है पढड़ लो पढ़ लो क्यों अपने माबाप के साथ साथ अपना भी बरबाद कर रहे हो पढ़ लो अब क्या करेंगे यह मान हम यहां रख देंगे नेक्स्ट लाइन में करो इसके नीचे जगा है तो कर लो नहीं तो आगे करो क्या करोगे पी आप माइनस वन इक्वल गरे उदर नहीं दीख रहा ओगाना मुझे लग रहा है मैं एक बार में नहीं दिखा सकता हूँ क्या दिखा दूँगा ठीक है दुखो समझो यहाँ से थोड़ा से रुखो उदर साइड में थोड़ा कम जगा है मुझे गर और इसे खीच नह था ठीक है मैं यहाँ से करता हूं तो देखो बच्चा उसके बाद यहाँ करो जहां जहां पर x है यह मुखी कैसान है, न यह इसको ले लो यह भी वही है यह मुखी कैसान है x की जगाँ पे हर जगा –1 रहोगे क्या रखोगे નेल रहां रखोगे यक्स की जगाब पे फीया प्याफ माइनस1 यानि यम्हक सका क्यूब मतपलब माइनस1 का क्यूब आइनस हुआ है ज laps-2 लगाओ त्यट कैorry कच्छिन है कि Japanese- et काइं स्क्वायर का मतलब माइनस1 काइं ईस्क्वायर है और माइनस Oh पोश्टक के अंदर बेटा यह है थोड़ा सा मीटा हुआ है फिर से ले लो चलो है तो प्लस अंडर रूट टू है बुक लिए हो तो तो तुम्हें दिखी रहा होगा इसमें तो कुछ करना है नहीं यह जैसे हैं इनको ऐसे लिख दो यहां पर यक्स है तो यक्स की जगा पर माइनस वन यह नहीं इसमें माइनस वन से गुड़ा होगा और प्लस अंडर रूट दो इसको हल करना है पूरा जहां तक दिख रहा है मुझे यह बताओ किया इसको हल करने पर 0 आएगा कि नहीं कि इसको हल करने पर 0 आएगा कि नहीं आएगा hai यह को सम्झो अगर हम 2 1 का क्यूब करेंगे अभी अभी मैंने कांसेट बताया था पिछले एक लास दी इसका सर्मिंस बना आ कैसे आएगा अभी मैंने थर्ड पार्टर बताया है अब यह माइनस वन का स्क्वाइर करोगे बिटे तो प्लस हो जाएगा और बीच में माइनस है तो यह माइनस ही रहेगा इस तरह से यह आपका इतना बनेगा और यह माइनस वन इसका गुड़ा ऐसे ही कर दो प्लस अंडर अब देखो माइनस वन का इसमें अंदर में गुड़ा करना है सब में फुल मिला करके तुम ऐसे भी देखो और सोचो और समझो हिंदूइनों को तो जोड देंगे इनको थोड़ा थोड़ा अधर कीचते लाओ जगह है तो फिर छोड़ो मत अच्यां बात बताओ सभी बत्चे क्या ये जीरो आएगा की नहीं आएगा बताओ क्या यह सुनने आएगा कि नहीं आएगा हल करके भाई कर लो नहीं आ रहा मुझे क्यों परसान कर रहे हो इतना तो तुम करी लोगे हां मुझे क्यों परसान कर रहे हो इतना कर लोगे ना देखो अब ये माइनस 1-1 जुड़़ जाएगा बैटा तो ये माइनस का 2 हो जाएगा आपका और 1 का इसमें multiple करना अंदर में किन माइनस है तो भईया ये माइनस 2 हो जाएगा ये क्या हो जाएगा बैटा माइनस 2 हो जाएगा क्या मतलब करने से सक्ष् counsel मिला करके यहाँ से हमें पता चल रहा है कि जीटो नहीं होगा लेकिन तुम्हें clear पता होना चाहिए यह नहीं कि फरजी ओड़ो जीड़ो के बराबर नहीं आए मैं इसको हल नहीं करूंगा इस पर टाइम बेस्ट करने से कोई मतलब है नहीं ठीक है तो इस पर तुम छोड़ भी सकते हो अगर तुम्हें पता चल गया कि जीरो नहीं होगा नीचे लिखोगे आता हां आता नहीं ऐसे लिखोगे चूकी चूकी सेसफल जीरो नहीं है या सुनने नहीं है अता हां इसको लिखो जो मैं लिख रहा हूँ फरजिये नहीं बोल रहा हूँ लिखो यहां तक करने के बाद में नीचे लिखो चूकी सेसफल सुनने नहीं है अता अता एक्स प्लस वन एक्स प्लस वन दिये गए बहुपद दिये गए बहुपद उसके बाद लिखना ये पी आफ एक्स का एक गुड़न खंड नहीं है बस हो गया चूकी सेसफल सुनने नहीं है आता है एक्स प्लस वन दिये गए बहुपद प्लस एक्स का एक गुड़न खंड नहीं है यूके गेम्ज बेटा पढ़ लो पढ़ लो बेटा पढ़ लो राजा पढ़ लो हां ओकेस मीना बर्मा एजूकैसिनल गेमिंग गोपी चंद कुछ समझ में आ रहा गोपी चलो इसको मिटाता हूं ठीक है स्क्रीन साथ ले लिया करो मैं सामने से बीच बीच में देखो हटता रहता हूं जैसे मैं सामने से हटूं कुछ भी लिख करके उसका तुरंत स्क्रीन साथ ले लो जो मैं बोलता हूं लिखो फिर उतना ही लिखा करो साथ में बस बाकी स्क्रीन साथ ले लो जब कलास खतम हो तो बाइट के लिखो प्यार से, अराम से, ठीक है, गूड है न सब कुछ, चले, चलो ठीक है, एक ए अगर आप नाइंथ में नहीं है तो आपको नोट करने की वैसे जरूरत नहीं है, फिर भी लिख लें तो कोई दिकत नहीं है, देखिये, कुछन नमबर सिकेंड, अचा एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों के पास NCRT बुक है, जो मुख NCRT है, मैं एक पोलिंग करूँगा, आपसे निवेदने कोई जाएगा नहीं, बस एक मिनट के लिए मैं कर रहा हूँ, उस पर आप लोग यह से नो करना, क्या, आपके पास NCRT, चाहे वो इंगलिस में हो या हिंदी में, बुक है, हाँ देखो, जिनके पास में कोई प्राइबेट की बुक होगी, NCRT पर अधारित होगी, वो नो करेंगे, ठीक है, वो क्या करेंगे, नो करेंगे, आप लोग बताओ, क्या आपके पास NCRT बुक है, मैंने एक पोलिंग किया, सायद पता नहीं कोईश्चन गया कि नहीं गया, हाँ गया है, ठीक है, तो बेटा सभी जल्दी से वोट करो, यास या नो, आपके स्क्रिन पे कोईश्चन आया होगा, उसमें आपको यास या नो पर क्लिक करना है, अगर आपके पास NCRT या तभी एस करना, अगर मनोहर वनोहर प्रकासन है, राजीव प्रकासन है, लक्षमी प्रकासन है, तो नो करना, हाँ, लेकिन समझो मतलब, पाठे करम सब में वह ही है, ठीक है, हाँ, मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ कि जिनके पास तो मुख NCRT उनमें डारेक्ट मिलेगा, मुख NCRT वालों में से डारेक्ट कुष्चन मिलेगा, डारेक्ट मैच करेगा, कुष्चन, क्वाइंट, घाद, नमबर सब मैच करेगा, लेकिन जिनकी प्राइबेट बुके हैं, अलग तरह की राइटर की, उनमें थोड़ा सा डारेक्ट मिल रहा है, चलो ठीक है, ठीक है संतुष्टी की बात है, चलो, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे, बेरे गुड, बेरे गुड, ठीक है, तो यह आपका एक्सरसाइज 2.4, कलाफ नाइन्थ का NCRT बुक का, बेटा फास्ट कुष्चन हो गया, सिकेंड कुष्च पढ़ो, सभी बच्चे, जल्दी पढ़ो, देर ना करो, चलो पढ़ो, ठीक है, पढ़ो, क्या लिखा है, सिकेंड कुष्चन, इसलिए तो पूछा बुक लिए हो, कि नहीं लिए हो, चलो, ठीक है, पढ़ो, देखो, क्या कहता है, कहरा कि गुड, अन्खंड परमिये लाग आफ एक्स, जी आफ एक्स, पी आफ एक्स का एक गुडण खंड है, कुछ समझ रहे हो, चच्छा लोग, कुश्चन नंबर सिकेंड पढ़ो, किताब लिए रो, तभी समझ में आए, कभीने किताब के पल ले ना पढ़ेगा, यहां सत्तनाराण भगवान की कथा नहीं हो रह में चना मिर्द मिलेगा, थोड़ा पंजीरी बतासा मिलेगा, पानी प्येके, फुर्सत कर लोगे, नहीं, यहां पढ़ना है, तो खाली हाथ तो बिलकुल नहीं आना है, खाली हाथ नहीं आना है, किताब ले के आना, रोच, चलो आगे बात करते हैं, कहरा कि गुडनखंड पर मिये, मतलब फैक्टर थेवरम एपलाई करिए, और बताइए, कि निलिकित इस्थितियों में से, फर्टेक इस्थिति में, जी आफ एक्स, जी आफ एक्स का मतलब ऐसे है, इसे जी आफ एक्स बोलते है, जी आफ एक्स, पी आफ एक्स का एक गुडनखंड है, देखो, जी इतना वजाई करे हो, पहले को इस चन में न, उतना यह में करना है, सब कुछ हुआ ही करना है, सब कुछ हुआ ही करना है, रूपेस को बलाक कर दो भाईया, रूपेस को बलाक कर दो, एकदम से बलाक कर दो इसे, अब दुबारा से अन बलाक नहीं करना, यह नलायक पता नहीं कैसे पैदा हो गया, इसके माँ बाप पच्ता रहे होंगे, पता नहीं कहां से आ गया, कितना चैना भी समझालो इन्हें कि तना भी समझालो बेटा पढ़ लो यह नहीं पढ़ेंगे यह नहीं पढ़ेंगे क्योंकि अपनी जिन्दगी में पहले पेच चुके हैं तो सारी प्रक्रिया वैसे ही करना है चलो ठीक है बात करते हैं कुश्चन पर आते हैं मुख्य पॉइंट पे देखा बेटा यहां पर कुश्चन जो दिया है ना पाहिला पार्ट यह पी आफ यक्स दिया है कि लिखो फट अपट कि अर्टू एक्स का क्यूब प्लस एक्स स्क्वाइर माइनस दो एक्स यक्स का स्क्वाइर माइनस दो एक्स माइनस वन यह दिया है यह क्या दिया है आपका यह पी आफ एक्स दिया है क्या दिया भाईया यह पी आफ एक्स दिया बाबु इसमें जी आफ एक्स भी दिया है यक्स प्लस वन दिया है कहता है कि गुड़नखंड परमिये लागू करो आप भागफल वो सेसफल परमिये भूल जाओ वो हो गई पुरानी कहानी अब एक नई मुसीवत है उस मुसीवत का नाम है गुड़नखंड परमिये गुड़नखंड पर्मिये में बताया हूं कि नहीं तुम लोग को बताया हूं कि नहीं अब पहले तो तुमको गुड़नखंड पर्मिये सीखना है क्या है ये तभी आगे बात कर पाओगे तभी आगे बात कर पाओगे देखो पहले कोई नियम विधान जो है उसे तुम समझोगे ना तभी तुम आगे उसको अपलाई करोगे तुमको पता ही नहीं क्या है तो कैसे जानोगे कोई कहे कि भाया जाओ फलाने अंकल को बुलाए लाओ अब तुम फलाने अंकल का थोबड़े नहीं देखे हो कैसे हैं तो कैसे को बुलाओगे नहीं बुला पाओगे ना पहले उनको देखोगे पहले सीखोगे तब जान पाओगे कैसे होगा चलो यह question तो बाद में होगा फहले तुम लोग heading डालो बैटा heading डालो गुड़ंदखंड परमिए यह बहुत important factor है समझे लो पूड़ंदखंड परमिए heading डालो strokes when अपकर रहे हां इफादा टाệc हो रहा है का गुड़नखंड पर मिये लिख लिया रे यह भीगा हुआ है यहां पर रूपेज दास बेटा तुम दूसरी आइडिस आ गए तो बच्चा हमारे पास बहुत सारा आपसन है तुम्हारे जैसे ना लाइकों को बलाक करने का चलो ठीक है गुड़नखंड पर मिये लिखो कोश्टक में लिखो फैक्टर थेवरम लिखो फैक्टर थेवरम क्या लिखो गेए अधर थेवरम कैसे होगा इस पैलिंग्स हाई है थेवरम ऐसे होता है और अनखंड पर मिये कितने बच्चे जानते हैं बोलो यास या नो रजनेश को भी बलक कर देंगे अभी डॉंट वरी रजनेश बेटा सुधर जाओ जहां भी हो तुम जहां भी हो सुधर जाओ नहीं तो हमारी नजर पड़ेगी न तो गड़बड हो जाओगे पढ़ लो यार क्यों बरबाद कर रहे हो अपने आपको भी और घरवालों के सपने सब कुछ क्यों मट्टी में मिला रहे हो क्यों आखित चाहते हो एकदम से बरबाद कर दे न पढ़ लो देखो गुणनखंड परमिये क्या होता जैसे भागफल परमिये है उसी तरह से गुणनखंड परमिये है इसमें थोड़ा सा अंतर होता है ज्यादा नहीं होता है उसमें सेजफल मुख्य रूप से पॉइंट होता है इसमें सेस्पल होता ही नहीं है बस मतलब एक बंदर है पूछ वाला और एक बुविना पूछ वाला इंसान है बस इतना अंतर है वाकी सकल बनावट सब होई है ठीक है आ ti किया है चलौ ठीक है तोब्ट किताब लिया हुर्म किताब क्फोलो हुआ पेज नंबर बता रहा हूं कि उससे देखों लिखा है उससे देखोंके तब बहतर होगा बस्च किताब क्फोलो किताब में देखो किताब में देखो पेज नमबर 48, ठीक है, पेज नमबर 48 खोलो, वहाँ पे तुम्हें मिल जाया का गुडनखंड परमिये, बोलो है की नहीं, NCRT वाले, देखो गुडनखंड परमिये है क्या, यहाँ से समझो, अगर हम मोटा मोटा बात करें, तो गुडनखंड परमिये तो सिर्फ इतना ही है, कितना है, पी आफ एक्स से इक्वल, एक्स माइनस ए, और इंटू क्यू आफ एक्स, यह गुडनखंड परमिये सिर्फ इतना ही है, लेकिन इसकी पूरी कहानी आपको मुझे समझाना पड़ेगा, नहीं तो तुम इससे कुछ समझ में ना पाओगे, इससे कुछ न समझ पाओगे, और इसका परियोग भी तुम्हें क्या करना पड़ेगा, पूरा कंसेप्ट सीखना पड़ेगा, अच्छे से तब ही हो पाएगा, ठीक है, तो गुडणखंड परमिया, आप लोग हेडिंग डाल दो, यह क्या है, यहाँ पर मैं लिख देता हूं, कहरा कि यदि, पी आफ यक्स, घात यन, इस ग्रेटर देन और इक्वल वन, वाला एक बहुपद हो, देखो यह है, गुडणखंड परमिया, ठीक है, लिखो इसे या समझो, मतलब यह एक परमिया है, जो कि आपके लिए मोश्ट इंपोर्टेंट है, राहुल यादो जी, गुड़िवनिंग बद चपड़ाई कर लो बावू, ठीक है, और एक वोई वास्तविक संख्या होतो, और एक वोई वास्तविक संख्या का मतलब रियल नंबर हो, तो क संख्या होतो, यहां से समझो, अगर यह ऐसी कंडिशन होती तो इसमें दो मतलब फर्मूले बनते हैं, वो आपको याद करना है, समझ के चलना है, तो पहला एक्स माइनस ए, पी आफ यक्स का एक गुड़नखंड होता है, पी आफ एक गुड़नखंड होता है, तो को मैं हट इसका स्क्रीन साट कर लेना, ठीक है, देखो बच्चा, यह समझने वाला पॉइंट है, अभी मैं इसको समझाओंगा, जब कुईस्चन करवाओंगा, तो इसको करवाओंगा, ठीक है, रूबी देवेदी कुछ समझ में आ रहा है तुम्हें कि नहीं, आ रहा है न, आगे लिखो, यदि पी आफ एक वाल जीरो हो, लिखो और, यहां लिखो दूसरा सिकंड लिखो, यह पहला कंडिशन है, कि यदि एक्स माइनस ए, पी आफ एक्स का एक गुड़नखंड होता है, गुड़नखंड होता है, तो क्या होता बच्चा, पी आफ एक्क्वल क्या होता है, जीरो होता है, यह इसका हर्ष्ट कंडिशन है, ठीक है, दूसरा लिखो, यदि पी आफ एक जीरो यह होता है हो तो देखो इसमें दो कंडिशन बनती है बच्छा गुण अन्खंड परमिये में कह रहा है कि यदि पी आफ ए घाद एन इज ग्रेटर देन आर इकोल वाला बहुपद हो मतलब कहने का यह है कि जो बहुपद हो वह एक घाद का हो एक घाद से जो है बहुप अभी जब कुश्चन लिखूंगा तो सब क्लियर हो जाएगा ठीक है एकदम क्लियर हो जाएगा डांट वरी चलो इसको लिख लो बस लिख लो अभी इसका काम लगेगा अगर यह 0 हो तो एक्स माइनस ए एक्स माइनस ए पी आफ एक्स का एक गुड़न खंड होगा देखो मैं अब समझा रहा हूं तुम्हें समझो यह तो वैसे कह रहा है कि यदि फलाने फलाने के बाफ हैं तो उनके बेटवा होंगे दूसरा यह तुम्हें कम समझ में आयोगा ऐसे समझ लो कि जैसे मालो हमारे पिता जी है हम है तो यह पहला यह कहना चाहता है कि एक्स माइनस ए पी आफ एक्स का ए गुड़न खंड होता है यानि हम जो है अपने पिता लड़के हैं कि डूसरे में क्या कह रहा है कि हम अपने पिता जी के लड़के है यह दी हमारे पिता ईहकी हमारे पिता यह तुम्हें कम समझ में आया थोड़ा साब कोईश्चन करवाएंगे तो समझोगे अच्छे से इसका स्क्रीन साथ ले लो ठीक है समझ लो इसको चलो यह दो कंडिशन होती है ठीक है यह क्या होता है यह दो कंडिशन होती है अब इसका पूरूफ करना है ठीक है अब इसको पूरूफ भी करना है न अब परमिय है तो यह यह करना प्रूफ को देखो कि आपने सेस्फल पर मिये पढ़ा था रिमाइंडर थोरम में प्वी आफ यक्स इक्वाल यक्स माइनस एंटू क्यू आफ एक्स पढ़ा था ना और इंटू आर आफ यक्स बोलो पढ़ा था कि नहीं बच्चा अरे ऐसे समझ लो भाई कि भाज्य बराबर यह क्या था बाज्यक गुड़े भागफल दन सेस्फल यह होता है होता है कि नहीं होता ना बच्चा तो यह होता है तो भाई सीधी सी बात है अगर यह होता है तो फिर प्रावलम क्या है क्या सम से आये अगर यह होता है तो तुम्हें काम करो हमें पता है कि हमें क्या करना है गुड़नखंड परमिय करना है और गुड़नखंड परमिय में क्या होता है राफ एक्स जीरो होता है बैसी सी बात है जीरो होता सेस्पल की नहीं कैसे देखो समझो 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 बैटा यहां समझ तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं 35 बराबर 7 गुड़े 5 बोलो लिख सकते हैं कि नहीं यहां पर प्लस 0 लिखना जरूरी नहीं है तो अगर हम गुडणखंड परमिये पढ़तेंगे तो उसमें यह आर जो है तो यह आपका हो जाएगा 0 ठीक है और आफ mechanics क्या हो जाएगा वेटा यह 0 हो जाएगा आप लूग कलास को लाइक करो भाई मैं देख पा चलो फटाफट कर दो जब यह जीरो हो जाएगा तो आपका यह खतम हो जाएगा इससे कोई मतलब है नहीं तो आपका क्या बनेगा यह आपका मेन फार्मूला बन रहा है यह आपका गुड़नखंड पर मिये यह है फैक्टर थेरम लेकिन इसको ऐसे अपलाई नहीं करना इसको रोटी खाया हओ है मतलब मैं ऐसा क्यूं बोल राहा हूं उसको बनाते हैं ताल मज़क करते हैं झाफिका अच्छा वनता है वैसे हुए इसको थोड़ासा भी और मेंटेनेंस करना है कैसे इसका स्क्रीन साट ले लो मैं सामने से हट गया हूं हो गया चलो तो अब इसको पिटाते हैं अब जब हम कुश्चन करने लगेंगे तब आपको एकदम दिमाग में समझ में आ जाएगा जब तक कुश्चन ना करोगे ना समझ में आएगा ठीक है मीरा बर्मा जी कुछ समझ में आ रहा है मीरा बर्मा अखिलेस सोनाली तुम तो किवल बात करने में लगी हो और आदित्य सर्मा बेटा तुम्हारे तो भगवानी मालिक है हैं पड़ो लोगा अभी पढ़ने का टाइम है ऐसा कोई नहीं देख राया तुम्हारे गब सब में सब देख रहा हूं जो तुम कर रहे हो सब देख रहा हूं अभी तुम्हारा बियाफ बनाते हैं रुको रुको एक सेख नालायक हैं देखो यह पढ़ने आये पता नहीं लड़के हैं कि लड़की हैं क्या है लेकिन इनको पढ़ाइस कोई मतलब नहीं बलग करो जो नहीं पढ़ने वाले इने बलग करो अब एक एकजामपल देखो एकजामपल देखो सिद्ध कीजिये या फिर प्रूब्ड कीजिये x-1 is a factor of x square plus x-2 सिद्ध किजी एकस माइनस एक एकसी स्क्वाइर प्लस एकस माइनस दो का एक गुडन खंड है देखो आप किलियर हो जाएगा देखो बेटा आप किलियर हो जाएगा अब आएक आजूम कर रहा है चल सही हो हां प्रूबद यहीं करना है कि एकस माइनस वन दीए बहुपद ax2-12 का एक गुडन कंड है मतलब प्रूब कीजिए एकस माइनस वन इज आफ फैक्टर आफ वैलीनोंट्मीयल एकसी स्कारप्लस x-2 चलिए देखिए इस में हम लोग फैक्टर फैक्टर आपलाई करेंगे कैसे करते हैं वो देखो द्यान से चलो सम्जो यहां से बच्चा जैसे आप reminder theorem करे हो reminder theorem जैसे करे हो बेटा एक दम हो ऐसे होगा same to same हो से ही होगा थिखाए सण्थी गुड इबनिंग संदीप गुड इबनिंग बच्छा गुडवनिंग बेटा शाचिन जी गुडवनिंग अंकीत बरमा अंकीत बरमा एक्सरसाइज 2.4 एक्सरसाइज 2.4 कॉश्टन नंबर सिकेंड चलो अभी सिकेंड सुरू नहीं कर रहा हूं अभी मैं उसका केवल ट्रेयल कर वा रहा हूं देखो बच्चा अभी तक आप लोगों ने क्या पढ़ा है कि जो गुणंखंड परमिये में जो गुणंखंड है उसे सुन्यक निकाल लेंगे सुन्यक निकाल करके वो मान रख देते हैं अगर यह हो हो जाता है तो इसका गुड़नखंड है अन्यथा नहीं है जैसे एक छोटा साइग्जामपल देख लो अगर मैं बोलूं कि संख्या बारा कि संख्या बारा है तो क्या तीन इसका गुड़नखंड है या नहीं तो भी बच्चे बताओ संख्या 12 का जो गुणनखंड है वो तीन है या नहीं है? यास या नो बोलो इंडियन गेमर बाच्चा आ रहा समझ में वनोसिंग सेतन यादव संख्या 12 का गुणनखंड 3 है कैसे जानेंगे? देखो बेटा इसको भाग करेंगे इसको भाग करेंगे तीन चोंग बारा यह घटाने पर सुनना आ गया ना यानि सेसपल जीरो आ गया मतलब क्या है इसका कुड़नखंड है लेकिन एक सिकंड के लिए सोचो कि अगर मैं तुमसे बोलता कि बेटा यह बताओ कल्लूलाल कि फलाने जो है ना सच्छा इनका प्रतिमा बिश्कर्मा मुकेश एक तुमें भी समझ में आ रहा है तो देखो साथ से जब भाग करोगे चच्चा को तो यह संतुष्ट नहीं होने वाले हैं नहीं साथ दूना चोदा ज्यादा हो जाएगा सात एक्कम साथ घटाने पांच आएगा लेको एक ठीके बैठा है इनके हजब नहीं होता है तो यहां से क्लियर होता है यहां से यह क्लियर हो रहा है कि अगर तीन से भाग करने पर जीरो आ गया से सफल मतलब क्या है तीन इसका गुड़नखंड है बारा का साथ से भाग करने पर बारा जीरो नहीं है इसलिए इसका गुड़नखंड नहीं है तो जो दिया गया हमारा factor है इसको क्या करते हैं सुनने के बराबर करते हैं यहां से यक्स कमान निकालते हैं अब यही मान ला करके इसमें रखेंगे इसको मान लेते हैं ठीक है माना P of X बराबर यह जो भी आपका दिया है polynomial उसको P of X के बराबर मान लोगे बच्चा बस अब यक्स command 1 रखना है यहां से आया है रख लो अगर 0 हो जायेगा तो है नहीं होगा तो नहीं है को नेचे दिख रहा है अब इसके बाद देखो यहां पर नहीं जगा है यहां पर तुम्हें यहां कर दूँगा यह वन का स्क्वाइर वन ही हो जाएगा बेटा और ये वन का उनीर एगा माइनस का टू ये प्लस प्लस अब जूड जाएगे तो डो माइनस दो बराबर किया एंगे जिरो weighing कितना आगया जिरो आप डूं क्या कहे सकते हो मेर्शार यale है अब निचे लिख सकते हो यहाँ पर नीछे लिख लू माइनस 2 का एक गुडन खंड है लिख लो चूंकि सेजफल सुनने आ रहा है अताहा एकस माइनस 1 पौपद x square plus x minus 2 का एक गुड़न खंड है आधित सर्मा समझ में आ रहा है समझ में आ रहा बिटा कि नहीं समझ में आ रहा है अल्ला बोल यारो 2 का square क्या है ये square कहां करना गद है केवल 1 का square करना आ भे यहां पे भाई ये 1 का करना है मेरज कुमार समझ में आ रहा कुछ चलो बेटा तो यह हो गया आपका first देखो अगर system से समझ के चलोगे तो बहतर होगा नहीं समझोगे तो फिर कुछ नहीं होगा अब बुक वाला question पे आ जाओ किताब खोल लो page number 48 का हो गया पर मिये जो था exercise 2.4 question number second पे आ जाओ exercise 2.4 question number second इसमें से कौन-कौन किताब नहीं लिया बताओ एक गदह किताब लिया की नहीं किसको बोल रहा हूँ पता है मुझे मालूम है जो नहीं लिया है देखो मेरी बात तो को बुरा नहीं मानना गदह है तो मैं मजाग में बोलता हूँ जो नहीं पढ़ता हो गदहा है ना तो भईया गदहा ना बनू किताब लेकिया हो हाँ समझ रहो ना किताब लेकिया हो तभी पढ़ पाओगे ऐसे नहीं पढ़ पाओगे चलो किताब खोलते हैं question number second question number second क्या कह रहा है first question तो तुम लोग करे लिये हो देख रहा हो क्या हो रहा है कुछ आउर होने वाला है second में कह रहा है गुड़नखंड पर्मिय लागू करके बताईए कि निमलिखित इस्तितियों में से परतेक इस्तिति में G of X P of X का इक गुड़नखंड है या नहीं है G of X P of X का इक गुड़नखंड है या नहीं है ये बताना है चलो बेटा question लिखो पहला first part लिखो यहाँ पर यहाँ पर G of X और P of X दो दिये हैं इनमें हमें गुड़नखंड पर्मिय लागू करके दिखाना है 2X का cube ये लिखा है P of X बराबर 2X का cube प्लस X का स्क्वायर माइनस 2X माइनस 1 और G of X भी दिया है बचवा G of X दिया बेटा X प्लस 1 क्या दिया है X प्लस 1 ये आपका दिया गया है ठीक है इसमें क्या करना है हमें इसमें क्या करना है हमें इसमें गुड़नखंड पर्मिय को apply करना है factor theorem को apply करके बताना है कि क्या G of X इस अफ हेक्टर आफ पॉलिनमियल फी आफ एक्स यह है कि नहीं है पैसी दी सी बात है इन चर्चा को जीरो के बराबर कर लो यहां से एक्स कमान निकाल लो मानला के इसमें ठूस तो बस अगर जीरो आगए तो है नहीं आगए तो नहीं है इसे तुम पढ़ाई करें तो पास हो गए यह नहीं पढ़े तो समझते ना चलो देखो कि तुमको थो में यहां से उठाएक फाइंग देंगे बाहर निखल जाओ गया पढ़ लो पढ़ लो चलो अब क्या करेंगे यह हो गया ठीक है सीदी सी बात है कुछ नहीं करना जादा उपर लिखो एक लाइन लिख लो पहला कुश्चन है मैं इदर-उदर होता हूं तो यह जूम कर लेता है लिखो यह दी एक लाइन यहां पर लिख लो बहतर रहेगा लिखुआउं कि न लिखुआउं दिया गया है माना माना पहलें से गया है सब माना गया लिखो लिखो खल लिखो यहां पर खल X प्लस 1 का सुननेक कैसे निकालते हैं मैं बहुत पहले बताया हूं यह भी तरीका आप कर लोगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है बेटा सुननेक कैसे निकालते हैं इदर साइड में देख लो X प्लस 1 को 0 के बराबर करते हैं तो X कमान माइनस 1 आएगा और यही क्या इसका सुन्नेक है सिवसी बोड़ाला बच्चा समझेगा जीरो है जीरो आप पॉलिनोमियल ठीक है इंगलिस में उसको ऐसे ही बोलते है देखो आगे समझो यह जीरो है ना तो अब तुम क्या करोगे बच्चा अब इसी में ला करके सब रख दोगे बस फटा पॉल जाए कर देखो दीया है ना ढूंक सित यह क्या क्या मृँप करके 2 xл2 scar ç.5 x incarnate का रख दो आल यह इसमें यEks कमान हर जगा क्या रख होगे वन रख होगे जो इसमें आया है माइना स्वहन तो यह दंग दो हर जगा माइनस उन रख दो चलो भी हो जाएगा दो अर यह जाएगा वन अर यह मैनस मैनस प्लूस और यह जाएगा वन तो बच्चा यह बताओ यह 0 आयेगा कि नहीं आयेगा यह जीरो आएगा कि ना आएगा मुझे तो नहीं लग रहाए गया दो दो चार एक पांच क्यूं भाई कहां से मिस्टेक मार रहा है कुष्चन तो सही है न 2x का square है प्लस x का यह cube है ठिक है square है यह कुछ भी है यहां पर कोई मतलब नहीं है वहां ठीक है यह क्यूब है यह माइनस में हो जाएगा चाच्चा यह माइनस हो जाएंगे ठीक है कोई दिक्कत नहीं है यह माइनस हो जाएंगे ठीक है ब्लस माइनस सब खतम हो जाएंगे जीरो आएगा रहा है यह दो आरा इंदा x plus 1 x plus 1 दिये गए बहुपद दिये गए बहुपद 2x cube इसको लिखना है 2x cube plus x का square minus 2x minus 1 का एक गुड़न खंड है जो बोल रहा हूं उसको लिख लेना बच्चा आगर अच्छे से पढ़ना है तो नहीं लिखोगे तो मज़ा नहीं आएगी फिर question उतना अच्छा नहीं माना जाएगा समझ रहे हो ना वाई सब कुछ तो कर लिये हो तुम जैसे मैं एक example बताता हूं ना जैसे तुम दाल चावल बना लिये हो तुमको खाना है ये है दाल पकाये हो सब कुछ करे हो थोड़ा फराई कर लो और मस्त लगेगा तो बस वैसे इसमें है question तो तुम हलाई करे हो काम तो करे हो मेहनत करे हो नीचे एक लाइन लिख लो थोड़ा दाल फराई तरह काम करेगा नीचे लिख लेना चुकि सेसपल जीरो आ रहा है आता एक्स प्लस वन एक्स प्लस वन दिये गए बहुपद कि बहुपद लिख लेना पूरा का एक गुड़न खंड है बस हो गया चलो UK गेम मर तुमको मैं क्या कहूं बेटा पढ़ लो पढ़ लो भाई नहीं बलक करो इनको यार बलक करो बलक करो चलो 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 इसक्रीन साट हो गया चलो अगला सिकेंड कुइस्टन पर चलता हूँ अच्छा एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चे किताब लिए है या आपके पास NCRT बूक है बेटा NCRT बूक है आपके पास देखो बूक है तो बूक से खुद मेहनत करो घर पे ऐसे मज़ा नहीं आ रही लड़का लोग को पढ़ना नहीं है इसको फेल होना ही लड़का लोग को इसको पढ़ना कहा है इसको पढ़ना मज़ा कहा आता है देखो बिटा सीकेंड पार्ट देखो इसका second part क्या कहता है P of X equal देखो P of X equal X का Q plus 3X का square X का Q plus 3X का क्या है square है यह square है plus समझो मेनत से समझो दिल से और क्या है 3X plus 1 ठीक है ये है इसमें कहरा कि जी आफ X जो है X plus 2 है क्या है बेटा X plus 2 है ये दिया है ठीक है कहरा क्या ये इसका gudan khund है या नहीं है सब ही बच्चे मुझे बताओ ये इसका gudan khund है या नहीं है जल्दी बोलो भी देडर न करो ऐसे मजा नहीं आरे यार बिल्कुल भी मजा नहीं आरे चल बता पदो क्या एक्स प्लस टू इस पूरे पउपद का गुडणखंड है गुडणखंड पर्मिय लगा कर बताना है परतीक टेक्निकल बेटा तुम मेरी नजर में ओ तुम्हारे जैसे नालायक लॉंडे मैंने नहीं देखिया तक हाथ तुम दिख कर आयो मुझे चलो यहां पर देखो अब यहां पर क्या लिखोगे जो मैंने पहली लाइन में लिखा था वैसे ही कुछ लिखना है लिख लो हाले यहां पर लिख लो एक्स प्लस टू का सुन्यक माइनस टू है अब सुन्यक माइनस टू कैसे है वो तुम्हें पता है मैं बहुत बार बताया हूं तुम कर भी लोगे कर लोगे ना बच्चा देखो यहां पर समझो हैं के अब क्या करेंगे हम पी आफ यक्स जो मुझे दिया है किसी में लाकर के सारा मान रख देंगे घट हो गया हमारा काम की आप देखो यहीं ही तो धीक है । звуч माइनस को वी अगर यह जाएगा तो साही है जीरओ नहीं होगा तो नहीं साही है बस हो गया के दो दुना चार दुना आर्ट माइनस आएगा अर यह दूना चार चार ती यह जलीठाई ख कुछों का जोड़ेगा तो माइनस माइन सब्सक्राइब यूड़ा कितना हो जाएगा हर्फ Player छैगा माइनस कि इतना हो जए का 14 आठ और छे कहां गया यह और यह बाराइक हो जाएगा तेरा क्यों भाईया यह तो नहीं यह लग रहा है माइनस वन आ रहा है न फेसपल तो जीरो आई नहीं रहा है तेसपल तो जीरो नहीं आ रहा वच्चा देखो तो का कह रहा है यह 2.4 का question number second का second part देखो यह नहीं होगा आप लोग उत्तरमाला भी मिला लो साथ साथ में उत्तरमाला बहुत बच्चे मिलाते हैं यूपी बोर्ड वाले हमारे नहीं तो उनको chain नहीं आता है कि अधिकेंड थार्ड और फोर नहीं है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अधिक अधिलेश कुमारी समझ में आ रहा है हम प्रियंका सिंग स्वाती जैप्रकास पटेल मलस लकी रभी संकर हीना रूबी हम हमने कुछ गलत नहीं किया तुम लोग नलायक हो एकदम गद़े हो झाल सची बता रहा हूं मतलब मैंने पूरा हल भी का रहा तो गलत कर दिया मैंने पूरा तो हल करा हूं चलो हो गया कोई दिक्कत नहीं नीचे वह गया भूलीट नइचे लिखो चूकि सेजफ़ल 0 नहीं आ रहा है कूकि सेजफ़ल सुन्ने नहीं आ रहा है आताः आताः यक्स प्लयसटु आताः एक्स प्लयसटु तु दिये गए बहुपद के बस tragedians पूरा का एक गुडण खंड नहीं है एक गुडण खंड नहीं है ठीक है, ओके गुड निभाय आदो समझ में आ रहा है, आ रहा समझ में, बॉनिष्टर गेमिंग आ रहा बेटा तुम्हें भी ठीक है, चलो, तो यह हो गया बेटा, आपका सिकेंड पार्ट भी हो गया, अब मुझे एक बात बताओ, इसमें का थार्ड पार्ट कौन-कौन कर लेगा देखते हैं कौन-कौन हमारे बहादूर से रहें, और कौन-कौन लोमड़ी हैं, लोमड़ीया तो यह सब हैं, जो चैटिंग वैटिंग कर रहे हैं, चुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचुपचु और प्लस एक्स फ्लस सिक्स यह दिया है इसका जो जी आफ एकस ज नियो फैक्टर कह रहा है वह x-3 है क्या है एक्स माइनस तीन है यह बताओ बच्चा क्या यह इसका गुडनखंड है या नहीं है सभी बच्चे बताओ 2.4 का कुईश्चन नंबर सिकेंड का पार्ट नंबर थर्ड है दूसरा नहीं था तीसरा हाँ राकेश सिंग कर लोगे कनया कुमार कुईश्चन नंबर थीसरा का गुडनफल जिला आएगा जिला नहीं आएगा नलायक जीरो आएगा ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड कम से कम कोशिश तो किया अरे ये खचरों को तो देखो जो चैटिंग करने में लगे हैं अच्छा इक बात बताओ भाई साहब मैं पढ़ा तो अच्छे से रहा हूं न पूरा दिल से पढ़ा रहा हूं रुमाल निचोड निचोड के मि कि तुर्ण्द लाइक करो सबी दो मिनिट का टाइम दे रहा हूं चलो करेको कि हर एक बच्चा लाइक करेगा कलास को तुरण्द देर नहीं करना विलकुल तुरंद करो चलो चलो तुरंद करो देखो आपकी भी थोड़ी सी responsibility है आप भी अपना responsibility मतलब जिम्मेदारी समझो हम पढ़ाएंगे फ्री पढ़ाएंगे आपको हजार दो चार हजार payment नहीं करना है लेकिन फ्री का मतलब ये थोड़ी कि तुम एकदम फ्री हो जाओ ना class को share करो ना like करो कुछ ना करो ऐसे नहीं मज़ा आता ना यार अपने दोस्तों में share कर देना चाहिए WhatsApp गुरूप बनाए होगे चार छठी गेम ओम का जो भी कोई भी गुरूप हो सब में बेज दो आखिर उसमें जुड़ी तो किसी की आत्मा ही होगी ना पढ़ लेगा पढ़ेगा तो अच्छा होगा देश बदलेगा समाज बदलेगा तो तुम्हारा भी दुकान चलेगी हैं चलो कि जल्दी करो सभी लाइक करो जितने जुड़े हैं तुरंद देर ना करो अटाफट सो के ऊपर लाइक हो जाना चाहिए तुरंद उर्द यूवके गेमर बेटर तुम फांच मिनट अराम कर लो आ जित्तम आराम कर लो तुम अब हम फिर durch अधारा आप एक्यों आपाफ मुझे पता है कौन कौन नहीं करता है अब इसमेरी जो कुछ भी करो मुझे कोई फरक नहीं बढ़ता है हाँ चलो तीसरा कुश्चन क्या कह रहा है तभी हो गए कर दिये चलो थर्ड कुश्चन पर चलते हैं बिटा देखो थर्ड कुश्चन क्या कह रहा है यहां पर समझो थर्ड कुश्चन कह रहा है कि के का मान गयात कीजिए इम लिखिती स्थितियों मैंसे परते एक स्थिति में x-1 पी आफ यक्स का एक गुड़नखंड हो कुश्चन थोड़ा गुमारा ना दिमाघ दिमाग थोड़ा संकार आ ये मैं फिर से पढ़ दूँंगा किताब तो तुम लिये होना मैं हेडलाइन नहीं लिखुंगा बढ़ी वाली इसमें जो P of X दिया है बाबू वो कुछ ऐसा है X का स्क्वाइर प्लस X प्लस K यह आपका दिया है इसमें कुश्चन में कह रहा था उपर की परतेक स्थिती में X-1 जो है इसका गुड़नखंड है क्या है? X-1 is a factor of this equation ओके? समझ रहे हो ना? सचीन चाओधरी को एकदम से बलाग कर दो इनके जैसे नालाइकों की बिलकुछ जरूरत नहीं है इनको लात मार्ग भगाओ यहां से तुरंद इनके लिए यही लेंगवज ठीक है ऐसे लोगों को क्या करोगे तुम सुधार नहीं सबते हो चलो देखो समझो तो यह क्या है? एक बहुपद है यह इसका एक गुड़नखंड है यह कह रहा है इसको सिद्ध करो क्यूश्चन एक बार फिर से पढ़ देता हूँ जो बच्चे NCRT बुक लिए हैं वो देख लें क्यूश्चन कह रहा है के का मान ग्याद कीजिए जबकि निम्नलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिति में निम्नलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिति में एक्स माइनस वन एक्स माइनस वन पी आफ यक्स का एक गुड़नखंड हो पी आप यक्स का एक गुड़नखंड हो तो बिटा जो पी आफ यक्स दिया है वो यही है यानि हमें क्या करना है इसको इसका गुड़नखंड मान करके के का मान निकालना है बैस सिदी सी बात है लिखो चलो लिखो गुड़नखंड है ना तो हल लिखो यहां पर लिखो यदि यक्स माइनस वन पी आफ यक्स का एक गुड़नखंड है एक गुडनखंड है तो तो क्या यक्स इक्वल वन रखने पर यक्स इक्वल वन रखने पर क्या आएगा फाइनल में से इस पर जीरो आएगा है ना रखने पर सूनने आएगा यह इसकी कंडिशन है इसको लिख लेना अच्छा लागेगा यह दी एक्स माइनस वन इज अफ फैक्टर आफ पॉलिनॉमियल पी आफ एक्स देन वेन वेन विपूट द वेलु आफ एक्स इन दिस पॉलिनॉमियल भी फाइंड जीरो देखो इंगलीस थोड़ा थोड़ा बन रही ना नेगी तेड़ा मेडा बोलो कैसे भी बोलो बोलो चलो तो चलो रखके देख लेते हैं प्रियंका सिंग समझ में आ रहा कुछ आकास कुमार पिकास भिंड निभा चलो देखो तो यक्स कमान रखलो बेटा इसमें ला करके चलो हल तो उपर लिखी दिया हूं ठीक है यह पी आफ यक्स मैं एक बार फिर से उतार लेता हूं पूरे इज्जत के साथ और जब हम इसमें ला के मान रखेंगे वन तो यह जीरो के बराबर हो जाएगा एटमेटिक तो प्रिया यक्स कि नहीं माइनस वन रखना है ना वन रखना वन इक्वल क्या है यह वन हर जगा जहां पर यक्स है वहां वन और यह क्या है बच्चा कह रहा है कि जब यह मान रखोगे तो यह जीरो के बराबर हो जाएगा तो हमें के का मान निकालके दे देना फट तक से तुरंट तो ठीक है, यह 0 के बराबर हो जाएगा, तो हम इसे आगे भी बराबर कर सकते हैं, 0 के आइधर भी, चलो यह 1 हो गया, प्लस 1, प्लस K, इक्वल 0 चाहिए इधर कर लो, चाहिए उदर मतलब हो ही हुगा, यह 0 के बराबर हो जाएगा यह जूड जाएगा, तो के कबल हो जाएगा, माइनस 2, कितना आएगा, मनोज यादो सही है, राकेश सिंग ठीक है, मुकेश, एके आपका भी सही है, नहीं नहीं, ठीक है, रूबी दुबेदी, तोनाली, तोनाली कुमारी ठीक है, अब जो भी तुमारा नाम लेगा, उसे हम कर देंगे कि ठीक है किंच ठीक है ओके गूड बेरी गूड चलो अब नाम ले के किसी भी लड़की का कमेंट करेंगा से पर्मनेंट बर लॉक कर सूंग रोगा किज के किसी का नाम करके परेसान कर रहा है उसे तुरंद बलाग करो अगर तुम लोग नहीं बलाग करो तुम लोग को भगा दूँगा इसको बोल रहा हूं तुम समझ रहे हो ना जो इसकी ड्यूटी है वह चलो ठीक है बच्चा ठीक है बेरी गुड तो जो भी किसी भी लड़की का नाम लेके कमेंट करो तुम बलाग करो और एक काम और करो जो भी गल्स हैं वो लोग पढ़ाई पर सिर्फ ध्यान दे भाल तू इन लोग के चकर में न पढ़ो इन लोग को जिंदगी में कुछ करना है नह तो इन लोग को यही करना है इनको ना पढ़ना है ना किसी को पढ़ने देना है तो तुम कमेंट के पीछे ना पढ़ो कमेंट में कोई मतलब होने वाला है नहीं इनको जो करने करने दो इनके पीछे टाइम बेस्ट ना करो चलो फाल्दू कमेंट नहीं करना नहीं तो दो मिनट के अंदर बारी नहीं आएगी दुबारा, ठीक है इसलिए फाल्दू कमेंट नहीं, दो मिनट में एक के कमेंट आएगा, चलो यह हो गया, अब इसका सिकेंड पार्ट पे आजाओ बेटा सिकेंड पार्ट पे आजाओ पार्ट पर आजा यहां पर देखो क्या कह रहा है इसे लड़के होते जो आफ लाइन में आते हैं उनको बहुत बलभय मारा जाता इसी लिए पिर उजाते हैं अगले दिन गार जीन को लेकर आते हैं गुरुजी हमें तो बीना मतलब दुन दिये हम तो बहुत सुन्दर लड़के हैं बहुत सीधे साधे हैं कलास में भी वही करते हैं पाचीत करेंगे खुसर फुसर करेंगे तो हाथ पैर बटोर दिया जाता है तो फिर घरवाज लोग बुलाग लेके आते हैं कि बहुत मार रहे हैं यह तो दु़स्मनी हैं हमारी इंसे हाँ चलो ठीक है है कि एक कर आप इसका जो फैक्टर है वो कित not the तीयां है आट लिए यह माइनस वन सब का वही दिया है अलग अलग नहीं है तेक है बहुत अच्छे देखो कोई फालतु कमेंट नहीं करें क्योंकि दो मिनेट के अंदर तूम कमेंट दुबारा नहीं कर पाओगी इसलिए फालतु करना मतलब की बात पूछोंगे हमसे हम बताएंगे इसलिए फाल तो कुछ मत लिखो क्योंकि तुम्हें एक बार लिख दिये तो दो मिनट के अंदर दुबारा नहीं कर पाऊगे फिर दो मिनट में एक के बात कह सकते हो जलो तो बिटा इसमें कह रहा है कि यक्स माइनस वन इसका क्या है यह गुड़न खंड है तो हमें के कमान निकालना है जो अभी अभी मैंने लिखा था तो उसी को फिर से लिखोगे जो अभी अभी मैंने लिखा था क्या लिखा था निचे लीख लोब मैं लिखूंगा नहीं यदि एकस माइनस वन यदि एकस माइनस वन दिये गए बहुपद दिये गए बहुपद 2x square plus kx plus under root 2 का एक गुड़नखंड है एक गुड़नखंड है तो x equal 1 रखने पर 0 होगा x equal 1 रखने पर 0 होगा इतना लिखने के बाद क्या करोगे बैटा इतना लिखने के बाद फटा फट इसमें लाके मान रख लोगे अब मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि मैं एक बार लिख के बता दिया हूं जैसे पहले में बताया हूं ऐसे तुम सब में कर लोगे तो बैटा यहां पर 1 रखोगे हर जगा 1 रखोगे यह के इंटू 1 यह एंडरूट 2 इसमें प्लस है भाईया यह चिन भी लगाओ ना यह यह ठीक है तो फाइनल में क्या होगा जब इसको मान हम रख देंगे तो यह जीरो के बराबर आ जाएगा क्यों हो जाएगा क्योंकि हमने सेसफल पर्मिये में यही पढ़ा है पढ़े हो ना सेसफल पर्मिये में पढ़े हो फागफल पर्मिये में पढ़े हो बाकी बच्पन में वैसे भी पढ़ते आयो ना जब यह मान रखोगे बिटा तो यह क्या हो जाएगा जीरो के बराबर हो तो अगर माइनस वन से क्या करो ऐस youbu스iv किसे माइनस हो जाए 가까 इसमें को ही पलस सके शोनी नहीं था इसका एक उत्तर यह अगर तुम एक माइनस वन इसमें से कामन ले लो और तो माइनस वन अगर तुम कामन ले लो तो यह और संदररउट दो भी हो सकता है तो इसमें से दोनों हो सकता है देखो answer answer में क्या दिया है के कमानी निकालना है न ठीक है ओके अनिमेज तुम्हें काय को दर्द हो रहा बेटा पढ़ लो चलो इसका screen फटपट इसका है इसको भी कर सकते हैं किया तो तुम इसको भी कर सकते है यह थो मैंने अलग से बनाए इसक्ट्रा बाकी ऊपर वाला ही छोडे ना ठीक है कोई दिक्कत नहीं ऊपर वाला चौड़ देने सबसे आसान रहेगा हाल्तु काम नहीं करना पड़ेगा कामन का मतलब क्या होता बेटा बेसिक वाला पढ़ो उसके लिए बेसिक पढ़ोगे तब पता चलेगा तुम्हें बेसिक पढ़ोगे नहीं कभी तुम कभी पढ़ते हैं नहीं बेसिक की बात छोड़ो जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहें तड़ फड़ा रहें न वो चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लें बेटा क्योंकि तुम सब्सक्राइब किये भी न कमेंट नहीं कर पा होगे जल्दी कर लो तुरन जो बच्चा कमेंट नहीं कर पा रहा वो चैनल को तुरंट सब्सक्राइब कर ले भाई देखो रात का साथ बज़े वाला जो साइम है इसमें बावन पर्शंट लोगों ने कहा है कि वो नहीं देख पाते है इसक्रीन साथ ले लो हो गया मैं हटता हूं सामने से अपर नीचे वाला इसको मिटा दो आपके भूकों में यहां तक नहीं करें और कोई नहीं तक छूड़ देंगी यहीं तक हो बत् glowing है जबेंद unser laure När कि पडरोगे पनis तो नाली सभी बायज को क्यों बोला बताओ इमांसु बैटा इसलिए तो पांच मिनट का होल्ड करा हूं ना तुम्हें इसलिए करा हूं दूसरे लिए थोड़े सभी स्क्रीन साट ले लिए आगे बढ़ें तो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चा जैसे 24 है ना इसके गुड़न खंड के बारे में आप लोग मुझे बता इसका फैक्टर क्या होगा बेटा देखो इसका फैक्टर तुम कर सकते हो ना हम सब उको पता है इसका फैक्टर कैसे करते हैं देखो ये दो दुना चार दुना आट दुना सोला क्यों भाईया सही चाल रहा है का 12-32 हो जाएगा गल्ट दुना चार दुना आट तुरीचज़ख़िस ये इसका क्या है गडिनखंड है touchा गडिनखंड है अच्छा आप लड़के हैं मुझे नहीं पता था यादो qya आप लड़के मुझे लग रहा था कि आप लड़की रही जलिये ठीक है अच्य बात जो भी हैो就到 पुछ कुछ ना दोनों में से तो कुछ नहींधे कुन जारी इस star से करते हैं अब इतना तो अफंव लोगों को आता है मैं इसको क्यूं बताऊं क्या मतलब है को नहीं मतलब ना 먹어 नहीं आता तो basic देख लेना ठीक है चलो यह समझ गए तो कुछ ऐसे ही हमें इसका फैक्टर करना इधर वाले का बीच वाले पद को तोड़कर यह को फैक्टर करने के कई तरीके हैं तो मैं जो मेथड बता रहा हूं वह है बीच वाले पद को तोड़कर के तो बच्चा आपको यह काम करना है इसको करने के पहले एक्ठी और समझना है जैसे देखो यह कुष्टन है यक्स का स्कॉयर प्लस 7 एक्स प्लस 10 अगर इसके मैं फैक्टर पूछ हूँ तो आप कैसे करोगे चेतन आनंद समझ में आ रहा है यह कुष्टन मेरी खोपड़ी के पीछे वाला मत देखो तुम इसको देखो देखो मैं समझा रहा हूँ पच्चा बीच वाला जो पद है उसका हम गुडांक लेते हैं जैसे इसमें सेबन है और जो लाइक्ट वाला आपका कांस्टेंट होता उसको पकड़ते हैं तो हमारी कोशिस यह होती है कि कोई दो ऐसे अंख में मिल जाएं जिनको अगर हम गुडा कर दें तो यह आ जाए दस और अगर जोड़ दें तो साथ आ जाए तो तुम लोग मुझे यह बताओ बेटा कि वो दो संख्या कौन सी हैं जिनको जोड़ दें तो साथ आ जाए गुडा कर दें तो दस आ जाएं सभी बच्चे बताओ रवी संकर जी बताएए वो कौन कौन सी दो संख्याएं है अज लाइट बहुत धीमा हैं बड़ा काला काला दिख रहे हैं बैज्जती हो रही ना लाइट बहुत धीमी आज अरे उतना गोरे नहीं हैं जितना दिखते हैं तुम लोग को मैं उतना बनाया रहता हूं चलो कुछ सही हुए ना ठीक है हाँ पांच और दो ठीक है बहुत अच्छे बेटे good ूके तो पांच और दो होगा ना यानि हम 5 मैं 2 को जोड़ेंगे तो साथ हो जाएगा पांच में 2 को गुड़ा करेंगे तो दस हो जाएगा तो बस हमें यहीं तो चाहिए था यहीं चाहिए था न है कि अब हम साथ की जगा पर पांच और दो रखेंगे क्या रखेंगे साथ की जगा पे पांच और दो रखेंगे तो यह हो जाएगा यक्स का स्क्वायर प्लस यह पांच प्लस दो इंटू यक्स प्लस दस पहले बताओ इतना समझ में आया देखो जो चैप्टर सुरू कर रहा हूँ अगर तुम लोग ध्यान से नहीं पढ़ोगे तो हम इसको इतना स्पीड में ख़तम करेंगे ना कि तुम देख भी नपाओगे कब खतम हो गया और अगर प्यार से पढ़ोगे इमानदारी से तो मैं बहुत प्यार से पढ़ाओंगा कोई जायेगा नहीं इंटरनेट समस्या है कि देखो भाई थोड़ा सा इंटरनेट की समस्या हो गई है अगर पर्चों इन्वर्टर आ गया है लेकिन फिर भी यह जहलवा रहा है अभी अभी लगता है तुरंत लगेगा लेकिन समस्या क्या है अभी लगा नहीं है यह लाइट जब एक बार जैसे डिप होई तुरंत वाई-फाई बंद हो जाता है तुरंत वाई-फाई बंद हो जाता है और इस वज़ा से आपका कनेक्शन कड़ जाता है समझ रहो ना हां यह समझ्या किसकी है इंटरनेट की है इंटरनेट जैसे कड़बड होता तुरंत चला जाता है तो वह आज से नहीं होगा आज यह लाश्ट कलास है जितना तरपाना आज यह तरपाले बिटा कल से ऐसा नहीं होगा कल से ऐसा नहीं होगा कल से ऐसा नहीं होगा सब सिट अब हो जाएगा जो भी समस्या है चलिए नहीं जाना नहीं कोई जाना नहीं नहीं बहुत मारेंगे लतिया लतिया मारेंगे जान लो जलो देखो तो यह क्या किया मैंने मद्यपद को दो भाग में तोड़ा मद्यपद को दो भाग में तोड़ा और इस तरह से आपका पांच धन दो आया अब क्या करेंगे अंदर में करेंगे multiple करके कामन ले लेंगे ये हो जाएगा आपका यक्स का स्क्वायर प्लस 5 का यक्स में अपकाएक्स में तो 2X और प्लस का यह टैना ऐसे उतर जाएगा इसमें किसी को कोई समस्य तो बता दो किसी को कोई परिसानी है तो बता दो बेटा किसी को कोई परिसानी नहीं होगी वो मुझे पता है चलो ठीक है इर्फान अंसारी समझ में आ रहा है ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड अब इन दोनों में कॉमन लोगे इसमें भी कॉमन लोगे जिनको ना समझ में लोगे एक्स प्लस फाइब बचेगा जो दोनों में common है उसे एक बार लिखते हैं और जो दोनों common अलग अलग था उसे जोड़के लिखते यह आपका हो गया finally answer इस तिक है यह क्या हो गया आपका finally answer हो गया तो आपकी कलास आज सेयर नहीं हुई है इस वज़ा से बच्चे बहुत कम हैं तो बाबु आप लोग एक काम करो इस कलास को सेयर कर दो लिख लो यह पहला हो गया आपका गुड़नखंड यह किताब का सवाल नहीं है यह मैं आपको गुड़नखंड सिखाने के लिए बताया हूं कि आज की कख्षा 9 की लाइब कलास सामको साड़े साथ बज़े से सुरू हो गई है आप लोग तुरंट जूड़ जाएं थीक है तो मैंने टेली गराम में भेज दिया है तुरंट आ जाएंगे बच्चे फटा फट डॉंट वरी चलो थीक है बटा चलो कि ओके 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 तलो इस इंटरनेट नहीं चल रहा है का इसका चलो ठीक है तो सभी बच्चे कलास को लाइक भी करो बाब वह ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार हां कुश्चन हो गया आगला कुश्चन पर चलो सीकेंड कुश्चन पर चलते हैं सीकेंड कुश्चन आप लोग देखो देहान से यह हो गया यह क्या यह बता हो सबको समझ में आया ऐत मिया सा चलो अब तब इसी तरह से आप एक और देख लो तब फिर हम इसके बारे में बात करेंगे जो आपका किताब वाला प्रस् extensive है क्योंकि हमारी कोशिस है जो बच्चा कमजोर है उसको भी आजाए उसको भी कमजोर बच्चा है उसको भी आजाए हमारी ये कोशिस है पेटा इस्क्रीन साट ले लिया करो ठीक है इस्क्रीन साट ले लिया करो बेटा संजीत कुमार बीबेक समझ में आ रहा है ना आ रहा है ना चलो question number second समझो बड़े प्यार से समझो देखो यह है y का square और plus 11x plus 24 बिटा देखो इनके दो factor करोगे तो कितना आएगा मुझे यह बताओ जल्दी बताओ नहीं आज के बाद कोई समस्या नहीं आएगी आज यह लाश्ट समस्या है आज यह लाश्ट समस्या है इंटरनेट वाली क्योंकि इंटरनेट भी हम दोनों प्रिचार्ज रखेंगे और आपका लाइट डिस्कनेक्ट होने नहीं पाएगी एक भी सिकेंड तो कुछ नहीं होगा बगवान सुक्र करें कि हम सलामत बने रहें बस कितना दूआ बनाके रखना हम वकी हम ना रहे तो फिर कोई बात ही नहीं है रोशन कुमार बूलु कर दिजिए हमारा भी तुम पढ़ने आग बोलु करताने आयो ऑढ़लो यहां बोलु किसमत मप्रालों का होता है और बोलु नहीं है बुलु है बडलु नहीं होता कि अरह यह काचर रहे गयार प्रको यहां पंद अगर वह है तो यहां भी रहेग यहां पर यक्स है तो यहां भी यक्स रहेगा ठीक है बहुत अच्छे सबसा पहला जबाब आभिलास कुमार ने बताया है आभिलास कुमार एके तुमारा गलत है रेनु चोधरी ठीक है पांच और छे बता रहे हैं तो बेटा देखो पांच और छे तुम 11 तो कर लोगे लेकिन पांच और छे का गुड़ा करोगे तो यह 30 आएगा जो कि हमें 30 नहीं लाना है हमें 24 लाना है ठिक है समझ रहे हो ना नरेस बेटा तुम बहुत नजर में चुबह रहा हो मेरे पढ़लो बाबू एंढ़लो राजा पढ़ लो वहल तुममेश का छॉटिंग नुलट पहटिंग ना करो पढ़ लो तो हो गया यह अब तरहू तो सीधा सारा है मैंने कुछ नहीं कर रहा इसमें भाहि साहब कुछ नहीं कर दिया गैहारा को मैने आठ प्लस तीन लिख दिया यह वाई बच रहा था चचा को इनके वगल में लगा दिये पीछे और यह प्लस ऐसे लिख दिये 24 को ऐसे पूरे इज्जत और मान्सम्मान के साथ है ठीक है उसके बाद क्या करा हमें ने y का स्कॉयर ऐसे है प्लस आठ का y में गुड़ा किया तो यह 8y हो गया प्लस 3 का y में गुड़ा किया 3y करने के लिए यह समझना जरूरी है अगर तुम्हें यह आएगा तभी तुम फोर नंबर कुश्चन कर पाओगे नहीं तो नहीं कर पाओगे इसलिए मैं इसको पढ़ा रहा हूं जिन लोगों के मन में खुजली मच रही है कि कौन सा किताब का है कौन सा कुश्चन है वो थोड में कामन लोगे इन में कामन लोगे इन में अच्छा इनको कामन लेना नहीं आता यह समझ लो थोड़ा सा पॉइंट पॉइंट समझाता हूं यहां देखो जैसे अगर मैंने तुम्हें कहा कि बच्चा यहां पर कामन लेलो कामन का मतलब समझो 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 कि क्या दिख रहा है तुम्हें कुछ दिख रहे हैं अभी बता ना हमने एक पेन लिया है इंक लिया और मारकर लिया नगर में तुमसे कॉमान पूंछूं कि दोनों हात में क्या है कौनसी ऐसी वस्टु है जो दोनों में है और नाब बया पैन गलत है या स्राज सिंग है तुम्हारा भी गलत है रुद्र पर्ताब मार कर कोई बता रहा है रभी गर्वीए यह पैन है गदाओं यह मार कर रहें तो तुम इनको बोल रहें वह मार कर समझ ले इसे पैन मत बोलो तो दोनों में जो common है बेटा वो है marker marker जो बोड़ पे लिखा जाता है यह चैचा लो common है इनका color अलग है बले लेकिन काम एक के है इनकी size उतने मोटा है दोनों उतने अच्छा चलते हैं उतने सुन्दर चलते हैं और उसी हाथ में चलते हैं लेकिन ये स्याही और ये पैयंद ये दुनो अलग बस्तू हो गए लेकिन मारकर एक हो गए तो मारकर क्या है कौमन ना समझ मैं कौमन का मतलब यहीं होता है अब इससे ज्यादा अच्छा तुमें कौन समझाएगा इससे जादा अच्छा तुमें कौन समझाएगा चलो समझ गए न तो इसमें क्या है इसमें उसी तरह से अगर तुम देखो तो क्या कॉमन है इसमें क्या कॉमन है पेटा इसमें जो है वाई कामन है क्योंकि इसमें भी वाई है इस पद में भी है इसमें भी है तो इसमें जब तुम वाई कामन लोगे तो क्या बचेगा देखो कामन का मतलब समझ लो चाचा इधर देखो समझो समझो इधर कामन का मतलब समझो अगर मैं तुम से इसमें तो y common लेने का मतलब यह हुआ, क्या, यह y into y है न, बोलो इसको ऐसा कर सकता हूँ, इसको 8 गुड़े y कर सकता हूँ, अभी बोलो पहले इतना देखो बस तुम और कुछ मत देखो, आख बंद कर लो, सिर्फ इतना देखो, बेटा y square को हम y into y कर सकते हैं, 8 y को हम 8 गुड़े y क कर सकते हैं, कामन लेने का मतलब है कि हम y कामन लिए, मतलब y से इनको सबको भाग कर दिये, कामन का मतलब सिर्फ भाग होता है, तो y से y कट जाएगा बच्चा, यह y कट जाएगा बेटा, तो बच्चा का बच्चेगा राजा, यह y बच्चेगा यह बच्चेगा, यह बच् कि इतना अच्छा इसका पोश्ट माडम कर दिया हड़ी हड़ी अलग करके दिखा दिया फिर भी तुम ना समझो तो फिर भगवान नराज है तुम्हारे स्क्रीन साट ले लिया करो जैसे बात पूरा हो जाए क्योंकि मैं मिटाने में देर नहीं करता हूं बनाने में टाइम लगाता हूं मिटाने में नहीं चलो अब तुम्हें अगर कोई समस्या है तो फिर बताओ जुरूब इंटरटेन्मेंट बेटा समझ में आ रहा है सभी बच्चे कलास को लाइक कर दो बीना देर करें तुरंत कर दो भाई हां इसमें भी यही बचेगा बेटा देखो गुडनखंड में एक खासियत है कुछ भी समान फद आएगा जो इसमें आएगा वही यह दो इसमें आएगा यहलिख जो आत्यक्यकर वही बांस अंदो इसे चांध में है यह पी संक यह चल नहीं डीन्ट ऍचयनचर शाक लगने अब टों पुट जायागा कोपड़ी जान लो पढ़ लो चुप चापया तो कुछ ऐसे ऐसे गदहें हैं ना मलिच छटाइब के ना जिनको नहाना नहाना दोना है आंक से सही दिख रहा है नहीं की चल उचड लगा है अब उनको लग रहा है बफरिंग कर रहा है अब नहायद हो रहें तो थोड़ा दिखाबों करें अच्छा लिख लिए मिटादें यसराज समझ में आ रहा बिटा रवी संकर समझ में आ रहा है अक्षे कुमार रमेश गुर्जर हां मिलेगा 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 चलो जो बच्चे तड़फडा रहें कमेंट नहीं कर पा रहें बेटा देखो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बीना चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट नहीं कर पाऊगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिसे कमेंट कर पाओ चलो तो यह हो गया अब हम चलेंगे मेन कोईश्चन पर देखो अब थोड़ा समय तुम्हें समझाऊंगा इसमें यह वाई अकेला है इसमें यह बेटा अकेले नहीं है जोड़ी दार है यह दूइनों परानी है यक्स है लेकिन इनके साथ 12 भी है तो इसमें दूइनों परानी है यह अकेला है मतलब यह कुआ रहा है साधिस होता है समझ गए ना देखो समझो इसमें तो हम यह कहते थे कि बीच वाले पद को तोड़ देना है बाकी तुम्हें कुछ नहीं बताते थे जैसे लोगों को पहले हम आइप सोचो पहले इतर पड़ो इसमें क्या है इसमें 12 है लेकिन दिख रहा है बार इसका बीच का पार्ट तोड़ने के पहले हम इस 12 को पकड़के वन में गुड़ा करते हैं लेकिन वो चीज किसी से बताते नहीं गुड़ा करें हैं जैसे अंदर का अपने दर्द जो ह किमी ने किया है तो ट्ट्वैल एक हम कित्ना हो जागा यानी हमें क्या करना है बाबा घुड़ा करने पर बारा लाना है और यह प्रसयान यह ध्यान देना है यहां पर प्लस है तो जोडने पर जोडने पर साथ-लाना है अब बताओ कोई ऐसा दूइंती है कि अधिक कुड़ा करने पर 12 जोड़ने पर साथ आए मुझे तो नहीं लग रहा होगा लोग तो एकदम नंबर एक पर हो ठीक है हाँ ठीक है तो यह बच्चा हुई जाएंगे तीन प्लस चार तो तीन प्लस चार यह आपका हो गया जो आपका मुख्य पार्ट था वह आपने खोज लिया मुझा तो यह चीज समझ गया यह ठोड़ा आ लग है कुछ चानों ईससे इसी लिए मैं पपैक बूला इसलिए मैं बोला कि मैं पहले इसको नहीं करवाओंगे पहले उसको करवाओंगा जिससे तुम थोड़ा समझ जाओ तो बेटा इनको ऐसे लिखेंगे 12 को ऐसे ही लिखेंगे यह 12 x का square ऐसे ही लिखेंगे माइनस 7 को 3 प्लस 4 लिखेंगे इंटू x प्लस 1 ठीक है तो यह हो जायागा 12 x का square माइनस यह गुड़ा करोगे 3 का x में तो बेटा यहां माइनस है ध्यान रखना अगर कोश्ठक के पहले माइनस है ब्रेकट के पहले माइनस है तो ब्रेकट खुलने पर अंदर के चिन बदल जाते हैं अंदर के चिन क्या होते हैं बदल जाते हैं तो माइनस का यह 3 x रहेगा क्योंकि 3 का x में गुड़ा होगा और फिर यह प्लस है अंदर में क्या था फ्लस था शुरू में माइनस होता तो अंदर का चिंद बदल जाता है तो यह 4X हो जाएगा जब 4X में गुड़ा होगा और यह प्लस वन वैसे उतर जाएगा जिनको यह नहीं आ रहा है वो बेसिक मैथ पढ़ें वियार स्टडी लाहबाद चैनल पर रात के 9 बज़े से बेसिक मैथ होता बेटा अभी इस समय बंद चल रहा है हो सकता है 15 अगस तक फिर से सुरू हो जाए तो रात के 9 बज़े तुम बेसिक पढ़ना बीना बेसिक के यह ह पढ़ने वाला है नहीं और तुम्हें कुछ आएगा है नहीं तो बेसिक आना चाहिए इन दोनों में common लेंगे तीन एक्स तो इसमें बेटा बचेगा चार एक्स और इसमें क्या बचेगा बचेगा बबु इसमें भाई तीन एक्स था उसको निकाल लिए तो माइनस का वन कामन लोगे तो फूर एक्स माइनस का वन बचा एक बात ध्यान देना दोनों में बराबर बराबर कोश्टक में बचना चाहिए कुछ अलग नहीं बचना चाहिए परमोद एलेक्रिकल जी समझ में आरा कुछ की नहीं है एके एनूप नाब्या गुपता नवनीत कुमार जिन बेसिक आता उन्हें कोई समस्या नहीं होगी चलो अब इसका फाइनल आंसर उपर लिख देंगे अच्छा जितने बच्चों को समझ में नहीं आया वो इमांदारी से नो लिख के कमेंट करें यन ओनो हम जान जाएंगे कि कितनों को नहीं आया जो कख्षा नो में है सिर्फ वही करेंगे बस बाकि दूसरी पढ़ाई करने वाले बच्चे कमेंट नहीं करेंगे तिर्फ नाइंथ वाले कोई है जिसको ना आया कि कौनों गदहा है इतना बड़ा कि कौनों गदहा नहीं है सब घोड़ा है वहीं टॉधे नहीं चलो यह एक द्रीक है कोई बात नहीं देखो अगर शिस्टम से पढ़ोगे रोज पढ़ोगे आने लगेंगा व्यकि कोई बड़ी बात नहीं है चलो ठीक है अब इसका मतलब यह नहीं घड़ाप बोल रहे हैं तुम कि बतो बेड़ाए ना करो अपनी बीमार कि आखे ये फाइनल अंशार हो गया किताब से उत्तर माला मिलाय यो हुं रहा है का झे मान्सू अचाहित सब्सक्राइब है नहींbaum मनीस मनीस में यह समझ में आ रहा है प्लब biscuit लिख लो फटाफट लिख लो लिख लो दूसरी बढ़ाई वाले क्यों नहीं चलो लिख लिए तो यह आपका फाइस्ट पार्ट हो गया अच्छा मुझे एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चे बुक लिए है नाइन्थ की जो बच्चे नाइन्थ की बुक लिए है वो यह लिख के कमेंट करें जो को दूसरी पढ़ाई वाले क्यों ना बोले मैं इसलिए बोला क्योंकि जिस बच्चों के टार्गेट करके यह पढ़ाया जा रहा है विसेस रूप से उनके लेबल का है ठीक है आप अगर कोई और पढ़ाई कर रहे हैं तो हो सकता आपके लेबल से अलग हो तो फिर हम आपको यहां पर नहीं समझा पाएंगे ना आपका कलास अलग से होगा उसका देखो समझो अगला तो बच्चा बुक लिये हो तुम लोग ठेक है अगला है टू एक्स का स्कॉायर प्लस सेबन एक्स प्लस तीन इनके गुड़न खंड करके कोई बताएगा मुझे कितना आएगा जल्दी बताओ कोई भी एनिवन बता दे कितना आएगा कितना आएगा बाब उजल दे बता दो एक मिनिट में कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा हाँ पता रहा हूं रुख जाओ देखने दूसाही चल रहा है देखो बच्चा इसमें तुम टू का थ्री में मल्टिपल करोगे छे हो जायेगा गुड़ा करने पर छे आए जोड़ने पर साथ आए गुड़ा करने पर छे आए जोड़ने पर साथ आए देखो गुड़ा करने पर छे क्यूं आएगा क्योंकि सुरू में जो एक सिस्क्वार का गुड़ांख है दो है और तू का मल्टिपल करोगे थ्री में तो तू थ्री ज जाएगा तू थ्री जाएगा वो नमबर फाइंड करने है बेटा जिनका मल्टिपल करने पर 6 ऐए एंड़ एडिशन करने पर प्राप तो भूं कि वह नमबर हो जाएंगे आपके दो और तीन दू यह और तीन करोगे दद्दाया तो दू तीन इचा तो हो जाएगा लेकिन दू तीन पांच हो जाएगा हमें जोड के साथ लाना है गलत है तो वो हो जाएगा छे और एक छे और एक, छे का तुमें एक में जोड़ लो, तो यह था इसका फंडामेन, ठीक है, बी जे सी, मैत बिल्कुल नहीं आती, बेटा देखो, इंक्वारी के लिए नंबर दिया ना बाबू, इंक्वारी के लिए नंबर दिया, उस पे कंटेक्ट करो, मैत बिल्कुल आने चलो, तो 2X का स्कॉयर, प्लस, देखो 7X जहां पे है, वहां पे तुम लिखोगे बिटा, यह 6 प्लस 1, सुरी, केवल 7 की जगा पे, 6 प्लस 1 लिखोगे 7 की जगा पे, और इन 2X वैसे रहेगा, प्लस का 3 ऐसे रहेगा, पस, यह 2X का स्कॉयर, प्लस 6 का एक्स में, मल्टिप फाइनल में आगे बढ़ोगे, इनमें दोनों में कामन होगा, तो बिटा देखो, इसमें 2X कामन लोगे, तो 1 प्लस 3 बचेगा, इसमें 1 कामन लोगे, एक्स प्लस 3 बचेगा, कामन लेना मैं सिखा दिया हूं नहीं, तो कुछ दो गरी आ रहे हो मनें, मन कैसे हो जा रहा है, कामन लेना मैं सिखा दिया हूं इन में कामन लिया गया है और यह छुटके चच्चा में कामन लिया गया है लिख लो इसका फाइनल आंसर हो जाएगा यक्स प्लस तीन जो दो बार आया एक बार हो जाएगा आपको समझ में आया ना लिख लो इस स्क्रीन साट ले लो चलो आज बहुत कुछ सुख गया है दीरे दीरे ताजा हो रहा है अब एक काम करो तुम लोग अब इस कलास को पहले लाइक करो नहीं तो मैं नहीं पढ़ाऊंगा अब अब मेरी आतमा जवाब नहीं दे रही है दुख हो रहा है इसे दो मिनिट का टाइम है सभी बच्चे लाइक करो दोस्तों को सेयर करो मैं इसमें पानी मंगा लेता हूं क्योंकि पानी के सिवा और कुछ है नहीं जिन्दगी में तो को ठीक है एक मिनट रूखे रहू पीतेन ये पानी ले आओ थोड़ा से चलो ठीक है आगे देखो आगे देखो यार बड़ी समस्या आज काफी गर्मी है ना यहां पे तो दिक्कत हो रही थोड़ा सा चलो कर दिये सभी अभी नहीं करा अभी जल्दी से लाइक करो देर ना करो विल्कुल एक को सिकंड का देर ना करो और अपने वाट्सअप में सेयर करके आओ बाबू ठीक है दस बच्चों ने लाइक किया मेरे कहने के बाद दस कलास को share करके आओ अपने दोस्तों में WhatsApp में share कर दो WhatsApp इस्टेटस में लगा दो यह तो रोज किया करो ना आरदे को कहने से नहीं कुछ होता है आपकी भी अपनी जिम्मेदारिया है आपको समझना चाहिए अभी हमें और पढ़ना है कम से कम आदा गंटा कम से कम एक घंटे से नीचे कलास नहीं होनी चाहिए साबड थोड़ पढ़ते रहो टेंसन मत लेना बिल्कुल समझ में आने की भरपूर गारंटी है पूरी 100% गारंटी है समझ में आएगा बस कलास को इमानदारी से देखना यहां से अंदर से आएगा देखो समझे चलो देखो परमोध आरहा समझ में मनोज सिंग जहां जी मनोज आ रहा है हरसित जैसा तू सोचता है मेरी जान हर कोई वैसा नहीं है और तू यह सोचता है कि हर किसी को पसंद आ जाए तू इनसान है पैसा नहीं है वाँ भाई हरसित जीने लिखा एक बार फिर से पढ़ने तो मुझे कपी अच्छा लग रहा है जैसा तू सोचता है मेरी जान हर कोई वैसा नहीं है और तू यह सोचता है कि तू हर किसी को पसंद आ जाए तो तो इनसान है पैसा नहीं है भाई दिल वाली बात लिखा है आपने तो पैसा हर किसी को पसंद आ जाता है लेकिन इनसान हर किसी को पसंद नहीं आता है लेकिन बेटा इनसान जिसको पसंद आ जाता है फिर उसे सब कुछ पसंद आ जाता है समझ रहो कि नहीं उसकी बुराईयां अच्छाईयां में बदल जाती है चलो ठीक है बहुत अच्छे कितना कमाल का काम किये देखो ऐसे करो कुछ अलग तुम लोग तो बैट के मूँ ताक रहे हो कुछ सेरे साहरी बोले जाओ तब भी सही है बीच बीच में कि गर्मी में थोड़ी राहत मिलेगी चलो दिल को थोड़ा सुकून मिलेगा तो यह हो गया अब देखो अगले कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं थार्ड नंबर की तरफ में अब है डाटा मेरा काई खतम हो रहा है मोबाइल का चलो हर्सित जी अब आप नजर में बन गया हो मेरे भी सेस रूप से क्योंकि आप बहुत ही मजह हुए खिलाडी लग रहे हो मुझे कहीं कुछ अनुभव लेके आयोगा आप पांच याक्स माइनस छे बताओ इसका जबाब दो कैसे तोड़ेंगे बीच में हां हां सभी बच्चे बताओ इसमें कैसे हम इसको तोड़ेंगे बीच में देखो इसमें बेटा एक अलग चीज है वो तुम्हें समझना है क्या लाश्ट में माइनस का चिन्न है न तो बीच वाला जो हम जोड के लाते थे वो घटाने पे आएगा ये बात ध्यान देना अगर यहां पर माइनस है तो बीच वाला पदवच्चा जोडने पे नहीं आएगा घटाने पे आएगा यानि गुडा करने पर तो 36 आए लेकिन भोटा करने पर 36 आए गटाने पर 5 आए अठा 1 दुना 36 अठा 1 मैं नगे दूंज शो लायेगा चाचा में 5 लाना है घटा आप घटा के 5 लाना है जै कर वस्ते में गडा करो 36 दीज़किन सभी स्ट सुनौना मिलेगा अ लडू मिलेगा गलत है 9 का 4 में कर लो दद्दा मुझे लग रहा सही है लो मिल गया 9 के 4 में कर लो बिटा तो 9 का 4 में करोगे तो यह फाइनल में आपका मिल गया मिल गया जो डूण रहा था वो मिल गया चलो तो यह हो जाएगा आपका 6 x का square प्लस 9 माइनस 4 याद रखना यह घटाने के बाद यह आना चाहिए बस यानि उत्तर से question आना चाहिए इंटू x माइनस का 6 ठीक है तो यह 6 x का square प्लस 9 x माइनस 4 x माइनस का 6 अब बेटा इनमें क्या करेंगे हम common ले लेंगे क्या करेंगे common ले लेंगे समझ रहे हो ना इसमें common 3 x ले लेंगे बचेगा क्या 2 x प्लस 3 इनमें बेटा माइनस का 2 common लोगे तो दू x प्लस का 3 बचेगा एक बात यहां ध्यान देना यहां पे हमने common माइनस का 2 लिया है तो जब माइनस का 2 common लेंगे तो अंदर का चिन प्लस हो जाएगा मतलब यह नहीं जरूरी की माइनस का 2 लेने पे हो जाता है मतलब तुम कोई भी नमबर अगर माइनस में common लोगे तो अंदर का चिन प्लस हो जाएगा और फिर जैसे कोश्टा खोलोगे फिर माइनस हो जाएगा ठीक है यह बात ध्यान देना है भाइ अभी सेर साहरी वाला मैं पूंचूंगा तब बताना अभी नहीं बताओ अभी मैं पढ़ूंगा नहीं अभी रुके रहो बोलूंगा जब तब बताना भी लिखके रखे रहो मैं पढ़ दूंगा सबका यह आपका अंसर हो गया फाइनल में ठीक है चलो बेटा लिख लो हाँ हाँ सभी अपनी कला का परदर्शन कर ले ना इसको लिख लो लिख लो बेटा लिख लो इस स्क्रीन साट ले लिया करो तुरंट आपका थार्ड पार्ट है ये पुश्चन नमबर फोर एकसटाई 2.4 क्लास नाइंथ ठीक है 49 मिनट तो दिख रहा है कलास हो गई लेकिन अभी और चलने दो मत रोको इस कलास को चलने दो धुआ धार हां मत रोको अभी मैं पूछूंगा तुम सब लोग बताना रोसन बेटा जो पढ़ा रहे हैं पहले उसे पढ़ लो राजा पहले तीन एकस का स्क्वाइर माइनस का एकस माइनस का फोर इसमें बताओ मुझे चलो कितना हैगा बताओ जेखो गुड़ा करने पर बारा आए ये बात यहां ध्यान दे ना तीन का तुम चार में गुड़ा करोगे बेटा पहले और मन ही मन जानोगे जैसे मैंने बताया था कोई परकार की गुप्त बिमारी होने पर लोग मन नहीं मन तरपते हैं किसी से नहीं कहते हैं तो वैसे ये गुप्त प्रावलम है यहां पर किसी से नहीं कहना है तीन का चार में मल्टिपल कर लो बारा आएगा वो तुम्हें खुद समझना है कहीं लिखना नहीं है पर यहां माइनस है तो गटाने पर यक्स आह येक्स तो आये लैज इसका गुडाँन काना चाहिए वजन है गुडांग क्या है वन है बेसिक में पढ़ाया है उन्हें आता बेसिक तो बेसिक पढ़ो पहले क्योंकि ये नाइंथ का पढ़ रहे हो बेसिक नहीं है तो बिटा कुल मिला के गुडा करने पर बारा आए और घटाने पर एक आए हमें ये करना है तो बताओ कोई ऐसा दुई गिंती संकेत कुमार प्रिया सर्मा प्रियंका हिमान्सु बर्मा करन मीना, अभिसेक यादो नाब्या गुपता, बिल्पी म्यूजिक राजस्थानी मनोज सिंग, मनोज यादो ठीक है चलो I hate you और क्या यसराज सिंग बच्चा तुमारी जिंदगी भी तुम से hate you कहने लगेगी पढ़ लो पढ़ लो, मेरी नजर तुमारे ने उपपर है चलो तो ये हो जाएंगे तीन और चार चाहे तो तुम चार और तीन कर लो या तीन और चार कर लो, मतलब वही होता है तो ये सुन्दर लगेगा जब इसे तुम चार और तीन करोगे क्योंकि बराबरी का मामला दिखेगा तो बेटा ये तीन एक्स का स्कॉयर ऐसे ही रहेगा, माइनस येक्स की जगापे तुम चार माइनस तीन इन्टू एक्स माइनस का 4 कर लोगे बस नीचे उतारते चलो फटा फट तो ये तीन एक्स का स्कॉयर माइनस का 4 एक्स और प्लस का तीन एक्स माइनस का 4 ठीक है? चलो अब मुझे इसमें कॉमन लेके तुम उत्तर बताओ एक एक बंदा चलो जल्दी चलो बिटा, फटा फटा बताओ ये आपका चैप्टर खतम होने वाला है वंसी का समझ में आ रहा है हिमानसु बर्मा संजीत कुमार कुछ समझ में आ रहा है आचा ये बताओ मैं थोड़ा तेज तो नहीं बोल रहा हूँ अब मुझे इसमें कॉमन लेके तुम उत्तर बताओ एक एक बंदा चलो तर्दी चलो बिटा, फटा फटा बताओ कहीं मैं तेज तो नहीं बोल रहा था नहीं न, चलो ठीक है ठीक ठीक है, ओके, डॉन्ट वरी देखो बता, कुछ भी बज़ जाए आज कलास एक गंटा से कम नहीं होनी चाहिए आज लेट हुआ है, मुझे निचोड़ना है उसका लेट जो हुआ है, उसको भरपाई करना है इसमें देखो बत्चत, यक्स कमन होगा सिर्फ तो तीन यक्स बचेगा माइनस चार बचेगा पेटा इसमें तीन यक्स और चार किवल हैं तो इसमें प्लस वन कमन होगा तो तीन यक्स माइनस चार बचेगा तो फाइनल में आंसर तो दोनों में एक जगा दिया जाता है ऑर जह 00 ऋरmore is ऐसे 4000 ऑं ये अंसर हो गया सबको समझ पार ऐसे तरह समझ मी मेंज़ा नियुक्प भी बच्चे हैं जिनको नहीं समझ में आया वह नो लिख के कमेंट करें मैं देखूं क्या आइसा भी कौनों गदाहा है अब कर भाई खचर पार्टी भी एक है हमें है कोई ऐसा जिसको समझ में नाया एक को पैसा देखो अगर प्यार से समझोगे तो सब समझ में आयेगा वह वन सिका को बलाक कर दो यह तो बड़ा खतरनाक चीद दिखा रही है इनको बलाक कर दो भाई बलाक कर दो फटा फट तुरंद इतना डेंजरस चीज यहां पर मत नहीं यह लोग समाज आएंगे उसी में चलो चलो बलाक करो इन्हें फटा फट यह फोर का सब पार्ट हो गया अब फाइव नंबर में आजाओ ज़के जड़ तक जो होते हैं वह चर कहलाते हैं मतलब वरियबल चर यह कि जितनी भी गिंति की संख्याएं हैं वन से लेकर के अनंत के इन्फिनिटी तक वह सभी अचर कहलाते हैं बिटा मतलब काश्टेंट यह तो तुम जान रहे हो अगर अचर पद का हम किसी का गुड़ा करें तो सीधा सीधा हमें एक गिंती प्राप्त होती है एक गिंती प्राप्त होती ना बाबू जफे तीन का चार में किया तो बारा हो गया लेकिन जब हम चर पदों का गुड़ा करते हैं तो वह सी कंडीशन में इस तरह से नहीं होता है और ह लोग मुझे यह बताओ अगर मैं एक question पूछू सभी बच्चे इमानदारी से बताना क्या इसे कर लोगे या नहीं बहुत ही देखो प्यार से जिनको पढ़ना है सीखना है वो कलास छोड़ के नहीं जाएंगे कम से कम आधा गंटा देखेंगे उन्हें लगेगा कि बहुत कुछ सीख रहें और जिनको केवल यूटूब पे खोजना बेटा वो टालते रहें उनको कोई भी रोकने वाला नहीं ये बताओ अगर यक्स प्लस उन में हम तुमसे पूँचें कि बचवा यक्स से गुड़ा करो तो कौन कौन कर लेगा इमानदारी से बताना दिल पे हाथ रखे यस या नो कर लोगे या नहीं बताब रोसन या सराज सिंग एक गंटा पढ़ाई करवाते हो जिसमें से आदा गंटा ही चलती है अच्छा आदा गंटा का होता है बेटा तुमारे जैसे लोगों की वज़ा से ही तो समस्या आया ना क्योंकि तुम सुनते तो हो नहीं है बिल्कुल कुछ नहीं सुनते हो ना समस्या यह है चलो कर लोगे सभी ठीक है तो यह चीज अगर तुम कर लोगे तो अब दूसरे का जबाब दो क्या तुम इसको भी कर लोगे यक्स प्लस टू और यक्स प्लस थ्री क्या इसको भी कर लोगे देखो समझो यहाँ पर समझो यहाँ पर यह सब हमें करना है क्लाफ नाइन्थ में अगर हम है तो हमें यह आना चाहिए हमारी यह बुक में है मतलब तुम समझ रहे हो ना चलो देखो तो कैसे करेंगे इसको थोड़ा सा इसका कंसेप्ट हुआ आप लोग सीख लो यहाँ से समझ लो बिटा इसका अंसर बता दो अगर आप लोगों को आ रहा है तो गुड़ा करना है मल्टीपल कर लो सर्वेस पांडे रुद्र परताब अगर हमने लिखा हमें क्या-क्या सीखना अभी जो उसके बारें बात करेंगे थोड़ा सा गुड़ांक और घातांक इसे बोलते हैं कोफिसियंट इसे बोलते हैं घातांक को क्या बोलते भई बताव आप लोग इंग्लिस बता ना इसकी देखो जैसे मान लो मैंने लिखा 4x का स्कॉयर अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि बेटा इसमें यक्स का स्कॉयर का गुड़ांक क्या है तो क्या होगा यक्स के स्कॉयर का गुड़ांक क्या है तो क्या होगा बता मुझे लेकिन अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि बचवा यह बताओ राजा कि 13 यक्स यहां पर घाट जो है पांच है मतलब पांच है इस पे है चुरकी पे तो इस पे घाट क्या होगी बताओ सोच के बताओ सभी जल्दी से सभी बच्चे बताओ, यहां से समझो, देखो, जो हमारा यह वरियेबल है, जैसे हमने कहा यक्सी स्कॉार का गुडांग क्या होगा, तो यक्सी स्कॉार का गुडांग यहां पर बेटा चार है, जो यक्सी स्कॉार के साथ में है, वो क्या है, वो गुडांग है, इ लेकिन अगर मैं इसमें तुमसे पूछूं क्या पूछूं इसमें मैं अगर तुमसे पूछूं कि बेटा यह बताओ यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है बता लोगे देखो जो ऊपर चुरकी पे लगा है वो क्या है घाताउंक है जो बगल में है उसके वो क्या है गुड़ाँख है कौफिसेंट है गुड़ाँख और घाताउंक ठीक है कोई दिक्कत किसी को नहीं न तो आप समझ गए घाताउंक ठीक है ओके नो प्राब्लम चलो तो बिटा जो घातांक होता है इसे exponent बोलते हैं क्या बोलते हैं exponent बोलते हैं ठीक है तो आप यह समझ गए अब हमें मतलब की चीज समझना है बहुत ही प्यार से समझो एकदम एक एक पॉइंट समझो तो जब हम मल्टीपल करते हैं तो गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती हैं अगर सभी जो चर है वो समान है तब इस बात को याद जल्दी से सभी बच्चे बताओ अंकुस राज कितना आएगा अगर इसका गुड़ा करोगे तो गहात कितनी आएगी यह कुष्टन में बताऊंगा अभी सब इस टाइप का मैं सब बताऊंगा लेकिन पहले तुम कांसेप्ट चीख जाओ तब बल्राज बॉस बताओ मन्स्टियर इनका नाम है बनवारी बिटा बनवारी तुम्हीं लगाओ कुछ किनारे मुझे यह क्या है इसका कौन अंसर ना बताएगा का अभी तक हमैं कि दस बतार रहे ठीक है ठीख़ते हैं तो बच वा क्या करते हैं बाबूह सब में है तो यस हो गया इनकी घाते देखो यहां पर 5 यह पर हैं यहां पर यह तो 5 एक छे दो 8 और 18 कितना गयार्व 11 यह 8 हो sinn को कुछ लोगों को कन पन सूइजन ए उनको is in confusion है जो 10 बता ह 1950 किमें ऑंध घी तीन है क्यों भाई तुम्हें लग रहे न कि मतलब इतुमको गरीब डीकरा इसकी और तूमको घात नहीं दिख रहिए जिसके छोटा-चोटा वासट इसके बार करें बाइजिसके छोटा-छोटा भीए, इत्ता-इत्ता हो जाएगा, वो भी तेरे नाम जारेएगा तो इसकी भले कोई घात नहीं है, लेकिन वो वन मानी जाती है याद रखना, हमेशा वन मानी जाती है ठीक है? समझ गए ना? तो इसकी घात भी वन है बिटा तो ये भी वन जोड़ोगे चाहे इदर उदर कहीं भी जोड़ लो इससे कोई मतलब नहीं है ठीक है कुक बित मीना जी बहुत बहुत थंक्यू आपको लेकिन बिचार करेंगे आपकी बातों पर यह कौन है प्रियंका पीबियर स्टडी भाई जो लोग बोल रहे हैं इनको बला करिए वाटसप यादो जी प्रियंका पीबियर स्टडी नाम से कोई आया है उसे बला करिए आप बला करिए देखो हमें न लगाओ इसमें चलो तो कितना हो जाएगा यक्स की घाते इले बन हो जाएगा ठीक है यह समझ गए न सभी यह चीज यहां से आपको क्लियर होना चाहिए मुझे लग रहा वीडियो कुछ गड़बड कर रहा है क्या गड़बड करेगा तो बताना तो बेटा यह हो गया आपका अगर हम इसी करम म आपसे एक और सवाल पूछें की बताओ तीन यक्स का घात वन इंटू तीन यक्स और इंटू यह 45 यक्स का 5 और इंटू यक्स इसमें मुझे बताओ कितनी घात आएगी सभी बच्चे घात बताओ हिमानसु बर्मा जी बताओ कितनी घात आएगी हिमानसु बर्मा इसकी घात आँक कितनी होगी फाइनल में अच्छा इक बाद बताओ इसमें मैं अगर तुमसे पूछ हूँ कि यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है तो कुछ लोगों को तो अभी यक्स की घात 5 दिखी नहीं रहा है यक्स की घात 5 कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है देखो यह में 1 घात है यह में कुछ नहीं 1 है इसमें 5 है यह नहीं यहां है तो यक्स की घाथ 5 का जो गुडांक बेटा वो का है हां पैतालिस है क्या है 45 है इसका गुडांक तो अगर हम इन सब का मल्टीपल करेंगे तो बच्वा देखो 3 का 3 में हो जाएगा और फिर 9 का पैतालिस में हो जाएगा तो फाइनल में कितना आएगा 9 पैतालिस और 9 चोग छतिस 4 चालिस और 4 चालिस ठीक है इतना कोई दिक्कत नहीं न नो का गुडा कर लो भाई 9 पैतालिस हांसिल 4 नो चोग छतिस अब है चतिस चालिस है तो होगा यक्स की घाते देखो 1 और यह 1 2 5 7 और 1 8 405 यक्स की घा अर्ट आठेगा कितना आएगा 405 यक्स की घात आठe आएगा लिख लो अभी वीडियो में थोड़ा हो रहा मुझे लग रहा है कह this कि बताना अगर में तो इक पर ठीक है कि प्रिंसरी वास्तो पढ़ लो बेटा पढ़ लो 405 आएगा कि नो पचे 45 है अब यहां पर समझो अगला यह तो तुम समझ गए अब मैं जीसमें जाता नहीं जलाने वाला हूं क्योंकि तुम लोग यह कहते हो आगे नहीं बढ़ा रहे हो बहुत देरे पढ़ा रहे ह तो मैं बहुत तेज़ पढ़ाऊंगा चलो कि चलो चलो मुझे भी अच्छा लग रहा है कि देखो बेटा समझो समझो बिलकुल टेंसन मतलो मैं बहुत पढ़ाऊंगा टेंसन मतलो ए सुनो कल तो टेस्ट है ना कल सटर्ड को टेस्ट है बेटा 200 रूपए का इनाम रहेगा क कख्छा 9 में जो 4 से अधिक कुईस्टन कर लेगा 10 में से 4 कर लेगा उसे 200 रुपए मिलेंगे जैसे अब की बार देखो दीपांसु को मिला था नाब्या को मिला था उसमें से हमें लग रहा है कोई लिया था कोई नहीं लिया था अब इस question में कौन कौन कर लेगा जैसे यक्स into x plus one है इसका multiple कैसे करते हैं यहां से समझो आजय पाल बेटा यहीं चलता है class यूटूब पर चलता है ठीक है चैनल सब्सक्राइब कर लो बहुत चलेगा इसमें क्या करते हैं भाया बीच में पलफ लगाए न तो पहले x को पकड़के इस x में गुड़ा करते हैं बेटा तो थोड़ा step by step देखो पहले x का गुड़ा दूसरे वाले इसमें x में करोगे तो यह से बनेगा बीच में plus का sign है तो पलफ रहेगा यह x का multiple one में करोगे बेटा तो x into one होगा final में क्या करोगे x का x में गुड़ा x का square हो जाएगा और plus x का one में तो यह x हो जाएगा यह आपका answer आ गया ठिक है क्या आ गया answer आ गया कि अमित पतेल आया कुछ समझ में नाब्या जी पढ़ाई उड़ाई हो रही की नहीं भंटी सिंग बेटा पढ़ लो हाँ पढ़ लो PVR Study App में बिल्कुल क्लास होती है वर्तिकाजी बिल्कुल होती है होती है क्लास, बहुत सारी क्लास होती है ये समझ गए इसको मैं मिटा रहा हूँ स्क्रीन साट ले लिए हो सभी चलो देखो बच्चा अब यहां से तुम समझो ये तो एक छोटा फथा अभी दो पद का दो पद वाले में गुड़ा करना पड़ेगा आपके 2.5 में देखो तो दिया है तो आज मैं तुमको उसके लिए तैयार कर रहा हूँ ठीक है? आज मैं तैयार कर रहा हूँ तुमें उसके लिए देखो जैसे अगर मैंने कहा कि यक्स का इसक्वाइर इसका गुड़ा करना पड़ेटा के हमें करना है? यक्स का इसक्वाइर इसका गुड़ा करना है यक्स प्लस 5 में आप लोग मुझे अंसर बता दो इसका जल्दी से कितना आएगा? चलो कितना आएगा मुझे इसका अंसर बता दो तब हम माने कि हां तुम्हें आ रहा है किसी को आ रहा है इस चैनल बेटा तुम पढ़ लो पढ़ लो नहीं तुम्हारे नूपर सब गिरेगा पढ़ लो जल्दी जल्दी करो इसको बलाक करो भाई स्टडी चैनल नाम से कमेंट आ रहा है इसे तुरंद बलाक करो ना लायक कहीं का इडियर एक लोग का कमेंट करे जा रहा है नाम ले लेके बार बार तुरंद बलाक करो इसे चलो हो गया है कि बंटी सिंग तुम्हें मुझे नहीं लगता तुम से चाशनाफ में में हो नहीं नहीं मुझे लग नहीं रहा किसार बार भुद करसे के साहथ इंटु एक्स यह इतना हो जाएगा बीच में प्लस का साइन लगेगा यक्स का इसक्वाइर इंटु किस में हो जाएगा फाइप में यह आपका बनेगा इस तरह का आपका ढाचा बनेगा ठीक है तो बच्चा अब क्या करोगे बाबु यहां से समझो अब मैं ही हेडिंग चाहे मिटा दूं उससे कोई मतलब है नहीं यक्स का घात दो है इसका घात एक है तो भाइया यह फाइनल में घात हो जाएगी तीन ठीक है और पांच का जब गुड़ा करोंगे बेटर देखो घात से कोई मतलब है नहीं इस तरह का घर जो है वह घातांग में नहीं होता है उता है किसमें होता है घातांग में होता है ठीक है कुग बित मीना दो घंटे की कल currency चलाएंगी लेकिन अभी पॉसिबल नहीं है अभी यह कलास फिर दो घंट कि application के अंदर ही पॉसिबल है YouTube पे अभी नहीं पॉसिबल है चलाएंगे भविस्व में लेकिन अगर अभी पढ़ना है तो आप application में चले जाओ पीवियार स्टडी एप में हां चलो तो यह हो गया अब यहां से एक चीज समझना है कि यक सी स्कॉयर का गुड़ा पांच में करेंगे तो क्या होगा अखिर यह बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है यादो जी आपको पानी पीना है आपको कहीं पानी नहीं मिल रहा है दुनिया सुख गई है अभी बहुत पानी है दुनिया में चलो देखो इसका गुड़ांग कितना है पहले कोई बताए इस चचा का गुड़ांग क्या है इसका गुड़ांग क्या है जल्दी बताओ भई वन है तो पांच का वन में मुल्टिपल करोगे तो पांच ही रहेगा बाकि इसके घात वात से कोई फरक नहीं पड़ता है हां पडोशी के घर में कितना भी कि डांस हो रहा है तुमसे बॉल चाल नहीं है तो क्या करोगे अपने कुद लों के लिए जाओगे तो है नहीं तो वही हाल इनका है यह जूड़ेंगे नहीं आपस में तो यह फाइनल में आपको हो जाएगा पांच एक्स काई स्कॉर यह आपका इतना फाइनल हो गया इसके अजया डागे इसे में कुछ नहीं होने वाला है अचा मुझे एक बात यह बताओ इसमें कौन-कौन जान रहा है एक यह दूनों जूड़ जाएगा वशाओ तो जो ओलिए और अगर लग राकिनंहीं जूड़ेगा तो बोलो नो जल्दी से कमेंट करो तो बिलकुल एशिता करना तूरंत करो भाई बाबु देखो बिल्कुल देर नहीं करो ऐसे मज़ा नहीं आरी दिल मत थोड़ो जल्दी से बताओ चलो वाटसप यादो जी आप पढ़ाई कर लीजिए पढ़ाई कर लीजिए नहीं अभी वाइप के चक्कर में यहां पाइप निकल जाएगी फिर मार पढ़ने लगेगी है पढ़ लीजिए तो अच्छी बात है बेज़्यती नहीं चलो देखो अब जो लोग बोल रहे हैं कि यह जुड़ जाएगा यहां से समझ लो यह दोनों नहीं जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा कभी देखे हो सेर के साथ बकरी की साथ ही हो जाए बताओ देखे हो सेर के साथ बकरी की साथ ही हो जाए नहीं देखे हो ना कुटा के साथ बंदर की साथ ही हो जाए नहीं देखे हो ना बंदर की बंदर में होती है कुटा की कुटा में होती है सेर की सेर में होती है इंसान की इंसान की इंसान की तो दर्म अलग होना चाहिए जाती अलग होने च तो भाईया इनकी भी वही कुछ हाल है इनकी घात देखो तीन है इनकी क्या है दो है इसमें दो चीज देखा जाता है जैसे हम लोगों में अगर बात करें जो कि हर किसी को समझ में आजाता है बहुत आराम से चोटा पिल्ला भर का बच्चा है उसको भी समझ में जाता है तो प काष्ट या धर्म में कर सकता है बस 18 साल का होना चाहिए तो लेकिन वो मैं क्यों बता रहा हूं यहां भी इसमें से दो रूल लागू होता है दो रूल लागू होता है पहला पहला इनकी काष्ट एक होनी चाहिए काष्ट का मतलब यह एक ही प्रकार की एक ही जाती के चर्म होन जो होना घ्रकी ऑर कुछ नहीं होना चाहिए ठीक है अशे समॉझ पहुत अब यहां से अध्य क्च तुम ही नमबर जैसे आपक इदो मत शिश्टम में भοιπόνत करें उखल सके तो इन में चरही होना चाहिए पहुत कह्तoth मतल tint, जो सामाजी शोब कर और मांते हैं इसमें किया होना चहिए चस बाराबर होना चाहिए और घहत बाराबर होना चाहिए समझ गए ना कब इनको जोड़ने के लिए यह तब जूड़ेंगे जब इनका नमबर 1 चर बारबर ओ नमबर 2 घहत बराबर हément जैसे तुम देखो ना वाल्य दो लोग का दर्म लेकर है कि एक लोग क्या है पटेल जी है एक लोग पंडे डी है बही पटेल औो पंडे दोनों हो गए दर्म तो एक हिंदु हो लेकिन उनकी जाती अलग-अलग है तो इसलिए क्या होगा इस समाज सोभिकार नहीं करेगा इस परकार की साधी को नहीं वैसे इसमें है इसमें देखो इनका चर तो बराबर है दोनों में यक्स है इसमें दोनों में क्या है दोनों में चर यक्स है लेकिन इनकी घातें अलग- तो यह जूड़े गाने एक और एकजामपल देख लो हमारी कोशिस होती है कि तुम्हें समझ में आ जाए तुम किसी भी तरह से समझ जाओ और अगर जो समझने की कोशिस किया होगा इसको पका समझ गया होगा वो भूलेगा नहीं लाइब में कभी ये तब जुड़ता बिटा जब ये ऐसे होता यक्स की घात दो होता प्लस ये पांच यक्स की घात दो होता अब ये जुड़ जाता अब ये जुड़ जाता कैसे इनकी घात दो है इनकी घात क्या है दो है तो घात से कोई मतलब नहीं है जुड़ता है तो गुड़ांक जुड़ता है गुड़ा होता है तो गुड़ांक का गुड़ा होता है तो यहाँ पर क्या है वन है यहाँ पर क्या बच्चा पांच है तो दूनों जुडता ना तो पांच और एक का हो जाता अच्छा और यक्स की घात दो थी तो घात वही रहेगी जोडने पर घात में कोई परकार का फरक नहीं पड़ता है जोडने पर घात में कोई फरक नहीं पड़ता जितनी घात रहती हमेशा उतनी ही रहती लेकिन गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है याद रखना अगर कहीं दो बीजी अ बेन्जक दो भीजिये बेंजक या आलजेबरिक एक्सप्रेशन को अगर आप एड़ कर रहे हो तो कभी भी उनकी घातें नहीं बदलती है घातें उतनी ही रहती है लेकिन अगर उनका गुड़ा कर रहे हो तो घातें जुड़ जाती है यह 1999 का एक्जामपल नहीं है आज का एक्जामपल आज का समाज सो भीकार नहीं करता है देखते हो लोग मार देते हैं अगर कोई कर लेता है साथ हो कि यह अगला कौन कर रहा है टाइम आउट अगला कौन कर रहा है यह मिस्टर यह PBR स्टेडी लहाबाद से और कौन कर रहा है क्या नाम पीते इंद्र जी आप कर रहे हो क्या बोलो जल्दी हाँ कमेंट देख रहे हो क्या आप चलो तो यह हो गया आप लोग कर लोगे अब आप कमेंट देख रहे हैं अगर तो कमेंट करिए नहीं तो फिर मैं हटाने वाला हूँ आपको बताईए जल्दी बताईए सुबहम सिंग को हटाईए भाई सुबहम सिंग को हटाईए देखो यहां से समझो आगे क्या है समझना यहां समझो अब मुझे आप लोग बताओगे x प्लस 1 का x प्लस 1 में multiple करना है यह दिया गया है ठीक है चलो बोलो जल्दी बोलो चलो ठीक है सब कुछ मस चल रहा है आधी तिरपाथी देखो यहां से समझो बेटा समझो यहां से इनका multiple करना है आप मुझे आगे बढ़ाना यह आपके 2.5 exercise में दिया है exercise 2.5 में दिया यह कहीं अलग से नहीं है यह chapter का है आपके पढ़ लो में बता रहा हूं रुख जाओ तुमको मैं किताब खुलवा देता हूं एक मिनट बिटा देखो सरबसमिकाओं का गुड़ा करना है ठीक है पहले हम तुम्हें लांग बिदी सिखाएंगे लंबी बिदी वाला पहले सिखाएंगे उसके बाद आगे बाद करेंगे ठीक है पहले लंबी बिदी वाला समझो अगर इनका दोनों का गुड़ा करना है तो जो इस टेंडर तरीका है पहले उनको समझो बड़ी इमानदारी से समझो मैं कमेंट देखूंगा तो पागल हो जाओंगा मर जाओ तुम लोग कमेंट में और क्या बोलू आत्मा से ही आवाज निकल रही ना देखो कि यक्स का क्या करेंगे पहले इस यक्स को पकड़ेंगे और इसमें दोनों में बारी बारी गुड़ा करेंगे समझो तो यक्स का multiple बेटा यक्स में करोगे तो final में यह आपका बन जाएगा यक्स इन टु यक्स इस यक्स का multiple मैंने यक्स में कर लिया अब मेरा यह काम हो गया खतम अब यह सीधा सीधा इसके लिए हो गया ठीक crey अब बीच में कौन सा साइन है देखो यहां भी पलस है यहां भी पलस है तो यहां पर तुम क्या लगाओगे अलेके यह देखना है अब इसी एक्ष का गुड़ा इस दो में करोगे तो यह दो गुड़े एक्स होगा या फिर एक्स गुड़े 2 होगा ठीक है या फिर क्या होगा यक्स गुड़े दो होगा ठीक है यह हमने यक्स को पकड़के इसमें दोनों में गुड़ा कर दिया क्या किया यक्स को पकड़के दोनों में गुड़ा कर दिया अब तुम समझो यहां से और कुछ यहां से समझो यह हो गया अब देखो हमें यह वन पकड़ना है इस से इन में दोनों में गुड़ा करना है यह चीज समझो थोड़ा बहुत आसान नहीं है बेटा अगर समझ लोगे तो अच्छी बात है बहुत आसान नहीं समझोगे तो कभी life में समझ में आयगा यह समझ लो यह बहुत आसान नहीं है जितना तुम लोग चैटिंग पैटिंग करे जा रहे हो ना कभी आने वालों नहीं है अब यहां पर प्लस वन का मल्टीपल करो पहले एक्स में तो वन का यक्स में करोगे तो वन इंटू एक्स हो जाएगा ठीक है सिर्प चिन्न लगा के लि किया है जो मैंने यहां तक लिखा हुआ है ठीक है कुक बिथ मीना मैं तुम्हें कितनी बार बताओं कुक बिथ मीना तुम पांच घंटे भी पढ़ सकती हो या पढ़ सकते हो पीवियारे स्टेडी एप डाउनलोड करो उसमें जाके ज्वाइन कर लो समझ में आना बात बस म लगत इब ही बता रहा हूं आप समझ चाओ जलो अब यक्स का एक्स में करोगे तो यक्स का स्कूयर हो जाए गा एक्सा में करोगे दो एक्स हो जाए勮ा थो रीजाया लेकिन Кон films में आफका अनसर होर जाएगा लेकिन यह दोनों भी जुड़ेगा रिए फैनिन दृच्श प यह आया अच्छा एक बात बताओ कि आप जानते हो कि आप जानते हो अगर इसके गुड़न खंड करेंगे तो यह आएगा है जानते हो कि नहीं कि बोलो क्या आप जानते हो कि अगर हम इसका गुड़न खंड करें तो यह दोनों आएगा कि सभी बच्चे बोलो हां चले आगे अब इसे कर लोगे न सभी चलो अगले कोईश्चन पर आगे चलते हैं वर्तिका जी नंबर इस्क्रीन पर चल रहा है न कैसे जॉइन करें क्या करें उस पर संपर करो उस पर संपर करो जिन में सब बताएंगे चलो अब मुझे एक कुश्चन और बताओ बिटा एक ठीया और बताओ चोटा सा अगर हम तुम्हें कहें कि यक्स का तीन और ये एक्स प्लस वन इसका गुड़ा करो तो कितना आएगा कोई मुझे बताएगा कितना आएगा रेनु चोधरी जी बताईए कितना आएगा कोशिस तो करो ना भाईया कोशिस तो कर लो न तुम आएगा आएगा कुछ भी आएगा कोशिस कर लो एक बार देखो मैं बता रहा हूं समझो यहां से सभी बच्चे यहां से समझो अब हम उतना बड़ा इस्टप नहीं करेंगे जितना पहली बार किये थे कि जल्दी सभी बच्चे सेशन को तुरंद लाइक करो देर मत करो एक को सिकेंड की बहुत जल्दी करो कि मनोज सिंग बेटा करें नहीं हो तुम हुँ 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 हिमान्शू सब्सक्राइब निवेदन है अगर आप खाली है थो हैँ आप कमेंट की पीछे मत पढ़िए 20 सफरीन कर द चलता हूं भाई सभी चलदी करों दीने में तो शुए즈直接 आप का बेड़ी और अब सब्सक्राइब कर दोoppel जहुराइब सेशन को लाइक करो अगर अगली कलास भी तुम्हें पढ़ना है तो नहीं पढ़ना तो कोई बात ही नहीं इसमें यक्स का मुल्टिपल करोगे यक्स में तो बाबू आपका यह हो जाएगा यक्स का स्क्वायर ठीक है फिर प्लस का साइन लगाओगे क्यों क्योंकि हम यक्स का यक्स में करने के बाद अब इस पार आएंगे वन में और वन के पहले प्लस है इसलिए यहाँ फिर प्लफ लगा होगे अब यक्स का मल्टिपल वन में करोगे बेटा तो यह यक्स हो जाएगा इतना ठीक है हमने यक्स को पकड़ा इन दोनों में गुड़ा कर लेंगे तो तीन को पकड़के यक्स में गुड़ा करोगे तीन के पहले प्लस है तो यह हो जाएगा प्लस तीन यक्स अब तीन को पकड़के वन में मल्टिपल करोगे बेटा तो वन के पहले प्लस है तीन के पहले भी प्लस है इसलिए यहां प्लस हो जाएगा तीन का एक में करोगे तो तीन हो जाएगा यह आपका क्या है यह आपका सिस्टम में बहुत ही आसान है इस तरह से क्या है बहुत ही आसान है है ना तो फाइनल आपका यह हो जाएगा यक्स का स्कॉायर प्लस यह तीन 3x और एक एकस जूड़ जाएगा बेटा तो यह 4x हो जाएगा और यह आपका तीन का ऐसे तीन रह जाएगा है ना कितना आसान पोलो आसान है कि नहीं बेटा रभी संकर तुम इतना नाम बदलते हो ना तुम्हारी बहुत सारी आईटी ब्लॉक है समझ रहो ना तुम क्यूं बदलते हो भई क्या मिलता तुम्हें क्यूं तुम्हारा मतलब क्या है चाहते है क्या हो तुम कुश्चन नमबर छट्वा यहां से समझो सबको समझ में आ रहा है न अब देखो आगे आप लोग मुझे इसका आंसर बताओगे मैं नहीं बताने वाला हूँ अब exercise 2.5 का पहला question है एक मिनट रुख जा रुख जबाई 2.5 का पहला question exercise 2.5 का पहला question x plus 4 and x plus 10 x plus 4 and x plus 10 इसका मुझे जबाब दो सबी बत्चे मुझे जबाब दो इसका चलो जल्दी बताओओ कितना आएगा बहुत जल्दी करो इसका आंसर मुझे जल्दी से बता दो जिनको नहीं आ रहा वो नो लिखे यन ओनौ जिनको अंसर बताऊ की जल्दी करो भाईया देखो बहुत टाइम नहीं है संधीप कुमार टा जबाब दो कर पाओगे या नहीं रहाई देखो में से आई पीने वाला था भी वो तो को पिया नहीं कि लग रहा है तेज से नग चलो अभिलास नरेस हरिकेस बलराज प्रेमचंद मनोज बच्छा नरेस तुम क्यों ना कर पाओगे क्योंकि तुम बहुत चैटिंग करते हो ना तुम्हें पढ़ना तो है नहीं हेलो प्रियंका कैसी हो पुझा वेवी क्या कर रही हो तुमको तो सिर्फ इतना ही करना है मैं तुम्हारे कमेंट रोज देखता हूं ऐसी बात नहीं है लेकिन मैं फिर भी देखता हूं कि तुम कितना घर्थ नहीं करते हो कि एक बोल रहा हूं नहीं कैसा को थीक है कि गॉफ्टिक यह सिंपल सा यक्स में करोगे दो उत्ता साथ पहले यक्स मेंत नहीं काइश स्कॉयर हो जाएगा पिर यक्स का मल्टिपल जब मैंने यक्स में कर लिया तो यक्स का स्कॉयर हो गया अब यक्स का गुड़ा हम करेंगे 10 में भाई यक्स का एक बार इस यक्स में कर लिया आप 10 में करेंगे दोनों में बारी बारी करते हैं न तो 10 में करेंगे बच्चा तो यह 10X हो जाएगा इस तरह से हमारा आधा काम पूरा हो गया आदा काम पूरा हो गया हमने यक्स को पकड़के इन दोनों में गुड़ा कर दिया अब हम ये प्लस 4 लेंगे 4 4 का मल्टीपल इस यक्स में करेंगे बेटा तो ये 4 एक्स और फिर इसी 4 का मल्टीपल इस 10 में करेंगे तो यह हो जाएगा चारदा अम्मा चालीस बस इतना ही करना है ठीक है? सबको समझ में आ रहे ना तो बिल्कुल प्यार से देखो जिसको ना समझ में आएगा बता देना मैं फिर बताऊंगा अलग तरीके से टेंसन मत लेना तुम बस के वल देखना बस जाना नहीं चलो दस एक्स का गुड़ा चार एक्स में करेंगे बिटा यह हो जाएगा चाउदा एक्स और प्लस यह चालीस वैसे वैसे जुड़ जाएगा यह आपका हो गया अंसर यह आपका एक्सरसाइज 2.5 का कुश्चन नंबर था एक्सरसाइज 2.5 कुश्चन नंबर फ़र्ष्ट का पहला पार्ट अध्याय 1.1 परस्ना वली स्वरी परस्ना वली 2.5 परस्ना वली 2.5 परस्न संख्या पहला का पहला संदीब कुमर सोनू गेमिंग इस पानी को पीने से कुछ हो नहीं रहा मुझे लग रहा है बुझ तो रही नहीं है पता नहीं क्यों क्या पीना इसे देखो समझो यह तुम लोग कर लोगे अब इसी में का बुक का दूसरा पार्ट एक्स प्लस एट एंड एक्स माइनस टेन इसका मल्टिपल करो कितना होगा कोई बताए है वन देखो बहुत जल्दी-जल्दी करवादे तब नहीं वज़ा आतीए में ठीक तब बाat उन्त यह दो चलेगा सब चलेगा परिसान न रो है page चलो देखो आगे समझो इनका भी कर देंगे वाइसे यहां पर एक चीज़ धेना माइनस यहां परपर माइनस तो थोड़ा सा Look है ठीक्डी माइनस हो तो थोड़ा सा क्या हो जाएगा अलग हो चलो, देखो, यहां पे, यक्स का मुल्टीपल यक्स में करोगे final में तो क्या को जाएगा? यक्स का स्कार हाजएगा और यक्स का मुल्टीपल टेन में करोगे तो minus ध्यान रहे, यह फ्लस में यह बाइनस में है, तो menos का 10X आएगा ये बात मत भूलना तुम हमने एक्स को पकड़ करके इन दोनों में गुड़ा कर दिया बारी-बारी हमने इस वन पद को पकड़ा इन दोनों में कर दिया अब ये प्लस का 8 पकड़ेंगे प्लस है पहले तो प्लस 8 का मल्टिपल जब यक्स में करेंगे बिटा तो 8x होगा मैंने वही लिखा है अब इस 8 यानी 8 का गुड़ा 10 में करेंगे ये 10 माइनस में है ये प्लस में है तो प्लस माइनस हमेशा माइनस होता है तो ये क्या हो जाएगा 10-88 ये आपका फाइनल हो गया ठीक है ये क्या हो गया आपका फाइनल हो गया अब बच्चा ये यक्स का इसक्वाइर ऐसे ही रहेगा ये आपका माइनस का 10 यक्स ये प्लस का आर्ट यक्स एक प्लस एक माइनस है घट जाएगा तो माइनस का दो यक्स आएगा तो माइनस का चि प्लस दस एक्स होता है यह और बड़ा होता है मैनस इस से उतर या भू ग्याई आपका क्लास को लाइक करो जल्दी से देर ना करो भाई देखो आपकी भी कुछ दिम्हेदारी होती यार क्लास को लाइक जरूर किया करो और दोस्तों में सेयर करना तो बिल्कुल न बूलो तो इस तरह के सारे सवाल तुम करलोगे अब मैं तुमें कुछ इंप्वाटेंट फैक्त बताने वाला हूँ जो तुम्हे समझने लायक है ग Kem своji यहां परसमझमो बेटा हैं ओध्वाटेंट कि नहीं कि कल दिन में आपकी बहुत बड़ी कलास होने वाली है सही रहेगा ना लंबी चोड़ी कलास होगी कम से कम छागंटा की कौन-कौन पढ़ेगा मैं टाइम बता दूंगा भी लाइश्ट में लेकिन मैं पहले ही बता दूंगा कल बच्चा देखो दोपार में रखते हैं बारा बज़े से बारा बज़े से कम से कम चार बज़े तक कलास होगी ठीक है मैत का बिल्कुल सुरू से पढ़ाय जाएगा नाइन्थ का चार बज़े से और ज्यादा बज़े तक भी हो सकती है और रहेगा ना कल दुपार में 12 बजे से 4 बजे तक अभी कोई जाएगा नहीं तो पड़ाई हो रही है 12 बजे से 4 बजे तक चाहे जब आना तुम शुरू से जुड़ोंगे तो अच्छा रहेगा कल 12 बजे से 4 बजे तक देखो बेटा यहां से समझो और आगे आगे क्या समझना में बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है समझो देखो अगर पांच का गुड़ा करोगे बेटा प्लस तीन में तो यह बताओ मुझे कितना आएगा इसका अंसर कि सभी इमानदारी से बताना अगर पांच का गुड़ा प्लस तीन में करोगे तो क्या आएगा इसका आंसर तो पंद्र आएगा लेकिन यहां पर मुख्य बात है जो वह चिन कौन सा आएगा चिन कौन सा आएगा तो बेटा अगर दोनों प्लस प्लस है तो हमेशा चिन प्ल अगर यह प्लस है पांचे लिखो और यह माइनस है तो क्या आएगा जरा सोचो आप लोग क्या आएगा बिटा अगर एक प्लस है एक माइनस तो चिन हमेशा माइनस आएगा याद रखना क्या आएगा माइनस आएगा लेकिन सोचो अगर पहिला वाला माइनस हो जाता दूस के बिखा is the only thing चंद चंध सब्सिप नायगा माइनस आएगा यानि नों मेंसे कोई भी अगर प्लस हुआ और कोई एर गी माइनस आएका और नाय्स हुए और कही दोइसनों और दोइनों नलायक हो जाए 밝ं जायating ताब होता है अगर इसमें कोई भी अलग है तो हमेशा उत्तर माइनस में आता है यह चिन्द का कांसेप्ट तुम्हें सीखने के लिए बताया हूं बाकि यहां पंद्रा से कोई मतलब नहीं है कि हुआ है कि समझ रहो ना सभी भाई समझ रहो ना चलो अब हम कांसेप्ट वाले थोड़े थोड़े कुछ सवाल पूछेंगे आप लोग उसका मुझे जवाब दो फिर हम आगे बढ़ते हैं ठीक है कांसेप्ट वाले थोड़े थोड़े सवाल आप लोग बताओ अब चैप्टर खतम कर दें क्या चाहते हो कि सभी बच्चे नाइंत वाले अभी और पढ़ोगे कि नहीं बंद करें अभी और पढ़ोगे कि बंद करें देखो जो चटपटा ने कमेंट नहीं कर पारें बेटा वो चैनल सब्सक्राइब नहीं करें चैनल सब्सक्राइब नह तो, एक है तुम्हें कुछ और बटाउँ हां तुम्हें कुछ और में कुछ ओर बताओं है कर फ्रस्टरों साम को शांड बजस होगा आ जो चार घंटे का लाइभ होग कल दूपहर में बारा बज़े से होगा वह साम देख लो पहले तुम चवता पार्ट वाई का स्क्वाईर प्लस तीन बटा दो और वाई का स्क्वाईर माइनस तीन बटा दो वाई का स्क्वाईर माइनस का तीन बटा दो ये क्या है? ये आपस में गुड़ा करना इनको क्या करना है बच्चा इनको आपस में मल्टिपल करना है यहां से तुम तरीका सीख लो बेटा तरीका सीख लो यहां से तरीका सीख लो देखो अब इनका भी वैसे ही गुड़ा करना है लेकिन यहां पर एक चीज बन रहा है वो कौन सा चीज बन रहा है यहां पर एक सूत्र बन रहा है सूत्र उत्र लेकिन लगेगा क्या सूत्र बनता जब यह कुछ धंका होता तब यहां पर तो कुछ धंका मुझे लगनी रहा है आप लोग बताओ इसको चल जाएगा क्या यह हो जाएगा कर लोगे की नहीं देखो फार्मूला और मूला बनेगा काय में हो जाएगा की नहीं कमल की सोर को बला करो भई कमल की सोर को बला करो इसे जल्दी बला करो इसे देखो बिटा अगर मैं बोलूं कि ये एप्लस भी हो गया ये ए माइनस भी हो गया हाँ बन जाएगा देखो समझो यहाँ पे देखो अगर इसको ए मानो इसको बी मानो मान लो अगर देखो बन जाएगा माना y square बराबर a और तीन बटा दूई बराबर b तो पिटा यह बन जाएगा आपका a plus b और a minus b तो final में a का square minus b का square क्यों भाई साब यह होगा न बाबू तो इधर लाके मान रख दो न a का square का मतलब a का square का मतलब y का square यह y का square का square minus b का square मतलब 3 बटा 2 का square तो फाइनल में हो जाएगा बाबू आपका y का बाठी आरा समझ में ठीक है अब ही हमारी कोशिस होगी रात के 9 बजे भी तुम्हारा revision करवा दिया जाएगा रात के 9 बजे भी एक live होगा उसमें भी पढ़ लेना ठीक है ठीक है ना बच्चा चलो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखो तुम्हें बहुत सारी कलासे मिलेंगी 24 घंटे में हम कई कलास चलाते हैं यूटूब पे सिर्फ सब्सक्राइब करके रखो बस चलो बहुत बोलना पढ़ता है ना बड़ी एनर्जी जाती है सची बता रहा हूं बोलने में बहुत एनर्जी जाती है आदमी पागल हो जाए बोलते बोलते कुछ खाव आके आता हूं का जाएं खाव आके आएं का तुम लोग पढ़ते रहो रहाम से सही रहेगा कि नहीं मुझे पता है तुम कईसे पढ़ोगे तब तक चलो देखो आगे हमारे क्वेश्चन का आंसर ने दिया बहिया इतने लोग है मैं आंसरे देऊंगा तो फिर होई गया आंसरे देता रहूंगा अगला question जो है उसका answer सभी कर लोगे हां हां टेस्ट होगा कल कल टेस्ट होगा सुबेरे 7 बजे तुम लोग आना चलो देखो आगे अगला question है यहां से देखो इसका पाचिमा पार्ट देखो इसका answer कर लोगे पिरसूत के बाद आपका पहला सब खतम हो गया इसका कर लेना आपका पहला खतम हो जाएगा और आज का जो कलास है वो मैं खतम करूंगा लेकिन अभी ऐसे नहीं करने वाला पहले सका जबाब दो को जल्दी बता होगी कितना आएगा फटाफट देर ना करो आ ऐसे मजा नहीं आरे कहीं जाना नहीं अभी जल्दी बताओ कितना आएगा हूं अचा एक बाद बताओ इसको तो इन्टू यक्स अपान फाइव इन्टू यक्स की घाथ फाइव और एके घाथ तीन इसका आंसर कितना हैगा दूसरे वाले का बताओ कितना हैगा कमल की सोर बाटा समझ में आ रहा है नितिन गुपता आदी पिर पाठी बताइए कितना हैगा देखो बेटा बहुत ही सिंपल सा है इसका देखो मल्टीपल करेंगे यह देखो खोपड़ी पे ऊपर की तरफ है नीचे की तरफ है फाइनल में अगर हम इसको दिखाए तुम्हें तो यह ऐसे बन जाएगा ऐसे बनेगा ना तो ऊपर का जो दो गहात है बेटा नीचे का क्या है चार गहात है इससे यह माल्लू एक परकार से घट जाता है अगर मैं डीटीयल में बताओं तो इसे समझो अगर मैं थोड़ा सा जादा डीटेल में जाऊं तो देखो ऐसे देखो बच्चा यह एक्स का जो इसक्वायर है बावू यह तो ऐसे इसक्सका इसक्वायर रहे गाई यह नीचे एक्स के चार हो जाएगा को मेरा भी गया है तोड़ा से क्लोगद कर लेता हूं कि कितना आएगा जल्दी बताओ कितना आएगा अब यह निकल जाका है को मेरी बैज्जति कर वारा है कितना आएगा जल्दी बताओ देखो हर कोई कर लेगा विल्कुल भी तुम टेंसन मत लेना एक भी पैसे का कर लोगे ना सभी चलो ठीक है देखो बच्चा उसमें यक्स का स्क्वाइर से जो दो घात है न वो कम हो जाएगी दो घात कम हो जाएगी न अब इलास का उत्टर आ रहा भी जैर कुमार बहुट अच्छ बिजे जी जी सही है गोपी चंद उजमा का भी सही है पूजा कुमारी ठीक है भाया यह ऐसे हो जाएगा यक्स का इस्क्वाइर का मतलब है यक्स गुडय यक्स इकस की घाध चार का मतलब है, यकस गुड़ा इकस गुड़ा इकस गुड़ा इकस ये इसका मतलब है थोड़ा post matem करने पर समझ में आ रहा है तो बैटा एक एकस से 1 एकस, दूसरे एकस से दूसरा इकस final में ऊपर 1 बचा होगा कुछ नहीं है तो और नीचे दो ठी एक्स बचा है मतलब एक्स का स्कॉयर तो यह आपका अंसर हो गया यह थोड़ा सा डीटील में ले जाने के बाद समझ में आता है ठीक है अच्छा इसका अंसर का आएगा चचाहे में देखो जीरो है एक जीरो है ना बाकी सब गुड़ा है ना तो यह सब बर रहा है नीरज चलो तो मैं मिठा देता हूं इसे आप लोग यह सब कर लोगे ना अच्छा एक बात बताओ मुझे क्या आपको कलास का टाइम पता है हां सबी बच्चों को कलास का टाइम पता है कि कलास कितना बजे होती है कि क्लास रोज साम को साथ बजे होती है कितना बजे न तुम लोग का significa नहीं लग रहे हैं न इस अजआ सर्बसंही कावाला कुछ करवा देता हूं थोड़ा रुको कि हां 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 रुपजा रुपजा चाचा रुपजा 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 शूतर लिखो सूत्र लिखोmot important याद करके आना नहीं याद करें तो कल से पड़ेगी लिखो एक प्लस बी का होली स्कॉयर चलो बताओ क्या होगा यह कोई बताए मुझे क्या आएगा कि अभी कुछ लोग ज्यादा चटकेंगे जब मैं बताऊंगा तो कहेंगे मुझे आ रहा है आ रहा है कितना आएगा बताओ देखो समझो बेटा यहां पर आपका यह एक का स्कॉयर प्लस यह बी का स्कॉयर प्लस डूए भी होता है यह सूत्र है बहुत इंपॉर्टेंट है आप में व्याद अप्लस अरग कुछ लोग 2AB लात wes सकते हैं भी को स्कॉयर को बात में प्लेख सकते हैं इसमें कोई समझेया नहीं हिस दोनों मि होता यह अगर तुम्यार बिखते हो ते इसमें कोई भी गलत नहीं है यह तौनों साइए जाय तुम इसको मिगो चाए उसको लिखो बीच में इसमें आर लिख सकते हो और आर का मतलब दोनों से ही है जो माइनस वाला होता बेटा यह ऐसे होता है A का स्क्वायर माइनस नहीं पहले सिस्टम से लिखते हैं यह B का स्क्वायर ऐसे ही रहेगा यह माइनस होता है ठीक है यानि हमारा जो दो वाला है यह माइनस होता बाकि इन दोनों में यह प्लस होता याद रखना चिंद का confusion बच्चों को अक्सर हो जाता है बहुत हो जाता है तो बिटा चाहे इसको ऐसे लिखो या फिर इसे अथवा ऐसे भी लिख सकते हो माइनस दो एबी और प्लस बी का इसको है इसे तुम ऐसे भी लिख सकते हो यह दोनों तरीका क्या है सही है ठीक है यह फर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है राजा याद करके रखना बाबू एक्टी छोटा सा फर्मूला है यक्स का स्कॉयर माइनस वाई का स्कॉयर यह आप तो चाहे तुम ऐसे लिखो या तुम इसको पहले लिख दो यक्ष गोला हूं यह दोनों सही है अलग-अलग जगह तुमें अलग-अलग मिल जाएगा तुम ए मत कहना कि एस Νलत आ जै यह गलत और यह गलत है है वो सही है यह गलत है यह सब सही है यह सब सही है जैसे ही कान पकड़ के इदर से खीच रहे हैं इसे तो दात निकल जा रहा है न वैसे अगर हम इसको इदर से खोपड़ी गुमाइक पकड़ खीचेंगे तब निकलेगा समझ रहे हो ना इसको इधर से खीचने तब निकल रहा है इधर से खीचेंगे तब निकलेगा यह दर्द उतने होगा है वैसे इसमें भी होता है चाह जैसे भी गुड़ा करो वह आता उतना ही है चलो सभी बच्चे कलास को लाइक करो बाबू देखो ऐसे मज़ा नहीं आ रही ठीक है तुम लोग समझते नहीं हो मेरे दिल की बाते हैं जल्दी से लाइक करो देर ना करो जिम्मेदारी समझो अपनी और हम लोग आगे बढ़ते चलें ठीक है इसमें एक सर्वसमिका होती है जब हम लोग समीकरण बनाते हैं एक्स प्लस ए एंड एक्स प्लस बी वाली इसको भी लिख लो एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी जब हम लोग समीकरण बनाते हैं तो यह सर्वसमिका लगती है जिसमें आपका यह प्लस होता है और यह एक्स और प्लस यह आपका एबी होता बेटा ठीक है ये भी सभी ये क्या है सर्वसमिकाएं है लिख लो ये क्या है अलजेबरिक अडेंटीज हैं ये सभी सर्वसमिकाएं हैं लिखो जल दी से सावन राज बेटा पढ़ लो पढ़ लो सबको समझ में आया ना किसी को कोई परिशानी है रानी नहीं न बच्चा और सूत्र लिखो आगे अगली सर्वसमिका लिखो बेटा यक्स प्लस वाई का होल क्यूब ये सब याद करोगे तो अच्छी बात है नहीं करोगे तो तुम जानो तुम्हारा काम यक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस थ्री एबी थ्री एबी मतलब यक्स वाई और ये एक्स प्लस वाई देखो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि गुरु जी ही या तो एबी एबी लिखेया या एक्स वाई लिखेया यहाँ तुम कुछ भी लिख सकते हो यहाँ भी तुम y कर सकते हो यहाँ तुम eb कर सकते हो यह केवल सूत्र समझो बस इनके जो variables हैंने आप बदल सकते हो is it समझ में आ रहा है कि नहीं BLP म्यूजिक राजस्थानी पढ़ा नहीं जा रहा कहा रहें जादा हो रहे हैं ठीक है चलो फोटो कीचाने के लिए खड़ा था कौनों गधा खिचबे नवाइद नदेर तब गजब बैज जती है चलो देखो अचा यह सुनो एक काम करना आप लोग जिनके घर में दो मोगाइल होगी आप पढ़ रहे हो ऐसे लाइब ना आप दूसरी से उसका रिकार्ड करना इस्क्रीन जैसे मालो तुम इस मोबाइल में पढ़ रहे हो तो दूसरी मोबाइल से रिकार्ड करना और रिकार्ड करके हमें वट्स-अप नंबर पर भेज़ देना आपको इस स्पेसल कलास मिलेगी और इससे और बच्चे मोटिबेट होंगे ठीक है समझ रहे हो ना तो आज आप लोग इसे जरूर करना जितने बच्चे जुड़ें अगर दस बच्चे भी करते हैं उन्हें प्रीमियम कलास दिया जाएगा आप लगभग की लोगों के घर में दो मॉबाइल होगी माम ममी चाचा बैया दीदी मांग लो किसी का हा उसमें इसे रिकार्ड कर लो वीडियो बन जाएगा अपने वाटसाप पे भेज लेना और अपने से हमें भेज देना जो नमबर नीचे चल रहा है स्क्रीन पे ना उसी नमबर पे तुम्हें भेजना है ठीक है यह जरूर करना और अगर हो सके तो आएसे भेजवाना कि जैस मतलब पाइन लेना चलो समझ रहा हो ना ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आनलाइन क्लास है तो आनलाइन में कभी-कभी ऐसा हो जाता है तो नीचे जो नमबर चल रहा है आप उसी नमबर पर वाटसाप पे भेजना आप सभी को प्रीमियम क्लास दिया जाएगा अब बनवालो अभी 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 बनवालो तुरंथ अभी मैं पढ़ा रहा हूंना आगे चलो तो बच्चा ये इतने फर्मूले हो गए माइनस वाला लिख लो देखो मजा ना लो भाई देखो मैं आकिकत बता रहा हूं क्योंकि जो बच्चे घर में बढ़ते हैं गर जल्दी आगे लिखो फर्मूलाद लिखो फट फट इसमें सब माइनस होता है यक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब और माइनस थ्री एक्स वाई और यक्स माइनस वाई यह सूत्र याद रहने चाहिए ठीक है याद रहने चाहिए चलो जल्दी करो मुझे लगता है मैंने सारे जितने भी इसमें फर्मूले थे मैंने बनवा लिया ना देखो जिनके पास एक है उनको कोई बात नहीं है चलो तो 2.4 का जो तीन घात का ये बहुपद था इसको आज हम करवाएंगे कुजिशन थोड़े लंबे चोड़े हैं लेकिन आपको ध्यान पूरबक देखना है समझना है समझ में आएगा जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है चलो देखो समझो कहरा कि गुड़नखंड ग्याद कीजिए क्या करना है गुड़नखंड ग्याद कीजिए तो बेटा यहां से समझो इनके गुड़नखंड कैसे आप ग्याद करोगे अगर दो घात का ये बहुपद होता तब इनके दो मतलब क्या होते फैक्टर होते और आप अराम से निकाल लेते लेकिन ये तीन घात का क्या है बहुपद है तो इनके तीन फैक्टर होंगी कितने होंगे बाबू तीन फैक्टर होंगी तो इनका जो है फैक्टर निकालना गुड़नखंड करना उतना आसान नहीं है जितना की दुई घात में है ठीक है उतना आसान नहीं है तो चलो समझो हम बात करते हैं पते की जो हमारे काम की बात है उस पर चलते हैं चलिए बच्चों इसके पहले आपने क्या-क्या पढ़ा है गुडंखंड परमिये पढ़ा है भागफल नहीं सेसफल परमिये पढ़ा है तो कुछ उसी तरजब पर चलेंगे पहले इस्टेप बाई इस्टेप समझते चलो देखो मैंने इसमें कुछ कोईस्टन भी आज आपक चलो समझो कि देखो बच्चा यह तीन पदी के बहुपद है इनके तीन फैक्टर होंगे तो सबको पता है इसमें हम क्या करेंगे वाई ट्रायल मेथेड अब यह ट्रायल मेथेड क्या है मैं अभी बताऊंगा हिंदी मीडियम वाले हिंदी में भी इसको लिख सकते हैं ट्रायल मेथेड से समझो जो सबसे इसमें लाइश्ट वाला पद है अच्छा वैसे छोड़ो यह बताओ इसमें कोई कांस्टेंट है कोई अचरपद है दिखरा तुमें कि नहीं मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाय बेटा कि अचरपद क्या होता चरपद क्या होता है तो इसमें तुम देखो तो जो कांस्टेंट है वो दो है कि बोलो है कि नहीं हिमानसू अरभिंद चक्रवर्ती है इसमें बच्चा देखो अगर तुम कांस्टेंट तो क्या है दो है न तो जो कांस्टेंट होता बेटा इ one or two क्या क्या हो रहा है one or two अब जो इसका factor आया है देखो इसका नाम ही है trial method हमें क्या करना है क्या करना बेटा trial करना है तो अगर इसका factor one or two आया है तो हम यहाँ पर ऐसा मानते हैं क्या मानते है पता है यहाँ पर यह मानते हैं कि जो एक्स प्लस वन है वो क्या है एक्स प्लस वन दिये गए बहुपद का गुड़नखंड होगा हम वन को लेंगे वन इसको एक्स के साथ जोड़ेंगे यह इसका क्या हो सकता है पूरे फैक्टर का पूरे स्वरी पूरे बहुपद का गुड़नखंड हो सकता है हो सकता है है नहीं थोड़ा सा मतलब मिट्टी टाइब का चलो अब समझो अब क्या करोंगे x प्लस बन इकल जीरो ठीक है यहां से इतना ही करना आपको बागी लिखना नहीं है वहां व है ठीक है अब इसको माना है यह या हमने वह माना था हमने माना था कि एक मैंक्स प्लस वऑन जो है इस बहुपंद का एको बनान हो गया बस तो अब देखो यह मैंने मान लिया अब अगर ये इसका एक गुड़नखंड होगा अगर ये जो मान है वान आरा माइनस में इसका एक गुड़नखंड होगा तो पूरे बहुपद में अगर हम माइनस वन रखेंगे यक्स की जगा पे तो जीरो होगा भाईया सेसफल परमिये में पढ़े हो यही की नहीं बोलो गुड़नखंड परमिये में भी यही पढ़े हो तो चलो रखते हैं अब जो नहीं पढ़े हैं उनके भगवान ही मालिक है ये यक्स की जगा पे माइनस वन रखोगे भाईया तो ये तना होई जाएगा बाबू ये ये देखो समझो ठीक है ये पूरी कहानी समझो आगे समझते चलो ये माइनस वन इसको मैं आगे हल कर सकता हूं न क्योंकि यहां पे जगा तो है नहीं तो मैं इसको ऊपर ले चलके हल करूंगा समझते चलो देखो बेटा किवल समझो तब तो अच्छा है कमेंट के चकर में पढ़ोगे तो मैं comment नहीं पढ़ Prist disk करोगी माइनस वन देखो इसकी घात माइनस जो वण है तीन है अगर गःट विचम है तो उसका answer हमेशा क्या आता है माइनस में आता है यह माइनस 1 होगा है कि इसका मान माइनस 1 और बच्चा यी देखो प्लस होए जाएगा गात समय न तो फ्लश वन हो जाए हगा और दो में गुडा करोगे तो यह तुम्हारा हो जाएगा माइनस का दो अब इतना तो तुम्हें कल्कुलेशन करना आता इसमें तो कोई में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए ललित मीना नीरज कुमार अंकुस राज बहन को बहन होती है बेटा पढ़ लो नहीं तो बहन बहन नहीं अभी कुछ और बन जाएगी समझ रहे हो ना पढ़ लो भूद परेद बन जाएगी पढ़ लो पढ़ लो इनको हल करेंगे यहाँ पर थोड़ा मैं बराबर का चिन्द लगा लेता हूं अच्छा लगेगा इनको छोटा सा चिन्द कर दिया समझो मैनस ऊन माइनस दो यह माइनस का 3 हो जाएगा और ये दोनों भी हो जाएगा 3 तो बच्चा ये final में minus का 3 और plus का 3 मतलब five कुछ समझ में आया है और इसे समझ में आया Cungine my data अ मनतासाराणी पढ़लो था में पढ़लो पढ़लो नहीं तो comment तो पहुंच ही रहा है तुम नहीं पहुंच पाओगी तुम पीछे हो जाओगी आया समझ में अगर यह 0 हो गया इसका मतलब एक प्लस 1 क्या है इस दिए गए बहुपद का एक गुड़नखंड है अब लिखो आगे लिखो यह 0 हो गया ना आगे लिखो आता है आगे लिखो चुकि सेजपल 0 आ रहा है अता है एक्स प्लस 1 दिये गए बहुपद एक्स क्यूब माइनस 2 एक्स का स्क्वाइर माइनस एक्स प्लस 2 का एक गुड़न खंड है क्या है इसका एक गुड़न खंड है इसको लिख लेना तुम अब मैं यहां पर लिखूंगा नहीं मिटा आ रहा हूं नीचे लिख लेना चुकि सेसपल 0 आ रहा है अता है एक्स प्लस 1 ऊपर दिये गए बहुपद का एक गुड़न खंड है अभी तो फाइनल उत्तर नहीं लिख रहा हूं उतना चाहे लिखना या न लिखना इस्टेप बाइस्टेप पढ़ो यह थोड़ा सा लंबा कुश्चन है अगर इसका स्क्रीन साट नहीं लिए थे तो आप वीडियो पीछे करके थोड़ा इस्क्रीन साट ले लेना और लिख लेना फुरसत में ठीक है पीबियार स्टडी के टेली गराम चैनल पर आपको इसक हमें जो इसका एक गुड़नखंड मिल गया एकस प्लस वन मिल गया एक गुड़नखंड एकस प्लस वन मिल गया अब हमें दो और निकालने हैं कितने निकालने हैं बाबु दो और निकालने है दो और निकालने है ठीक है देखो तो अब दो और निकालने के लिए हम लोग क्य करेंगे जो हमारा पहला फेक्टन राया नवच्चा उससे हम इसको भाग करेंगे ठीक है एकस पिलस रॉन जो है उससे इसको फूरेको भाग करेंगे फिर हमें दो और फेक्टन मिलेंगे ये तो तुम लोग कर लोगे कि नहीं कर लोगे न भाया पताओ हिमान्सू कर लोगे बिटा इधर जगह कम है तो मैं उधर साइड में इसको भाग करूँगा क्योंकि यहां पर थोड़ा जगह की कमी होगी हां इस पेस थोड़ा कम है यह यक्स प्लस वन तुम याद रखना यक प्लस वन याद रखना मैं लिख नहीं रहा हूं मिटा दे रहा हूं हां चलो उधर साइड में करूंगा क्योंकि इधर जगा कम है यहां करूंगा इसे यह प्लस वन है दिख रहा है यह क्यूब माइनस यह दो एक्स का स्क्वाइर देखो समझो कि मांइनस का एक्स प्लस का दो इनको क्या करना बया इनको हमे HOW करना फाक्र्म तुम सभी जांते हो अगर बेशीक जांते ओ तो अगर बेसे क्यूब लाना है अच्छा तुम सभी एक बात बता हूं मुझे हैं अगर ही हम कहें कि लैक्स में किससे गुड़ा कर दें कि फिंस का क्यूब आ यह जल्दी बताओ कि भालो ऐसे ही आसान नहीं बहुत ज़ादा इतना आसान नहीं है एंच टटी चैनल बेटा पढ़ लो पर लो नहीं तुमको लग बहुत आंदर कर देंगे लोए दुबेरे उपर ना निकल पाओगे पढ़ से पिद्लॉय कितना आए अच्छे चलो यक्स का स्कॉयर से ना थिक है किस से यक्स का स्कॉयर से मल्टीपल करेंगे तो यक्स का क्यूब बनेगा हमें यक्स का क्यूब लाना है इफ लिए हम क्या करेंगे यक्स में यक्स का स्कॉयर से गुड़ा करेंगे मतलब जो ऊपर जाएगा वो जाएगा यक्स क पाम होता है संध्य के ना थो बदड़ा नहीं होगा ना हो गात्त दोनों में हो इतना साब को समझ में आया 80 यदवनसी कुछ समझ में आया मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूं हमारी कोसी से थोड़ा रुक रुक के बोलूँगा मैं थोड़ा सांस ले लेके बोलूँगा चलो अब यह कट जाएगा बाई साहब यह प्लस माइनस दोनों माइनस माइनस तो 3x का स्क्वाइर हो जाएंगे उपर से माइनस येक्स उतार लोगे और प्लस का दो नीचे उतार लोगे इसमें किसी को कोई दिक्कत है कोई परिसानी है नहीं अब बच्चा माइनस का तीन एक्स तुम उपर ले जाओगे क्यों ले जाओगे क्योंकि तुम को यहाँ पर माइनस का तीन एक्स का स्क्वाइर लाना है कहने का मतलब कि हमें यक्स में किसी ऐसे नंबर से गुड़ा करना है कि हमें इतना मिल जाए हमें कितना मिल जाए इतना मिल जाए यह निकालने का तरीका में तुम्हें बता चुका हूँ तुम इस पे ए मान लो तो तुम ए बराबर निकाल सकते हो बच्चा 18 बटा दो बराबर 9 निकाल सकते हो ना उसी तरह से तुम इसका भी निकाल ले ना समझ गए ना चलो यह बहुत छोड़ी चीजे हैं इनको इसमें नहीं बताना चाहिए इसलिए दो मिनट का सवाल दस मिनट में होता है क्योंकि मैं उन गदहों का भी ख्याल रखता हूं जो गदहे वाला काम करते हैं ए 2 माइनस 3क्स का एक्स में गुड़ा करोगे बच्चा तो और माइनस 3 कàyenga माइनस सीं एक्स में करोगे बच्चा तो यह माइनस तीन का श messy amount हो जाएगा एक है ना बाभू तो यह अपके कड़ पड़ जाएंगे यह आपका प्ल्स रित SiB बोलो कित्ता बार जाएगा अंकुस राज बेटा बहुत पढ़ाई कर रहा है तुम कमेंट ज्यादा कर रहा है ना करन मीना ठीक है अब बच्चा दूई बार ले जाओगे दूई बार ले जाओगे तो दूई अक्स प्लस दूई आएगा यह सब खातम हो जाएंगे जीरो प्रेसान है कि Ais study channel को भूला कर दो तुड़ा देर के लिए कि छलू है कि अब देखो बच्चा इसका जो गुडनखंड आया था बाबू जैसे मैं step by step कर रहा हूं ऐसे तुम्हें परिक्षा में भी करना पहले जो मैंने किया था उतनी ओजाई तुम्हें करना है उतना करने बान के बाद में फिर तुमें क्या करना है समझो भाग करने के बाद में तुमें क्या करना है जो भागफल आ yemत ओसे हरें इनके करने हैं और पिर इनके दो बच्चे मिलेंगे दो लड़के चुन्नमुन्नुवा और एक पहले आया था मतलब सिंगल था रसाले दुःत मिलेंगे तो तीनों जायेंगे उन्हीं तीनों को आपको बताना है उन्हीं तीनों का नाम लिखना है है चलो तो तो पहला गुडणखंद हमें मिला था आप नीचे मलिंगे आप हम प्राप्त भाघ फल खाग फल कितना आया देखो उपर का गुडणखंड करेंगे क्या करेंगे बच्चा गुडणखंड करेंगे एतना स्क्रीन साड ले लहीं तो में मिटा दूंगा तो तुम कर नहीं पाओगे जल्दी करो इतना स्क्रीन साड ले लो मैं छुप गया हूं मगलust चलो देखो मैं पूरा बोर्ड बीच बीच में खाली करता रहता हूं तुम लोग को देखने के लिए तुम लोगों को लगता होगा कि पता नहीं कहां किस से मिलने चले गए लेकिन मैं यहीं साइड में खड़ा हो जाता हूं बिनोट सर्मा बाबुवान चलो हो गया तो यह आपका क्या हुआ एक अभी इस्टेप पूरा हुआ भी पूरा नहीं हुआ इसके फैक्टर करोगे कोई बताएगा इसका फैक्टर क्या होगा देखो बच्चा उसको में मिटाओंगा उदर जो मैंने खड़ा किया ना उसको मतलब इतना बड़ा दिवाल उ कि मैं इसमें थोड़ा तुम लोग को ज्यादा टाइम देता हूं लेकिन कुछ गदय टाइप के बच्चे मुझे उनको भी देखना पड़ता है नहीं तो मैं तुम्हें तुरंद लिखूं तुरंद मिटाओं मैं फोर जी की स्पीड में वैसे बोलता हूं जल्दी जल्दी कि वो तो मुझे थामना पड़ता है बहुत खुद को रूपना पड़ता है कि भाई वट्सप यादो आप गड़बड करने लगे ना बला करने लगे लोगों को कि शल्लों हम और मीन यह सब जानते कि एक्ष्क परकॉईर का मैं तुम शाब जानते हो लिए तिन अब टूम सब जानते हो है कि यक्स का इसवायर माइनस में तिन का इसा गुडानखंड करो जिसको जोड़ने तो तीन आजाने गुड़ा करें तो दो आए कि अ तो बच्चा इका हो जायेगा 2 प्लस 1 इंटू एक्स प्लस 2 फाइनल में एक्स का स्कॉायर माइनस दू एक्स माइनस एक्स प्लस 2 ठीक है लिकलो मारकर में थोड़ा से आई भर लू जिससे तुम लोगों को थोड़ा अच्छा दिखें चलो लिखो फटा फट लिखते चलो बच्चा और हाँ एक चीज और सुन लो जो बच्चे इस कलास को लाइक नहीं करें बाबू जल्दी जल्दी से सेशन को लाइक कर दो अगर इस सेशन को लाइक नहीं करें तो अगली कलास तुम देख पाओगे या नहीं कोई गारंटी नहीं है और जो बच्चे कमेंट नहीं कर पारे है थड़ फड़ा रहे नल वह चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, क्योंकि वह सब्सक्राइब नीं कर नहीं कर पाएगा, यह हमारा सिस्टम है चलो तो इसमें क्या करोगे भाईया यक्स कामन लेलोगे बाबू तो यक्स माइनस दो बचेगा माइनस वन कामन लेलोगे यक्स माइनस दो बचेगा तो तुम्हारा यक्स माइनस दो और यक्स माइनस वन क्या हो गया ये दो गुड़नखंड हो गए ये तो दो जोड़ुआ लड़के हैं एक ठी छोटका हुआ सबसे पहले होगा रहा न तुम्हें कुछ समझ में आ रहे हैं सबसे पहले एक फाइक्टर मिला था गुड़नखंड जिसको मैंने कहा था सजो के रख लो मिला था ना तो इतना दोनों ये तथा इनको थोड़ा साइड में लिखता हूं रुको एक मिनट अर्जेस्ट करने की जगा होनी चाहिए रुके रहो एक गुड़नखंड सबसे पहले आया था देखो देखो सम्झो तो अब में जब आरिया यार भीगा रहता है तो चलता नहीं है यह तो देखो सम्झो अनसे इनको इधर साइड में इसलिए लिख रहा हूं कि उधर जगा नहीं थी यॉपस माइनस टू और यस माइनस ये तथा इक पहले आया था दो एक पहले आया था न, यह प्लस वन, यह आंसर हो गए, यह इनके क्या हो गए, तीन गुड़न खंड हो गए, आपको यही तीन गुड़न खंड निकालने थे, ठीक है, एक ए वो नहीं जो कह रही हो, वान और टू क्या बोलते हैं उसे भाई, वो नहीं, वो नहीं, कौन है यह एक प्लस वन, चलो लिख लो, लिख लो, लिख लो, जल्दी स्क्रीन साट ले लो, मैं सामने से हट गया हूं, नहीं तो मैं मिटा रहा हूं पांच सिकंड में, जल्दी करो, वर्सा ठाकूर पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, दीपक बिटा, अभी तुम नाम में जोती ल वाले हो, हाँ, हाँ, हो गया, नोट कर लिए, देखो, ज्यादा टाइम नहीं है, नोट करवाने का, कि छपो, मैं रूखे रहो तुम, चलो, अच्छा बच्चा ही बताओ, यह तो आपका फर्स्ट पार्ट हो गया, इसमें बच्चा चार पार्ट है बाबू, तो कर लोगे तुम लोग चार हो क्या, हाँ, सिकंड पार्ट कौन कौन कर लेगा, बोलो हाँ, इसका दूसरा पार्ट आप कर लोगे की नहीं, बताना या रहने दें किया कह रहो है अगर बताना पड़ेगा तो बोलो यस नहीं तो नो कि अगर बताना पड़ेगा कर लोगे कि सशी कान बेटा पढ़ाई कर लो सशी कान तो बहुत लात लात मर खाओ गजान लो दिमाग में रख लो समझा रहा हूँ न इतना देर से समझ में नहीं आता नालायक कहीं के गुड़न खंड ग्याद कीजिए देखो समझो अधिकतर लोग बोल रहें कि करवाया जाए कुछ लोग बोल रहें ना करवाया जाए यह जितने गदहे टाइप के हैं खचर टाइप के न यह चाहते हैं कि मैं सब लिखूं और यह सब छाप लें यह इतना तक कहते हैं कि नोट्स भी दे दो गुरू जी कुछ नहीं होगा एकजाम में पलटते ही रहा जाओगे अगर तुम खुद से एक कूश्टन बताया जाएगा दो खुद से करऊ लिद नोट्स घुद कंगरो एक कुश्टन दस लागां पर लगा कर करके व insanào पूरा हंड़िवय तुम सोचो कि गुरुजी आप लगा भी द तो फिर ऐसे काम नहीं होने वाला है कुछ आयव आयगा नहीं समझ रहो ना चलो फिलहाल मैं दूसरा करवा देता हूं अगर तुम लोग कमन है तो दूसरा करवा देता हूं तुम लोग कमन है लेकिन तीसरा नहीं करवाऊंगा देख लो दूसरा भी कि यक्स का क्यूब माइनस दीन एक्स का स्क्वायर माइनस नाइन एक्स माइनस का फाइब इसका क्या करना भईया इसमें भी वही करना है गुड़नखंड करना है यह देखो बेटा तीन घात का है attentive Buzz half 20צ सिय तीन घाट का यह भी ए LY कि चलो देखो इसमें क्या करना है a अच्छा गष्यप जो हर्पद है इसने कुछ पर किरिया होती है जैसे होता हुपल किसी क्यों साध्य करते हैं nih कि शल ऑगल में असा पांच है ना समझा हो इन से तो खलrist पर हो क्याओं आप्यूंध काम करो कि रह और मैं स्कुर्णमा कि अंगे कि कि यह और कुछ आइना को ऒए आप आप समझा को बत्चा जो कमेंट कर रहे हैं उनों Dipya ना सिरफ पढ़ाई कर狂 पढ़ाई करो नाम बोलेंगे तो पढ़ाई नहीं होगी पढ़ाई होगी तो नाम नहीं बोलेंगे तो तुम चाह होते क्या हो कि तुम्हारा नाम बोलू हैं पढ़ाई करा हूं पढ़ लो तो अचरपद क्या है पांच है इसके जो गुड़नखंड है वन कामा फाइफ हैं तो वही पुरानी परकिरिया फिर से करेंगे बाई ट्रायल मेथेड बाई ट्रायल मेथेड दो को बेटा समझो बाई ट्रायल से तुम्हें क्या करना है इसका चरपद है यानि वारियबल है उसके साथ मेन गुड़नखंड को जोड़ करके रखना थाल्फै कि यह मानते हैं क्या होगा है इसका एक गुड़नठंड हो गा तो अगरकिक गुड़न खंड x plus 1 है तो इसमें x plus 1 उक्वल 0 करने पर क्या होना चाहिए मतलब जो इसका मान आएगा उसको इसमें रखे तो यह पूरा 0 हो जाए भाई कहते हैं न अपने ही अपने से हार जाते हैं वहीं हाल है मालूम है तुम्हें कि नहीं कोई कितना भी सक्तिसाली क्यों ना हो कितना भी पावर फूल क्यों ना हो पैसा वाला क्यों ना हो हर चीछ से संपन्न हो लेकिन अगर कोई उसका खास हो करीबी हो और उसको हराने पर लग जाए तो वह हर जाएगा कि समझ रहो ना तो वही कंदीशन यहां पर होती बच्चा अगर यह इसका एक गुड़नखंड है तो इसका मान इसमें रखने पर जीरो होना चाहिए मतलब सुनने आ जाना चाहिए तो इसको ट्राई करते हम नाम से में यहां पर असपश्ट है ट्रायल मिथेड नाम से तुम् क्या एक बच्चा माइनस वन अब इसमें तुम क्या करोगे यक्स कमान माइनस वन रखोगे और चेक करोगे क्या यह जीरो होता या नहीं चलो तो पी आफ माइनस वन अच्छा देखो इसमें क्या P F करके दिया था नहीं न फिर भी तुम रख लोगे कोई दिक्कत नहीं है माइनस वन क्यूब माइनस ये तीन और माइनस वन का स्कॉायर नाइन माइनस वन इनको फाइनल में हल करो और मुझे बताओ क्या ये जीरो आ रहा है जल्दी बोलो हल करके क्या ये जीरो आ रहा है कोशी सिंग मंतासा रानी तुम पढ़ने नहीं आई हो नाम में तुम्हारी रानी लगाया तुम रानी वाला काम भी कर रही हो इस समया रानी से रंक बन जाओगी बहुत जल्दी है तो पढ़ाई कर लो कर लो पढ़ाई देखो समझो अब यह माइनस हो जाएगा इनको आगे हल कर दें यहां पर देखो मैं फाइनल करके तुम्हे यह जीरो आएगा हल कर लो इसमें कोई बड़ी बात है नहीं मैं बहुत बार बताया हूं कैसे करते हैं कि तो देखो बेटा यह हो गया जीरो आ गया अब क्या करेंगे हम लोग अगर यह जीरो आ गया इसका मतलब यह प्लस वन इसका क्या है पूरे सिष्फफ़ल जीरो आ रहा है चूंप की से सिष्फ़छ जीरो आ रहा है अता एकसी यह प्लस वन की ऊपर दिये गए बहुपद पिस्पर धाव एकश्पका इशません है उपर दिये गए बहुपद है कि र regard प्र का एक गुंदध को गया एक गुड़नखंड होगा इतना करने के बाद बच्चा क्या करोगे तुम वही जो अभी करते आयो ये अपरेशन होगा इनका सूली पे चड़ेंगे ये चलो ले चलो इनको भाग करोगे उसी से से जिलेंदे हैं हुम को समझ दिए इनको क्या और भाग करना यह अने जैसे बताया था कि यह nos साधी हुए फ़री बार के लिorage मतलब single प्रन क्या बोलते हैं चाऊवा gotta चंथे सुने कहीं कि नहीं बच्चा जानलो चलो तुम दूसरी बार में कुछ ज़्याद है मतलब समझ रहो जोड़वा हो जाता है तो पहली बार में सिंगल वाला हो गया सिंगल वाला मतलब X प्लस वन इसका क्या एक गुड़नखंड है अभी दो इसमें से निकलेंगे मैं इतने confidence से क्यों बोल रहा हूँ कि तीन होंगे क्योंकि इनकी गहात तीन लगी है और देखो समझो तो अब क्या करेंगे X प्लस वन से नको भाग करेंगे तो भाग कर लो यहांzhप कितनी बार जाएगा एकस का सकर कुअएगा कि एकस का क्यूब यग सिदो कराइगा तो यज एकस का सकार आएगा जिनको देखोuna समाझ में हैगा ता अगर तुम basic math नहीं जानते हो तो नहीं आएगा तो PVR study channel पर basic math जॉइन कर लो अगर तुम्हें basic math आ रही है तो तुम बड़े प्यार से इसे कर सकते हो बिना basic math के बच्चा नहीं कर पाओगे चलो अब यह क्या होंगे कट जाएंगे और यह आपका चिन्धा मैंने बदला नहीं यह प्लस और प्लस देखो एक्स का स्क्वाइर होगा प्लस में होगा फिर यह माइनस करोगे बच्चा तो यह क्या होंगे माइनस माइनस सब क्या होंगे भाई जूड़ जाएंगे बाबु ना यह जूड़ जाएंगे माइनस चार एक्स का स्क्वाइर हो जाएगा और उपर से माइनस नो एक्स और माइनस का प्माच ठीक है कोई दिक्कत नहीं अब देखो 4x का स्कॉयर है हमें क्या लाना है 4x का स्कॉयर लाना है तो बच्चा यह बताओ तुम सभी बच्चे सोच के बताओ जिनको बेसिक आता हो बता लेंगे यक्स में हम किस से मल्टीपल करें कि हमें माइनस 4x का स्कॉयर मिल जाए यक्स में किस से मल्टीपल करें कि माइनस 4x का स्कॉयर मिल जाए जड़ा सोच के बताओ तो देखो बिटा सबसे पहले तो मुझे 4 लाना है वो भी माइनस में लाना है यानि हम पहला नंबर तो माइनस 4 से करेंगी तो हमें 4x मिल जाएगा लेकिन हमें चच्चा के उपर एक चुरकी लगानी है दूई लाना है इनके साथे में एक ठीक्स से भी गुड़ा कर देंगे इनकी जोड़ा भी बन जाएगा बस माइनस 4 एक्स बिवेक कुमार एके वीना ब्रिज मोहन मीरा दिनेस इर्फान अंसारी बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड़ वर्तिका स्रीवास्तों गलत है तुमारा क्या केते हैं मेरा नाम नहीं लेथे हैं जो क्यूशन पूछता हूँ तो यह नालायक मौH में दहीं जमा लेते नहीं कमेंट करेंगे अब में कहीं मेरा किमेंट जा रहा है अब अब आई-डियोट जा रहा है इसम्मोप बाम जा है मुढसे का मतलब तुम्हारा पूछता हूं तो तुम लोग पहले कमेंट करोगे तो नाम बोला जाएगा सबसे पहले और करोगे कब जब तुम ध्यान से पढ़ोगे तब ना जब मैं पढ़ा रहा हूं बीच में अचानक कुछ पूछ लिया तो उदर पूछ रहा है पूजा क्यों रिपलाई नहीं कर रही हो हां उदर से रिपलाई आ रहा है अंके तुम तो बहुत ज़्यादा परसान कर रहे हो तो मैं कुछन पूछूंगा तो तुम्हें हमारा कुछ्चन कहां समझ में आएगा हां तुम तो किसी और कुछ्टन में उल्जाओ पहले से 306 में में मृल्टी पल हुआ तो यह माइनस-4 और का इसको मग स्कार माइनस फोर एक इसमें गुड़ा करोगे यह माइनस फोर एकस और देल्जा इनके चिन्ना बदलोगी हॊइह है और कुछ समझ रहे हो तो यह हो जाएगा माइनस का 5 x और बाद में जो पांच है यह चचा इसे उतर आएंगे उपर से अराम से नीचे खिसक जाएंगे हुँ कि यह उपर कितनी बार जाएगा माइनस 5 x आएगा और यह माइनस 5 आएगा यह कट पिटके सब बराबर हो जाएगा जीरो आएगा सुनना आजाएगा यह आपका जो एक दूए गात बहुपद आया वो क्या आया कि बोलो कितना आया राजन कुमार बताओ एक दुई घात बहुपद आया ना बाबू कितना आया मुझे बताओ कोई भी खुशी शिंग्ध तुम कहे परिसान हो किसी को बॉला कराने के लिया तुमें समीर्ची लग रहा है कहा उन्सको पढ़ने वाले कमेंट बंद करके कवल पढ़ाई करो जब मैं कोई कुश्चन पूछें तुमें एक बार कमेंट करो फिर चले जाओ फिर कमेंट ना करो मैं बार-बार तो पूछता नहीं हूँ, तुम देख रहे हो, कोई अपना खुपड़ी पटा करे है, आपने हाथ में गोबर लएके गूम रहे है, अपने मूह में लगा रहे है, तुम से का मतलब है? हां कोई गली लिख रहा है मालो गंदा लिख रहा साही लिख रहा तुमसे क्या मतलब तुम पढ़ाई करो कमेंट बंद कर दो मरने दो उसको उसी में हां समझ रहो ना है हां क्योंकि उसके आप का एक मिनेट रूप थोड़ा से रूप जाओ थोड़ा से रूप जाओ को कि आ गया हुना मैं को कि आ गया हुना चलो कि हाथो इसको लिख लो इसके दो फैक्टर करने है बस हो गया बाकी की बात पूरा हो गई को को कोई दिक्कत नहीं चलो हां तो देखो देखो यह लोगों ने मुद्दा उठाया तो मैं बताई देता हूं जो कमेंट में परिसान कर रहे हैं इसके बाद हम इनके दो फैक्टर कर लेंगे बस हमारा फाइनल अंसर हो चुका है बच्चों यह बताओ तुम लोगों ने को बड़ा देखा है कि नहीं दे देखे हो ना अंतुन लोग को बड़ा लगा होगा कई सा बोल रहा है समझो उन लोग का भी रहना इस समाज में बहुत जरूरी है समझ रहे हो कि नहीं तो यह गंदे काम कर रहे हैं इनको वही मान लो यह सफाई कर रहे हैं मतलब वहीं से कुछ काम करते हैं तुमको पता है अगर वो लोग नहीं रहेंगे न जैसे देखो गिद चले गए ना दुनिया से कोई बस तु सड़ जाएगी कोई कुटा बिल्ली के इनसां जानवर कहीं गंदगी करेगा तो उसको कोई साफ में करेगा तुम सणक पे चलो याओं में खेत हो जा रही हं जैसे गिद्ध की संख्या खतम हो गई वैसे उनकी संख्या खतम हो जा रही है एक्चुली इतनी जादी लाइट जलाए जा रही है भाई गाउ में भुझली आ गई पहलाने अंकल कहते हैं हम बिजली को पईसा दे रहें थाम कहीन जलाएं हां वो फ्ल्लोजन होगा ऊसे फोटो में दिखा देता एक दिखा दूगा अगले दीज चलो कि ऊपर चनलत्त ले आच्छा कौन कौन देखा है कौनकौन देखा है वह तक कि रहतां आपधहला निया सोचो त मैं मैं पता है उसे आगे का लुष घृकले गढ़ाय है वो आसमान देखता है तारें देखता है राती में करता है दिन में नहीं करता इसको रात में करता है आसमान देखता रहता है तारें देखता है उसकी सिधाही देखता है कौन सा तारक की सीध में है ऐसे करके धकेलता ले जाता है लेकिन जब इतनी ज़्यादा लाइट हो जाती देश और समाज में गाउं देश महले में तो उसको आसमान में तारे नहीं दिखते हैं कि आजकल के लोग तारे देखते कहा हैं आओ ले चले तुमें तारों के सहर में है ना वो तारों के सहर में जाने की तैयारी कर रहे हैं यहां पर कुछ ऐसे भी इंसान जिन्दा है हम लोग जब बच्पन में थे आंगन में सोते थे छत पर सोते थे तो तारे गिनते थे भई आज उफलाना तारा नहीं निकलाए लग रहा है आज ही बताती थी वो सुकवा है वो फईया है हां होता है ना किसी किफी दिन ऐसा होता था किवल तीनी तारा निकलता था एक चांद की जश्ट बगल इधर निकलता है अज लोग उनका नाम बताती थी कौन-कौन है आज कल के लोग को पता ही नहीं है किताब में देखते हैं तारे दिन में सोते हुए तारे देखते हैं तो क्या करें यह सब परेशानी की बात है तो आप लोगों से यहां पर हम यह बताना चाहते हैं कि फालतू की लाइट ना जलाएं इससे जो हमारे देश समाज में जो जिव जन्तू हैं उनके लिए बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है आने वाले दिन में हम लोग की जिन्दगी सांप होते हैं रात में वह देखो ना बहुत करेट सांप होता बड़ा बिस्थर वह रात में निकलता है बहुत सारे ऐसे जीव हैं सिर्फ रात में खाना खाते हैं अपना भोजन करते हैं उल्लू जैसे हो गया रात में ही कूंता है चमगादड हो गई लेकिन जब तुम रा इसका एक्स प्लस वन आया था कि दूसरा फैक्टर के लिए अब हम क्या करेंगे नीचे इसके कर लेना अब हम लिखना चूकी भागफल देखो लिख लो थोड़ा सिस्टम से बता देता हूं कि लिखो सभी बच्चे यहां पे लिखो चूकी पुकी ना लिखो सुनो क्या लिखना है है जो की एक दुअρωपध है जैसे मैं ने बताए था पिछली बार वैसे लिख लो जितनी बार मैं लिखाऊंगा उतनी बार कुछ इसने कुछ आलग हो जाएगा क्योंकि सोच समझ के लिखना पड़ता है अपने हिसाब से क्लिक्षा अब क्या करोगे इनके क्या करोगे बच्चे इनके कि आरक्टर करोगे गुड़ा करने पर पांच आए घटाने पर चार आए इस कोई दो गिंती बताओ गुड़ा करने पर 5 आए घटाने पर 4 आए तो बेटा देखो ये ठीक है ओके चलो 6-1 कहां से होगा गुड़ा करोगे तो कहां बनेगा गुड़ा करने पर 5 आना चाहिए तो यक्स का स्क्वाइर माइनस 5 एक्स प्लस एक्स माइनस 5 एक्स कामन लोगे माइनस वन कामन लोगे काये प्लस वन तो यह हो गया बच्चा आपका यह हो गया ना लेकिन एक ठी छोटा छोटा वाला एक तो पहले ना आया था ना एक तो और आया था ना सबसे पहले यहां पे लिखो गे तथा एक पलस वन अंसार हो गया यह इनके तीन गुर्ण खंड हो गए याद रखना बच्चा इन चुटकववा को ना भूलना सबसे पहले यही आया था कि समझ गये न अब्या गुपता कुछ समझ में आ रहा है खुशी कुछ समझ में आया तो हम आनुज पाल आया समझ में इस बतारा सब पलस-पलस है काहें सब पलस-पलस आ रहा है का कुछ गडबढ हुए का भाई यह पलस हो जाएगा आ रहा है सही है कि नहीं कुछ गडबढ हो रहा है का उत्तरमाला मिला लो रभी संकर ठीक है ना 2.4 का कुईस्टन नंबर 5 का दूसरा पार्ट है उत्तरमाला मिला लो ncrt वाले क्योंकि तुम लोगों को थोड़ा कन्फ्यूजन होगा तो वह भी दूर हो जाए उत्तरमाला मिला लो बच्चा और वहीं आएगा कुछ अलग नहीं आएगा निरज कुमार जीरो से भाग 5 में देंगे बेटा जीरो से अगर किसी भी संख्या में तुम भाग दोगे तो अनंत आएगा सुनने का भाग किसी भी संख्या में दोगे अनंत आएगा फिर वह कभी कटेगा नहीं चलो जल्दी लिख लो आगे बढ़ते हैं फटाफट बहुत जल्दी करो देखो टाइम काफी हो गया राजा ठीक है ऐसे मज़ा नहीं आती तुम लोग कलास को भी नहीं लाइक कर रहो बई कलास को नहीं लाइक कर रहा है फिर मुझे का करोगे मैं तो इसी उमीद में आया था कि तुम लोग लाइक करोगे चलो जल्दी करो फटाफट देखो मूह भी दूला हूँ आज इसलिए जल्दी से सभी बच्चे लाइक कर दो और इसका स्क्रीन साट ले लो मैं भी इधर सेटलमेंट हो जाता हूं साइड में इसक्रीन साट ले लो जल्दी से देर ना करो फटाफट यह देखो कुछ छुपा नहीं है मैं पूरा दिखा रहा हूं बले मेरी एक आख दिख रही है लेकिन कुछ छुपा नहीं है मिटाउं तो बच्चों सबसे पहले आप यहां पर हेटिंग डालो लिखो बच्चा सूत्र यहहां पर लिख लो अभी है चाहिए अगे सवाल करोगे तो यह सब लगेंगे पहला आप लिखो एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर equal x2 plus y2 plus 2xy इसको कुछ लोग a और b के farm में भी पढ़ते हैं जैसे a plus b ka the square तो जहां जहां x है वहाँ a होता जहां y हो भी होता है तो इस तरह से भी आप लोग इसे कर सकते हो जो भी 9th का आपका ये बहुपद का chapter है इसमें आठ परकार की सर्वसमिकाएं लगेंगी जो आपका चार्थ में भी पढ़े हो है ना थोड़ा बहुत वीडियो में समस्या हो रही तो बता देना सही चल रहा है ना हाँ आगे का चैप्टर पढ़ाएंगे पहले सूत्र तो लिख लो बच्चा ये फार्मूले अभी लगेंगे सायद पिछली कलास में फार्मूले लिखवा दिया था क्या मैं पिछली कलास में लिखवा दिया था तो मैं दो तीन लिखवाऊंगा बस जादा नहीं उसके बाद जैसे जैसे सवाल करेंगे वैसे वैसे लिखते चलेंगे y का square minus 2xy इसके बाद बच्चा आपका तीसरा है ये तो सभी जानते हैं बहुत छोटा सा है लेकिन तुम्हें आना चाहिए हमेशा तुमारे दिमाग में खोपड़ी में रहना चाहिए अभी तुरंत इनका यूज होने वाला है जैसे exercise शुरू करोगे तुरंत x प्लस a और x प्लस b ये एक नया सुत्र है इसे आपको ध्यान देना है x का इस्क्वायर और a प्लस b into x प्लस a b a b होता है लिख लो इसे जल्दी से साधना यादो जी कमेंट आपका आ रहा है समझ में आ रहा है न आर्यन फिल्म इनका नाम है ये विकास तिरपाथी पंटी सिंह तुम लोग की किताब में कुईस्टन करने का ज्यादा चल्ल पढ़ी है चलो मैं किताब वौला करवाता कुछो लेकिन तुम्हें सबसे पहले इन्हें समझना पड़ेगा तुम्णव जल्दी से हो गया चलो ठीक है तो अब आप लोगों ने स्क्रीन साट ले लिया होगा इसका तो देखो बच्चा अगर हम चैप्टर में घुश जाए डारेक्ट एक्सरसाइज में तो तुम समझ नहीं पाओगे कुछ इस बात को समझो यह एक्सरसाइज 2.5 का है लेकिन उसके पहले जो क इसके पढ़ा रहा हूं आप लोगों को देखो समझो तो अब क्या है एक कुष्चन लिखो आप लोग a अच्छा तीन घात वाला भी सर्वसामिका मैंने नहीं लिख आना भी 10 गहत वाला नहीं लिखो आना कि यह साहध उस दिन में लिखवाया था लेकिन अब तुम सूत्र करो अभी समझ में आएगा कुष्चन लिखो अभी यहूदाहरण है लिखो सर्वसामिका का परियोग करके परियोग करके मान ग्याद कीजिए मान ग्याद कीजिए देखो जो नंबर में दे रहा हूँ उनका तुम क्यूब करके मान तो निकाल लोगे लेकिन अगर नाइंथ में हो बच्चा तो तुम्हे सर्वसंमिका परियोग करके निकालना होगा फिक है सर्वसंमिका का परियोग करके निकालना होगा इनको कोई inquiry करना नीचे number चलता है उस पे दिन में contact करना अभी message कर दो ठीक है तो वेटा इसका जो पहला कुष्चन है एकजामपल मैं तुम्हें सिखाने के लिए दे रहा हूं वो है एक सो चार का घात तीन अब अगर तुम करो तो 104 x 104 x 104 करके तुम इसका मान तो निकाल सकते हो इसका मान तुम निकाल सकते हो लेकिन ये कलास है नाइंध के बच्चों का अचाह मिनट में काट के फिर से चालू कर देता हून थोड़ा सा रुकॉआ जो बस सीकंड रुकना नहीं निकालना बच्चा आपको अपने सिस्टम के अगाडिंग चलना है सर्वसमिका लगाना है देखो इसका आंसर कोई बताएगा रभी संकर बता रहें ठीक है रभी संकर बहुत अच्छे देखो बच्चे समझो यहां से इसको हम ऐसे कर सकते हैं कैसे 104 जो है इसे हम लिख सकते हैं 100 प्लस 4 का होल क्यूब बोलो लिख सकते हैं की नहीं सबी जल्दी से बोलो आस या नौ क्या हम इसे ऐसे लिख सकते हैं या नहीं हिमानसू जी मुकेश कुमार सराधधा पंकच ठीक है बच्चा लिख सकते हैं ना तो यहां से समझो तो बच्चा देखो इस पर एक फर्मूला लगेगा अभी अभी मैं सर्वसमी का लिखवा रहा था तो तुम लोग का मन नहीं लग रहा था X प्लस Y का होल क्यूब यह तुम बहुत अच्छे से जानते हो पढ़े हो ना पढ़े हो तब यहां पर समझो मैं यह फर्मूला इधर साइड में रख देता हूं यहां से लाके यहां लगा लूँगा ठीक है यहां लिख देता हूं साइड में ना समझो X प्लस Y का होल क्यूब तो बच्चा ही हो जायागा X का क्यूब प्लस Y का क्यूब प्लस थ्री यक्स वाई और ये यक्स प्लस वाई बोलो ये हो जायेगा की नहीं ये हो जायेगा की नहीं हो जायेगा ना बच्चा तो इसी फार्मूले पे आपको क्या करना इन मानों को रख देना है ठीक है चलो ये प्लस वाला याद रखना प्लस वाला फर्मूला हर जगा प्लस होगा चलो अब समझो अब हमें क्या करना है यहां से समझना है और इसी के अकार्डिंग इसमें मान रखने है ठीक है बच्चा समझो चलो आगे बढ़ते हैं देखो जहां पर यक्स है इसमें वहां पर तुमें 100 रखना है याद रखना 100 रखना है जहां पर इसमें Y है वहां पर तुमें क्या रखना है 4 रखना है ठीक है स्वाती को बला कर दो भाई और गीता को दो लोग को बला कर दो यह लोग नंबर कमेंट कर रहे हैं जो mobile number comment कर रहा है उसे तुरंत बला कर दो permanent के लिए जो कि यह पढ़ने वाले हैं नहीं इनके गुड़ नहीं लग रहे हैं पढ़ने वाले इनको कुछ और चाहिए जो कि यहां नहीं मिल रहा भी चलो देखो तो इसी में मान रखेंगे यक्स की जगा पर 100 यक्स की जगा पर फॉर है थीक है अब देखो यक्स यक्स की जगा पर रखोगे यक्स की जगा पर क्या रखोगे बच्चा 100 रखोगे वाई की जगह पर क्या रखोगे फोर रखोगे और फिर यह वैसे हो जायागा 100 प्लस फॉर इतना ही करना है हमें ठीक है इतना ही करना है हमें ठीक है हाँ रभी संकर इन लोगों को होल्ड करते जाओ तो आप ही करते जाओ ठीक है चलो इन लोगों को होल्ड करते जाओ तो दो पर्रमशजजज़ करें तो इसका कोई अंसर बताएगा चलो तो बच्चा देखो इसका 3 0 है ना यहां से तुम संजो अगर हम 10 का क्यूब करते हैं तो नहीं तो यह तराता है कैसे आता है तुम्हें पता है एक कैसे आता है भाई तीजिरो जब तीन गहात रहती है तो यह 3 0 हो जाता है यह याप सोचू कि फूर्ण Hier Miss नहीं पहते है फिजिरो कि इस गहात है तुम लोग नायुंत है को चोटका अपना व, है चलो समझो कि अगर किताब की अकार्डिंग पढ़ना बेटा तो इस्टेप बाई इस्टेप पढ़ना होगा इसमें छे जीरो रहेगा याद रखना छे जीरो को क्या पढ़ेंगे मालूम है तुम्हें मiliar Author जीरों होता तु से एक लाक पढ़ते हैं याद रख लो ऐसे एक लाक मेले कितना जीरों ऐसे चाच्चा डद्दलों पूछ लेते हैं फला नहीं हमा बंढ़ा थे हैं के लाक में 56 और में होता नहीं चाच्चा लोग puòण है जिजिरों हो ठीक है तो मेरा भी नाम दुबा हो गया याद रख लो एक लाख में पांच जीरो एक जीरो लगा लोगे दफ लाख हो गया ठीक है उसके बाद फोर का क्यूब करोगे चार चोग 1664 और फिर यह करोगे बैटा तीन चोग बारा कितना हो जाएगा तीन चोग बारा ना और बारा का एक में गुड़ा कर दोगे तो यह हो जाएगा बारा सो कितना हो जाएगा बारा सो ना कितना हो जाएगा बच्चा बारा सो हो जाएगा तो यह कर लो भीया एक थोड़ा छोटा छोटा मैं कर दे रहा हूं 100 फ्लस 4 कितना समझ में आया देखो मैं step by step इसमें करवा रहा हूं जिससे तुम्हें समझ में आया भाई सोनु कुछ वाहा को क्यों नहीं बला कर रहा है रवी संकर रवी संकर जाग रहे हो कि नहीं तुम्हें moderator बनाया गया तुम क्या कर रहा हो कि नलाइक देखो का लिख रहा है इसको क्या करेंगे इसका अंदर में multiple कर लेंगे सब को जोड़ देंगे बस हो गया काम खत्म देखो भाई यह आपक दफ लाक वैसे हो जाएगा और यह चौन सठ और यह प्लस बारह का इसमें गुड़ा करो गई बच्चा देखो बारा सो तो पहले से है बारा सो पहले से है उसके बाद इसमें दो जीरो है तो जीरो लगा दो यह और प्लस यह 1200 का इसमें गुड़ा कर दो बच्चा तो बारा चोक हो जाएगा और तालीस और दो जीरो सब को जोड़ो कितना आएगा यह कितना बना है बच्चा बच्चा पता है तुम्हें देखो कितना बना है एक लाख बीस हजार कितना बना है एक लाख बीस हजार ठीक है ओके गुड जोड़ते हैं आगे चलो आगे चलो मुझे जोड़ के बताओ सभी बच्चे जोड़ के बताओ कितना आएगा देखो बेटा यह इतना आएगा ना लगभग इतना आएगा न एक तीन गिंती में नहीं आएगा एक सो बारा ना तालिस चौशाट इतना आएगा कैसे आएगा देखो मैं इसको तुम्हें क्लियर करके बगल में भी बता दे रहा हूं समझ लो इनको सबको नीचे उपर करके जोड़ेंगे बिटा ठीक है नीचे उपर करके देखो इधर साइड में मैं जोड़के तुम्हें दिखा देता हूं समझ लो थोड़ा सा जगा में यह मैंने बना लिया है तकेते में समधियान देखो यहां पर समझो तीन जीरो चार पांच छे यह कितना जीरो हो गया छे जीरो यह चौशट है ना बच्चा तो इसको नीचे जोड़ेंगे सबसे बड़ा वाला पहले जोड़ेंगे देखो इसमें चार जीरो है यह ऐसे लाके इन्हें सेटलमेंट कर लो इसमें दो जीरो है हाँ इसमें 64 पस जहां-जहां कुछ नहीं है वहां-वहां जीरो लगा लो इनको सबको बराबर कर लो जीरो लगा लगा कि बस ऐसे जोड़ते हैं अगर ऐसे तुम जोड़ोगे तो सही होगा वो ऐसे जोड़ोगे तो कभी सही नहीं होगा ठीक है रभी संकर इन्हें पांच-पांच मिनट के लिए होल्ड करिए बस पर्मानेंट बुलाक ना करिए अभी बचवाएं यह सब थोटे हैं अभी समझदार नहीं अभी इनके अंदर जो है ना हर्मोन कुछ जाद है निकल रहा है यह कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं काफी परिसान लग रहे हैं तो इनको पांच-पांच मिनट होल्ड करो उसके बाद जब यह ज़्यादा आती कर दें तो बुलाक कर दो एक दम से पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पां कारतिकिय टंडन के टंडन बेटा ये मैं चैप्टर पढ़ा रहा है कि सथे मुझे सलेबस ना सीष्टम से ऊंयोग कि एक आसान है तो छोड़ दू तुमारे लिए आसान है न बालो तुमारे जैसे कोई और च اللा है जिसको कुछ नहीं आरामखास उसको क्या करेंगे उसको भी सिखाना आया ना वह भी तो भारत का भविस्य है कि उसके नहीं लड़के बच्चे होंगे कल को वह कैसे सीखेगा चलो अब इसको मैं मिटाता हूं अगले सवाल पर चलता हूं राहूल कुमार ठीक है बच्चा चलो तो इसको मैं मिटा रहा हूं अच्छा एक बात बताओ इसमें से कुछ आइसे भी साथ ही है जो लाइक नहीं करें बाबु ठीक नहीं तो मैं तुम्हें याद दिला रहा हूं जल्दी से लाइक कर दो देर ना करो फटा फट जल्दी से कलास को लाइक कर दीजिए के देर मत करिए एक भी सिकेंड का है कि हम इकसर साइज के कोष्टन भी करवाएंगे लेकिन थोड़ा सा रुख जाओ चलो एकसर साइज भी करवा देता हूँ क्योंकि एक कुष्टन तो हो गया उसके कारडिंग न तो अब तुम एकसर साइज वाला टाइप में कर लो एकसर साइज वाले में चलो समझो यह बताओ सभी बच्चे जल्दी से इस तरह का कर लोगे अब बोलो हाँ या नहीं इस तरह के सारे प्रस्ण कर लोगे की नहीं हरिकेश कुमार वरसा सिंग महेश सैनी इस तरह के सवाल तुम लोग कर लोगे की नहीं अब यह बताओ बेर लोगे ना किसे को कोई परसानी तो नहीं होगी ना मीरा बर्मा रीशू अर्बिंद यह जो बातचीत कर रहे थे न दीपक को भाई होल्ड करो दीपक वो दिन से एक दम बतलब गंध मचा के रखा है इसको होल्ड करो और मैं इसको चाराओं की बलक कर दिया जाए और यह जितने हराम खोर हैं जो यह कॉल करते हैं अभी यह बलक क से यह बलक करने और मेर अंबलक करवा दीजिए तो एकबार नहीं होता है इसको एक बास बलक किया वो पर्मेंट भी तुमी इस चैनल पर कमेंट नहीं कर पाऊगी को फोन करोगे यह तो फिर समझ लो सारी गुस्ता तुम्हें समझ में आ जाएगी चलो एकसरसाइग 2.5 का question number जो second है उसी के type का एक question में करवा देता हूँ पहले example समझ लो example पहले समझ लो example समझने के बाद में फिर हम आगे चलेंगे ठीक है तो 2.5 के same to same question देखो क्या कह रहा है सीधे गुड़ा ना करके question देखो एकदम same वैसे है सीधे गुड़ा ना करके 105-106 का मान ग्याद कीजिए 105 into 106 का मान ग्याद कीजिए मतलब तुम्हें सीधा सीधा गुड़ा नहीं करना है मतलब तुम्हें सीधा सीधा गुड़ा नहीं कर लेना है मन तासा रानी कुछ समझ में आ रहा है कि वैसे रानी बनी बैठी हो कुछ समझ में आ रहा बच्चा कलास का टाइम रोज साम को साथ बज़े होता है पता है तुम्हें की नहीं साम को साथ बज़े होता है देखो यहां समझो अब कुश्चन इसका जो है वो क्या है वहाँ पर तुम्हें दिख रहा है 105 इंटू 106 का क्या करना है हमें मान निकालना है बच्चा अभी अभी तुम्हें मैंने एक सर्बसमिका लिखवाया था जो चाचा लोग अभी अभी आये हैं वो समझ ले यह सर्बसमिका मैंने लिखा था एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी इसको लिख लो अभी यही सूतर लगेगा बच्चवा इधर दिखेगा ना यक्स का स्क्वायर प्लस यह आपका था ए प्लस बी इंटू यक्स प्लस ए बी यह सर्बसमिका लगेगी बच्चा यही लगेगा अभी अभी मैं लिखा था लिखलो रोज यह कलास साम को साथ से आठ होती है आज आठ से नौ हो रही है है पर यहां अब आज डूब रहा है तो कुछ डूबते को सहारा देना चाहिए इसलिए लेट हो गया है समझ रहो न चलो देखो समझो यह सर्बसमिका लगेगी बच्चा तो कुष्टन यहां पे लिख लो लाकर करके इनको यहां पे लाकर रखो question लिखो देखो यहाँ पर डाल दो hull नाइन्थ में हो तो बहुत system से कराना ही पड़ेगा 105 into 106 इसे क्या करोगे एक एक नंबर को जैसे अभी मैंने बताया था दो पार्ट में तोड़ोगे दो पार्ट में तोड़ोगे हाँ लिख सकते हैं 100 प्लस 5 बोलो लिख सकते हैं किसी को कोई परेसानी है तो बता दे न इसको हम लिख सकते हैं into 100 प्लस 6 बोलो लिख सकते हैं कि नहीं हाँ या नहीं मोहित तिवारी राहुल अहिर अरी कृष्णा भई नाम तो तुम लोग बड़े डंजरफ डंजरफ रखे हो चलो अब हम क्या करेंगे बच्चा ये सूतर लगाएंगे ये सूतर अभी अभी मैंने लिखा था तुम्हें समझ में न आया हूँ तो मैं मिटा दिया हूँ अब तुम मत समझो नहीं आया तो एक वार फिर लिख देता हूँ क्योंकि तुम लोग बहुत बड़े गदहे हो मुझे लिखना पड़ेगा तुम्हें समझाना है तो देखो समझो बेटा अभी अभी मैं एक फर्मूला लिखा था यक्स प्लस ए और इंटू यक्स प्लस बी लिखा था ना ही होता है इसी में लिखूंगा नहीं बोलूगा तो हाई जल्दी से सभी बच्चे पहले को लाइक करें भगवान राम राम माहिर माहि इतना कम लाइक मतलब देख रहे हैं सौ से जाधा तो डेढ़ सो से जाधा लगभग बच्चे हैं लाइक अभी सौ भी नहीं हुआ का चचा पड़ोगे तुम लाइक पड़ो सी करेगा का जल्दी करो तुरंत फार्मूले में मान रखते हैं टाइम बेस्ट ना करो फटा पड़ चलो और मैं देख रहा हूं कौन नहीं कर रहा है अखंड परताब बच्चा सुन रहा हूं ना ए मनतासागी मम्मी नाम ले लेके कमेंट करे जा रही ना जल्दी करो तुरंत देर ना करो मैं देख रहा हूं तुम ही लोग को देख रहा हूं और कौनो कौनो साथ में खाय भी जा रहा है मुझे दिख रहे हैं तुम लोग की सकल है और सही से पैठा करो अच्छे से कपड़ा लगता पहिंगे पस मतलब मेरे बोलने पर 14 लोगों ने लाइक किया बाकी लोगों को लागरा बोलने दो क्या जाता है बेटा इसमें तेरा घाटा मेरा क Bunny सुझता मैं तो बोलता ही हूँ ऐसे भी ऐसे बोल रहा हूं लेकिन तुमँआर टाइम बेस्ती हो रहा है वाई ना करो यह लाइक कारणा है उठा उपर किया चक्छा नीचे वाला कारो नसे निदे ले मेरा की देवाला है और तुम लोग बाईया कलास को सेयर नहीं करते हो यह बहुत गड़बड कर रहे हो जान लो है देखो समझो कि इसी में क्या करना मान रख देना है बच्चा देखो जहां-जहां पर हंड्रेड है वे तुम लोग उल्टा काम करोगे तो मुझे उल्टा ही निकल रहा है जहां-जहां पर यक्स है वहाँ हमाहा पूर तुम हंड्रेड रखोगे जहां-जहां पर आ है वहाँ-वहा तुम पांच रखोगे यहां मैं मान लेता हूं चलो देख लो यहां पर खोपड़ी धफालो इदर माना यक्स बराबर 100 ए बराबर 5 और बी बराबर था सारे मान रखदो ये तीनों मान तुम्हें मैं दे दिया हूँ फुसी सिंग देखो तुम्हें बलाक कर दिया गया है ठीक है तुम्हें बलाक कर दिया गया है देखो समझो प्लस ए एक कमान मैंने तुम्हें दिखाया है पांच है और भी कमान छे है तो बच्चा यह हो जाएगा पांच प्लस छे यक्स कमान हंड्रेड इंटू पांच गुड़ा च्छा इसका मुझे अंसर बताओगे जो दांच यार राई से ना उपहले बताएगा चल बताओ तो यह हो जो मेरे दात बहुत अच्छा जरी इसलिए दिखाता नहीं एक अंडर को गुशा है टूटा नहीं है अंदर को गया है लेकिन अच्छा है बाहर को निकल रहते हैं बाहर को निकल रहते हैं कुछ लोक का इस कि मेरा बाहर को निकला अंदर को गया है देखर हो कुछ लोग उनका सढ गया है । कितना आएगा 11 130 प्रेमचंद बता रहे हैं अभई वहाई भाओ प्रेम चंद नाम ही तुमारा प्रेम चंद है तो उत्त्तर गलत कहां से उगा सही है कि सङरॐ है तो भच्छा दैखो इंस का जब सिथ्कार करोगे तुम तो इसमें 5 जीरो और 208 करोगे तो कि ज्रोग पहले तो अच्छी ना दिया जाता था 11 रूपया अब तो पंडी जी खुद है बोलते हैं 11 का है एक हजार एक देना मिनिमम मतलब छोटा छोटा नहीं तो बड़े में तो लंबा तो 11 का क्या करोगे सौ में गुड़ा करोगे बच्चा ती 1100 होई जाएगा कुछ पंडी जी लोग होंगे करिया रहे होंगे फाल तू हमारी रोजी रोटी बलात मार रहा है मतलब इन सब को जोड़ लो जोड़ जल्दी से 111 30 वही लगवाग आएगा 11130 ठीक है लिख लो जल्दी से स्क्रीन साट लेलो मैं इसको मिटाता हूं बच्चा यह बताओ अब किसके किसके पास NCRT किताब है किसके किसके पास NCRT किताब है देखो राजा जो NCRT किताब लेके बैठे हो ना इकसर थाई 2.5 का कोईस्टन नंबर सिकेंड में अगर तुम देखो तो सेम टू सेम आईसे है जैसे यह है नंबर के वाला अलग अलग है बस और जो कुछ महासाय महोदय लेके दूसरी किताब बैठे है प्राइबेट वाली जैसे मनोहर प्रकासन हो गया लक्ष्मी प्रकासन नगीन प्रकासन पता नहीं कौन कौन सी प्रकासन आती बहुत सारी आती किताबे मुझे याद नहीं सब तो उनमें भी तुम सूत्र यही लगाओगे तरीका यही है वो सकता तुम्हारे में गिंती अलग हो जैसे इसमें 105 है तुम्हारे में 101 हो इसमें 106 है तुम्हारे में 112 हो तो गिंती अलग होगी लेकिन तरीका वही लगेगा सूत्र वही लगेगा याद रखना तो यह टेंस परकासन का है बच्चा देखो तुम एक चीज रबने दिमाग में रख लो किसी भी परकासन की नियम हो ही समान है तो लेबल समान है उनी कि बिहार वाला 12 लेबल का पड़ेगा अधिल्लीे वाला बीसी लेबल का पड़ेगा कच्छ दस में लेबल वही रहेगा कोईशन वही रहेगा पार्ट करम हो यह सब हो यह चलो हाँ बस तुम्हारे से लेबस में पॉलिनॉमियल होना चाहिए बहुपद होना चाहिए बस चलो अब मुझे यह बताओ इस तरह का सारा सवाल कर लोगे की नहीं सादा लोग तुम भी बता दो कर लोगे ना विसाल राजन कुमार को केस एक खुशी यह तों भी कर लेगी ना है चलो है ऐसा काय बोलने पता है जब हम लोग पहले पढ़ाते थे मतलब स्कूल में आज के पुद्धू तीन साल पहले तोहां पे खुशी नाम की एक लड़की थी उसको जितने मारो उतने हस्ती थी मतलब समाधे रहो हुचल जितने उसको पीटो उतने हस्ती थी च्यांत आप समध água से लड़के होते हैं कुछ होते ने पलेंर करोने लगेंगे पयां पयां और कुछ एसे होता नको जदने मारो उतने हसते हैं अब बताओ ऐसे भी होय इसमें कौनों का जिसको खुन दों तो हां से हो ऑद रहा रहे न अरे यह इनको कौन हासने वाली बात है भाई होता नहीं जैसे किसी का नाम पंक यह तो घर वाले बोलता है अई पंक जबा ऐसे बोलते हैं यह खुशी है तो बहुत टेंड मेंड करने लाइक तो बुलाने लगते हैं zuh के तो इसको कर लोगे तुम लोग अ आ मैं इसमें का और कुछिश्टन कर वाऊं क्या इसमें का ओर कर मां क्या है जो चछा को लोग मैं यह चार हैं कि मैं सब कर देख देखो अब तुम किताब वाला कर लो इकसरसाई 2.5 का question number second का पहला पार्ट देखो बच्चा अब तुमारे किताब वाला आ गया समझो तोड़ा थोड़ा बीची बीच में मज़ा आनी चाहिए ने तुम लोग सोने लगते हो इसका मुझे बताओ कौन कौन कर लेगा बाई बलर ना कर यार थोड़ा तो साफ दिखने दे न देखो आज मुझ नहीं दुला हूँ तब भी अच्छा दिख रहा है कि सब कैमरे का कमाल होता है चाहिए सुबेर सुबेर आख रगड के उठ जाओ इसे बीना मेकप के तब अच्छा दिखता है कि सफ़सर मेकप तो हम नहीं करते फिल आ लड़किpunkt लेकिन फिर भी हम लोग ऐसे अच्छे दिखते हैं चलो देखो समझो पच्चा क्या करेंगे इनको का कर इनको इनको हम one hundred plus three लिख सकते हैं इनको हम लिख सकते हैं बच्चा one hundred plus seven लिख सकते हैं ना मैं बता दे रहा हूं क्योंकि कुछ ऐसे भी यहां पर नालायक प्राणी जनम लिए हैं जो चाहते हैं कि मैं लगवाऊं और वो छाप ले तो बच्चा देखो अगर तुम्हें आरा फिर भी कर लो हजम हो जायेगा अपच नहीं करेगा पलटीं नहीं होगी समझ मैं आएगा देखो समझो इसमे तुम सुत्र लगाओ गे यक्स प्लस ए और यक्स प्लस बी योग यह फार्मूलाय जब हम लोग समीकरण बनाते थे उसमें भी लगता था श्में भी लगता था ना बच्चा तो यह सुत्र बनता आपका यक्स का इस्क्वायर प्लस A प्लस B इंटू यक्स और A B का भाई दादा लोग यही है न अभी यही सूत्र लिखा था न मैं यहां लाश्ट में A B है थोड़ा सा कट जा रहा है थोड़ा सा क्या करूं कैमरा इधर गुमाऊं का तुम समझ लोगे नहीं गुमाऊंगा अभी तुम्हां लिखवाया था न यहां पर A B है लाश्ट में आद्व है याद रखके ठीक है चलो नो बच्चा इस फर्मूले में नार्ा यहां पर मानों गे माना तुम्हें दिखी रहा जाहां यक है वहां 100 जाहां इसे वहां क्या थीन जहां बी है वहां क्या बच्चा आध बस ही थीनों को मान रखना है इसे हो गया चलू रख दूफटा-फटो गया बस गीना साहू विकास विश्वास मिनाक्षी रानी रानी साहिबा कुछ समझ में आ रहा कि नहीं खोड़ा बहुत जो चार परसेंटार है ना चलो देखो ठीक है तो बच्चा यह यक्स का स्कॉयर है बाबु यक्स की जगह पर रखो गे 100 तो यह हो जाएगा आपका 100 का स्कॉयर प्लस ए कमान है तीन और बी कमान है साथ तो यह आपका हो जाएगा तीन प्लस साथ यक्स की जगह पर सो और यह तीन गुड़ा साथ लाइश्ट में मैंने सेवन लिखाया है चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूं तुम्हें हलका कटा होगा ना कुछा इसे मलिच्छ टाइप के इ नहीं दिख रहा है तुक जा दिखा देता हूं जाए चलो ठीक है बस खुष न अब दिख रहा है न उदर कट गया होगा तो जाद है फैल गया है पढ़ने का मन नहों तो कान में मोबाइल लगा की कमेडी देखो मम्मी पापा देखें हां बचावा पढ़ रहा है इसे ही आ हां मोबाइल में कमेडी चल रही है पैन सामने रखें काफी सामने रखें लग रहा पढ़ रहा है पढ़ रहें तीर मार रहें और मोबाइल में क्या चल रहा है बगवान जाने आल लाइन पढ़ाई क्या क्या कर रही है चलो अब यह कितना हो जाएगा मैं थोड़ा थोड़ कितना आएगा कितना आएगा यह है कि मुझे को ना पता कितना आएगा देखो मैं तुम्हें यहां जोड के दिखा देता हूं क्योंकि तुम लोग वैसे कर नहीं पाओगे हम काहे को वैसे दिमाग पकाएं यह 4 0 न बच्वाद देखो इधर 3 0 यह 21 चाचाई से आ जाएंगे यह 1 1 0 2 1 फाइनल में हो जाएगा 1 1 0 2 1 यानि हम कह सकते हैं 11,021 कुछ ऐसे भी दादा लोग है यहां उसको पढ़ भी नहीं पाएंगे बोलेंगे क्या ना पढ़ पाएंगे वह भगवान जब उनको जनम दिये तभी बोले थे तुम गिंती नहीं पढ़ना नहीं चलो ले लो पांच सिकेंड का टाइम है तुमारे पास जितेन सिंग आसीश यदुवनसी भोले यादो राजन यादो भबलुलाल सरन निसांत कुमार ललित मीना बेटा कुछ समझ में आ रहा बबुआ है तुम लोग क्लास को सेर नहीं करें ना इमानदारी से बताओ कौन-कौन यह नहीं करें प्लास को यायर कर दिया करो कuksh गरीव इंसान का भी भला ओजाए तुम लोग सेर नहीं करो गे तुफिर वही होगा की बेटा चलो साथ साथ सा करेंगा हो हमारी दुकान चलते हैं हम भी बेंचते हैं लेकिन तुम लोग के लिए फरी कर दिया हूं कि यहा प लेकिन तुम लोग फिर भी सेयर नहीं करते हो कलास, फिर अभी मैं वहीं बोलूँ कि बैच्चा साथ साथ जमा करो चलो ज्वाइन करो, तो क्या करोगे, सो में से साथ भाग जाओगे, चालीस तो जमा करोगे न, कुछ तो मिलेगा, इसका कई गुना जयादा मिलेगा न, लेक बोलो है की नहीं, जो तुमारा वाटसप का ग्रूप है, जिसमें तुम कूडा कचडा भेजते हो दिन बाद, या फिर तुमारा फेस्बूक ग्रूप होगा, जो लड़किया होंगी, उनमें अपना हुनर दिखाने के लिए इंस्टाग्राम बनाई होंगी, जिसमें कुछ का लिंक भी कभी भेद दिया करो, कोई पढ़ भी लिया करे, दूसरा पार्ट देखो, 95 और ये क्या है, 96, क्या है बचवा, 95 और 96, इसका गुडा करो, भईया यह में नई सर्बसमिका लगेगी का, जलो बताओ जल्दी से, इसको करो जल्दी से सभी, 95 और 96, कर लोगे की नहीं, अच्छा बताओ, इसमें कितने लोग कर लेंगे इसको, 80 से दुबंसी कर लोगे बच्चा, बताओं की ना बताओं, मुझे नहीं लग रहा कि बताना चाहिए, अब कर लेना, ठीक है, इसमें किवल माइनस हो जाएगा बस, इसमें माइनस हो जाएगा, जहाँ पर वहाँ पर प्लस हो रहा था, इसमें माइनस हो जाएगा, ठीक है, अब इसे तुम लोग कर लेना, अगर फिर भी नहीं कर पाओंगे तो मैं अगली कलास में बताओंगा बाद में, ठीक है, आप लाइट गई, वैसे सुक्र है कि नहीं चलेगा, बंद होगा, चलेगा, उधर फैन बंद करके आजाओ, चले, वहीं करके आता हूँ, एक मिनट रुख जाओ, बंद करने, तो लाइट चली गए नहीं सब बैठ जाएगा, अगर बढ़ हो जाएगा, थोड़ा सा रुख देखो, यहाँ पर समझो, आप लोग, लाइट तो जल रहा है, लेकिन कम जल रहा है, तो ठीक है, कोई बात नहीं, समझो यहाँ पर, इसे कर लोगे, पहले बताओ, हाँ या नहीं, देखो बच्चा, इसको ऐसे करोगे, बच्चा, ऐसे करोगे, 100-5, और यह 100-4, यह बनेग इसको कर लेना, और हाँ, इसमे माइनस वाला सुत्र लगाओगे, नहीं आएगा, तो मैं बाद में तुम्हें बताओंगा, अभी नहीं, चलो, ठीक है, इनस आहू, ठीक है, ठीक है, ओके, तो अब यह बताओ, अगला कुश्चन कराया जाए, दूसरा करी लोगे, तीसरा मे क्या कह रहा है, ठीक है, इमां दारी से नोट्स बनाओ, बताओ मुझे नोट्स बना रहे हो कि नहीं सबी, ठीक है बटकुश्चे कर रहा हो, तीसरा क्या कह रहा है, उपरियोक्तो wait निमनलिखित का और नखंड कीजिए, इसमें भी क्या करना है, तुम्हें फैक्टर ही लग आना है कि 91 और 20 ऐरा आंसर कितना रहा है विसका उत्तर कितना आ रहा है कौन कौन करा नहीं आएगा तुम्हारे प्ताते हैं नहीं आएगा तो मैं बता दूंगा टेंशन मतली नहें अगली केलस में सर्बसमिक यृट लिखना चाहता था लेकिन लिखना चाहता नहीं है तो मैं क्या करूअ नहीं लिखना चाहता तो मैं क्या करूँ अभी इसमें बज्र गुड़नबिधी ऊर्पड़िंघ doubts moment जो हाई स्कूल में पढ़ते हो अभी इसमें गुलनखंड करना भी तुम्हें सीखना है लेकिन मैं आज आसान वाला सब बताऊंगा जितना आसान है उतना ही बताऊंगा क्योंकि step by step थोड़ा कठिन करेंगे तो तुम्हें समझ में आएगा लेकिन अभी डारेक्टली अगर हम चलेंगे जो आपका किताब का कुश्चन है तो तुम समझ न पाओगा बच्चा गुड़ा करने पर नौ आए जोड़ने पर छे आए कर लोगे इस तरह का चलो तो थोड़ा सा गुड़नखंड करवा देता हूँ गुड़नखंड वाले थोड़ा सा कर लो चुकि टाइम बहुत कम है उसके बाद फिर कल हम आपके बुक वाला फिर करवाएंगे देखो डारेक्ट बुक वाले सारे कुश्चन नहीं करवाएंगे तुम समझ नहीं पाओगे याद रखो इस बात को बाकी मैं जल्दे जल्द समझो यहां पर पहले तुम गुड़नखंड करना सीख लो जैसे मानलो मैंने लिखा यक्स का स्क्वायर प्लस साथ एक्स और प्लस बारा इसके गुड़नखंड करके मुझे बताओ बहुत आसान है एकदम बेसिक है जल्दी से सफी बच्चे इसका गुड़नखंड करके बत पिर हम आगे चलते हैं एक्स प्लस फोर ललित मीना संजय कुमार रूपेस मुकेस ठीक है राहुल कुमार बच्चा देखो मैत में बीक हो तो तुम्हें काम करो जो नंबर दिये गए है ना नीचे उस पर संपर्त करो ठीक है इसका एक्स प्लस थ्री एंड एक्स प्लस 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 पोर आएगा यह एक्स प्लस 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 पूर इसका रहें तो मैं बता देता हूँ जो बच्चे कमजोर है उनके लिए उसके बाद तो कल हम इसके आगे जो आपका किताब रहा उसको पढ़ेंगे इनको क्या करोगे यह आपका क्विशन है यहाँ पे हल इन्हें जो मेथड लगा रहे हैं इसे बोलते हैं मद्य पद को तोड़ कर तो यक्स का स्क्वाइर प्लस यह आपका तीन प्लस चार हो जाएगा इंटू यक्स प्लस बारा ठीक है देखो ऐसे कैसे करते हैं पहले समझ लो थोड़ा सा जो मद्य पद đị Si Тब जीत है और जो लाश्वावला एक आपका 12 है जिसे बोलते हैं क्या है कन्स्टेंट है में देखते हैं कि गुड़ा करने पर मतलब कन्स्टेंट वाला पद आए और जोडने पर क्या है मद्द पद आ जाए यानि हमें ऐसे करना है कि कोई दो गिंती हो जिसको गुड़ा करें तो बारा आ जाए और जोड़ने तो साथ आ जाए मुझे ये तरीका लगाना होता है ठीक है बच्छा तो वो गिंती क्या है तीन और चार लेकिन द्यान रहे कि हमेशा ये परकिरिया यहां पर लागू होनी चाहिए जोड़ने तो साथ हो जाए गुड़ा करने तो बारा हो जाए ये कनफर्म रहना चाहिए होना चाहिए पाच अच्छा समझ में आ रहा ना ये चीज समझो तो इस तरह से यहां पर हम इसको गुड़ा कर लेते हैं यक्स का स्कायार प्लस यह तीन एक्स फ्लस यह चार एक्स और यह प्लस बारा है पस हो गया करना क्या है है अब यह आपका क्या हुआ यक्स का स्क्वायर प्लस यह हो गया देखो इसमें कॉमन ले लोगे क्या करोगे इसमें इसमें तुम कॉमन निकाल लोगे तो बेटा चलो कॉमन ले लो ठीक है डांट वरी कॉमन ले लो चलो इसमें यक्स कामन ले लोगे तो यक्स प्लस तीन बचेगा इसमें चार कामन ले लोगे यक्स प्लस तीन बचेगा फाइनल में तुम्हारा यक्स प्लस तीन और ये यक्स प्लस फोर आएगा ये क्या है फाइनल अंसर है ठीक है अंकित पढ़ लो ठीक है पषिक श्रीज चलेगी दो सब्रसाइब दो तो बता दो देखो बेटा जिनको basic सीखना है PVR study application डाउनलोड करके भी जाके तुम अभी तुरंद कर सकते हो, तुरंद जाके कर सकते हो, तो इस type का एक कर लिए, एक मैं और बताऊंगा अलग type का, आप ध्यान से समझो, इसका screenshot लेलो में मिट आ रहा हूँ, ठीक है? विकास पाल, हाँ, कमेंट आरा पाल जी, ठीक है, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, no problem, चलो, ठीक है, ठीक है, ओके, सब कुछ मस्त है, अब ये question में थोड़ा सा बदल रहा हूँ, अब तुम ध्यान देना, question बदलेगा, थोड़ा सा तरीका भी इसमें बदल जायेगा, ठी क्या बता रहा था, ये गीला है, यार, देखो ये गीला रहता तो ये लिखता नहीं मार कर चलता नहीं, ये मुसीबत है, देखो बच्चा यहां से समझो, question अगला है, आपका next, तीन एक्स काई square, और प्लस, बुड़ा करने पे माल लो, आठेक्स आजाए, और ये आपका ऐसे, देखो ये थोड़ा सा next label का है, है तो ये भी वैसे करना तो इसको भी वैसे है, लेकिन थोड़ा सा अलग label का है, ये थोड़ा सा अलग label का है, ठीक है बच्चा, विकास विश्वास, विकास विश्वास तुम क्या चाहता बच्चा, क्या चाहता है तुम्हें बलक कर दिये जाएं बाबु देखो फालतु का इमोजी मत भेजो ना भेजो फालतु का इमोजी मत भेजो चलो आपका exercise 2.5 का question second तक हो चुका है question third में कल करवाऊंगा लेकिन उसके पहले मैं आपको थोड़ा मजबूत बना रहा हूँ थोड़ा मजबूत बना रहा हूँ ठीक है इसको मैं बताया था अगर तुम पढ़े हो तो इसके पहले भी मैं बताया था बिटा अब रात के 9 बजने वाला है बेसिक वाले चिल्ला मिला आ जाएंगे सब तो वो भी पढ़ लेंगे इसी में चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है चलो बेसिक वाले भी इसी में पढ़ लेंगे तो देखो बच्चा दोनों समझो जैसे ये आपका equation है यक्स का स्क्वाइर प्लस मालो 9 यक्स है और यह अठारा है यह और यह दोनों में अंतर है अंतर क्या है वो मैं बता रहा हूं तुम ध्यान से समझो क्योंकि इसमें यक्स स्क्वाइर का गुडांक वन है इसका कोई गुडांक है नहीं मतलब 2,3,4,5 ऐसा कुछ है नहीं हाँ तो हम क्या करते हैं गुडा करने पर सिर्फ इसको देखते हैं कि गुडा करने पर यह गिंती आ जाए मतलब गुडा करने पर 18 आ जाए और जोडने पर 9 आ जाए हम सिर्फ इतना देखते हैं, ठीक है, लेकिन जब ये भाईया के साथ भाभी विरायती इंतवका करते हैं, इन दोनों का हिसाब करते हैं, दोनों का हिसाब मतलब कैसे, पहले इन दोनों को आपस में गुड़ा करते हैं, ऐसा नहीं है कि इनको गुड़ा करने पर लाएंगे, न जैसे इसमें दो गिंती खोजते थे ना जिनको गुड़ा करें तो 18 हो जाए जोड़ने तो 9 हो जाए अब यह भी पढ़ाया हूं ना इसमें ऐसा नहीं करेंगे कि गुड़ा करने पर 5 हो जाया जोड़ने पर 8 हो जाया कोई ऐसी दो गिंती मिलेगी नहीं जिसको गुड़ा कर लिखना भी नहीं किवल तुम्हें समझना है बस किवल खुद को समझना है चलो है ठीक है ओके ठीक है तो अब नीचे वाला तुम्हें बता चुका हूं अब उस कुजिशन पर जलता हूं मुझे आप लोग बताओ कोई भी दो ऐसे अंक बताओ जिनकों गुड़ा करने तो पंदरा हो जाए और जोड़ दें तो आठ हो जाए जल्दी बताओ गुड़ा करने तो पंदरा हो जाए जोड़ दें तो आठ हो जाए कोई दो गिंती है कोई दो गिंती है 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 चर्चा बाकी तुम जोड दो तो आठ हो जाएगा यहीक है जिनको जोड दे तो आठ हो जायाओगा कफिटी आइगा इनको जोड दे तो आठ हो जाएगा मीदा थीक रहे हैं कल मुकेज कुमार बच्चा फाल्तू कमेंट ना करो मुकेज कुमार फालतू कमेंट ना करो रहें लो अच्छी बात रहेंगी पडलो चलो थिक है तो इसको हम क्या करेंगे 5 प्लस 3 लिख सकते हैं 8 की जगह पे场 2 एक्स प्लस 5 हुआ पस को इसमें किसी को कोई doubt, any problem नहीं, किसी को कोई problem नहीं, चलो, ठीक है समझो, अब क्या करेंगे इनको ऐसे बराबर करते जाओ, इधर मैं थोड़ा खीच रहा हूँ क्योंकि उधर जगा कम हो जाएगी, तो 3x का square प्लस 5 का x में गुड़ा करोगे बच्चा तो 5x, 3x में करोगे 3x प्लस 5, इन दोनों में तुम कमन ले लोगे, इसमें कमन ले लोगे, पहले मुझे यह बताओ, कमन क्या आएगा, अलो क्या दो, ब्रिज मोहन कुमार, अखंड प्रताब मिस्रा मोटी वेशन वीडियो, नेकी राम, कुरी, वही कोरी लिखे ओ, कुरी लिखे ओ, का कह रहे हो, तो देखो, बचवा, इसमें तुम कमन लोगे, तो इस सेफ़ ब यक्स कमन होगा, इसमें 3 यक्स बचेगा, इसमें 5 बचेगा, यहाशचाँ एमें कुछ कमन हैं नहीं लगा रहे है, तो वट जो है ना, गाउं का चौधरी है, इस सब के साथ सामिल रहता है, यह में कुछ न अंसर हो जाएगा यह 3x प्लस 5 एक हो जाएगा और एक्स प्लस 1 एक हो जाएगा यह अंसर हो जाएगा देखो बच्चा अगर तुम्हें नाइंत में पढ़ना है तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है आना चाहिए और यह 9 बच चुका है मुझे लग रहा कुछ बेसिक वाले भी आ गए होंगे बच्चे जिनको बेसिक सीखना है तो ठीक है बेसिक वालों के लिए भी जरूरी है यह पढ़ना सब लोग मिलके पढ़ लो चलो जिनको पढ़ना हो पढ़ेंग जिनको नहीं पढ़ना मुबाइल लेके बैठे रहेंगे इदर उदर देखते रहेंगे ताकते रहेंगे पढ़ना है नहीं उन्हें चलो सहादत नाम तो आपका बहुत मुझे समझने लाइक लग रहा है यह सबके लिए है अगर आप बेसिक सीखना चाहते हो तो सबके लिए है बाकि यह यंपी पुलिस में ऐसे सीधा फीधा नहीं आएगा तो आप लोग सीख गए मुझे लग रहा टाइम भी काफी हो गया कुछ और करवाया जायेका है कि कुछ सार्बसामिका लिख लो बच्चा सूत्र लिख लो क्योंकि उन पे आधारित तुम्हें कुईस्टन मुझे करवाने ही पड़ेंगे लिख लो चलो लिखो देखो फार्मूले तभी याद होते हैं जब तुम सूत्र उनको यूज करके कुईस्टन करोगे बाकि बैटके रटोगे लईके न याद नहीं होगा एक हो रटने फिन हैं अधोन आदो का लेका समझत और देखों तर दकजो हैं में कि कुछी रहें इस यह कुछी आपके थिसुटन हैं भकी क्यों सीतलिया वह वही है आट इसमें से को 150-Super बात आइञे हों जारे हैं चलो बताओ फर्मूला कितने को याद है यह सर्भ समिका यह पलस माइनस मेन यही है इस चैप्टर में लगने वाले जो दो सबसे खतरनाक सूत्र है वो यही है और इनके दादव एक जन्यहा है इसी बात नहीं है कि यही तब इंद है उनको भी लिख लो यक्स प्लस वाई प्लस जेड इसका होल स्कॉयर देखो जो बेसिक मैथ पढ़ने वाले कुछ अभी साथ ही हमारे जुड़े होंगे अगर रात के 9 बजे से तो वो जान लें आज बेसिक मैथ नहीं चल रही है यह कच्छनों वालों का चल रहा है उसी पर अधारित बेसिक करवा रहे हैं तुम भी सीख लो बाकी बेसिक क्लाश तुम लोग सेयर करते नहीं हो जादा भी वह आते नहीं इसलिए मैंने थोड़ा दिन के लिए बंद करा है थोड़ा दिन के लिए बंद करा है सुरू कर और अधार कंट वा भाई कमाल आच तुम लोग यह घात कैसे लगाले तो कमेंट में की यह कमेंट में पावर कैसे लग जाती है बाई मैं तो नहीं लगा पाता हूँ तो झालो ठीक है अच्छा आइश को आज कौन सा डे है यहाज मंडे नहीं आज ट्यूजडेय हैं एक थी और सूत्र है इसमें खतरनाक एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जड क्यूब एका भी लिखला भाया लिखला बच्वा लिखला एक और भी खतरनाक सूत्र है इसको भी लिखलो यह सर्वसमिका है यह सभी सर्वसमिका है समझो ठीक है माइनस तीन एक्स जड है ओके चलो लिखो इन्हें आगे यह प्लस वाई प्लस जड है ठीक है ओके आगे लिखो देखो सभी का स्कॉयर करता होगे यह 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 और जड है ठीक है सभी का स्क्वायर मतलब ये य का स्क्वायर ये जेड का स्क्वायर तब देखो प्लस है तो इसमें हर जगा सुत्र में प्लफ रहेगा बच्चा इसके बाद जो है वो सारे माइनफ रहेंगे कहां से शुरू होगा यक्स वाई से यक्स वाई वाई जड और जड एक्स ये यक्स वाई और फिर वाई जड और फिर जड एक्स लिख लो ये बहुत ही important सर्वसमिकाएं है class 9th में आये हो ये तो बिलकुल नया है market में अभी ये तो बिलकुल नया है market में ये तुमारे लिए नया लग रहा होगा भाई इनका का नाम है बड़ा ये जेंगुर माची बेज रही है निहारी का माल भी ए निहारी का माल भी ए मार कूडा कचरा बेज रही है इनको ओल्ड कर दो जल्दी से मार कूडा कचरा बेज जा रही है जैसे लग रहा है कूडा दान है ये कमेंट दान नहीं है तो चलो इनको भी कर देते हैं सभी का स्कॉयर कर लो एकस का स्कॉयर प्लस य का स्कॉयर प्लस जेड का स्कॉयर मतलब एका स्कॉयर प्लस बी का स्कॉयर प्लस C का स्क्वायर इक्वल होता है 2AB यानि 2XY प्लस 2BC मतलब 2YZ क्यों भाई असा ही जा रहा है नहीं है कि 2CA होता है तो CA का मतलब ZX कितना तो दिमाग लगा ही सकते हो कितना तो दिमाग लगा सकते हो राहुल कुमार कच्छा 10 का सुबह 8 बजे होता बाबू सुबह 8 बजे PBR स्टडी लहाबाद लाइब सर्च करना मिल जाएगा सुबह 8 बजे PBR स्टडी लहाबाद लाइब सर्च करना मिल जाएगा कच्छा इनका का होगा A का क्यूब माइनस B का क्यूब माइनस थ्री A B और A माइनस B कुछ लोग इनका कोश्टक खोलेंगे तो कुछ और मिल जाएगा वो अलग बात है लेकिन मैं कोश्टक नहीं खोलूँगा काम क्यूं बढ़ाऊं नेकी राम समझ में आ रहा है भोले या दो प्रभू समझ में आ रहा है चलो तो A का क्यूब प्लस B का क्यूब प्लस 3AB और A प्लस B कितना ठीक है चापलो सभी जितने भी सर्वसमिकाएं है सर्वसमिका को इंगलिस में आइडेंटी बोला जाता है तो कुष्टन नमबर सिकेंड है बच्चा और सिकेंड का सिकेंड पार्ट है बेटा देखो ये कुष्टन कुछ ऐसे है 95 इंटू 96 करा इसको डारेक्ट गुडा किये बिना इसका मान ग्याद कीजिए मतलब सर्वसमिका की साहता से मान ग्याद करना है कैसे करना है सर्वसमिका की साहता से मा mahd गयात करना है तो बेटा कल मैंने तुमें एक सूतर लिखवाया था हाँ वह सूतर का था मैंने कल ही लिखवाया था तुमें सबको पता होगा देखो मैं बताता हूं कैसे करना है इसको तुम लिख सकते हो 100 माईनस 5 और इसको तुम लिख सकते हो बेटा 100-4 क्यों भाया लिख सकते हैं कि नहीं पहले मुझे यह बताओ इसमें कोई बुराई तो नहीं है ना इसमें कोई समाजी समस्या तो नहीं होगी अगर हम ऐसे लिख देंगे तो इनको भाया 100 है 100 को हम अरे चचा यह 96 है इसको हम लिख दें 100-4 अब क्या हुआ वही तो होगा ना इसमें से घटाओगे तो छान भी तो आयागा ना तो मतलब तो वही हुआ ना मतलब वही हुआ ना चलो अंकुर राजा हाँ भैं अंकुर राजा बहुत करीब पहुंच गए हो तुम चलो अपढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो बाबू चलो तो आप देखो कल मैंने आपको एक सरबसमिका बताया था वह सरबसमिका क्या थी यहां समझो इधर लिख सकता हूं जगा है लिक्स तो सकता हूं लेकिन उधर थोड़ा सा मुझे समेटना पड़ेगा चलो कर देता हूं देखो बच्चा कल मैंने बताया था यक्स प्लस ए और यक्स प्लस बी इकल यह आपका एक सुत्र होता है किसी को याद है तो बोले यस कितने ऐसे गदे हैं जिनको याद हैं बताओ जल्दी बताओ याद है तुम्हें अरे गदे तुम्हें प्यार से बोल रहा हूं भाई अचा सौरी चलो यह होता है एकस काई स्क्वायर ऑ प्लस बी ये एक्स और ए इंटु बी ये सूत्र होता है सर्वसमिका होती है एक बार फिर से सुनलो मैंने क्या लिखा है x प्लस a x प्लस b इकोल x का स्क्वाइर प्लस ब्रेकट में है a प्लस b इंटू x प्लस a इंटू b ठीक है आज आवाज सही नहीं होगी यार वीडियो की इता तरीकी इंटू प्लस a इंटू x क्लस b इंटू x का स्क्वाइर प्लस इकट में है a प्लस b इंटू तो लोग ने बताया नहीं है आज वीडियो की आवाज नहीं सही थी चुकि बाहर का सोर्कुल भी उसमें रिकार्ड हो रहा था अब सही हुआ और वाइस में चैंईंग वहा ना रिके First ज़लो देखो समझो तो बच्चा क्या करेंगे इसमें हम मान रखेंगे ठीकर ready हो यहां पर देखो मान लेंगे अब हम क्या मान लेंगी निकह जगहा पे आफ़ पर हंड्रेड और एक ही जगहा तो बिटा यहां पर सारे मान रख दो इधर यक्स की जगहा पर घंड्रेट और प्लस जगह पे प्लस एकी जगह पर रखोगे बिटा का माइनस का पाँच क्या रखोगे अब बाई कहा पहंच गए हम लोग इसका माम रखने से तो कोई मतलब ही नहीं न है इसके फाम में तो ये दिया आई है रख दो फिर भी तो कोई मतलब नहीं है हमें सीद्री इस का मान रखना है। इसका यह इतने का मान रखना है इसी का मान रखना है तो नीकालना है ह,, तो चलो रखते हैं पर timeárян good है मतलब कर दो यक्स की जगह पर फे lots कर प्लस एक ही जगह पर बिट का माइनस पांच तो एक ही जगह पर का देखो बहुत ध्यान से समझो तब समझ में आएगा बेटा ठीक है बहुत ध्यान से समझो यह माइनस का यह प्लस पहले से है तो यह प्लस रहेगा माइनस का चार ऐसे और यह कोष्ठक बंद हो जाएंगे जो कोष्ठक लगेंगे इंटू एक्स का बैलू हंड्रेड और फिर प्लस एंटू बी एकमान है माइनस पांच और बी कमान है माइनस का चार इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है उदर कैमरा थोड़ा सा मुझे लग रहा करना पड़ेगा क्योंकि कुश्चन जो है वो ओबर जारा बाहर निकल रहा है तो रुकजा भाई जाएगा कहां तू भाग के ये लो जलो अब इनको हमें हल कर लेना है मुझे कोई उत्तर बताएगा इसका जल्दी से कोई ऐसा खिलाड़ी है जो सबसे पहले बता दे पिकास कुमार बहुत अच्छे बेटा पंकजी स्टेटास पंकज बेटा तुम कहां से आगे पहले बताओ गलती से जुड़े हो का कर लास को थोड़ा पीछे कर लो एक हंड्रेड का स्कॉर करोगे बच्चा दस हजार आएगा और प्लस ये पांच और चार तुम्हारा क्या हो जाएगा पता है तुम्हें ये माइनस है और ये प्लस है ये ऐसे कुछ है ऐसे का गुड़ा होगा तो 900 हो जाएगा कि इतना हो जाएगा 900 हो जाएगा वह भी माइनस में रहेगा याद रखना और फिर इधर पीछे साइड में प्लस याद रखना ये माइनस और ये माइनस दोनों माइनस पांच भी माइनस में चार भी माइनस में गुड़ा होगा दोनों आपस में मिलेंगे तो दोस्त बन जाएंगे एकठी चौर मिलका एकठी स्पाही मिलका तब तो दोस्ती नहीं बनना चीह लेकिन कल्यूग में वो भी दोस्त बन जाते हैं चल बेटा तुम चुरा के लाना तो प्लस यह टॉंटी समझ में आया ना सबको देखो अगर कोई समस्य है तो बिल्कुल नहीं संकोच बताना पंकज बहुत अच्छे पंकज राज एंड कार्तिक रावन यह इनका नाम हीतना बड़ा सर्माना नहीं चलो तो भाया यह आपका हो जाएगा फाइनल में यह 900 प्लस का 20 तो बेटा यह प्लस और यह प्लस जुड़ जाएगा आपका यह 0020-900 फाइनल में इसमें से जब हम 900 गटाएंगे तो 91 तो जीरो आएगा कि नहीं गटा के देख लो गलत होगा तो बता देना मैं भी देखूंगा पंकज भाया सही है है आहे रजा सुना इधर ही पहले तुम लोग जो इसको पहले घटा ले रहे हैं वो तरीका सही नहीं है तुम प्लस प्लस जोड़ोगे पहले ठीक है पहले प्लस प्लस जोड़ोगे घटाओंगे बाद में स्क्रीन साथ ले लो इधर वाला मान कभी चाह रफ करूंगा टाइम नहीं है डू फास्ट जल्दी करो मैं भी जहां कूँ मेरी भी फोटो आनी चाहिए वह नेतर लोग आज पांच रुपया जो अलम दस रुपया का नाज दे रहें तो फोटो खिचवा रहें लगा के रिसालत जी नाम आपका बड़ा कठीन है इसलिए माफी चाहते हैं पड़ा नहीं पाते जादा अच्छी इंगलिज चलो अब मैं यह मिटा रहा हूं इसका थार्ड पार्ट यह मताओ कौन-कौन कर लेगा क्यों भाई इसका थार्ड पार्ट कौन-कौन कर लेगा रूबी दुबेदी तुम्हारा कमेंट तो बड़ा चौचक आ रहा है मतलब समझ रहे हूं चौचक का मतलब सबसे ज्यादा आ रहा है चलो ठीक है अगला कुजिशन पर आओ इसका थार्ड पार्ट देखो 104 इंटू 96 इसका अंसर कर लोगे कि नहीं मुझे बताओ देखो डारेक्ट गुडा नहीं करना है इसका डारेक्ट मल्टिपल नहीं करना चचा नहीं गुडा कर लो इसे देखो थोड़ा वाइट दिखरा ज्यादा का मुझे लग रहा थोड़ा चमक ज्यादा है और तुम लोग बता नहीं रहो मैं खुद को गोरा दिखाने के चक्कर में पोड़ को गोरा कर दिया हूं और ज्यादा नहीं चलो कितना एगा कि अधि संजे कुमार कि यह लेसन है टू पॉइंट फाइप बेटा टू पॉइंट फाइप है क्लास नाइन्थ का NCRT बुक है जो मुख NCRT होती है अगर बात करें सीधा सीधा सब्दों में तो जो कि पाथ करम अहीं होता है कि समजो ध्यान से समझो मगर द्यान से देखू मगर प्यार से देखो कम समझो इसको तुम लिख सकते बच्चा 100 फ्लस four जो बता सही है इनटू इसको तूम लिख सकते हो 100-4 बता तरह रहता हो यह कुछिज सिंग तुम्हारा कमेंट तो छफपर फाड के आ रहा है कि समझ रही हो ना देखो यह एक्स प्लस ए हो गया भाई साहब यह एक्स माइनस ए हो गया और देखो बच्चा ए प्लस भी ए माइनस भी तुम पढ़े ही थे बच्पन में अब जवानी में आ रहे हो दीर दी पहे चार फाइनल में हो गया दस हजार माइनस का सोला नो हजार नौस चाराआसि कि कि इतना आया 9984 संकेत कुमार काच अच्छा आ रहा कुछ समझ में समझ में आ रहा है न तो कलास को लाइक करो फिर काहे को देर कर रहा है इतना भाई देखो सभी जितने भी हमारे साथ ही जुड़े हैं हम सभी का बहुत बहुत बेलकम करते हैं अपने परिवार PBR स्टडी में तो बेटा कलास को लाइक करना न बूलना जल्दी जल्दी से लाइक करो तुरंत देर ना करो फटा फट एक भी सिकेंड का देर नहीं सह जाता आप भई जल्दी लाइक करो तुरंत करो तुरंत चलो रभी संकर बहुत अच्छे बहुत अच्छे रभी संकर जी बेरी गूड बेटा बेरी गूड सत्यम भीमल नीरज बच्चा जो पढ़ा रहे हो उसको तुम पढ़ नहीं रहे हो चलो हो गया राजकुमार चाहरसिय 2.5 है काट का चस्मा लगा लो तुम्हें दिखेगा मैं कहीं लिखा था बुझे तो नहीं दिख रहे हैं 2.5 का question number second है ठीक है exercise 2.5 अच्छा एक बात बताओ जितना मैंने पढ़ाया तुम्हारे दिमाग में कुछ घुसा हुआ अरे मतलब एकाथ परसेंट घुसा की नहीं कज़ समझ में आ आया अ कि एक खुसी या कि हमका भी समझ मेंपाउद नहीं अ जो पिस सा यह जो सफ्वे आधा उतापाद मसाता है उसका नौ इसे गोलें गिए दो कमेंट में इतना कमेंट कर रहा इतन explor Gaynor कि मतलब परसा सिंह थे हन्डेड परसंट गुसा एकवा कान में डाल निकलने ना पाए जैसे कुछ लोग कहते हैं निये कान में गुद तुना एक कान से निकल गया जिसे बूलने ना पाए एकवा कान बंद की रहा हूं चलो एकवे से सुनो कुश्चन नमबर थार्ड देखो कुश्चन नमबर थार्ड NCRT की जो मुख्य किताब है बिटा अगर उसमें से पढ़ लिये तुम और तुमने क्लियर कर लिया सब यह बता रहा हूं गारंटी है हमारी कि कभी तुम्हारा गलत नहीं होने वाला एकजाम में हंडेट परसेंट करके आओगे चाहे इंगलिस मीडियम हो या हिंदी मीडियम हो कोई भी मीडियम से हो इसलिए इमानदारी से पढ़ो और कलास को पूरा देखो रोज मैं पैटालिस मिनट से ज्यादा कलास पढ़ाता हूं पैटालिस मिनट से बड़ी उतना देर में अगर लगी भी है तो रोंके रहा जाना नहीं लेकिन चलो कि कहरा कि उप्यूग तो सर्बसमिकाओं का परियोग करके निम्नलिकित का गुड़नखंड कीजिए प्लस चे एकस वाई और प्लस वाई का इस्कुरार यह आपका क्या है क्या है तो नुक उस्वाँ बच्चा पढ़ लो पढ़ लो राजा पढ़ लो देखो यह बच्चा कुछ आजीब टाइप का है पतलब यह अंधा बच्वा दिया है उसका बाब ढूंड आ ये अमेरिका वं अमेरिका ऐसा यहां परसंट बच्चे के साधीक हों ममी का पता हूं whole अ अमिर का विटेन हो गया जो और भी देश भारत डेस में आईसा गंदगी नहीं है यहां पर तो कई असतर पर जाच होती है है होने के पहले भी होती होने के बाद भी तो देखो मैंने ऐसा क्यों कहा क्योंकि यह सर्वसामिका का बिश्तरित फाम पहले से दिया इसको सिकोड के उत्तर बताना है बतलब समझ में आया कुछ देखो मैं बताता हूं देखो इदर यह ऐसे दिया है यक्स का स्कॉयर यह प्लस टू एक्स वाई और प्लस वाई का स्कॉयर इक्वल यक्स प्लस वाई का होली स्कॉयर यानि चच्चा हमें यह दिया है पूरा बढ़का वाला दिया हमें यह बताना है क्या समझ में तुम्हें हमें यह बताना है यह दिया है पूरा बढ़ा वाला समझ रहो ना तो हमें क्या करना है अब समझना है step by step थोड़ा दिमाग एक बित्ता आगे लगाना है थोड़ा और आगे किसका के समझो जेको यहाँ पर यह अक्स ही स्क्वाइर है ना यह 9 एक्स का स्क्वाइर है तो बेटा यह बताओ अगर मैं इसको 3 एक्स का स्क्वाइर लिख दूँ तो क्या इसमें कोई बुराई है बोलो यह 9 एक्स का स्क्वाइर को क्या मैं 3 एक्स का स्क्वाइर लिख सकता हूं अगर लिख सकता हूं तो लोग इमानदारी से बताओ हाँ आप लिख सकते हो बोलो लिख सकता हूँ ना ठीक है तो मैं लिख सकता हूँ तो प्रॉबलम किसको है फिर ठीक है मैं लिख दिया अब यह प्लस फर्मूला है यह रीयल वाला वरजिनल वाला है यह टू यक्स यक्स की जगहा पे बचवा हमारे में क्या है यह चच्चा है इनका रियल मान जो है तीन एक्स है यह हो जाएगा तीन एक्स और इंटू वाई वाई की जगहापे हमारे में क्या है वाई ही है जयान देना ये थोड़ा इस्ट्रा दिमाग लगेगा इसमें समझ में थोड़ा कम आएगा थोड़ा एक्ष्ट्रा दिमाग लगेगा कम समझ में आएगा लकी कुमार कुछ समझ में आ रहा है देखो बच्चा अगर समझना है बाबू तो कलास को पूरा देखना अगर बीच में तुम जुड़ गए धोके से और भाग गए छोड़के तो फिर कुछ होने वाला है नहीं कुछ हिलने वाला है नहीं किसलिए समझो यह एक्स का मान हो गया यह वाई तो चचा खुद है दिया है वरिजिनल में तो यह तीन एक्स प्लस वाई का होली स्क्वाईर यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा यह फिर इसे तुम ऐसे भी लिख सकते हो 3x प्लस y और यह 3x माइनस y नहीं प्लस दोनों रहेगा यानि यह भी अंसर हो सकता है यह भी हो सकता है दोनों लिख दोगे तो कोई किसी का माइकलाल गलत नहीं कर सका हैं अधा है कि घुखेम का है बोलकि दोनों सॉह है कि अध्श हिए यह अधि apply साल जाबां चाना अधा चोडंट में का था यह थोड़ा है अधा शुखतली कि घुला था था ता भर सुमझना रहा है बहु था है कि अधte मैंने पंचार्त है को वू भी होई है का बंजारे आजा तेरी बंजारन तुझे पुकारे अगो Chung के अलताप साह साह के अलताप साह अगते हम पढ़ लो वाबु पढ़ लो है पूरी देश को ही लाके रख दिया है मैं वैह जलो कर डिसे हो गया पंकज नहीं हो बथा जो जो नए है ना उनको अभी अभी surprise मिलेगा अभी welcome gift मिलेगा पहले class को like करो तब जल्दी करो देर ना करो अगला question देखो इमानदारी से देखो देखो मगर प्यार से देखो यहां पर सिर्फ उत्तर नहीं लाना है अगर सिर्फ उत्तर लाना है तो इनके कई तरीकें तुम लगा सकते हो लेकिन तुम्हारा तरीका गलत हो जाएगा परिक्षा के लिए यह बात अपने दिमाग में रख लो तो यहां पर तुम्हें जो क्लास नाइन्थ में NCRT में method है उसी method से बनाना है समझ रहे हो ना भाईया यानि जैसे आलू का समोसा बनाना है तो उसको समोसा वाली बिधी से ही बनाना है यानि उबालना है छीलना है खोड फाड के गुंच गांच के मसाला हर्दी मिर्चा गोबर माटी मिलाएके बना रहे हैं ऐसा नहीं कि तुम कच्चला एक खाई जाओ पर तो समोसा है नहीं तरीका वही लगाना है पेट दूइनों से भर जाएगा उससे भर जाएगा उससे भी पेट भर नहीं रहा खाली हो रहा है चिल्ला चिल्ला के हर्स कुमार आर्मी लबर पढ़ लो बाबू पढ़ लो कि रोसनक का दिक्कत होई गये ना तो आत निकाल दाना को आख बहर है इसके देखो यह काई स्कौयर और यह जाए माईनस हाँ तो माईनस माईनस वाला भी तो सुत्र होता है यह माईनस दो एकसद य और प्लस वारी का इसकौएर यह सुत्र होता एकस माइनस y का all square बोलो यह होता है कि नहीं अरे भाई जहां a square माइनस 2ab plus b square होता था यहां पर y और y है बस a b की जगा पर y y है बाकि तो सब ओई है ना सब ओई है ना तो यह दिया है तो यह बताओ हम दो y का square अगर कर दें किसको यह 4y square को तो क्या इसमें किसी को कोई अपत्ती कोई परिसानी नहीं ना इसको करने में किसी को कोई समझ्या नहीं ठीक है तो बिटा हम क्या करेंगे 4y square को 2y का square कर देंगे अब तुम ध्यान दो ध्यान दो उपर बड़ो इसके बाद क्या करेंगे बावु देखो समझो कि यह दो तो ऐसे ही रहेगा सूत्र में है इन्टु यक्स यक्स का मान अभी अभी यह मुझे मिला है यह मैंने नया नया पाया है तू आई और वाई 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 मतलब भी वी मतलब इलाइस्ट वाले चैचा अरे यह भी तो सूत्र तुम करें देखो और की अभी जनाहिं समझ भी वहोता है यह चली गहीं के वह कि में अप्यां सूत्र सबलल स्क्रण है देखो नके आए अ नहीं दाने वाई तो फाइनल में क्या होगा भी देखो फाइनल हूआ ही नहीं तो होगा का एक मिनीट रूक जातर और फिर क्या है y का स्कॉयर है न क्योंकि सूत्र में लांश्ट में b का स्कॉयर होता है तो उसकी जगह पे तो कुछ रखोगे y की जगह पे y का स्कॉयर फाइनल में क्या हो जाएगा देखो y तो रहे गई यह x की जगह पे 2y यक्स की जगाँ पे दो आई तो बेटा ये हो जाएगा दो आई और माइनस वाई का स्क्वाईर पह भीजा हुआ है ये बोर्ड सुखता ही नहीं है पंक्खा भी नहीं चल रहा है तक हाँ सुखेगा नमी भी ये बारिस हो रही परियाग राई डूब रहा है डूब रहा है डूबते को कोई सहारा नहीं दे रहा है ये अंसर हो जाएगा या फिर ये हो जाएगा हाँ या फिर ये हो जाएगा दुनों में से कोई भी एक हो सकता चाहिए ये हो जाए चाहिए हो जाए भाई सूरेस भिलवाडा एकी बात को बार-बार कमेंट ना करिए समझ में आ रहा ना सूरेस भिलवाडा बेटा तुम कभी कलास में आये नहीं और तुम्हें यह कैसे हैसास हो रहा है इनको पर्मनेंट के लिए ओल्ड कर दो यह चले जाए लाइफ टाइम के लिए पशे तो मैंने कर दिया है पी बी र स्टडी एडिटा भाईा आपको कुछ काम ओम नी करना है इı करना Alrighty का बज मुझे लियुंदर हो गया कि ज़ी करो अब असने को लाइक करो एक सब्सक्राइब बहुत तेज होगे बयानות जल्दी करो सभी बच्चे प्रठा फट कलास को लाइक करो बहुत जल्दी करो लाइक करो तुरंद तुरंद लाइक करो जल्दी करो प्रठा पट करो जल्दी जल्दी सोने का नहीं देखो जो सो रहे ना उनको मैं गिररा गिररा के आया भी जाके यहां पर हमारी कलाव चल रहे हैं यहां पर कुछ नालाइक सो भी रहें देखो कोई है सभी कर दि आगे बढ़ें शाकंड प्रथाप मिस्रा तीक है देखो भच्छा सभी लाइक करो देर अ करो प्रवेश्ट ना करो तो नहीं बेस्ट ना करो बच्चा तो फिर हो जाया का गड़बड जलो इसको मैं मिटाया इसको मैं मिटाया ओके जलो कि अब तो आपके कुश्चन नंबर थार्ड के जो है जो पार्ट हो गए तीसरे पार्ट पे हम आगे बढ़ते हैं तीसरा पार्ट देखो ध्यान से समझो तीसरा पार्ट कह रहा बचवा बहुत ही आसान है यह भीज गया मारकर इसलिए इसकी क्या बोलूं मैं इसको नो किसका भीगा हुआ है चल नहीं रहा है इसकी आत्मा जवाब दे रही चलने से पंका चलेगा ही नहीं चलेगा का नहीं चलेगा पंका पंकी प्लाइट चली गई देखो समझो तीसरा पार्ट क्या है अब मुझे यह बताओ यक्स का स्क्वाईर यह ऐसे हैं इसको कर लोगे की नहीं आप लोग कर लोगे आगे कुछ करवाया जाए कि इसी में हम चलते रहें हरी केस बच्चा अभी तुम्हें मुसीबत आ गई अभी तक सही था सब कर लोगे ना भाया इसको कर लेना नहीं मैं बताई देता हूं कुछ लोग मर रहे हैं आपर है क्रिस्तिवारी बच्चा पढ़ लो नहीं पढ़ना है तो निकल लो यहां से तुम्हारे यह तुम्हारे जैसे लोगों की यहां ज़रूरत थोड़ा कम है पढ़ना है तो पढ़ लो यह वाई कई स्क्वायर ऐसे ही रहेगा इसे तुम क्या करो कि बच्चा 100 को लिख सकते हो 10 100 को क्या लिख सकते हो 10 का स्क्वाइर लिख सकते हो न लिख लो ठीक है लेकिन एक चीज यहां पर समझो तुम बच्चा एक चीज समझो उसे कुछ मत लिखो चाहे यह a का स्क्वाइर माइनस b का स्क्वाइर बन रहा है बोलो बन रहा है की नहीं बन रहा ना भाया तो देखो अगर मैं सूत्र की बात करूं तो यहां पर सूत्र दिखो समझो इसे मत लिखो कुछ ना करो तुम ऐसे समझो देखो a का स्क्वाइर माइनस b का स्क्वाइर एक प्लस b और a माइनस b बन रहा है की नहीं मुझे जल्दी से बताओ सभी बच्चे यास या नो ऐसा बन रहा है ना मुझे बुक खोल लेने दो अब एक्सरसाइज 2.5 है कौन सा है एक्सरसाइज 2.5 क्विश्चन नंबर थर्ड और थर्ड का थर्ड पार्ट है जल्दी से इसको लिखो और इसको हम फर्मूले में रखके फाइनल में इसका उत्तर निकाल के पलट के देते हैं तुमें चलो तो बच्चा देखो अब हम एक ही जगह पर यह जो दिया है इनको ऐसे कर देंगे इनको तुम वन लिख सकते हो नीचे नहीं तो इनको थोड़ा सुन्दर करने के लिए और धंक से करने के लिए ऐसे कर लो यह आपां देखो 10 कर लेंगे इसको जब इसकvär करेंगे तो आप सबको पता है कि 10 का इसक्वार सोह हो जाता है है न हो जाता है न बच्चा तो यह फाइनल में हो जाएगा ए के जगह पर यक्सा पान वन और प्लस दी की जगह में य्यपान टेन और यही same to same अगले कोश्ठक में हो जाएगा बस answer हो गया final लिख लो अरसित सिंग बच्चा पढ़ाई कर लो अगर तुम वीडियो डाउनलोड करोगे तो ऐसे भी तुमें कलास नहीं मिलेगी जितने भी वीडियो चाहे पुराने है चाहे नए है बिटा अगर आउनलाइन देखोगे तो सारे कलास मिलेंगे और तुम डाउनलोड करके क्या उखाड लोगे आउनलाइन पढ़ो अच्छे से प्यार से नहीं कलास मिलती है बताओ अगर से अलग से कुछ हेल्प मिल जाएगी तेली रेगुलर टाइम पर आओ बाद में डाउनलोड करके अगर देखोगे तो सारी कलास नहीं मिलेगी यहीं पर सुन लो जितने तुम डाउनलोड कर लिए बस तुम्हें उतना ही मिलेगा बिटा दे इसको स्क्रीन साट ले लो जल्दी से हो गया बच्छा ताइम देखो जादा वेस्ट नहीं करने का आगे बढ़ने का फटा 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 फट तो फोर नंबर कुश्चन कुश्चन नंबर फोर अच्छा सभी बच्चे मुझे यह बताओ कि आप NCRT बुक लियो NCRT का किताब लियो देखो कोई भी तुम किताब लियो NCRT है या नहीं है यह बच्चा जो इसमें कुश्चन है और जो टाइप है तुमको सिर्फ वो सीखना है तुमारे बुक कोई भी हो अगर तुम वो टाइप और कुश्चन सीख लिये तो तुम सब कर सकते हो कुश्चन 4 पर कुश्चन 4 कह रहा कि उपर युक तो सर्बसमिकाओं का परियोग करके निमनलिखित में इसे परतेक का परसार कीजिए मतलब इनको और चोणा बनाना है एक्स प्लस टू आई प्लस फोर जड़ वे जूम मत करो प्लस फोर जड़ इनका होल इसको है ठीक है बच्चा इनका क्या करना हमें मान निकालना है यह को लाइट बहुत बुरा कट रही है एक मिनट में फोन मंगा लेता हूँ यह फोन मंगा लेता हूँ थोड़ा रुक जया एक मिनट भई यह चार्ज नहीं है प्यतेन अगे बढ़ते हैं है ठीक है चलो यहां पर समझो फर्मूला इसमें लगाएंगे एक मिनट को लागा ड़े में दो बहुत नहीं है मैं कल मैं लिखिआया था एक स्के जिसका होल कि लिखाया था इसका सुट्र ऐकस का स्कॉयर्प यास κwhy ये का स्कॉयर्ब के मारकर में तोना स्याही डाल लेता हूं बहुत अलका चल रहा है कि इसके आगे तुम बताओ मुझे क्या है इसका सुत्र जल्दी बता जल्दी बताओ सभी बच्चा बताओ जल्दी बताओ बच्चा चलो जल्दी बताओ चले आगे बढ़े चलो ठीक है ओके सरबेस एके हमें पावर लगाना आ गया नहीं नहीं अभी पावर लगाना नहीं आया पावर लगाने के लिए पववा लगाना पड़ता है फिर जेस कुमारे दुबंसी आ गया हो चलो अच्छी बात है और बताओ हाल चाल ठीक है है घर घरहिन पे है कहीं गया तो नहीं न चलो तो बच्चा यह इतना हो गया इसके आगे जगा तो दिख रही न तुमें यह होगा 2AB यानि 2XY प्लस 2YZ और प्लस 2ZX एक बार फिर से सुन लो जिनको कम दिख रहा है वो सुन ले कुछ लोग होता है उन्हें कम दिखता है कुछ लोग होता है कम सुना ही पड़ता है तो बच्चा सुन लो यह X का स्क्वायर है प्लस यह Y का स्क्वायर है और यह Z का स्क्वायर है और यह 2XY 2YZ देखो चचा यह Z है ने इसको दो समझ लो अरे Z पाट जेबरा जेबरा हम इसी में लाला के पतक देंगे और उत्तर आ जायगा यकस की जगह पर बिटा यहांपे देखो यकस है एकस का इसक्वाई और यहांस इसक्वाई यक की जगह पर देखो amd कवाई की जगह पे 2 आई का स्कुर साल चेंट का स्कुर सूर इछ पिटा यहां से जड जट की जगह पे यह फूर जड़ का स्कॉर है एक्स कमान क्या है देखो कुछ अच्छा लोग लिख लें यक्स कमान यक्स है बेटा वाई कमान टू आई है ज्याड कमान फॉर जड़ है यहां से कंपेर कर लो कि इस बच्चा यह तुम क्या पीपी लिख रहा है इतना देर से हां चलो यक्स कमान रख दो भईया यक्स है वाई कमान रख दो बच्चा वाई कमान टू आई है प्लस अब आगे बढ़ते चलो मैंने इसमें दो यक्स वाई में मान रख दिया अब हमें रखना है दो वाई जेड में मान तो दो और वाई वाई कमान दो वाई है जेड जेड कमान क्या है बच्चा फोर जड है उदर साइड में मुझे लग रहा कट रहा है न थोड़ा मुझे इसी में अर्जेस्ट करना पड़ेगा साकेते में समधियान रुख जाए यह फोर जेड बस अभी पूरा नहीं हुआ ध्यान देना मैंने यक्सट का रखा इसका रखा नगें की कि यह इससे बचांँ है इनका नहीं रखा है gerade कमान बेटा फोर जड है और YAKS YAKS कि जगाह पे यक्स है पस इतना ही था तो थोड़ा दिमाग इसमें एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा क्योंकि ये कुश्चन इतना आसान नहीं है और परिक्षा में अक्सर आपके नाइंथ में हो तो पूछा जाता है तुमारी बुद्धी देखी जाती है कि मैं से चरावे ल मिलेगी तो समझ रहे हो ना पढ़ लो इसलिए अच्छा रहेगा पढ़ लो चलो अब क्या करना है समझो अब इसको मैं थोड़ा और इधर खींचूंगा क्योंकि मुझे वहां उधर साइड में जगा नहीं है तो मैं इसको कोसिस करूंगा यहां से लिखूंगा यक्स का स् स्कॉयर करोगे तो यह यक्स का स्कॉयर ही रहेगा यह दो वाई का स्कॉयर करोगे बिटा तो यह हो जाएगा तुम्हारा चार वाई का स्कॉयर चार जड़ का स्कॉयर तुम करोगे तो यह हो जाएगा सोला जड़ का स्कॉयर और प्लस कितने में किसी को कोई समस्या है तो बता दो अब बच्चा देखो इनका गुड़ा करोगे तो दो दूना ये हो जाएगा चार तो ये चार यक्स वाई और प्लस समझते चलो एक-एक पॉइंट दिमाग में घुसाते चलो एक-एक यहां तक हो गया बेटा यहां तक अब ये दादा बचा थे दुरूना चार और चार चोग सोला यो जाएगा सोला वाई जेड उस्मजे चलो एक-एक मुझे लग रहा है कुछ ज़्यादा चमक हो गई ऐसमें दूसरा कौनो मेथर नहीं ना इसमें कोई दूसरा मेथर नहीं है कोई कोई साड़कर नहीं है यह कमपटीशन का परिक्षा नहीं है लिए तुम करने गया था मैं यह सोला हो गया नीचे वाले में आ जाओ दो चोक आठ आठ जेड़ेक्स यह बेटा फाइनल में तुम्हारा अंसर हो गया इसको मैं उधर से इसलिए बंद कर दिया कि उसमें न मिल जाए उपर वाले में क्या अंसर हो गया जोतिस सिंग्रोल कीता बंजारे हर्स भईया कलास को सभी जल्दी से लाइक कर दो बाबू और जितने भी साथी चैनल नहीं सब्सक्राइब करें वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि वो रोज कलाफ ले पाएं हर दिन विल्कुल फ्री कलास होती य हम डिस्क्राइब ना करेंगे हां अगर तुम्हें बुरा लगेगा चोट लगेगी कि नहीं नहीं ऐसा नहीं सही है डिस्क्राइब ना करो तो हम ना करेंगे हैं है चलो कि आगे बढ़े हैं हम इस्क्रीन साथ ले लो भाई या फोट वा तक ही चलो कम से कम हमारी चलें आगे चलें चलो एक मिनट आदा मिनट रुखजा चलो जल्दी से लाइक करो भाई ऐसे मज़ा नहीं आरी देखो यार तुम लोग मेरी बात नहीं सुनते हो ना तो मुझे बहुत तैज गुस्ता लगती क्योंकि तुम लोग ना हमारे बहुत बड़े खिलाड़ी हो मतलब तुम्हीं लोग के लिए मैंने सारी कलास फ्री कर दिया यूटूब पर वाकि देखो नाइन्थ के अलामा मैं कोई फ्री कलास पढ़ाता हूं यूटूब पर अगर नाइन्थ का छोड़ दो वाकि टेंथ का एक कलास जिसके अलामा देखो बेसिक मैद था सीटेट था सूपर्टेट था जो भी था डियलेड विलेड कहां पढ़ाते हैं सब एप्लीकेशन में चलने लगी पेमिंट के बाद फिरी का कुछ नहीं फिर नाइन टेंथ का है क्योंकि नाइन टेंथ के बच्चे हमारी बात मानते हैं मैं बोलता हूं बट्टा सेयर करो तो बगल वाली अंटी को भी सेयर कर देते हैं तो बाकी जो सीटेट सूपर्टेट वाले खुद अंटी अंकल हो गया उन्हें बड़ी सरमाती हूं नहीं करते हैं तो हमने का आप एप्लीकेशन में पढ़ो परेशी के साथ कोई ना जाने तुम्हें हां चलो है तो ठीक है अगला कोईश्चन उतारने दो भाईया देखने दो कहां गया एक के में इतना दिमाक का दही बन गया है कि इकेंड पार्ट देखो कि इसका होल इसको है देखो यहां ध्यान देना यह जेड है यह मुझसे यह दो जैसे बन जाता है जेड फार जेब्रा जेब्रा मतलब चिट्ठीदार गदा समझे ना चलो अब देखो यह हो गया अब बच्चा इसी में लाला के मान रखना है रजा चलो यह सूत्र होता है ना एक्स प्लस वाई प्लस जेड का होल स्कॉयर यह क्या होता है एक्स का स्कॉयर प्लस वाई का स्कॉयर प्लस जेड का स्कॉयर टू एक्स वाई दू आई जेड और प्लस टू जेड एक्स जेको मैं मुह से बोल रहा हूं ध्यान से सुनो यह टू है यह जेड है इस ससुरा सीधा-सीथा बंज़न चलो मिस्टर है ठीक है यहस बहुत अच्छे आपी के जैसे बच्चे तो मैं ढूण रहा हmband जैसे मैंने पहला बताया वैसे मान उनकर कर लेगा मुझे जल्दी बताओ जैसे मैं पहला बताया था वैसे मान रखके क्या आप कर लोगे इसे जल्दी बो यास कर लोगे भई कर लो ना यार क्यूं मुझे परिसान करते हो कर लो sab fa नले उसके बाद चार और पांच में तुमको होमवर्क दे रहा हूँ ठीक है चार और पांच तुम हमवर्क करोगे तो बचवा यह छठवा पार्ट जो है थोड़ा डेंजरस है अरे मैं तगड़ा लग रहा देखने में तो यह छठवा पार्ट में तुम्हें आज बताऊंगा लिखो इसे वन अपान फॉर ए माइनस वन अपान टू बी और प्लस वन दिख रहा है ना तुमको सबको भाई लग राएग नहीं इसका हमें क्या करना है वैलू फाइंड करना है मतलब कुष्टन में पढ़ लेता हूं अब यह जूम ना कर भाई ना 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 ने मुझे ब्यूटिफुल नहीं द समझो कुष्टन कह रहा था उपयूकत सर्वसमिकाओं का परियोग करके निम्नलिखित में से परतेक का परसार कीजिए मतलब इनका एक्सपैंसन करना है क्या दिउज करना है आइडेंटी यूज करनी है आइडेंटी में तुम्हें बेटा बहुत अच्छे से पढ़ाया हू समझाया हूँ तुम को रगड़ रगड़ के लिए तुम समझो तब ना देखो इडेंटी कौन सी है आइडेंटी देखो इदर साइड में यह फार्मूला तुम पढ़े थे ना बच्चा याक्स प्लस वाई प्लस जेड का होली स्कॉयर बोलो हां बोलो हां पढ़े थे यक्स का स्कॉयर फ्लस वाई प्लस जेड का इस्कॉयर और प्लस यह बच्चा देखो यहां पे तुम यह जान लो तुम्हं यह पर 2 2 2 3 बार आएगा ना तुम्हे उसमें यक्स वाई जेड तीन उईउच कर ना बस कुछ बच्चों को सूत्र याद नहीं होता बड़ा सामिल है यक्स वाई और जड़ इन ही को आलट पलट उलट पलट हेर फेर घचर पचर करके लिखना है बस अब देखो कैसे पहले तो तीनों का वर्ग करना है इनकी सबकी जोड़ी बना दो मनलब साधी करवा दो तीनों की तो मैंने वर्ग तो कर दिया सबका कुछ ज़्यादर समझ रहा का फिर जब यह तीनों पूरा हो जाए म। दूरी हो जाएगा क्या कि याद रखना जड़त हों गया अब बचें गंड़े चाचा जड़ देकिन अकेले तो कुछ होता है सह मैं पता है तो क्या करेंगे तू एक्स वाई ना फिर क्या करेंगे टू आई जैड मतलब हम यक्स को छोड़ेंगे वाई को फिर से लेंगे अगले में भी कररने के लिए तो कि ईतना होने के बाद इस पर यह कंपलीट नहीं होगा नहीं मैं इसलब ऊप्लिट नहीं होगा बहектив इनका हो गया की यह को ना क। इनका भी दिश्चा लगेगा नहीं ति ये केस कर देंगे जाके देखो तो ये हो जाएगा टू और ज्यड ये सबसे पहले रहेंगे लेकिन अकेले थोड़ी रहेंगे मैंने कहा नहीं कि अकेले नहीं रहेंगे अब यहां तो इसके आगे कुछ है नहीं किसी को मिला ले साथ में है यहां तो आगे जूर जा रहा है ये फिर लट जाएंगे हैं यक्स तक तो इसके साथ में यक्स लग जाता है अगर ये सुत्र समझोगे बच्चा समझोगे तो तुम याद कर लोगे बहुत आसान है लेकिन अगर राजा तुम रटनने को सोचे कि हम रट लेंगे तो आगे गाड़ी फसने वाली है अनुप बच्चा पढ़ाई कर लो तुम्हें पांच मिनट के लिए होल्ड कर दिया गया है अगली बहर तुमको हम लाइफ डाइम के लिए ओल्ड कर रहे हैं त्यास है अच्छी बात है पढ़ाई कर लो कुछ हो जायेगा जिन्दगी में कुछ पाज आओगे भड़ाई कर लो माँ बाप कभी नाम रोसन होगा और हमारा भी कहीं बता देना बूल चूक से कहां पीवियार स्टडी में ठीपागला चिलाता है वहां भी देखता था मैं हमारा भी लोग जन जाएंगे ठोड़ा बहुत चलो किया हो गया रोसन कुमार देखो बच्चा यह हो गया अब क्या करना है हमें इनको एक-एक को में settlement करना है यक्स की जगाः पर वाइ की जगाः पर जड की जगाः फे लेकिन एक चीज तो यहां पे तुम ध्यान रखना वो कौन सा ध्यान रखना यह ध्यान रखना बच्चा कि जो जिसके पहले माइनस है उसका मान माइनस में रखो गए हर जगा यानि बी का जो मान है बेटा वो एक बटा दो बी माइनस में रहेगा ठीक है यह चीज तो तुम ध्यान से रखना अपने दिमाग में सिक्ट इबताओ तुम सभी हमें पहले फटा-फट कि यक्स कमान कितना है जल्दी बोलो मैं यहां पर चाहे तो कहूं लिखवा दूं लिख लो इसको कुई मतलब नहीं लेकिन मैं लिख दे रहा हूं लेको यक्स कमान क्या है यहां से देखो एक बटा चारी है वाई कमान क्या है और जेड कमान क्या है जल्दी जल्दी बोलो देखो कुछ कोसिस कर लो बेटा सुभाम सिंग पढ़ने आयो ना चलो देखो इदर वाई कमान एक बटा दो है भी है लेकिन माइनस में है इसलिए माइनस जरूर लगाना यह बात अपने खोपड कि लगा डालो चलो यहां पर मान रखने से कोई मतलब है नहीं क्योंकि जो कुछ निकलेगा इधर निकलेगा यक्स कमान रखो एक बटा चार के और इसका हॉली स्कुर देखो एक चीज़ और समझो यहां धर और साहस बना करके रखना है मान रखते समये बिल्कुल बूज तो तुम इसको तेड़ा मेड़ा लिखे कचर पचर करें तो यह सब कम मिल जाएगा यह किछड़ी हो जाएगा तुम समझ नहीं पाओगे करना किया है इसलिए इसे साफ साफ लिखना किलियर कि भाई यह चाचा तो हां हिस्सा है फलाने दादा के आई मजलका के आई उन के कमान माइनस एक गटा दो भी होली स्क्वाइर कि जड़ कमान कितना है भई जड़ कमान कितना है यहां देखो वन है ठीक है यह वन का होली स्क्वाइर तो देखो अभी अभी मैंने सिर्फ इतने मान रखे हैं यक्स का स्क्वाइर वाई का स्क्वाइर और जड़ का इनका एक भी मान रखा नहीं गया है लेकिन यहां की situation देखके ऐसा लग रहा है हां ऐसा लग रहा है कि बेटा यह उधर अगर तीनों का मान रखूंगा तो आए गनी जगा नहीं है हमरे पास बहुत बड़ी जगा है की कैमरा वमें गरराक उधर ही लेचलना पड़ेगा तो चलो मिलेचलता हूं नहीं पाहले जहां बचा माहा तक रख देता हूं तब अब यहां पेदो एक्स वाई में मान रखेंगे धियान देना दू एक्स वाई के पहले प्लस है तो पलस लगाया दो यक्स से अधेना मैं यह मान रख रहा हूं तू एक्स भाई बहुत ध्यान से देखो बच्चा तब समझ में आएगा नहीं भूल जाओगे यक्स कमान कितना है वे बताएंवन यक्स कमान कितना है अब आगल नहीं तो यह लिखा नहीं ता पहले से हम एक वटा चार एक वाई कमान कितना है यह पहले लिखे दिया हूँ इस लिए पाइलस एक बठाद दो भी इनको कोष टाक में रखना अभी अभी यह नए नए है अभी यहाँ पर अगर तुम ध्यान दो तो बच्चा मैंने इसमें 2XY कमान रखा है अब ये दूइनों कुवारे बचे हैं, इनकी भी करवाद हो भई कहीं से, चलो देखो समझो थोड़ा कैमरा मुझे इधर करना पड़ेगा भई, कैमरा वाले कहां को भया आज लग रहा मुझे कहीं, चलो मैं खुद ही कर लेता हूँ ये लो हो गया, अब तो आपको ज्यादा चौणा दिखरा होगा दिखरा है ना, तो मान तो मैंने सब बता दी है कौन किसका है, अब इससे कोई मतलब है नी किनारे से सारा मान रखना है देखो अगर समझ समझ के बच्चा पढ़ोगे इमानदारी से, धीरे धीरे तो सब समझ में आएगा अगर तुम भागम भाग आए और चले गए तो फिर जाओ मोनिका रानी, गुड इबनिंग, बिलकुल बहुत अच्छे हैं, बस आपी की कमी थी इस कलास में और आप आगई हैं तो फिर अब ये कलास रुकने वाली है नहीं कितना हो गया, अब प्लस दो यजड, तो भई या दो को तो ऐसे दो रख लो य कमान कितना है, य कमान अभी मैंने तुम्हें बताया था, मैं फिर नहीं बताने वाला हूँ वाई कमान ये है माइनस एक बटा दो भी हो जाएगा माइनस एक बटा दो भी समझते हैं चलो उधर देखो जगा छूट जा रही है अब मैं कहां दिखाऊं तुम्हें रुको मैं थोड़ा और उधर करता हूँ देखो यहां पर अर्जेस्ट करना बहुत बड़ी बात है या तो मैं डबल लाइन में लिखूं लेकिन मैं डबल लाइन में लिखने वाला हूँ नहीं चलो सारा मान रखके मैं तुम्हें दिखा देता हूँ थोड़ा इसे दूरी कर दो भाई जूम आउट कर दो थोड़ा य है इतना बन गया था यह दो एकसवाई वाला इतना बन गया था कि उसके बाद में मैंने क्याए था उसके बाद में मैंने यह टू वाई जट कमान रहूं ऍंडू में लेकिन अब इस दो औन लिखना समभव नहीं टो देखो चाचा जो यह गुड़ा का dus याद रखना तो जो 2 z x है ना इसका मान हम नीची रख देंगे दूसरी लाइन में तो प्लस ये 2 और z z का मान 1 है यक्स यक्स का मान इधर साइड में तुमें दिख रहा है 1 अपान 4a यतनी ही मुख के मेहनत थी इस कुईस्चन में देखो कितना भी टाइम लग जा बच्चा लेकिन अगर तुम एक बार समझ लिए ना बहुत मजाएगी जितने बच्चे जुड़े हैं सभी इस कलास को लाइक कर दें उत्तर आ गया है बस मैं लिखने वाला हूं जल्दी कर दें बाबु देखो आप लोग को लाइक करना चाहिए आपकी जिम्मेदारी है ठीक है अपनी जिम्मेदारी को आप समझते चलो फटा-फट कलास को देखेंगे एक बटा-चार-ए मतला तुम जान रहे हो इसक्वायर करने पर हो जाएगा बेटा एक बटा-शोला-एक-इसक्वायर क्योंकि हम में बच्च्पन से सिखाया गया कि फॉर का इसक्वायर यह बढ़के चाचा होते है इसक्वायर समझ गए ना चलो देखो अगर भागम भाग करोगे तो कुछ नहीं होने वाला प्यार से समझोगे भाई प्यार से तो फिर बहुत कुछ हो जाता है तो बस वैसे समझो अब यह प्लस यह देखो स्कॉयर है एक बटा-दो-बी बिटा अगर इसका स्कॉयर करोगे तो तुम्हें पता है यह हो जाएगा एक इतना हो गया डन याद रखना जितना मैनने खीचा इतना क्या हो गया डन हो गया अब बच्छा हमें इनको एक-एक को करना है नहीं समझ में आ जाएगा बिल्कुल टेंशन न लेना बोल देना क hè बिल्कुल बोल देना देखो ये दो ऊपर है मतलब आंस में है ये दो हर में है तो बेटा यहां पर अगर तुम ध्यान से देखो ये थोड़ा कठीन है बैच्चा इसलिए कुछ बच्चे भाग जाएंगे मुझे पता है वो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि उनको पढ़ना है नहीं इसमें थोड़ा दो कार्ट देना है कैंसिल कर देना है अब देखो यहां पर माइनस चिन्न है माइनस है और यहां पर बच्चा पलस है ना समझ में आएगा वीडियो को तीन बार देखो चार बार देखोगे अभी कलास खतम हो जाएगी पक्का आजाएगा तो यह आप्लाइन कलास तो है नह है कि मैंने करना हैंक हम नेके 2 से 2 हो मैंग हमने 2 तो माइनस काठ दिया अब इह चार बचार और यह जालाल यह है और यह पर है चाहतें बच्छा अब हास्त श्राप हो तो क्यों कि का है इसे ।बहु कैट guitar कृक्षा है तो यह चार के उपर वन लिख लो और ए भी साइड में रख दो भी क्योंकि मैंने यहां पे भी इधर ऐसे किया अब समझो अब यह तो हमारा इतना हो गया देखो जितना करते जाओ उतना गहरते जाओ जिसे तुम्हें कन्फ्युजन नहो ठीक है बच्षा समझ रह Queens बेद इतना देखो कि इसमें अगर तूम द्याना दो पर हमारा चिन-धहां माइनस ह्यां पे बेटा प्लस है प्लस- 님्म क्या हो अकले भी अब नीचे वाले में आ जाओ फाइनल देखो यह दो है गुड़े वन है और फिर गुड़ा का चीन एक बटा फोर है इसका मतलब है बच्चा कि जो दो है यह अंस में है यह जो फोर है यह हर में है कहने का मतलब इनका आई से रिलेशन बन जाया यह उपर नीचे वा कि एक पॉइंट समझाओंगा हमारी भरपूर कोशिस होगी कि जो एकदम गदाहा से गदाहा लड़का है ना हो का भी समझ में आ जाए अब लेकिन तुम उससे बड़े खच्चर हो तो फिर अलग बात है तो चलो यह तुमारा कट जाएगा दो आएगा तो यह चिन यहां प वैसे ऐसे भी छोड़ सकते हो कोई गलत नहीं है लेकिन इसमें थोड़ी गुंजाई से जो हम कर सकते हैं अब ही वह मैं करूंगा जल्दी से देखो इधर इसक्रीन साट लेलो करना चाहो तो इतना भी सही है इसमें कुछ गलत नहीं है जादा देखो समझो अखिलेश कुमारी पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो भाईया अराधना कुमारी दीपक ब्रो को बाद में देखना पहले इधर है देख लो हमें भी देख लो कुछ देर देखो इधर चलो यह आपका इसमें मल्टिपल होगा तो फाइनल में इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो एका स्क्वाईर अपान 16 प्लस यह बी का स्क्वाईर अपान 4 और प्लस वन माइनस यह एवी अपान 4 और माइनस बी और प्लस एपान 2 देखो दोनों आंसर लिख सकते हो आप उपर वाला भी लिख सकते हो नीचे वाला भी लिख सकते हो अब 2.5 का 4 का 6 पार्ट है मैं इसे देख लेता हूँ 2.5 का 4 का 6 पार्ट हाँ ठीक है चलो इतना आ रहा है ना मनोज आ रहा कुछ समझ में गोरक सानी बच्चा का है मुँ बना रहा है काला क्यूं कर रहा है भई इसक्रेंसाट ले लो जल्दी से इसका मैं मिटाता हूँ बहुत जल्दी करो स्क्रेंसाट ले लो फटा फट देर ना करो देखो खाली मन सैतान का अड़ा होता वेटा वो मैंने खुद अनुबो किया है दिमाग खाली रहेगा बहुत कुछ याद आता है पीते हुए गुजरे हुए कल याद आते हैं बहुत कुछ चीजें याद आत रखो अपने अच्छे काम में प्रजक्त अपना बना के रखो कि मुझे इसके बाद क्या करना उसके बाद क्या करना उसके बाद क्या करना है कि दिमाग साले को टाइम है ना मिले कुछ सोचने का कि यहां आईसा कैसे हुआ पैसे हुआ है कि समझ रहो ना कि नहीं समझ रहो यह चीज ध्यान देना अभी तुम्हारी लाइफ आगे बहुत ज्यादा जाने वाली इसलिए बता रहा हूं मिटाओं कि रेज करने वाला हूं जल्दी करो जल्दी करो भाई अमन राज बेटा रिक्वेस्ट बाद में बेजना पढ़ लो बाबू पढ़ लो गदाहा पढ़ लो खच्चर पढ़ लो तो यह आपका चार नंबर कुश्चन हो गया बच्चा मैं थोड़ा सा मिटाया हूं जो लिख रहे हैं वो लिख ले बसे तो स्क्रीन साट ले लिया करो मेरी मानों तो अच्छा रहेगा बाचवे कुश्चन पर चलते हैं आप पढ़ रहे हैं कक्षा नो की एंसी आर्टी मै को का है को इसन नंबर 5 में हम लोग चल रहे हैं गता समझो आप बहुत कुछ हो रहा है इसमें लाइफ में सोचना पड़ता है टाइम भी हो गया उमर भी हो गई चलो देखो समझ को कुश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है अगरा कुष्ण की जिए पूर अनखंड की जिए यानि अब तक भाईया ओ बाप से बेटवा प्राप्त करना था ऐसा समझे लो पिता से पुत्र की प्राप्ती करनी थी अब पुत्र से पिता की प्राप्ती करनी है कहोगे यह कौन उल्टा सवाल है भाई कहीं पुत्र से पिता पैदा होगा का पाइदा नहीं होगा लेकिन खो जा जा सकता है जैसे मान लो हम आप लोगों को पढ़ाते हैं तो आप जानना चाहो कि भाई हमारे पिता जी कौन है तो आप हमारे गाउं महला गली महला आओ गया देश समाज में तो हमारे बारे में पूछोगे भाई फलाने पापा कौन है तो लोग बताएंगे तुम्हें पहुंच जाओगे ना समझ रहो ना मतलब हमारे माद्यम से पहुंच जाओगे तो कहने का कुछ ऐसा ही इस कुष्चन में है कि इसमें जो बिष्टरित फार्म है वो दिया है अभी जो पढ़े हो ये साड फार्म दिया था इसको बिष्टार करना था इसमें साड फार्म का बिष्टार करना था लेकिन बेटा जो आप पढ़ने चल रहे हैं उसका बिष्टरित फार्म दिया है उसका बिश्तरित फाम दिया है उसको साथ फाम में तुम्हें बदलना है कुर्शन देखो तभी बच्चे ये बताओ तभी बच्चे ये बताओ क्या आप लोग NCRT बुक लिये हो NCRT वाली किताब लिये हो की नहीं लिये हो ना भाया चलो ठीक है लिये हो तो मनोज यादव आदी तिरपाठी अंस यादव रोशन मुकेस परमार पिटा कुछ समझ अमझ में आ रहा है न हूं एस्यू राजपूत नाम तो तुमारा कुछ सम्मान नहीं है लेकिन तुमारा काम गड़वड़ है हां देखो इधर इसका जो फा Convention है 4X का स्क्वाइर प्लस 9Y स्क्वाइर प्लस 16z का स्क्वाइर 16Z का स्क्वाइर प्लस 12XY minus 27 yZ और प्लस 16xy इनको क्या करना है गुड़न खंड ग्याद करना है देखो थोड़ा सा इक्ष्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा इसमें इसमें थोड़ा सा इक्ष्ट्रा दिमाग लगाना है एकदम थोड़ा सा तो चलें क्यों न लगा लें हम लोग देखो इसका जो बिश्तरित फार्म है वो दिया है इसको हमें क्या करना है बिश्तरित फार्म से साड फार्म में चेंज करना है तो ठीक है कोई दिक्कत हैरानी परसानी की बात है नहीं हम कर लेंगे चल भाईया आजा इधर ठीक है चलो अब इनको फैलाना नहीं है बटोरना है समझो इधर समझो फलने आओ इधर आओ देखो यह A काई स्क्वाईर है अभी सूत्र हम यक्स वाई की रूप में बताया थे न तो यह X का स्क्वाईर है यह Y का स्क्वाईर है यह Z का स्क्वाईर है यह 2XY है यह 2YZ है और यह 2ZX है समझ में आया ना विकरम विश्वास अनूप एके अनूप बलराज बॉस नीरज हीना लल्ला ने आदो जीतेंद सिंग वह जीतेंद्र ने बहुत अच्छी कोसिस किया बेरी गुड चलो देखो इधर समझो तो बच्चा एक चीज समझो यहां से तुम यह फर्मूला तो तुम सब जानते हो यह X का स्क्वाईर प्लस Y का स्क्वाईर प्लस Z का स्क्वाईर इक्वाल टू रे इक्वाल उक्वाल नहीं होता है यह भी तो प्लस में होता है न यह तू एक्स वाई प्लस टू जेड एक्स वाई वाई जेड और टू जेड एक्स यह सर्बसमिका तुम सब जानते हो कि नहीं जानते हो न चाच्चा यह तना के बरावर होती है कितना की यह यह सर्बसमिका जानते हो तो बोलो हाँ जानते हो अखंड परताब बताओ जानते हो भाया मोनु सिंग विजय भिंड आकास राय हाँ ठीक है आकास बहुत अच्छे तो इसी तरज पे आप यह समझो कि इसका बिक्सित रूप यह दिया है इसे हमें पीछे खीचना है यानि दो यक्स मैं ऐसे बात करूं तो तुम्हें इसका सबका वर्गमूल निकालना है तुम्हें क्या करना बिट्टा इसका वर्गमूल निकालना है राज्जा हां इसका वर्गमूल निकालना है तो भाया सीधी सी बात है इसका दो चार का वर्गमूल दो आ जा जाई उसका वर्ग कर देना है यानी final में होमें यहाँ लिखना है यह दो जाओ ह selection इसका हूले हुआ पूल इतना समझ में कुझ आए अonent फ्रस तरह लाइन पालों पैटा लाइन में प्ढ़ रहे हूँ उब mathematics पढ़ रहे हो गाउं में बड़ा मान सममान हो गाई फलानमाक लड़कवा साइंस पढ़ता है हाँ अब फलानमाक लड़कवा कहा कंडीशन है mathematics में प्लानियाक बारे में सोच रहा है तो पिर इसे नपर पाओगे एक बार ना समझ में है दुबारा देखो देखने कीसे देखते रहो तो ये तुम्हें समझ में आ गया है हाँ अब देखो यहां iNCRT का PUL 나온 こुन पूछ रहे है बैटा देखो यहान मतलब होता नेशनल लागे द省टार्च प्रिशार्च घुसकear के कानशुकि त्रेणिंग नेशनल कावंसी्ल आफ एजु कैशनल रिसैर्च एंड ट्रेनिंग तुमारे बूक में देल देखे हैं हिंदी में लिखा होगा राष्ट्रियां सहच्छी का अन्सवंधान परिसद ठीखें कि चलो देखो है तो यह हो गया अब नौ एक नाइन वाई स्क्वाइर का वर्गमूल करोगे बिट्टा तो तीन वाई आएगा तो तेन वाई का एksकवाईर क के डोल लला जेड़ स्क्वाईर का वर्गमूल करोगे तो क्या एक चार और जेड़ का चेक है 12 एकक्सवाई 12 एक्सवाई 12 एक्सवाई देखो अब अगर तुमको यहक्सवाई जेड़ कमान मिल गया तो तुम वाट सब यादाओ चलो देखो ठीक है इसलिए कहाना कि दिमाग को हमेसा बजी रखो वना इस जिंदगी में बहुत कुछ घटा रहता है और वह घटना है अगर आपके माइंड में आएंगी तो आपका काम कुछ नहीं होने वाला है अंदर इंसान के बहुत बड़ा सागर होता है जो समाज के सामने नहीं दिखता है है ना दबा के रखता है चेरे पे कुछ और दिखता है अंदर में कुछ और होता है समझो यहाँ फिलाल में जो बात कर रहा हूं इन में से कुछ लोग ऐसे होंगे वो समझ गये होंगे देखो बेटा इर्फान अंसारी अभी नहीं हुई तो यह हाल है हो जाएगी तो क्या होगा देखो इधर यह 12 है ना तो 12 को क्या लिख सकते हो तू मैं बता क्या रहा हूँ यहां देखो यह मैंने जिसको गह रहा है इसको देख रहे हो ना इसको देख रहे हो ना देखो हमने यक्स का वाई का और जड़ का यक्स वाई जड़ तीनों सबके मान रखे हैं यह अब हमें दो एक्स वाई क्या करने है दो एक्स वाई इनके क्या करना है मतलब इनके फार्म में इसको एक रहा है ना इसको हम गुड़नखंड करेंगे तो क्या लिख सकते हैं दो गुड़ा दो गुड़ा तीन को लो लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना तो हमें क्या करना है इस टोयल को ऐसे ही एक्सपेंड करना है मतलब इसका गुड़नखंड करना है समझ रहे हो ना बच्चा जैसे बारा को मैंने लिख दिया दो गुड़े दो ये तीन जो भी लिखा है ऐसे ही करना है तो बच्चा देखो एक दो तो फार्मूला में होता है ये तो कंफरम है ये दो तो मैंने लिख दिया सुत्रवाला बाकी यक्स और वाई कमान रखना है आपको बस यक्स और वाई कमान रखना है तो राजा देखो यक्स कमान दो आया था और बाबू देखो ये वाई कमान कितना आया था तीन आया था अरे साथ में वाई भी है इसमें यक्स है वो मत भूलना तो समझो तो यहाँ पर यक्स का मान में रखूंगा दो यक्स और वाई का मान में रखूंगा तीन वाई लेकिन एक बात ध्यान देना यह आउकाद से ज़्यादा नहीं होना चाहिए इसका मतलब यह है कि जो तुम सारा मान रखे हो इन सबका गुड़ा करो तो बाराफ ज़्यादा नहीं हाँ नहीं तो पता चले कुछ भी रखा तो यहाँ पर टोयल रहे इसका मान ठाईस हो जाए मतलब उस से ज़्यादा नहीं हो तो सबी बच्चे मुझे यह बताओ क्या यह साही है बोलो हाई या नहीं क्या इनका गुड़ा करने पर बारा एक्स वाई आएगा कि नहीं आएगा धर्मावती हाँ आएगा यह नीचे तो मैं सूत्र लग यह लिखा हूँ तुमको समझाने के लिए बाकी सारी कहानी तो ऊपर हो रही है तो अंकुर राजा पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो इसमें बाबू भी है चाचा भी है दादा दादी सब है देखो आएगा न तो ठीक है अब हम दूसरे पर चलते हैं इधर दीखतो रहें न माइनस दो देखो फार्मूला वाला दो मैंने रखा है बस किवल सुत्र वाला मैंने दो रखा है इसका काम हो गया अब हम इनको ही देखो ये दो थो सुत्र वाला था मैंने लिख दिया अब तोई कमान रखो और awaiting का ये और गुड़ा करके देखना कि 24 से जादा नहीं होना ये कि आँ कोई और गया करने के बाद देखो की 24 से ज्यादा नहीं होना चाहिए तो ये समय ये है 시청 ये가요 hey अभी अभी मैंने सब यह की रहा है तुमकी रहाया में क्या बता हूं तेखो यहार साइंस के स्टूटेंटों मैं बारा बार बता रहा हूं अगर लॉपं bono ये लाइब खत्म होने के बाद वीडियो यूटूब पर रहेगा अगर तुम कलास को लाइक किये रहोगे तब तीन बार देखो, चार बार देखो पांच बार देखो, चाहे इतनी बार देखो जितने ज़्यादा बार देखोगे उतना बेहतर तुम्हें समझ में आएगा ठीक है? चलो इतना होगे आगे बढ़ते हैं यह बात अपन दिमाग में रखो ध्यान से ठीक है? चलो आप समझो कि इतना हो गया? अब हमें अभी एक और रखना है लाइष्ट में रखना है, वो क्या है? हमने इनका इनका मान रख लिया इनका काम सारा होई गया था अभी यह बचाया के लिए बस इसका मान रखना है तो भीया चलो इसको भी रख लेते हैं उपर साइड में यहां नीचे जगा है आगे तो जगा है नहीं इसके आगे तो जगा है नहीं तो मैं नीचे थोड़ा इसका लिख लूँगा चिन कौन सा लागेगा? प्लस का लागेगा? अच्छा यह चिन कैसे डिसायड हो गा हाद एक ओब एक चीज यहां समझो यहाँ थोड़ा गलती होगी यहां थोड़ा गलती क्या है पहले समझते हैं देखो मतलब कुछ तुम्हें बदलना निए कि वग चिन की गलती है जेहां से समझो कैसे आप ये देखो यहाँ इसके सामने प्लस है ना इसके सामने प्लस है इसके सामने भी प्लस है क्योंकि ये सभी वर्ग के रूप में लिखे गए इसलिए वो माइनस था फिर भी प्लस हो गया इसमें देखो बच्चा बारा यक्स वाई है यानि इसमें यक्स का भी मान सामिल है y का भी मान सामिल है फिर भी यह प्लस में है यानि यहां से हम यह कह सकते हैं कि यक्स और y दोनों की value positive रखी गई होगी दोनों का मान प्लस में रखा गया था तब ही यह क्या है प्लस में है यहां तोड़ा सोचना पड़ेगा पीछे यहां पर देखो 24 या Y Z है 24 Y Z है बच्चा यहां पर हमें यह समझ में आ रहा कि जो Y है वो तो पलस में है क्योंकि अगर Y माइनस में होता तो यहां भी माइनस में रहता Y एगर माइनस होता तो यह भी माइनस कर दिया होता यानि यह आपर जो Z है वो माइनस में था इसका मतलब क्या है जो Z था वो माइनस में था यानि बच्चा ही जो मान तुम फोर Z रखे हो ना यही रहेगा लेकिन यह कोष्ठर के adoption के अंदर सबस्क्राइब इसे बलाग करो फटाफटों हां इस सबस्क्राइब करो इनको नहीं पढ़ना उन्हें करो देखो कि यह ठीक है तो यह माइनस फोर जेड का स्क्वायर अब जहां जहां तुम कि यद्र का मान रख़ा वहां माम इनस में रखो गे याद रखना तो बच्चा क्या होगा यह यह चिन ची doesn't laugh लगाओगे क्या नहीं किसी डाऊगे इसलिए प्लस में लगाओगे है लेकिन欢हिक क्या होगा माइनस फॉर जेड잡र कि यहां पे हर के र privator Kath तो में में चिंद है यह में धिने यह में यह है यह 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 और उसके बाद नहीं ये सारे चिंद मुखे मुखे पलश में लगाएं अन्दर के जो कांटेंच उन्हें माइनस प्लश करते जाओ के फाइनल करो, तूसी according सिंध्ल इसाइड कर दोगे। इस कि जहां-जहां जेड का मान रखा है वो क्या माइनस अब हम इसका मान रखेंगे 2 x यह ज़िए नहां क्या है पहले बताओ चल यह जो बात चीट कर रहा हूं बदा है जल्दि बताओ फटा-पट देर ना करो जेड का मान क्या है गदों बोलो जल्दी पांच घंटा मत लगाओ मैं इसको मिटा रहा हूं नीचे वाला हरी केस यादो यह हीना नाम बड़ा फेमस हो रहा है मैं इसको भी हीनीना आता हूं रूपो और एटी को नहीं है अंकूर वर्तिका स्रीवास्तो बहुत अच्छे वर्तिका बेरी गुड उजमा नहीं जेड कमानी स्कॉयर में नहीं आपको माइनस फॉर जेड रखना है बस जो पढ़ रहे हैं उन्हें समझ में आ रहा है जो यहां पर वही से आए हैं भगवान भरोसे उनके भगवान नहीं मलिकवान माइनस फॉर जड ठीक है और यक्स कमान क्या है यहां से तुमने देखा था यक्स कमान है बच्चा दू यक्स अब मैं इसको मिटा दूँगा नीचे वाला फार्मूला जिस पर मैंने इसको रख करके किया था गीता जी तेंद्र आसी से दुबंसी क्वाल्टिक्स गर्ल नाम अजीब अजीब सा है गौरो तुबह में आदो अच्छा बताओ समझ में आ रहा है जो तो दिल से समझ रहा है और कलास में सुरू से जुड़ा है उसे तो आएगा और जो अभी अभी आया है इधर उदर बक्चती कर रहा है आपर क्या बोलते हैं उसे बात्चीत जिसे बकैती बोलते हैं बकैती रहा है उसे ना आईगा तो बात्चीत ना करो समझो अब बच्चा ये सब जितना हमने एक्सपेंड किया है मैंने अभी बताया था ना कि अब तक जो मैंने पिछले सवाल में किया था वो कुईस्चन से अंसर लाया था यानि पीता जी से लड़कन की खोज हुई थी भाई फलाने कितना लड़का है लेकिन ए में का है ए में अंसर से कुईस्चन लाना है यानि लड़कों के माध्यम से पीता जी की खोज करना है यह तुम्हें समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा समझ में तो यह था तो अब हम क्या करेंगे इसका अंसर एक लाइन में आएगा सब में से एक एक ले लेंगे यह दो एक्स और यह क्या हो जाएगा बच्चा तीन कवाई वह यह जड माइनस में आएगा कि नहीं वह जड माइनस में आएगा क्योंकि जड कमान माइनस में है फिर माइनस का फोर जड इसका हो जाएगा होल स्कॉयर अब कैसे हो जाएगा मैंने बताने वाला हूँ अभी तक मैं तुम्हें यही समझा रहा था यह तुम्हारा एक आंसर हो गया चाहे तो तुम इसको आंसर लिख दो बच्चा या फिर राजा तुम इसका होल स्कॉयर है तो तुम इसे ऐसे भी कर सकते हो यह अगर इसकॉयर है तुम इसे ऐसे भी लिख सकते हो यह भी तुम्हारा आंसर हो सकता है चाहे यह चाहे यह दुनों मेंसे कोई भी हो सकता है लेकिन ज्यादा अच्छे से करना है तो इसको नीचे वख लग लिखो मतलब कलपना करते हैं निम्नलिखित घनों को परसारित रूप में लिखिये, क्या कह रहा है, निम्नलिखित घनों को परसारित रूप में लिखिये, मतलब कि हमें इसे इक्सपेंड करना है, इक्सपेंशन करना, ऐसे कुछ होता ना इंगलिस में वर्ड, होता है न, तो परसारित रूप में लिखना ना बचवा पहला कुश्चन है जो यक्स प्लस वन का होल क्यूब अब हम यह सारी जितनी भी एक्टिंग है करना सुरू करने वाले हैं और तुम में से जो कलास को लाइक नहीं करा बच्चा पढ़ना नहीं चाहते हो तो फिर ना करो अगर पढ़ना चाहते हो तो निवेदा न इसे । carried a Yes to me as a separate रहूंगा तुम अससे सुनते रहोगे असमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता है है एक्टा यह फार्मूला में तुम्हें बताया हूं यह तुम्हें मैं बताया हूँ लेकिन तुम याद करे हो इसकी कोई guarantee नहीं लेता हूँ मैं क्योंकि तुम याद करते नहीं हो इसी फर्मूले में इसको रख के ठोक देना भया अब कहोगे ठोक देना बड़ा गंदा बड़ा ये मारे मुख्यमंत्री जी भी बोलते हैं, मैंने सुना उनी से सीखा है, चलो, हो गया ये? इसमें रख के क्या करेंगे, इसको परसारीद करेंगे, कर लोगे न, लेकिन अभी पूरा बचवा पूरा नहीं हुआ, हंड्रेड नहीं पूरा हुआ, अभी हंड्रेड नहीं हुआ भाई साहब हंडेड पूरा करो जल्दी सेयर करके फटा फटा ऐसे मजा नहीं आरी वैसे भी मुझे आज कम दिख रहा है थोड़ा थोड़ा कम दिख रहा है बताईए जल्दी बताईए फटा फट बताईए भाईया जिनको ज़्यादा पता है वो कुछ ना बताएए आपर तो अच्छा है पंकत जी ठीक है बहुत अच्छे नीरज कुमार आकास जोती सिंग्रॉल रितू कुमारी देखो कमेंट आप लोग कर रहे हो मैं देख रहा हूं लेकिन आप लोग कलास को सेयर नहीं कर रहे हो इसलिए मैं बोल नहीं रहा हूं रफालतू का क्यूं बोल हूं क्यूं अपनी एनेरजी लास करूं बोल बोल के भूमी का जी कमेंट आ रहा है एस एन पी री सूतिवारी इसमें से जो जो लाइक नहीं कर बच्चा जल्दी से कर दो और हंड्रेड प्लस करो फटा फट वहीं देखो अगर आपके घर में मॉबाइल फॉन दो चार और है न तो उसमें सब में चला लो चलो बोलो बजरंग वली कीज़े फिर आगे बढ़ते हैं हो गया संख्या पूरा तो बच्चा इसी में question में मान रखेंगे यहां से चाहे तो इसे तुम लिख लो समझने के लिए A का मान 2X और V का मान है बच्चबा 1 यह मान तुम्हें इसमें रखना है और इसको open करना है तो हम यहीं नीचे मान रखेंगे A की जगह पर 2X रखेंगे और V की जगह पर 1 रखेंगे A की जगह पर 2X B की जगह पर 1 तो यह 2X प्लस 1 अब इनको क्या करना है आपने according हल कर लेना है बस हो गया इस ठीख है बच्चा जो कलाश को सेयर नी करा बिटा जल्दी जल्दी कर दो मुझे सब पता है कौन नहीं करा देखो भाईया धोखा नहीं करो मेरे साथ थोखा करोगे तु जानते हो धोखा का बदला धोखाय मिलता है कि मिटाने वाला कपड़ा था धोखा की चक्कर में वह गयब हो गया इतने चोर पैदा हो गये हैं कि चिरकुट उठा ले जाते हैं कि चलो देखो समझो कि इसको मैं मिटा दे रहा हूं केवल समझने के लिए मैंने लिखा था यह जरूरी नहीं है ठीक है बच्चा तो ये कितना हो जाएगा तीन दूना छे एक के बार में कर लें तो जादा अच्छा रहेगा ना और फिर पलस तीन दूना छे इसमें गुड़ा करोगे बच़वा तो ये 6 एक्स हमें तो लगता है कि उत्तर आ गया है आ गया की नहीं अंसर आ गया ना आगे आना बच्चा शाप लो इसको थोड़ा सुन्दर सा सजा लो जैसे देखो दाल भात बनायों खाने के लिए ना खा तो ऐसे लोगे खा के सोगे लेकिन अगर उसे थोड़ा फ्राई और रही कर लो अच्छे से तो खाने का मज़े कुछ और है नीन और कुछ दुई गंट की वाली फिर ये इनकी एकोगात नहीं है और या इनके तो कुछ नहीं न भाई ये ये आपका फाइनल अंसर लिखोगे तो ज्यादा सुन्दर लगेगा ठीक है क्योंकि इसको मैंने क्या किया सीरियल से कर लिया रिसालत अली एस एनपी सुसनी नाम इतने खतरनाक है न कि एक बार बोल दो तो मुह थोड़ा देर तक दर्द करता है कि भाई बोला काहेगो स्क्रीन साट ले लो मेरी फोटो भी आनी चाहिए जल्दी करो स्क्रीन साट ले लो हो गया कच्छा नौका NCRT मैथमेटिक से पढ़ रहो बेटा चेप्टर है 2.5 कुष्चन नंबर है छे चे का पार्ट नंबर है फर्स्ट चलो प्रीति विस कर्मा गुड़ इबनिंग अब क्या हम पूरा टाइम गुड़ इबनिंग करेंगे कि कुछ और भी करेंगे अब तुम लोग आते रहोगे आते रहोगे और कल से न मार पड़ेगी पटक पटक कल से मार पड़ेगी पटक पटक जान लो अगर देर में आए तो मैं देर करता नहीं देर हो जाती है मुझे पता है तुम देर करते हो देर हो नहीं जाती है करना पड़ता है तुम्हें देर करते हो अब लोगों के एक मज़ेदार बात बताऊँ जब हम लोग कोचिंग पढ़ते थे सब की बात है लेकिन अभी कुश्चन लिख दू तब बताऊंगा देखो 2A-3B इसका क्या है whole cube इसको भी इसी फार्मूले में रखके निकालना है सबसे पहले मुझे ये बताओ कितने बच्चे इसको कर लेंगे कितने ऐसे बचवा और बचिया है जो इसको कर लेंगी आकास बचवा देखो तुम तो डाइलाग तो सही बोल दिये यह हमारा काम पढ़ाने का तुम्हारा काम पढ़ने का लेकिन चच्चा उसमें कुछ और काम बीच में होता है दूए लोग से काम नहीं होता है तीसरा माध्यम भी होना चाहिए समझ रहो ना वो बोलूँगा धेर सारा तो लंबा हो जाएगा चलो इसको कर लोगे ना तो मैं इसको बता देता हूँ एक बार जादो जी आप तो बिल्कुल नहीं कर पाएंगे मुझे पता है कि जोड़ घटाना आता नहीं है जैसे कहते हैं ना बीची के मंतर न जाने साप एक मुह मंगुली डाल दे तो का होए जबाई खाया उर्कावड चलो इसमें मान रखेंगे देखो यहाँ पर माइनस है इस होजह से यह फर्मूला जो होगा आपका माइनस वाला होगा बस सिर्फ इतना ही अंतर है बच्चा ठीक है सत्यप्रकास 2.5 से मैं समझ नहीं आया बेटा सत्यप्रकास समझ में आता है जब आदमी समझता है तब न आता है आएगा आप कोशिस करो आएगा चलो एक कमान रखो यहाँ से वेटा देखो चाहिए तो लिख लो तुम एक कमान टू ए आप मैंने समझाए यह वाट्सअप वाले का है वाट्सअप वाले को नहीं है का मुझे पता है तू ए का होल क्यूब B की जگहा पर वच्चवा क्या रखेंगे तीन भी रखेंगे तो यहो जाएगा 3B का होल क्यूब माइनस यह फरमूला वाद तीन नीचे लिखा कि एक मान रखो बच्चा यहां से कमान दो ए और बी कमान तीन भी तो यह दो ए और यह तीन भी और यह हो जायागा दो ए माइनस तीन भी फाइनल में मैंने हराई फंदा दिया खेद तुमको जोतना है जोतना जानते हो जब हम लोग ना हम लोग की क्या बात करें हमारे साथ तो कोई है नहीं हमारे साथ वाला कच्छा आठ में पढ़ते थे तब हम केज जोते हैं परधा से मतलब बैल से गुरू जी हमारे जान गए थे इसकूल वाले एक दिन खड़ा कर रहे हैं कहा हो रचकुमर अब तु केतिन बारी करबक पढ़बा औरबा भी हम कहें गुरु जी बहुत मजा आवा था उसके बाद फिर बहुत समझाए उसके बाद बोले कि अब आज के बाद नहीं अब वो भी हमारे घर वाले नहीं बोले थे अपन लोग कहीं चले गए थे ना तो हम लोग क्या किये पता है बर्दा न चले पिर आगे बढ़ें तो इसको हम लोग कर लेंगे भाईया देखो दो का क्यूब करोगी बच्वा कितना आएगा आठ हाएगा तुम सब को पता है ‫2 का क्यूब करोगी आठ हाएगा तो यह 8 a क Salesforce हो जाएगा माइनस की थिन का क्यूब करोगी था तो 3 दिरकर 9 27 हो ना समझ में आएक तो बता दे ना पेरी गुड अब ये देखो तीन दूना छे और त्रिक अठारा इसको मैं थोड़ा एक लाइं और बढ़ा रहा हूँ जिससे तुम्हें समझ में आए और तुम कन्फ्यूज ना हो ये लो मैं इसको एक लाइन और बढ़ा दे रहा हूँ एके आनूव मैं तुमारी बात देख रहा हूँ तुम क्यों परिशान हो पिटा इस हार्मोन्स को नियंत्री दिकरो अभी अभी नियंत्री दिकरो अभी तुम थोड़े छोटे हो 18 दूना 36 एक आई स्क्वाइर भी देखो मैंने 18 एबी का गुड़ा किया 2 में और 2 के साथ में ए लगा है तो देखो बश्का एक चीज तो तुम समझ लो ये 18 एबी का गुड़ा 2 ए में करेंगे तो 36 ए स्क्वाइर भी आएगा अच्छा जिनको ये ना समझ में आया वो यन लिक के कमेंट करें जिनको ये ना समझ में आया वो यन लिखके कमेंट करें यन फार नुवा बताओ WhatsApp वाले यादो जी भाईया पढ़ाई कर लो पढ़ना है तो बच्चा न पढ़ना है तो जाओ अच्छा रहेगा लड़का बच्चा के लिए काम देगा पढ़ना है अभी तुम्हे जीरो लेबल पढ़ना है जो इसको नो बोल रहा है न उसे अभी जीरो लेबल पढ़ने की जरूरत है एक बार मैं फिलाल फिर से बता दे रहा हूं सुन लो यहाँ पर 18 का गुड़ा 2 में हुआ है तो इस तरह से यह 36 हो गया है और यहाँ पर तुम्हारा बेटा A था और B था और दूसरे वाले में A था एक घात वन और दूसरे वाले में भी घात वन थी इस तरह से एक आई स्क्वाइर बन गया और ये बी सिंगल वाला ऐसे बच गया एक आई स्क्वाइर भी हो गया समझ गये ना समझ गये ना ये हो गये ना clear तो इस तरह से यह 36 और A का स्क्वायर भी आ गया अब चलो आगे देखो यह माइनस और यह माइनस हो जाएगा प्लस 18 का गुड़ा तीन में करोगे बेटा यह हो जाएगा अठारा तियां ही 54 और A और B का स्क्वायर यह आपका आंसर आगया फाइनल देखो जिनको बेसिक नहीं आता बाबू पहले बेसिक सीख लो पी बी आरे स्टडी की जो चैनल है इस पे आप प्लेलिस्ट में जाओ तो इसमें बेसिक कलासे पड़ी हुई है उनको सीख लो पहले बेसिक तुम क्योंकि बीना बेसिक पड़े राज आईए समझ में नहीं आएगा जो कहानी हो रही है तुम्हें A B का गुड़ा भाग आएगा ही नहीं स्क्रीन सार्ट ले लो ये भी सही है जैसे लिखा है जल्दी करो स्क्रीन सार्ट ले लो हो गया बहुत जल्दी करो बच्चा जिनको समझना है कलास को पूरा देखना है बीच में जाना नहीं है अगर तुम आए और चले गए तो हमारी कोई गारंटी नहीं है पूरे एक घंटे पढ़ाता हूँ अगर तुम आए और पूरे एक घंटे पढ़े ना सीनट होक के कहता हूँ तुमको सिखा दूँगा पूरी गारंटी है लेकिन यह नहीं कि बीच में आ जाओ आप अफज जही से फाट पढ़ो जब कलास शुरू हो तब जुड़ो चिखे रभी संकर भाया देखो कुट्टा की पूँच सीधी नहीं होती है रभी संकर कुट्टा की पूँच सीधी नहीं होती है जादा पोसिस करोगे तो कुट्टा या तो भाग जाएगा या काट लेगा तो इसलिए पोसिस कर लो लेकिन सीधी ना कर तो थार्ड वाला देख लो ये छठमा प्रफ नहीं बेटा इसका थार्ड पार्ट तीन बटा दो यक्स प्लस वन इसको कितने वो लोग कर लेंगे बताओ जल्दी बोलो इसको कितने बच्चे हल कर लेंगे जल्दी बोलो बेटा फटा फट यस और नो देखो मैं थोड़ा बेसिक बता देता हूँ जिन बच्चों को नहीं समझ में आ रहा हमारी कोसिस है उनको मैं वो भी बता दूँ ठीक है बटा मुझे मालूम है बहुत से बच्चों को नहीं आया जिनको आ गया अच्छी बात है जिनको नहीं आया वो और अच्छे है कोसिस करो बिल्कुल हार नहीं मानना कि मुझे नहीं आता है यह नहीं आएगा सब कुछ आएगा जब कोई इंसान पैदा होता है तो सब कुछ सीख के नहीं आता है यहां तक कि खाना पीना बोलना यहां तक कि गाली देना भी बच्चा इस धरती पे आने के बादे सीखता है समझ रहे हो ना वैसे तुम्हें भी आएगा देखो समझो जैसे अगर अभी अभी मैंने एक चीज पूछा था कि 18 A B का गुड़ा 2 A में करे हैं तो भाईया 36 A का स्क्वाइर भी आये था तो कुछ बच्चवा बोल रहा था मुझे ना समझ में आया देख लो बाबू एक बार एक बार देख लो ध्यान से प्रिया यादो समझ में आ रहा है तालु सिंग अभीलाज कुमार हीमान्सू रोशन आ रहा है ना देखो इसमें क्या करते हैं बच्चा सबसे पहले ये देखते हैं कि गिन्ती कौन सी है मतलब नमबर कौन-कौन सा है नमबर बेटा इसमें 18 है इसमें क्या है 2 है तो पहले ये नमबर ले लो 18 और ये क्या है 2 तो तुम नमबर नमबर का गुड़ा कर लो पहले गिंती गिंती का मल्टीपल मैंने कर लिया अब क्या करेंगे बेटा ध्यान से समझो बहुत ध्यान से समझो दिमाग लगा के भा में क्या करना है अब A B का गुड़ा A में करना है क्योंकि ये गिंती का तो मैंने कर लिया जो इसके अंदर नंबर था उसका मल्टीपल मैंने कर लिया अब बच क्या रहा है ध्यान से देखो बहुत अब इसमें A B बच रहा है मतलब A बच रहा है तो बाबु जब A B का गुड़ा A में करते हैं मैंने आपको चर अचर बताया था बेसिक मैथ में कि जो एक समान पद हैं गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है इनकी घात एक है इनकी एक है इस तरह से यह घात दो हो जाएगी और ये B बचारा अकेला सिंबल में इसके आगे पीचे कोई नहीं है तो क्या हो जाएगा इस तरह से यह जो A SQuair B हैं यह B उसके साथ होके लग जाएगा और ये इसमें A B लगा दो कि ये किस तरह से ये हुआ था आप समझ में आए ना पंकज बच्चा समझ में आ रहा है ना ठीक है नाब्या जहां जाना है ना निकल लो फालतू की बत कहीं ना करो इस्टब ना करो डान डिस्टब एनी स्टूडेंट चलो इनमें भी हम ये फर्मूला लगाएंगे A प्लस B का होल क्यूब A क्यूब B क्यूब और ये थ्री A B और ये A प्लस B ये फर्मूला में मान रख दो फटा फट हो गया क्लियर रख दो जल्दी से देखो बेटा यहाँ पर एक ही जगह पर क्या है ध्यान देना मैं यहाँ पर तुमारे लिए सार्ट कर्ट में लिख देता हूँ एक ही जगह पर तीन बटा दो एक्स है और बी की जगह पर वन है याद रखना एक ही जगह पर तीन बटा दो एक्स रखोगे whole cube plus B की जगहा पर 1 रख दो बचवा और plus 3 into A, B A की जगहा पर रख दो 3 बटा 2 यक्स और B की जगहा पर 1 और A की जगहा पर 3 बटा 2 यक्स और B की जगहा पर 1 इनी को हल कर लेना है बच्चा, अंसर आगया आपका clear कुजुर वाइटी सब का प्यारा बच्चा ठीक हो ना तुम तुमारा नाम ही बड़ा प्यारा है आयूस तिवारी रितु तो तुमारा कमेंट नहीं देख रहे लेकिन मैं देख रहा हूं देखो इनका क्या करोगे बटा क्यूब करोगे यहाँ पर ध्यान दो इनको देखो प्यार से देखो नजर से देखो यहाँ पर समझना तीन बटा दो यक्स इनका क्या है होल क्यूब है क्या तुम जानते हो इनका मान कितना हैगा जानते हो वह यह तीन का क्यूब क्यूब का मतलब तीन को तुम तीन बार गुड़ा करोगे तीन त्रिक का नो त्रिक 27 तो इस तरह से बचवा यह हो जाएगा 27 नीचे दो का क्यूब दो का तीन बार गुड़ा करोगे दो दूना चार और चार दूना आठ तो ये बेटा हो जाएगा आठ और यक्स का क्यूब ये इतना मान बनेगा तो फाइनल में हम यहां लिखेंगे 27 28 यक्स क्यूब बोलो समझ में आया समझ में आया बहिया हां लखी बहुत अच्छे पंकज मोटिवेशन पानी बरफ राए ठीक है क्या करें चलें भीगें आएगा मज़ा फिर बर साथ का ना चलो इनका हल कर लो भाईया तीन तिरिक का नो नो बटा दो क्यों सही है न नो बटा दो और इनका अपस में फिर इसमें गुड़ा कर लो देखो मैं एक साथ में कर दूँ तब वो नहीं सही है ज्यादा लंबह समझाऊ तब वो नहीं सही है क्या करूं बताओ देखो मैं हल कर देता हुँ फिर तुमें समझा दूँगा ठीक है बच्चा हल कर देता हूं फिर समझा दूँगा देखो समझ लूँ भाईया परियाग राज की यह कंडीसन ने जिनका तीन फॉलोर का मकान है उनका एक डूब गया है दूसरे फॉलोर पेंट के हैं हम लोग नीचे डूब आया अगर तुम जमीन पे चले गए तो 27 27 बटा देखो दो दूना 4 यक्स का घाथ 2 समझते चलो टेंसन मदले ना अभी मैं इसको डीटील में बताओंगा कोई जायेगा नहीं कोई जायेगा नहीं डीटील में बताओंगा यह मैंने इनका पूरा गुड़ा अंदर में कर लिया और इनका पूरा गुड़ा जब 9 बटा दो यक्स हो जाएगा बेटा 9 अपांट 2 एक्स कितना हो जाएगा 9 अपांट 2 एक्स इनको थोड़ा साफ साफ लिख देता हूँ देखो बच्चा उत्तर तो तुम्हारा आ गया है लेकिन इनको सीरियल से लिख लो बस क्या करना है इनको सीरियल से लिख लो बाकी आंसर आ गया है एक चीज और सुन लो चाचा जिनको अच्छे से पढ़ना है मोबाइल ऐसे करके पढ़ो ऐसे कमेंट तुम ना करो तब भी चलेगा ठीक है? अगर तुम कमेंट ना करोगे तब भी चलेगा मोबाइल ऐसे घुमा के पढ़ोगे भै घूम जा यह घूम गया ना ऐसे कमेंट को हाइड कर सकते हो देखो बहुत मस्त दिखेगा पूरा इस्क्रीन पर पूरा फुल दिखेगा बड़ा-बड़ा समझ रहे हो ना ऐसे दिखेगा लेकिन अगर तुम ऐसे करके कमेंट देखते रहे सालूप रिया रिया मोनी से बात करते रहे तो फिर गड़बड़ मैं नहीं कह रहा हूं कि तुम कमेंट करो हां मैं कुछ पूंच हूं तो तुम कर दो एक बार कमेंट फिर अपना पढ़ाई करो चलो अब इनको पहले लिख लेंगे इसका फाइनल आंसर उपर मैं लिख देता हूं पुड़ा सीरियल से कर लेंगे 27 बटा 8 यक्स का क्यूब और ये आपका हो जायागा कैसे दुनों 27 हो गया भई हाँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं है 27 बटा 4 यक्स का स्कॉयर ये 9 बटा 2 यक्स और प्लस 1 इनको सीरियल से लिखा गया बाकी कुछ नहीं करा गया ये हो गया लोग शापलो जल्दी से सबको समझ में आ गया ना बच्चा इसी को कोई समझ से आए तो इसे ज़ता नहीं है अब ये बताओ क्या आप सभी कलास का टाइम जानते हो ना कलास हर दिन बिल्कुल फ्री होती है लाइब और साम को साथ बजे से रात के आठ बजे तक आप लोग कलास को जो भी अभी तक लाइक नहीं करा ना बच्चा लाइक कर दो नहीं पाप लगेगा जिम्मेदारी है आपकी लाइक करिए कलास को तुरंक अगले प्रस्न की और आगे बढ़ते हैं पहले मैं चिर्कुट भिगोल हूं मिटाने के लिए चलो अगले प्रस्न की तरफ आगे बढ़ते हैं कि आपको पता है डेस्टर में कई बार लाया बचास साथ रुपए का डेस्टर मिलता है चार दिन चलता है अगडबड हो जाता है क्या मतलब है यह ठीक अपड़ा लेलो रगड़ते रहो यह मौलत से हमारे बच्चे कभी-कभी यहां आते थे मजा लेते थे हम कहते थे बिटा भी तुमको पता नहीं है कुछ ना कि इसलिए तुम मजा ले रहे हो चलो ठीक है अब अगला प्रस्न पर आजाओ सात्म पर अटमा प्रस्न हो गया खतम हो गया साथमा खतम हो गया फाइनल फिनिस क्लास नाइन था का एंसी यार्ट मैथमेटिक से बेटा यह एक्सरसाइज आपका चल रहा है 2.5 यूपी बोर्ट, सीबेसी बोर्ट, बिहार, एंपी, खतिसगर, जहारखंट बोर्ट सब के लिए है क्योंकि एंसी यार्ट सब के लिए होता है ठीक है बच्चा, हरी इस कुछ समझ में आ रहा है कुशन नमबर साथ साथ का पहला पार्ट कह रहा है 99 फोल क्यूब देखो बच्चा इसका तुमको केवल तीन बार गुड़ा नहीं कर लेना है तीन बार गुड़ा नहीं कर लेना है इसको तुमें सर्वसमिका लगाना है सर्वसमिका परियोग करके मान ग्याद कीजिए ठीक है पूरा कुश्चन है उपयूक्त सर्वसमिकाओं का परियोग करके निम्नलिखित के मान ग्याद कीजिए मैं थोड़ा साटकार्ड में लिखूंगा लाइन क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है सर्वसामिका का परियोग question number 7 है title अपने according लिख लेना जैसे book में दिया गया है ठीक है जैसे book में दिया गया वैसे लिख लो बच्चा आयूस तिवारी एके एके बच्चवा गलत है तुमारा तो 99 को हम लिख सकते हैं बावू 100-1 इसका whole cube पॉलो लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं कि नहीं भाई साहब यह हो जाएगा a-b का whole cube equal final में हो जाएगा a cube minus b cube minus 3ab और a minus b रोशन कुमार एलेक्स अब्बास प्रतीमा विसकर्मा अस्वनी कुस्वाहा महेश गुपता शिवकांत राजपूत बहुत अच्छे बाई शिवकांत जी बाबु देखो a की जगह पे hundred रखोगे b की जगह पे one रखोगे तो फाइनल में यह हो जाएगा hundred का क्यूब माइनस वन का क्यूब माइनस थ्री इंटु हंड्रेड इंटु वन यह हो गया सारा मान में रख दिया ठीक है hundred का जब क्यूब करोगे बाबु तो यह छे जीरो हो जाएगा क्योंकि दो जीरो के साथ में यह दो जीरो के साथ में दिया है यानि इसका क्यूब करोगे तो तो छे जीरो प्राप्त होगा तुम्हें कितना तो तुम जनभै करते हो इसमें कोई बड़ी बात है नहीं अब भया क्यूब करना नहीं आता है तो तुम बेसिक सीखो ना चलो माइनस वन-3 का सौ में गुडा कर लो बैटा यह 300 हो जाएगा इसमें गुडा कर लोगे तो 300 का दो जीरो और दो जीरो यह मिलाके येतना हो जाएगा तीस हजार तीन सो का हमने सो में गुड़ा कर लिया तो तीफ हजार ठीक है माइनस माइनस का मल्टिपल बिटब प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा तीन सो क्यों हो गया क्योंकि मैंने तीन का गुड़ा 100 में किया तो 300 हो गया और 300 का गुड़ा 1 में किया तो 300 हो गया वही किसी भी संख्या का 1 में multiple करने पर हमेशा 1 होता है हां समझ में आ रहा है ना अब देखो जो plus plus है वो जुड़ेगा और जो minus है वो क्या होगा घट जाएगा तो बेटा देखो ये plus में है ये भी तुम्हारा क्या है plus में समझ में आ रहा है ना तो ये और ये जुड़ेगा और ये चच्चा और ये जुड़ेगे यानि plus वाला एक में जुड़ेगा minus वाला एक में जुड़ेगा यह चीज तुम अपने दिमाग में रख लो ठीक है बच्चा तो हम इसको दफ लाख को तीफ हजार में जोड़ेंगे बेटा तो यह इतना आएगा अब यह चार जीरो है न तो फाइनल में लाइस्ट में तुम्हारा चार जीरो जाना चाहिए कि नहीं देखो एक मिनट दिखा देता हूं यह देखो इतना जाएगा ना तीन चार पांच छे हमें क्या करना चार जीरो वाला जोड़ना है यह ऐसे कुछ है चार जीरो ठीक है तो यह इतना आएगा कितना आएगा यह वन जीरो थ्री यह देखो यह छार-जीरो फाइनल में आएगा यह इतना बनेगा ठीक है अब यह माइनस और माइनस आपस में जुड़ेगा तो माइनस ही रहेगा तीन भार जीरो एगा इनको घटा लो घटा के देखो कितना आएगा 970-299 ठीक है ठीक है बेटा 970-299 इसका क्या आएगा आएगा इसक्रीन साट ले लीजिए नोट कर लीजिए वर्षा सिंग आरा समझ में तब को समझ में आरा इसक्रीन साट ले लो बेटा जल्दी करो बाबु देखो टाइम पर जुड़ा करो पहले नंबर तो तुम कलास में नाम तो तुम्हारा बहुत सुन्दर सा है प्यारा सा है लेकिन तुम्हारा काम बड़ा गंदा है क्योंकि तुम लेट में आयो तो शिव बक्ति सागर कहां से होगा यह मुझे लग रहा है गलत लिखा गया है का यहां पर कहीं कुछ गड़बड है एक मिनट रुको आप लोग सॉरी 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 एक मिनट रुको यह में मिस्टेक हुआ है एक मिनट रुको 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 देखो मिस्टेक कहां से हुआ है यह मुझे अब पता चल दा है क्यो तो यहां गड़बड हो गया भाई हमने तो 300 का यूज ही नहीं किया स्वरी देखो थोड़ा सा कभी कभी ऐसा मिश्टेक हो जाता है लेकिन ऐसा नहीं कि मैं तुम्हें गलत बता के भेज दूंगा नहीं तुरंट सुधारा जाएगा हमें बचवा यह जोड़ना था इसमें ज जब हम 300 जोड़ेंगे तह यह ऐसे बनेगा यह ऐसे बनेगा यह बनेगा यह समझ रहा हो ना ठीक है सभी समझ रहा हो ना बाबू समझ रहा हो ना बच्चा चलो जल्दी से श्क्रीन साट ले लो फटापड नोट कर लो पवन सर्मा रच्षा बंधन बाद PVR study चैनल नंबर तीन पर सुरू से चलेगा बाबू ठिका है PVR study 3.0 चैनल पर रच्षा बंधन बाद तुम सुरू से पढ़ सकते हो वीवस स्टूडियो रोज पढ़ो रोज पढ़ो रोज देली तो बेटा यह सवावर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत नहीं सब ठीक है चलो तो आप इस क्रीन साट ले लो जो बच्चे अभी स्क्रीन साट लिये थे पीछे उसको डिलिट कर दे अब उसको ले ले एक पच्छा दस की कलास मयत वाली क्लास दोस्कंध दोस्टा मजे से धुर्ट सुबह दूबा आठ बजे बच्चे बहुत कमाते हैं तुबा आठ बजे बच्चे कमाते हैं नीचे नंबर चल रहा है जिनको कोई inquiry करना है क्लास के बारे में उस पर कंटेक्ट करें अब इसका मुझे खतम करके आगे भी बढ़ाना है हाँ चलो इसका दूसरा पार्ट कितने बच्चे कर लेंगे मुझे जल्दी बताओ इसको हम लिखेंगे सौ प्लस दू इसको जो जो कर लेंगे सभी बोलें यास जल्दी बोलो इस कर लोगे ना इसको हां यास बोलो और फटाफटी सेशन को लाइक करो बाबू जल्दी करो जो जो लाइक करेंगे मैं सब का नाम बोलूँगा जल्दी करो आसिश चोहान नीरज मनोज करन विजय हरिकेस विसाल तिवारी राजन कुमार वर्तिका रोसन अंबुज महिमा तुनील रवी संकर अभिसेख अंटर रिसू रवी सरोज बहुत अच्छे चलो देखो बेटा इसमें यह फार्मूला लगेगा आपका ए प्लस बी का होल क्यूब फार्मूला मैं तुम्हें बता चुका हूँ अभी इस पर अधारित मैंने सवाल भी करवाये थे तो मुझे उमीद है तुम कर लोगे कर लोगे न जहां जहां पर हंड्रेड था बाबू वहां वहां पर तुम क्या रखोगे ऐसे नहीं जहां जहां पर ए है वहां वहां पर हंड्रेड रखोगे जहां जहां पर बी है वहां वहां पर दो रखोगे मतलब A की जगाँ पर 100 और B की जगाँ पर 2 रखो के कर लोगे आ जाएगा ठीक है? कुश्चन नमबर फर्ष्ट क्या कह रहा है? गुडन फल ज्याद कीजिए देखो इसको हलके में न लेना परिक्षा में इससे संबंधित पक्का आएगा याद रखना अलके में न लेना बेटा जो दो बहुपदों का गुड़ा किया जाता है न इस तरह का जैसे पहला ले लो मैं जो कुश्चन बता रहा हूँ इस टॉपिक को देख लो ध्यान से समझ लो यहाँ पर जैसे यक्स का इसकोईर इसका गुड़ा करना बेटा यक्स प्लस दो में इसका गुड़ा कितने बच्चे कर लेंगे मुझे जल्दी से बताओ कितने बच्चे कर लेंगे अभी मैं सबका आज वर्टसप स्टेटस देखूंगा कौन कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है सबकर वर्ट्व का स्टेटस आज मैं खुद देखंगा भाई साहभ मुझे खून देना मैं हर किसी का देखंगा कौन लगाया कौन नहीं लगा कि इसके बी स्टेटस में नहीं लगाओगा फिर हम लेड़े करेंगे आगे क्या होना है चलो देखो बच्चा इसको करना बहुत ही आसान है लेकिन यह important question में है याद रखना अगर इस type का आपको नहीं आता है तो 9 में आप अच्छा number नहीं पाओगे यह पक्का जान लो क्योंकि बहुपद का question आएगा यह तो पक्का है और बहुपद का question आए तो गुड़नफल करने को ना ऐसा हो कहा सकता है चलो देखो इसमें कैसे करते हैं मैं थोड़ा सा बताता हूं यक्स का स्कॉयर का बच्चा इसमें यक्स में गुड़ा करोगे आपको पता इसकी दो घात है इसकी एक घात है यह दोनों एक हो जाते हैं दर्द दिलों के कम हो जाते मैं और तुम अगर हम हो जाते बड़ा बैसुरा आवाज है लेकिन थोड़ा समयने बोला ना इसका जब गुड़ा होगा बच्चा तो यह यक्स की घात कितना हो जाएगा तीन और यक्स का स्कॉयर का जब दो में गुड़ा होगा बेटा तो यह हो जाएगा दिया अष्कश का स्कॉयर ie हो गया अंसर अच्छा इक बात हिवां दारी से बता तुम लोग है किया यह समझ में आया जिसको ना समझ में आया भाभय नो लिखके कमेंट करें को चो यह बहुत सा मज़ा भी नहीं याएगा बहुत से बच्चों को लेकिन याद रखना यह बहुत Hai इंप्वーटन्ट है अगर नाइन्थ में पढ़ रहे हो चाहे अपका यू पी बोर्ड है सीबेसी बीहार बोर्ड है या यू JAMES या ये अंपी बोर्ड है कोई भी बोर्ड है बेटा तो इसमें क्या करना होगा इसे जरूर सीखनाहोगा चलो ठीक है तो अब देखो यहाँ पे समझो जिनको नहीं समझ में आया वो बेसिक मैद जरूर पढ़ने एक बार क्योंकि उनका बेसिक गड़बड है तो बेटा बेसिक तुम जरूर पढ़ लो एक बार बीना बेसिक के कुछ ना होगा बेसिक सीखो चलो अगला है यक्स का स्क्वायर अपान टू इसको क्या करना है बचवा इसको करना है बेटा दू यक्स प्लस वन में गुड़ा अब इसको कितना बचवा कर लेगा कर लोगे ना जल्दी बता मुझे देखो समझो यहाँ पे समझो यह इंपॉर्टेंट टॉपिक है याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा यह उसी सीम क्यों नहीं आएगा तुम काल कर रहे हो ना तुम्हें एकदम से बलग कर देंगे जान लोग तुम ही फोन कर रहे थे ना वहां कितनी बार बताऊ ना लायक हारामखौर की काल करने का एक टाइम है उसी टाइम पे क्या कर ओ सहर समय बदाओ कौन बात करेंगा तुम से हर समय रात के बारवजे कर दोंगे यहां लाके निप्टांगा फिर वहांपर ले जांग कि अन्दर में दो जोड़ी है जोड़ी दार है जैसे समझ लो इनको अंदर में क्या है ये पती-पतनी ये पडोसन पड़ोसन की लड़ाई होती यह चाया पती से हो या पतनी से हो तो लागेंगे दूनों न अगर जोटा हो जोah जाएगी मार पिटाई तो दोनों लगेंगे न की नहीं पताओ लगेंगे न तो वैसे है यहां पर इनका Multiple करेंगे तो दोनों में अब तुम आगे की कहानी समझो तो दो यक्स में करेंगे तो ये ऐसे बनेगा वह बनेगा न judiciary न ईसमें से बच्वाँ आपका ये दो से-दो कड जायेगा क्यों भाइ कड जाएगा छोटा जाएगा और इसकी दो घात इसकी एक घात दोनों ilsड़ जा आइनल में मिलें यक्स को घातिन मिलेगा है एक क्यूं मैंने कोई बुराई की अकाय में रहे हैं और ये आप पहला इसमें हो गया दो एक्स में अब बेचारा बचरा है क्या बचरा एक ये कि अब देखो तुम यहां पर समझो क्या बचरा वन कि देखो वन एक ऐसा सारवजणी का नंबर है यह ऐसा समाथ से भी है इसको कितना उमारो खूंदो पीटो काटो इस पर कोई फरक नहीं पूरता है नहीं इसमें जिससे भी गुड़ा करेंगे वही आएगा तो यह एक सिस् चुक्तिए इतना ज्यादा परिसान करते वही देखो एक वीडियो कर रहा हुआ तुम लोग को दिखा दूं क्या स्वी मेण ओ-इस ब्लक कर देता हूं दिखांगा नहीं बहुत देखने लाइक है नहीं हैथ कि यह देखने लाइक है नहीं चलो इसको लिख लो, जल्दी लिख लो, सब को आया समझ में, आया समझ में न, देखो ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, बेरी गुड, तो ये बहुत ही important topic है, इस बात को अपने दिमाग में रख लो, जेहन में वसा लो, और एक बात समझ लो बच्चा, आगर तुमको सीख सीखना है, तो कलास छोड़ के ना जाना, नहीं पढ़ना है, यूटूब पे खुब खोजो, बहुत सारा चैनल मिलेगा, बहुत सारा मस्टर मिलेगा, बहुत कुछ तुमें मिलेगा नया नया, और बहुत मज़ा भी आएगा, कहीं रंगा-रंग, गर्मा-गर्म, वाला कारि चलो, तो पढ़ना है तो भाई यह ठीक है, नहीं पढ़ना है तो भगवान मालिक है आपके, हम तो थोड़ी है, अब यह इतनी चूटी यहां आ गई, भाई कहां से यह, क्यों मेरा जीना मुस्किल कर दोगी का तुम लोग, यहां कागिरा जो आ रही हो, ए भाई बड़ा अब तो एक मिनिट रुक जाओ भई, यहां पर बड़ी जादा अत्रधिक मात्रा में चीटी आ गई, पता नहीं यहां पर यह लोग लाके क्या क्या रख देते हैं, हमारे सारा सिस्टम यह लोग गड़वड कर देते हैं, इतने नलायक है, पता नहीं कहा पज़िदा हो गई जल्दी लिख लो इसको लिख लो आगे बढ़ते हैं, चलो जल्दी करो हो गया चलिए एक में और देता हूं आप लोग उसके बारे में मुझे बताओ फिर हम बात करेंगे एक में और देता हूं यार आधा मिनट रुख जाओ बबू आधा मिनट रुख जाओ यार बहुत ज्यादा मत्रा में यहां पे चीटी आ गई पता नहीं क्यों मुझसे दिये थे आप यहां पर आके बैठे हुए थे और इन लोगों ने यहां पर बड़ा गडबड कर दिया भई मैं इनको थोड़ा भगा देता हूं थोड़ा सा रुखजा भई इनको भगाना ज़रूरी है नहीं तो यह बहुत काट रही है जी भर के काट रही मुझे चलो ठीक है ओके चल भाई निकल ले निकल ले तुम लोग निकल लो आजी बिल्कुल ठीक है ठीक है कमेंट आरहा सब का कमेंट आरहा बेटा ओके बहुत अच्छे चलो देख रहे हो यह सब क्या हो रहे है दीपक क्या हुआ भई प्रियांसू ठीक है अब लोग इसे कर लोगे सबी लोग ना प्रिपिन बहुत मज़ा आरी तुम लोग को पता नहीं यह लोग पता के बढ़ते हैं जब कलाफ नहीं होती तब अपना कुछा खाते बीते मज़ा लेते हैं इसका कितना आयका भईया मुझे इंपॉर्टेंट है कलाफ 9 में वे अगर यह नहीं आता तो समझ लो बहुत गड़बड़ है जल्दी मुझे बता इसको कर लोगे न कर लोगे न बच्चा चलो जल्दी सभी बच्चे जब आप दो कर लोगे न जल्दी बताओ अजी बिल्कुल कैलाज ठीक है कमेंट आ रहा तुम्हार अभी पिन ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड बेरी गुड बहुत अच्छे बेरी गुड चलो ओके चलो यह पता नहीं क्या चाहती है बई हं दिल चाहती है या जान चाहती है या मुझे ही चाहती है आगे चले Qientesन पर चले तो देखो बच्चा इनको करना बहुत असान है पहले यक्स का पकड़ोगे, यक्स में बूड अकरोगे तो बेटा देखो जब यक्स का गुड़ा यक्स में करोगे तो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा वो कैसे होता है इसकी घात एक और इसकी घात एक गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है बाबू क्या होती है गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है तो फाइनल में यक्स का स्कॉायर हो गया जब यक्स का गुड़ा यक्स में हुआ अब यक्स का गुड़ा वन में होगा भाया तो ये यक्स हो जाएगा कितना समझ में आया अब मैंने यक्स को पकड़के इन दोनों में गुड़ा कर दिया अब यही परक्रिया आगे भी चलेगी यह 4 को पकड़के इन दोनों में गुड़ा करोगे तो बेटा जब 4 का यक्स में मल्टीपल करेंगे तो 4 यक्स और जब 4 का 1 में करेंगे तो यह 4 अब मुझे तुम लोग इसको फाइनल करके बताओ कितना आएगा पंटी सिंग जल्दी बताओ सभी बच्चा बताओ फाइनल करके कितना आएगा जल्दी करो देर ना करो फटा फट चलो भाई जल्दी बताओ कितना आएगा तब तक मैं तुम जाड़ू लगा देता हूँ यहाँ पे जल्दी करो फटा फट देर नहीं कर लोगे मुझे पूरा उमीद है कर लोगे पका कर लोगे भाई निकल लो बाहर निकल लो अहाँ पर उट इस्टरब बाग लो बाग लू भाग लो यहाँ पर चीती वटी की जगा नहीं चलो बाद में आना बाद में आना सबको मिलेगा चलो अभी कलास में डाउन डिस्टरब चलो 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 ओके तो ठीक है उसी सिंग बहुत अच्छे आभातित पाथी ठीक है तो भाईया यह यक्स का स्कॉयर हो जाएगा देखो बाबू इनका जो सजातिय पदे वह जूड़ जाएगा बहुत अच्छे बच्चे संदीप रावत थोड़ा गलत कर दिये बेटा देखो यह यक्स का स्कॉय यह यक्स में नहीं जूड़ेगा ना ना इसकी घात अलग है यह जूड़ेगा दोनों यह 5 यक्स प्लस 4 हो जाएगा यह करेक्ट अंसर है कुछ बच्चे यक्स का क्यूब प्लस 4 एक्स कर ले रहे हैं इनको यह में जोड़ दे रहे हैं ना चाचाही से नहोगा गवरो कि जल्दी करो कि फटा फट लिख लो लिख लो कि हो गया हुआ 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 है देखो यह इंप्वार्टेंट है आज मैं इंप्वार्टेंट कुश्चन बता रहा हूं बेटा एक बात ध्यान रखना अपने दिमाग में आज यह इंप्वार्टेंट कुश्चन है हां बेरी इ नहीं बताउंगा मैं बहुत ही चोटा चोटा बताउंगा लेकिन तुमें आना चाहिए चलो गड़न दखन्ड घ्याद कीजी चोब सब को क्यों बार बारा बार कर रहा हूं इस लिए का ठोबडेख रहा हूं आइफ कौन-कपड़ापाहिन कैज से बैटे हो कैसे दुर्दासा है तुम्हारी मं सब sih रहा हूं हाँ कुछ तो सहीज़ बैठा है कुछ तो सहीज़ा बैठा बोलने लाइक नहीं है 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 जοιπόν कि और जो बैठें है कि वह मुरहरी दिखूँ इंप्वार्टन कुईश्टें इनका क्या करना बेटा गुड़न खंड करना है क्या करना है गुड़न खंड करना याद रखना आज इतने टापिक में बताऊंगा इसमें से तुम्हारे एक्जाम में कुछ न कुछ जरूर आएगा यह तुम पक्का जान लो 12x का स्क्वायर माइनस 7x प्लस 1 मुझे बताओ इसका गुडनखंड कौन कौन कर लेगा भाई तो वित कुमार देख रहा हूँ तुम भी बड़ा गड़ बड़ दसा में बैठे हो चलिए जल्दी करिए फटाफट करिए कैसे देखो इनको क्या करना बच्चा इनका हमें गुडनखंड करना है मतलब अभी अभी हम लोग क्या करते थे उनके लड़को बच्चों से पापा की पहिचान करते थे अब पापा से लड़को बच्चों की पहिचान होने वाली है देखो समझो जो भी अक्सी स्क्वाइर का गुडनख है गुडनख जानते हो तुम चलो मुझे बताओ माइनस पांच वाई स्क्वाइर इसमें मुझे y² का गुड़ांग बताओ कितना है y² का गुड़ांग बताओ कितना बिटा जल्दी करो कितना है बताओ भटापड़ बताओ कितना है अच्छा इसी دसा में ये कवर बता दो 5 बटा 3 z इसमें z ka गुड़ांग कितना है पंटी सिंह यह 2.1 से लेके 2.5 के बीच का है 2.1 से 2.5 के बीच का है लक्षमी साख्या बहुत अच्छे गौरो पंडे बेरी गुड अस्वनी बहुत अच्छे अरपित संदीब महेश बहुत बच्चे बहुत अच्छे ठीक है इसमें जो 5 बता रहा उसका गलत है जिन के साथ में गुडांक लिखा जाता है इसका जो गुडांक है वो क्या है माइनस 5 है जिसे इंगलिस में कॉफिसियंट बोलते हैं अगर इसमें बात करें बच्छवा तो इसमें जड का गुडांक 5 बटा 3 है यानि सीधे सीधे सब्दों कमें कहें को स्वारिय के साथ में लगा हूँ जो कांस्टेंग होता वही क्या होता है गुडांक होता है कि जितने भी बच्छे अभी तक इस टाक लाइक ने करें आप इस लाइक कर दो जल्दी से ठीक आए आपकी जिम्मेदारिय है अगर आप उससे समझेंगे तो हम बेहतर पूरा जी जान लगा देंगे हमारी पूरी टीम आपके लिए कि आप टाप कर सको थी कि नाइन्थ में नहीं टेंथ में भी आपको आप कर सब्सक्राइब इसलिए मैं आपको 9 से पकड़ाऊं और मैं आपको 10 के लेबल तक उपर तक ले जाऊंगा और एक बार लाइक करना बिटा एक बार जो कर दिया दूबार नहीं करेगा मैं देख रहा हूं कुछ दूबारा करने की चक्र में हटा दे रहा है एक बार हो तो दो बार नहीं तो यह तुम समझ गए गुडांक आप देख समझो इसमें 101 स्क्रार गुडां क्या 12 बारा एक बारा गुडा में करो कौन सी दो गिंती है कि है कि टेस्ट की कापी चेक होगी फ्राइडे को सटर्डे को रिजल्ट आएगा अगला टेस्ट होगा तो पिछला का रिजल्ट आएगा 3 और 4 न कि बहुत अच्छे बरीगूड चलो तो बच्शें वह कौन सी संख्या है तीन और चार का जब हम गुरा करते हैं तो बार आ जाता है और तीन और चार को जोडते हैं तो साथ आजाता है ना भाईया तो इस तरह से हम क्या करेंगे यह 12 x का स्कॉयर ऐसे लिख देंगे माइनस 3 और 4 यह 4 प्लस 3 कर लो इंट्वी एक्स प्लस 1 देखो अगर पढ़ना है बच्चा तो कलास को पूरा देखना अगर जो बच्चा कलास छोड़ के चला गया कलास छोड़ के अगर तुम गये तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं तुम्हें आएक अग नहीं आएगा एक भी कलास गयप नहीं करना देखो मुझे लग रहा बच्चे गड़बड हो रहें क्यूं भाई मजा नहीं आ रही मतलब मैं सिर्फ आसान आसान पढ़ाऊं तब तुम पढ़ोगे ना चलो 12 एक्स का स्कॉयर माइनस क्यार का एक्स में गुड़ा करोगे बेटा यह 4 एक्स हो जाएगा ब्रेकट के पहले अगर माइनस है तो ब्रेकट खुलने पर अंदर के चिन बदल जाते हैं तो यह क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा और यह तीन एक्स और यह प्लस वन ठीक है वी ब्यारे स्टड़ी एडिटर आप काम कर लीजिए जो भी इंपॉर्टेंट है तो कि यह नाइन थे के बच्चे इनको बोला जाता है वही करो जल्दी करो तुरन कर इन दोनों में कॉमन क्या होगा पहले मुझे कोई बताएगा पूजा कुमारी बहुत अच्छे है तीक है अबातिर पाठी बहुत बहुत धन्यवाद दिल से धन्यवाद देखो बाबु इसम कि इसको चार एक से भाग किया जाएगा इसका मतलब है इसको चार एक से भाग किया जाएगा ठीक है इसका मतलब यही होता है कॉमन का मतलब ही यही होता है तो देखो बचता कैसे हूँ मैं थोड़ा तुमको डीटील में बता देता हूँ कि Ch wax को मा यक्सट को हम 6 x लिख सकते हैं कि और consult को मिम इसमें से 1 येक्स से 1 यक्सट कड़ जाएगा वी चार ये बारा कड़ जाएगा तीन कि या टीन ये अपर आपका तीन बचा है और एक यकस बचाए है कि नीचे कुछ ने बचा है कुछ ना बचा ना तो इस तरह से हम कहते हैं कि जब 12 x square में बेटा 4 x common लेते हैं तो 3 x बचता है यह common का मतलब यही हुआ अब तुम समझ गए ना यह 4 x common इसमें लिया तो यह कैसे बचा भोलो समझ गए ना खुशी सिंग ठीक है अब देखो यह तो common मैंने लिया था इसमें से यह बचा अब इसमें से भी common लिया हूँ तो minus का यह 1 बचेगा भया 4 x को जब 4 x से ही भाग करेंगे तो यह काएगा सीधी सी बात है 4 को 4 से भाग करोगे एक आएगा 8 को 8 से भाग करोगे एक आएगा यह ठीक है उसके बाद इसमें क्या करोगे बचा कुछ भी नहीं है तो हम क्या करेंगे हमें minus में common लेना है minus 1 पोसिस यह होती है कि दोनों कोश्टक के जो पद हैं वो बराबर आने चाहिए अगर इसमें कोई common नहीं है तो 1 हमेशा common होगा ठीक है तो यह हो जाएगा 3 x minus 1 इस तरह से बच्चा क्या होगा जो दो बार common है वो एक बार हो जाएगा 3 x minus 1 और यह जो common है 4 x और यह minus 1 इसको एक जगा लिख देंगे तो 4 x minus 1 हो जाएगा यहाँ पर मैं तुमको एक अच्छी बात बताओं अगर यह आ गया ना बिटा तो इनका अगर हम गुड़ा करें आपस में इनका multiple करें और अगर यह सही है अगर यह सही है तो फिर फे यही आ जाना चाहिए बताओ आज आएगा कि नहीं ऐसा सभी बच्चे मुझे बताओ क्या ऐसा होगा जल्दी से बताओ बेटा होगा ऐसा चलो एक बार इनको मैं करके देखूंगा क्योंकि आज मैं आपको डिपली सिखा रहा हूं गहराई से चाहे जो पढ़ने वाले बच्चे वही रुकेंगे कि फालतू के बच्चे नहीं रुकेंगे आज देखो बेटा सिर्फ इकसरसाइज करने से कुछ नहीं होगा तुम यह सोचो कि मैं इकसरसाइज जल्दी जल्दी करके खतम कर लूँ हां पांच चैप्टर पढ़ लिया आच चैप्टर पढ़ लिया तो यह रिकार्ड बनाने चार दिन में लेकिन तुम्हारा तयार होना चाहिए हमारा यही पंडा होता है कुछ ऐसे भी बच्चवा होते हैं वो चाहते हैं कि चार दिन में हमारे चैप्टर पढ़ेंगे वावे भले एक हो नहीं तो ऐसी पढ़ाई से कोई मतलब नहीं जैसे तुम मार्केट गए 10 रुपया का एक सेब लाया या वीस रुपया तुम उसको आते मान पकड़ के दो लपोर्टा हमारे कब है मैं तो 10 रुपया के लाया था तुम 20 का का है लाया तुम महेंगा क्यों लेकर आया अब बताव अच्छा कौन किया अब चोटा वाला अच्छा किया या तुम काम का तो है ना तुम अच्छा किया ना यहां तातर पर यह है कि तुम एक चैप्टर को दस दिन में पढ़ा वह अच्छा है लेकिन तुम एक दिन में दस चैप्टर पढ़ लो तुमारा एक दिन का टाइम बरबाद हो जाएगा कुछ तुमें नहीं आएगा तो इसका कोई तो बस इसी कांसेप्ट पर हम चल रहे हैं कि तुम्हें हम ऐसा बना दें कि तुम एक्जाम में खुद को अपने आप चांच कर सको कि हाँ हम कितना नंबर पा रहे हैं कितना करेंगे कैसे क्या होगा सब बैतर कर पाऊगे उसी सिंग पढ़ाई कर लो फ्रेंड बनाने का भी बहुत जिंदगी पढ़ी है यह पूरी दुनिया फ्रेंड बन जाएगी अगर तुम किसे काम के हो जाओगे तो anda के भगा दिएगे कोई आघStar स्वाष नया नहीं है है हम तो कोई फ्रेंड क्यों बनेगा अपका हां बाउ देखेंगा तो वे या चमक दमक वाले तो चमक दमक लेके निकल जाते हैं कि बचता जुर्रह जुर्रह तो कुछ होता है नहीं उस MICHAELU समझ गए सब amounts मदि इन में गुड़ा करेंगे तो हमें यह लाना है इसमीं मतलब लाना इतना वत लाना चाहिए लो देखते हैं, तीन यक्स का पिट्टा, जब चार यक्स में गुड़ा करेंगे, तो ये तीन चूप दुबारा हो जाएगा, और यक्स का यक्स में करोगे, तो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा, इतना ठीक है? कोई दिक्कद नहीं, ना, 3x का जब इसमें 1 में multiple करोगे बेटा तो यह 3x हो जायागा इसमें कोई दिक्कर नहीं ना अब मैंने 3x का इन दोनों में गुड़ा कर लिया आदा काम खतम हो गया माइनस 1 का माइनस इसमें multiple करोगे यहां समझो 4x में यहां से तुम समझो बेटा माइनस का अगर multiple है तो अंसर में माइनस जरूर आएगा वक का आएगा यह माइनस हो जाएगा और 4x में करोगे तो 4x यानि final में यहां क्या आएगा 4x पता दोनों बराबर आ रहा कि नहीं अब माइनस 1 का माइनस 1 में multiple करोगे बेटा दोनों माइनस है तो प्लस हो जाएगा संजय कुमार हरी कृष्ण यादो संकर राज बहुत अच्छे पीता जी तेंद्र बहुत पीछे होगी आप दोनों लोग जोडी में हो तब हो पीछे हो देखो बचवा अभी यह बारा एक्स का स्क्वायर और यह माइनस माइनस जूड के हो जायागा साथ एक्स प्लस बन देखो हमने बाप को पकड़के बेटे की खोच कर दिया बेटा को पकड़के बाप की खोच कर दिया हैना मेत आसान देखो बेटा यह कुईश्चन था तुमारा मैंने इसको हल किया इसके दो गुड़नखंड आये कि क्या आये दो गुडनखंड आये उत तार की जाच के लिए मैंने इन धोनों गुडनखंड़ों का पकड़के गुड़ा कर दिया और चटाक दे देखो यह दादा फिर से आ गए जल्दी से लाइक करो फटा पट देर ना करो कच्छा दस के बच्चे दो पाहर के दो बज़े फिर लाइब देख सकते हैं बाबू ठीक है कच्छा दस वाले बच्चे दो पाहर के दो बज़े से लाइब देख सकते हैं कितना बजे से दो पहर के दो बज़े से देख सकते हो दाधा चलो लिख़लो इस स्क्रीन साइट लेू देखो तुम लोके चक्कर में मेरा ये खराब हो गया जा बोलता इसे में दिखाऊंगा तुम लोक इसमें आके मच्छर पढ़ गया कि मैं कुछ लेकर रखा था यहां पर अपने लिए तुम लोग को बताने वाला हूँ नहीं एक मच्छर पढ़ने स्क्या होता है न हम लोग खुद सो मच्छर के बराबर हैं चलो ठीक है अभी जाके टार्गेट पूरा हुआ अंड्रेड बहुत अच्छे बच्चे बेरे गुड चलो लिख लो देखो बेटा यह आपका कुष्चन था इससे मैंने आंसर लाया इतना इस आंसर का गुड़ा करके फिर से कुष्चन आ गया चलो मैं मिटाता हूँ अब मिटाता हूँ सभी बच्चे जल्दी से बोलो कि आपको यह समझ में आया यास या नो जल्दी सभी बताओ क्या आपको यह समझ में आया आया नहीं जल्दी करो फटफट देर ना करो चचा आया ना समझ में सब को लिख लो इसके बाद मुझे यह बताओ कि आप लोग को पहाड़ा आता है आप कहोगे कि नाइंथ में पहुँचे हैं पहाड़ा कहें पूछ रहें यह मान के चलो कि तुम दस में हो बोर्ड की परिच्छा देने वाले हो तभी बेहतर होगा अभी से लग जाओ अच्छी कासी पढ़ाई करोगे तभी कुछ होने वाला वरना कोरोना में तो सब पास हो गए हैं इस सब रोएंगे बहुत अच्छे से रोएंगे जो करोना में बीना पढ़े पास हुआ है जो पढ़ा नहीं है जान लो क्योंकि आगे कुछ होने वाला है नहीं इसके पर यह वह हैं को अधित रोकरी मिलेगी नहीं है दुनिया में कि आगला इसके पहले आप लोगों ने सेस्फल पर मिए पढ़ा था कि आई सेस्फल पर मिए पढ़े हो याद है आपको कि नहीं question अब देखो इसमें आ जाओ एक important कि अगर हम बात करें exercise 2.2 question number first देखो है तो बड़ा आसान लेकिन तुम्हें आना चाहिए 5 x minus 4 x का square plus 3 इन में बेटा क्या करना है यक्स बराबर जीरो पर इसका मान बताओ कितना हैगा जल्दी बताओ देखें सबसे पहले किसका आ रहा है यक्स बराबर जीरो पर इसका मान बताओ जल्दी करो देर मत करो देखो पांच घंटा न लगाओ याद रखना तुरंट बता दो चलो नहीं आराज सरेंडर कर दो मुझे नहीं आता आए एम गदहा बता दो आएम गदहा मुझे नहीं आता इसी में का दूसरा पार्ट है यक्स इक्वल माइनस वन पे इसका मान बताओ देखो सीवा कांत का आ गया किसान तिरपाथी किसान तिरपाथी पेटा तुम्हें मैं बलक कर दे रहा हूं क्योंकि मुझे तुम्हें फेक लग रहे हो किसान तिरपाथी पेटा तुम्हें मैंने बलक कर दिया पर्मानेंटा बसे मैंने लगा कि गलत कर दिया तो तुम्हें काम करो ना अब सांत हो जाना फाल तू कमेंट नहीं करना यह तुम्हें पर्मान इंट बलाग कर दूंगा याद रखना ठीक है बहुत अच्छे पहला का जब आप दो पहले दूसरे का नहीं पहले सभी बच्चे पहले का बताओ जब इसमें तुम यक्स कमान जीरो रखोगे यहां से समझो तो यह 5 इंटू 0 हो जाएगा वाइनस 4 जीरो का स्क्वाइर हो जाएगा प्लस का 3 अगर प्लस का 3 प्लस का 4 में गुड़ा करोगा जीरो हो जाएगा और प्लस का 3 यानि प्लस थी का आंसर करेक्ट है प्लस तीन जिनका आरा उनका सही है कि अच्छा तुम्हारा नहीं आया का आया ना समझ में चलो ठीक है बहुत अच्छे जितने भी साथी कमेंट नहीं कर पारें बाबू चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो देर ना करो आपकी जिम्मेदारी है कलास का टाइम याद रखना डेली साम को साथ बज़े से लेकर साथ बच कर पैतालिस मिनिट तक होता है लेकिन अगर हमारा दिल खुश कर देते हो तुम लोग न तो मैं आठ बज़े तक पढ़ा साथ बज़े से लेकिन कभी कभी ये कलास आठ बज़े क्या सब आठ तक चल जाती है थोड़ा लेट टपेड ज्यादा पढ़ा देता हूं कि यहां थोड़ा ज्यादा हो जाएगा मोटे तकड़े हो जाओ चलो तो बेटा माइनस रखने पर कितना आएगा पीपिन ने बताय बताया उत्तर दी बेस ने बताया है और आदित्य सर्मा थीक है बच्चा बहुत अच्छे माइनस वन रखोगे बाबू तो यह हो जाएगा फाइप इंटू माइनस वन और यह माइनस का फॉर ऐसे रहेगा माइनस वन का स्कॉर और प्लस तीन फाइनल में पांच का गुड़ा करोगे माइनस पांच देखो माइनस वन का वर्ग करोगे बेटा तो प्लस में वन हो जाएगा और प्लस में वन और माइनस में फॉर मल्टीपल करोगे तो यह माइनस का फॉर हो जाएगा और यह प्लस का थ्री देखो यह माइनस प्लस क्या हो जाएंगे माइनस नो हो जाएंगे प्लस का तीन हो जाएगा देखो माइनस प्लस बेटा यह घड जाएगा तो माइनस का छे अंसर आएगा क्या आएगा माइनस का 6 आएगा इसको इसके आगे लिख लो जिनको नीचे नहीं दिख रहा आगे लिख लूँ अब सभी हमारे जितने भी साथ ही हैं जल्दी से बताएं समझ में आया पंटी नैन आया समझ में सचीन कुमार पाल बबुवान उज्वल सिंग उज्वल सिंग बेटा तुम किसको बलग करोगे तुम तो करी नहीं पाओगे काई परिशान हो हाँ तुम गड़बड करोगे तो मैं तुमको कर सकता हूँ यह तो पढ़ाई कर लो आपसे निवेदन है पढ़ लो चलो कि इतने भी हमारे साथ ही जुड़े हैं जल्दी से बताएं आया चलो अब इस तरह से तुम लोग इसे कर लोगे बिटा देखो आज मैं तुम्हें इंप्वार्टेंट बताने वाला था हा आज एक इंप्वार्टेंट सबसे बड़ा टोपिक है पर्मिया पर्मिया उसमें तो भी थोड़ा डिसकस कर देता हूं कि देखो रोज पढ़ रहे हो ना पढ़ना अच्छी बात है कि मतलब यह माल लो कि अगर तुम भागते भागते जा रहे हो किसी दिसा में तो तुम्हें बीच में कभी रुक के एक बार पीछे देखना चाहिए कि बहुत सही जगा भाग रहा हूं कि पीछे में गडबढ जा रहा हूं तो वही आल है इस पढ़ाई में कच्छा नौ में पढ़ हो दस में किसी भी कलास में पढ़ रहे हो बैटा पढ़ भले रहे हो लेकिन तुम एक बार पीछे मुड़ के जरूर देखो कि सही जगा जा अच्छा एक बात और सुन लो आप सभी फेस्बुक चलाते होंगे इसमें से अधिकांस तो बेटा आज तुम फेस्बुक पर पीवी आरे स्टडी लिखके सर्च करना और एक पेज मिलेगा उसको फालो कर लेना आपके मैथमेटिक्स के बहुत सारे वीडियो और लाइब से भी मिल जाता है चलो तो बिटा मैं क्या बता रहा था यह कुश्चन पहला है अभी बच्चे बताओ क्या यह पर्मिय संख्या है क्या यह पर्मिय संख्या है हाँ या नहीं अच्छा ऐसे अगर पर्मिय है तो तुम पी लिखोगे अगर आप पर्मिय है तो आई अगर यह पर्मिय है तो पी लिखोगे अगर आ पर्मिय है तो आई कुश्चन अगला है इसी की तरह यह भी है ऐसे कर लो ठीक है कोई फरक नहीं पढ़ने वाला उसमें बेटा अगर यह पर्मिय है तो इसको तुम ए लिखोगे हाँ अगर यह पर्मिय है तो इसको ए लिखोगे और अगर यह आ पर्मिय है तो इसको तुम भी लिखोगे मैं यह कोड दिया हूँ तुमें चलो बताओ सुमन कुमार फंदीब नाब्या ललित मीना अजीत अंकित जोती संजे हरीकेस सिंग यादो सुमन कुमार राइडर एस्टडी चैनल अधी तिरपाठी प्रणजल रोसन बहुत अच्छे देखो मैंने दो सवाल पूछे अब मैं दोनों को बता रहा हूं तुम्हें समझो देखो बच्चा वो संख्या एक प्रकार फे जो पूरी तरह से तुम्हें दिखे कि वो सोतंत्र है मतलब उसके कोई बीमारी थी वो ठीक हो गई कोरोना नहीं थीक होता जल्दी न हो जाता यार 95-97 परसंट लोगों का ठीक हो गया तो यानि कोई बीमारी थी जो ठीक होने वाली थी और ठीक हो गई तो वो पर्मिय संख्या है अब तुम कहोगे बीमारी क्या है बीमारी का मतलब यहां है अगर उसमें दसामलो लगा है वो बटे के रूप में है भाग के रूप में है वो वर्गमुल गनमूल में है अगर वो लेकिन दूर हो सकता है जो उसमें लगा किसी भी दसा में यानि एक प्रकार से पूर्ड संख्या बन जाए सीधा सीधा तो पर्मिय होगी लेकिन जरूरी थोड़ी है कि पूर्ड बन जाए तभी पर्मिय होगी जो पूर्ड नहीं होती वह भी तो पर्मिय होती है देखो बता रहा हूं समझों जैसे मैंने बीमारी वाला एक्जामपल बताया तो देखो मेटा इसमें बीमारी एक अंडरूट लगा है और यह अंडरूट हड सकता है क्योंकि 16 क्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है एक परफेक्ट स्कॉयर नंबर है 16 बोलो है की नहीं अब नलाय का बोलता का है नहीं तुम चैटिंग कर रहा है इतना लपोटा मारूंगा ना दाथ बाहर निकल जाएगा जान लो बढ़ता लिखता नहीं बसके वाल चैटिंग करता है चलो देखो तो यह 12 हो जाएगा माइनस इसका वर्गमूल करेगा बेटा तो क्या आएगा 4 और इसमें से सब्ट्रेक करेगा तो आएगा 8 हो गया ना देखो ललू आगया अच्छे से सुन्दर से लेकिन इसमें क्या है इसकी बिमारी ना बड़ी खतनाक है यह ठीक होने वाली है नहीं क्योंकि इसका जो वर्गमूल है वह एक पूर्ड संख्या नहीं आएगा इसको कुछ किया भी नहीं जा सकता इसको ऐसे ही जाँ तो कुछ कह सकते हैं का लिखा जा सकता है लेकिन तुम ना इंत में हो तो अगर तुम्हारे लेवल से देखें नांग की लेटल से इसको कुछ भी ने किया सकता इसे इसी लिखा झासकता ने यह जू बैसे अगहां कुछ नहीं होती है पंटी सिंग पढ़ाई कर लो पंटी सिंग बिटा वार्निंग दे रहा हूं लाश्ट टाइम पढ़ लो पढ़ लो कमेंट तुम्हारा गड़बड़ा रहा है किसी का नाम लेके ना करो देखो जितने भी बच्चे किसी का नाम ले रहे ने बलग करो भई अब जितने बलग करो जिसी का नाम लेके कमेंट करें उसे तुरंट बलग करो चलो तो अब तुम कहोगे यह प्य पान क्यूं का क्या लफड़ा है इसमें यह नहीं है कि यह नहीं क्योंकि ही हल होके उस रूप में आये गए दिए name अब मैंने यह नहीं कहा कि अगर जो संख्या p Call माइनस प्लक की बाइं करो फार्ण के रूप में हो पर मियं है आगर मैंने आई से कहा होता आगर मैंने आई से कहा होता जाच तो उसकोktавать सकते थे पर्मिय है यहां पर लिख लो आर तीनों अलग अलग मैंने तो ऐसे कहा नहीं था कि पी माइनस अंडर रूट क्यूब अपन आर क्योंकि यह तो इसी रूप का है ना इसके नीचे वह लिख दो पी अपन क्यों की रूप का होना चाहिए यानि इसके जो भी अंचल पंचल चारो तरब निकले वो बराबर होने चाहिए थे जैसे देखो इसका बराबर हो गया हो गया ना देखो यहां पर पढ़ाई के अलामा तुम्हें एक और लेंग्वेज बताता हूँ तुम्हें वह ज ऐसे नहीं होनी चाहिए अगर ऐसा है तो अंदर में आने वाली संख्या क्या हो या तो पूर्ड वर्ग हो या पूर्ड घन हो आने वाली संख्या क्या हो पूर्ड वर्ग हो या पूर्ड घन हो और उस पे चिन भी उसी परकार का हो कुल मिला करके वो घनमूल वर्गमूल का हट सकता है तो पर्मिय होगी लिवे शार कि यंद्ध क्या होगी अपरमय Caitlin क्यम संख्या होगी अप्चा समझ गए ना वच्छा फिर वी किसी को कोई समस्या है तो बतादो देखो आज मैंने आप लोगों को बहुत सारा रिवाइज करवाया न यह सारे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो जो मैंने आज रिवीजन करवाया बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना आपका बहुत खतम हो गया है इसमें मैं एक कलास और लूँगा मैं उसमें थोड़ा सा और समझाओंगा तो बेटा आठवा कोईश्चन आपके सामने दिया है आप सबको दिख रहा है कहरा कि निम्लिकित में से परतेक का गुडनखंड कीजिए गुडनखंड को बेटा इंगल तो होने वाला है नहीं है जैसे मानलो मैंने दे दिया कि 35 तो बेटा तुम लिख दो 35 को पाँच गुड़ा साथ तो यह क्या हो गया 35 का फैक्टर हो गया लेकिन यहां पेग चीज समझो कि यह जो इतना बड़ा गुडनखंड है यह ऐसे तो सीदा सीदा होने वाला है नहीं ऐसे तो सीदा फीदा होने वाला है नहीं तो क्या करेंगे इसको फिर हम देखो समझो यहां से सभी समझो हमने आप लोगों को सर्बसमी का पढ़ाया था क्या पढ़ाया था बच्चा सर्बसमी का पढ़ाया था आइडेंटी पढ़ाया था बोला था कि याद कर लो इसे ले फोन पर फोन कर रहा है चलो देखो तो इसमें अगर हम देखें तो इसमें छीपा है क्या 2a का क्यूब यह बी का क्यूब यानि यह लग रहा इसमें सूत्र छीपा है क्यों भाईया छीपा है कि नहीं हां छीपा है ना बच्चा तो देखो एक बात बताओ मुझे 8a का क्यूब इसे हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं तबी बोलो हाँ इसे ऐसे लिख सकते ना बिटा लिख सकते ना बचवा जैसे आठ को तुम दो का क्यूब लिख सकते हो इसे ऐसे लिख सकते हो उसी तरह से इसको भी लिख सकते हो तो जब लिख सकते हो तब फिर दिक्कत किस बात की है यह लो और बी का क्यूब जो है इसे ऐसे बी का क्यूब रहने देंगे अब देखो तुम एक चीजा समझो । यह जो सूत्र होता है न कौन सा कौन सा जानते हो यह सब प्लस वाला बनेगा यह न रसे नला है कि हम आनश वाला के लिखा है प्लस वाला सूत्र बनेगा A-plus-otted-े------- common3 यह सूत्र जानते हो की नहीं जानते हो न? A क्यूब प्लस B क्यूब प्लस 3 A स्कॉाइर B और प्लस 3 A B का स्कॉाइर बोलो ये फार्मूला सुना था कभी लाइप में? हाँ? सुना था की नहीं? तो इसी तरज पे बच्चा देखो तुम अगर समझो तो हमारा A का क्यूब मिल गया, B का क्यूब मिल गया कहां मिला है ये? A का क्यूब मिल गया, B का क्यूब मिल गया अगले में बेटा होता है 3 A का स्कॉाइर B तो 3 और A का स्कॉाइर मतलब की 2 A का स्कॉाइर और B, B का मतलब यहां B कमान B दिया है समझते चलो जल्दी जल्दी से द्यान से अब यहां पे प्लस थ्री ये भी स्कॉयर तो ये थ्री और ए देखो जो नीचे ये फैक्टर किया जा रहा है ये इसको हल करने के बाद उपर की लाइन आनी चाहिए मतलब ये उल्टा सवाल हल हो रहा है से जान लो ये उल्टा सवाल हल हो रहा है वर्सा सिंग कुछ समझ हमझ में आ रहा की नहीं विजय आदी तिर पाठी देखो जो बात चीत कर रहा है थोड़ा पढ़लो बंदा पढ़लो पढ़लो नहीं तो गड़बड़ हो जाओगे एक ही जगा पर टूए अच्छा बी कमान बताओ तो आर्यान यादो बताओ बी कमान कितना है भाई यहां तुम्हें दिखनी रहा अभी कमान भी है और इसक्वायर है तो इसक्वायर हो गया अब अच्छा तुम लोग मुझे यह बताओ सभी क्या यह जो है इसके बराबर है की नहीं गोलो हाँ पीवियर स्टडी एडितर आप अपना कुछ काम कर लो improve पीवियर इस्टडी एडितर आप अपना काम कर लो । जो जरूरी है उसको कर लो पहले फिर हम अगर खाली हो तुम्हें दूसरा काम बता दू बहुत सारा काम है डंक्र में झो करने दो मैं इसको देख रहा हूं जल्दी बता आई है कि देखो बच्चा तुक्तल यह का क्यूब करोगे commence क्यूब आजाएगार किका क्यूब करोगे वी का क्यूब आ जाएगा 12 A का स्कॉائर B, इसको तुम देखो तो 3 और यह 4 बारा और A स्कॉायर B हो जाएगा क्योंकि 2 A का क्या है इसको देखो तो यह भी क्या हो जाएगा 6 A B का स्कॉायर यानि सब बात बराबर है तो बच्चा हम क्या कर सकते हैं भाई सहाथ सूत्र की तरह से अगर हम चले तो ये उल्टा सूत्र बन रहा है समझाने के चक्कर में कितना टाइम लग जाता है न अब हम ले लेंगे A A की जगा पे दू A और B ये अंसर हो गया अब तुम इसको उल्टा करके देखो बिटा ये सवाल हो गया ये इसका हल है ये फाइनल आंसर है ये उल्टा हो गया ठीक है फूइस्चन उल्टा दिया है तो चाहे तो उसको लिखो चाहे तो इसको लिखोगे ये इसमें और इस दोनों में कोई एक आंसर लिख सकते हो पादर खान अराधना कुमारी आदी तिरपाथी बेटा मैं तुम्हें बलाग कर रहा हूँ ठीक है आदी तिरपाथी केवल पढ़ाई कर लो वर्षा सिंग तो एकदम पागले पैदा हुई थी का कि इतना रहफट मारेंगे ना कान बंद होई जाएगा जान लो अब चलो जो नो कमेंट कर रहा है इनको सब को बलाग मारो फटाफट कि इतना नालायक पैदा हो गए यह कि मैं क्या कहूं हूँ इने चलो जल्दी स्क्रीन साट ले लो इसका दूसरा सुतर नहीं है समझ में आए सभी को क्या किया गया यह एक परकार से तुम्हें आंसर दिया था बेटा कुश्चन लाना था अगर नहीं समझ में आया अभी अगला देखो आएगा अभी अगला देखो आएगा थोड़ा सबर रखो चैटिंग ना करो गपसप ना करो पूजा कैसी हो बरसा तुम इसकूल जाती हो कि नहीं आदी तुम कितने सुन्दर लग रहे हो आच इस सुन्दर ही जब तुम्हारे अंदर हो जाएगी कि कैटिंग नहीं करेगा कोई जिनको करना यहां से तुरंत निकल लो अपनी जिंदगी कहीं जाके बर्भाद कर लो दूसरी जगा यहां पर नहीं करो चलो पढ़ लो भईया पढ़ लो भाबू अभी छोटे हो पढ़ लो थोड़ा देर पढ़ लो फिर बातचीत कर लेना अलग से मैं बता दूंगा कर लेना लेकिन अभी पढ़ लो चलो देखो अगला नेक्स्ट कुश्चन देखो इसी में जिनको ना समझ में आया यहां पर ध्यान दे 8a का क्यूब माइनस b का क्यूब माइनस 12a स्क्वाइर b और प्लस 6a b स्क्वाइर देखो बेटा यह सेम उसी तरह का है इसमें तुम्हें अपना दिमाग लगाना है चलो जल्दी बताओ मनोज यादो यह बताओ इसमें किताब है आप लोगों के पास इंटरनेट बीच बीच में कुछ मिश्टेक कर रहा है इंटरनेट कुछ गड़बड कर रहा था चलो देखो देखो बच्चा यहां से यह समझो यह A-B का होल क्यूब का सुत्र तुम जानते हो यह भईया 3A2B और प्लस 3AB2 बोलो यह फर्मूला जानते हो ना बच्चा यह जानते हो ना बाबू विसाल सी ठीक है कोई बात नहीं ना कमेंट करो देखो तो हमें क्या करना है इसी बेस पर इसको बनाना है इसका क्यूब कर लिया हो रहा था इसका क्यूब है इसका भी कर लिया अब माइनस देखो समझो A कमाना आ गया यह B कमाना आ गया ऐसे करते हैं देखो यह थोड़ा समझने वाला प्रस्ण है अगर आप इसमें थोड़ा दिमाग नहीं लगाओगे तो यह समझ में नहीं आएगा यह बहुत आसान नहीं है अगर हलके में लोगे चचा तो यह ना आएगा यह standard question है यह इतना आसान नहीं है लेकिन मुश्किल भी नहीं है जो समझ रहा है उसके लिए इसलिए समझो इसको देखो मतलब इसमें दिमाग लगाना है आपका माइंड जो है उस पर प्रेसर करके इसको समझना है यानि हमें answer दिया है question बनाना है तो भाया हो खंबा पर चड़ना है लेकिन सिर उपर करके नहीं सिर नीचे करके उपर चड़ना है ऐसे चलना है समझ रहा हो जैसे अभी हम चल रहे हैं सिर उपर है पैर नीचे है न चलने को यह भी बोल रहा है लेकिन यह कह रहा बच्चा सिर नीचे कर लो पैर उपर करके चलो ऐसे करने को यह बोल रहा है समझो तो यह A कमान हो गया यह आपका B कमान हो गया माइनस का माइनस 3 और A का I स्कौाइर A का I स्कौाइर मतलब भाई A कमान क्या बाबू 2A A कमान क्या है 2A तो यह 2A का I स्कौाइर into B B कमान क्या बच्चा B कमान देखो यहाँ पे बही कहीं से भी तुम देख लो B कमान ये B का क्योग जो है ना मतलब B है ठीक है और प्लस की जगा पे प्लस अब देखो फिर से 3 A A कमान कितना आया था चल बताओ सबी बच्चे बताओ A कमान A क पुरारी जाट वर्सा सिंग देवान तिरपाथी अनुज जल दी बताओ A कमान पूछा मैंने पेटा A कमान है 2A अब गदहा ये 2A नहीं था और B का स्कॉयर B कमान तो B है तो इसका स्कॉयर कर लो लीप दो इसको मूँ से लीप दो कर दो इसी में सब हो गया ना अब देखो बच्चा तुमें एक चीज ये समझो कि 2A का क्यूब करेंगे तो आठे क्यूब आएगा B का क्यूब करेंगे तो ये B का क्यूब आएगा किना आएगा बताओ जल्दी बताओ सभी आगे देखो अगला इनका जब तुम हल करोगे बेटा दो दूना चार हो जाएगा चारतियां ही बारा बारा एका स्क्वाइर भी आएगा माइनस का माइनस ये प्लस का प्लस यहाँ पे है तीन दूना च्छे और A और B का स्क्वाइर आएगा न यानि तुम इन आप देखो राजा तो ये सब बराबर जितना है इससे ये आ सकता है न आ जाएगा न और उसी फार्मूले पे चलो बेटा जैसे जिस पे तुम्हें मालूम था भी तक क्या हो गया फिर ये मैं सुत्र तुम्हें बहुत अच्छे से बताया हूँ सर्वसमी का आइडेंटी ये 2 A माइनस B का होल क्यूब ये हो गया आंसर सारा खेला इसी का था ये लो हो गया नहीं ये आंसर इसको क्यूब है तो चाहे तीन बार लिख दो ये अथवा 2 A माइनस B 2 A माइनस B और 2 A माइनस B मतलब इस में चाहे इस में दोनों में से एक हो सकता है फाइनल में ये लिखना ज़्यादा अच्छा रहेगा सर्वसमी का जिनको नहीं आद है उन्हें समझ में नहीं आएगा बिल्कुल जल्दी से हमारे जितने भी साथी जुड़े हैं इस सेशन को बाबू लाइक कर दो खटापट लाइक कर दो बहुत जल्दी 200 पलफ लाइक करो तुरंग 175-76 हो गया है सिर्फ 20-24 करना है बढ़ स्क्रीन साथ ले लो जल्दी से आगे बढ़ें राम बहादूर सिंग भाई रभी संकर तुम तो इनका जैसे मूझ खुला वैसे दबा दिये देखो फाल तू कमेंट ना करो नहीं तो हमारे खिलाडी तुम्हें बलाक भी कर देंगे भी जान लो फाल तू कमेंट ना करो जल्दी करो फट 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 हो गया चलो अब यह बता मुझे अठवा प्रस्न का वेटा दो पार्ट तो हो गया तो पार्ट हो गया ना अगला पार्ट इसमें और भी है क्या भी आए एक्सरसाइज टू पॉइंट फाइप एंसी एरिटी मैथमेटिक्स जो है नाइन्थ वाली इसमें आठवा में कितना पार्ट था रेच अच्छा पांच पार्ट पांच पार्ट है इसमें अभी तो दूइये हुआ है चलो अगला देखो आप लोग क्या कह रहे हो इसमें के सारे पार्ट कराऊं या मैं इसको छोड़ दूँ अब बताओ भाई कितने मात्मा हैं सारे पार्ट करवाऊं या छोड़ दूँ अब एकसो पचीस एक्यूब एकसो पांचीस एक्यूब एकसो पांचीस एक्यूब जल्दी करो बहुत अच्छे बेरी गूड हमारे बच्चे सबसे अच्छे आगे बताएं ठीक है पुसी सिंग राहुल को बलाग करें ठीक है बहुत अच्छी बात है अब आप खुद बलाग करिये ठीक है आप ही की नाम से लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं ना पुसी सिंग आपका नाम लेकर के लोगक मेंट करते हैं मों काम करना जो भी Noah kaziिया के कमेंट करेगा इसके मेंट की करनीकि करना उसके जो यूजर म penalty कर्देना ठीक है बस कि ý terra sand ठीकै अब आप खुद बॉलब कर से चलो देखो बच्चा मैंने आपको सूत्र बताया है सूत्र समझो यहाँ पे कौन-कौन सा फर्मूला था भाई यह A-B का होल क्यूब यह सूत्र तुम लोगों ने पढ़ा है पढ़ा है न बिटा तो इसमें क्या होता है A-B-3 A-B और यह A-B बोलो यही होता है कि नहीं इसको थोडा सा और जब हम माडिफाइड करते हैं और आगे थोड़ा हल करते हैं तो यह ऐसे बन जाता है भई इसका अंदर में गुड़ा हो जाता है A-A में तो A-A-Square हो जाता है अब यह माइनस और यह माइनस यह प्लस हो जाता है 3A और B का B में गुड़ा हो जाता है तो B का इसको है बात समझ में आया ना सबको तो बेटा ये सूत्र इसमें अपलाई होगा मतलब हिया से उठाओ हिया पटक दो कई से मैंने अभी बताया ना जैसे खंबे पे चड़ना है हाथ पकड कई से लोग चड़ते हैं इसमें खंबे पे चड़ना है लेकिन हाथ नीचे करके पैर उपर करके चड़ना है मतलब आंसर है ये फाइनल में दिया है इससे कुष्चन लाना है समझ रहे हो ना बेटा तो देखो यहां पर समझो ठीक है बहुत अच्छे खुसी आने लगा आपको ना बला करना बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए ठीक है तो आप देखिए 27 को क्या लिख सकते हम तीन का क्यूब भाई ये एके वही पुराने वाले एके हैं कि कोई नया वाला एके है आपको तुम्हा ट्रेटर बनाया गया था ना आप कैसे गया वो गए चलो माइनस आप देखो समझो यहां से समझो अब यह सूत्र मिटाना नहीं था वसे तुम लोग जानते हो फार्मूला ना जानते हो तुम्हें फार्मूला मिटा देता हूं क्योंकि यहां पर जगा नहीं है चलो अच्छा यह बताओ 27 को हम तीन का क्यूब लिख सकते हैं बोलो हाँ या नहीं किसको लिख सकते हैं न लिख सकते हैं तो ऐसे लिख लो और चीज एक और समझो भई 125 को बेटा हम क्या लिख सकते हैं पांच का क्यूब लिख सकते हैं न लिख सकते हैं तो चलो फिर जब लिख सकते हैं तो रोंका किफने है यह लो माइनस आप देखो ये फर्मूला अपलाई हो रहा है कौन सा जार मुझे फिर लिखना पड़ेगा जाई फालतुक जा रही है चलो लिखाई देता हूँ ये सूत्र लग रहा है ये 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 ठीक है समझ में हारा भाईया सिवकांत समझ में आ रहा ना अस्वनी कुमार अनुस्का सिंग ठीक है बहुत अच्छा है अनुस्का वेरी गुड देखे समझ ये माइनस में होगा अंसर प्लस में नहीं होगा माइनस में होगा देखो बेटा ए का क्यूब इसकी जगा पे तीन का क्यूब हो गया minus b का cube b का cube की जगा पे 5a का cube हो गया minus तो यहाँ पे minus 3 तो यहाँ पर 3 a का square अब a का मान क्या है मुझे बताओ जल्दी बताओ सभी अब एक गदहे a का मान यह यहाँ पे a कथा नहीं मान 3 है तो 3 का square a हो गया b b का मान क्या है अभी यहाँ से रखा था था ना b का मान कहा है यह पांच a है b का मान यानि यहाँ तक हो गया यहाँ तक हो गया देखो जो सुरू से समझ रहा है दिल और दिमाग दोनों यहीं लगा रहा बेटा उसी को समझ में आएगा ये बहुत आसान नहीं है ठीक है ये बहुत आसान नहीं है जो सुरू से समझ रहा प्यार से को समझ में आएगा चटपटे कर लो अर जिन लोगों को मडरेटर बनाया गया जिनका कमेंट ब्लू कलर में आ रहा है आने फिर करेंगे तो प्रबड़ रहा है प्लस की जगे प्लस प्लस अब आज बंद हो गई थी ना अब आने लगी यह माइक्रोफोन भाई थोड़ा बिमार हो गया बाबू यह थोड़ा बिमार हो गया बेचारा बहुत दिन से काम कर रहा है अब बिमार हो गया तुला चलो तो तीन और ए ए कमान तीन भी कमान पांच अब बताओ आने लगी ना आने लगी ना आवाज मैंने कहा था कि जिन लोगों का कमेंट ब्लू कलर में आ रहा बेटा वो थोड़ा जिम्मेदार हो गये कंठी पाहिन लिए हैं अब वो चैटिंग नहीं करेंगे सुन रहा हो ना वो चैटिंग नहीं करेंगे किसी से चलो मतलब चटपटी वाली यह हो गया आप देखो समझो यहां पर अब देखो यह इतना आपके पास है कितना है मैंने यहां पर क्या किया रख दिया ना अब बैटा यहार पर यह समझो जब तुम इतना मान है तो इसकी जगह पर इतना लिख सकता है ना तो बलौ ऐसी आप neste का होल क्यूब हम इसको लिख सकते हैं तो बाबू 1003 और B कमाणippy है और होल क्यूब अधिये लाने के लिए इतना ओजाहे किया गया बात समझ में आया ना हां हो गया अंसर अंसर हो गया चचा लिख लो जल्दी चलो जल्दी करो लिख लो फटा फट लिख लो लिख लो इसको तुमें काम और भी कर सकते हो चाहे तो ऐसे लिखो या इसको ऐसे भी लिख सकते हो तीन बार में रिखो तीन घात लगी है तो ये तीन बार में आयेगा ये दोनों आंसर हो गया लिख लो तो ये फाइनल आंसर हो गया इसक्रीन साट ले लो बाबू सभी जितने भी हमारे साथ ही जुड़े हैं इस सेशन को तुरंद लाइक कर दें आपकी जिम्मेदारी है उसे समझें बहुत जल्दी आप लोग इस कलास को लाइक कर दीजिए और अगर नए नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें परते एक साम को साथ से आठ बजे बिलकुल फ्री यूटूब पर पढ़ाया जाता है एकदम फ्री एक कवड़ी नहीं लगता है नहीं सब फ्री अच्छा मैं एक पवल कर रहा हूं आप लोग उसमें Yes या No करना इस्का इसका गुले पहले द्यान देना आप लोग केवल Yes या No करना रिक्षे मैं लिख रहा हूं कुश्च popular मुझे एकविए ये मिनेट देना प्लीज आप लोग जाना नहीं आप आपर बताओ मुझे क्लास वे काये को भाग रहा है क्लास नाइन्थ साइन्स एस सी आई एन सी ए लाइव लाइव देवन एम से चलती है आप जानते हो ठीक है बोलो क्लास नाइन्थ साइन्स का टाइम साथ बज़े से ठीक है बताओ हाँ या नहीं हाँ क्लास नाइन्थ साइन्स लाइव का टाइम ठीक है चलो आप लोग इस पर जबाब दे दो मुझे उसके बाद आगे बढ़ते हैं इसको लिख लो भया जल्दी से लिख लो बाबू और हाँ मैंने कुईश्चन आप लोगों से किया है पॉल में आप लोग उसका मुझे जबाब देना अगले प्रसन की तरफ आगे बढ़ते है चलिए तो मैंने एक कुईश्चन आप लोगों से किया आप लोग उमीद करते हैं उसका जबाब देंगे या फियर नू और अगर यस तो सुबह साथ बजे आया करो सुबह साथ बजे आया करो बेटा सब ही देखो किसी का स्कूल सुबह साथ बजे नहीं रहता है पढ़ लिया करो तब जाया करो चलो तो यह आपका हो गया थार्ड पार्ट आप लोग यह बताओ तच्छा नो की एंसी आर्टी गडित परस्ना वाली दो दसामलो पांच परस्न संक्या आठ का मैंने तीन पार्ट बता दिया तो क्या मैं चौथा बताऊं बोलो चौथा बताऊं की नहीं जल्दी बताओ बेटा चौथा बताऊं की नहीं ठीक है जो लोग टाइम बदलना चाहते हैं मैं उनके बारे में डिसकस करूंगा कभी अभी तो आज मैं नहीं बदल रहा हूं अगर टाइम बदलेगा बेटा तो रच्छा बंदन बात से बाद उसके पहले नहीं बदल सकता है जो नहीं पढ़ सकता है उस टाइम पर उसकी कलास हम रखे रहेंगे उसके लिए मुझके लिए रखे रहेंगे वो कहीं से आएगा तब दे देंगे बाद में तेली गराम पर भेज देंगे पढ़ लेना अगला पार्ट लिखो अगला पार्ट लिखो भाईया लिखो बाबू लिखो एकसो आठ एबी स्क्वाइर सब माइनस है का नहीं है प्लस इसका आंसर बताओ कितना आएगा क्या आवाज नहीं आ रही क्या भाई आवाज नहीं आ रही क्या क्लियर नहीं आ रही है सही तो आ रही है इसका अंसर बताओ कितना आएगा सही तो आ रही है चलो ठीक है तो बच्चे इसका जल्दी से बताओ कितना आएगा देखो बाबू ये बहुत आसान है बहुत ही सिंपल सा है जैसे ये फार्मूला खबाय यार यह सब पागल हो गया का हवाज आ तो रही है ना बोलो हाँ हवाज आ रही है ना चलो देखो देखो बच्चा यह मेन फार्मूला है विटा a माइनस b का होल क्यूज des equal a का क्यूज minus b का क्यूज minus 3 a square b और PLUS, यह 3, यह 20 को है, यह आपका मुक्षे सूत्र है, किसी LINE पर हमें चलना है, ठीक है? किसी LINE पर हमें चलना है, ठीक है ना बच्चा, देखो समझो, इसको ना बताऊं क्या? कर लेना, याँ याँ, आब नहीं बताऊंगा इसको, मैंने इसमें का पहिला पार्ट बता दिया, दूसरा बता दिया, तीसरा बता दिया तो कभे लूंडे तुम लोग चाउथा नहीं कर सकता का? चाउथा पच्वा दूइनो करना आप, चलो सुनते नहीं हो सीधे न, इसलिए बोलना पड़ता है अब ये सारा पार्ट करोगे, इसका अंसर बताओ सबसे पहले ये जो नो बकलोली कर रहा है न, मैं इसको बताता हूँ अभी ससुरा को इनको ये पढ़ने लिए नहीं आता है देके वल जुगार खोजने आता है और जुगारे खोजते खोजते इसकी जिंदगी भी बीच जाने वाली है नहीं बताऊंगा आँ इसको कौनो इसमें हमारा साथी भी जुड़ा है, कहरा इसको मत बताईए ठीक है, देखो तीन-तीन माडरेटर जुड़े हैं आज अगर इसमें भी कोई बात कर ले रहा है, तुम तीनों लोगों से बचके तो फिर समझ लोग की लानात है तुम पर रवी संकर, खुसी और एके तीन लोग माडरेटर हैं कमेंट के लिए और अगर तुम तीनों लोग के रहते हुए भी लोग बात्चीत करें तो फिर ये कड़बढ़ें चलिए, तो अगला प्रशन पर चलते हैं, आठवा को मैंने रफा-दफा कर दिया आठवा कुश्चन हो गया, खतम नौ नमबर पर आजाओ डाटो नहीं, इनको काटो दीरे-दीरे, ये डाटने से मानने वाले हैं नहीं इतका हावत है ना, लातेक देउता बाते से नहीं मनतन ये वामा के है नाइन नमबर कुश्चन पर आजाओ भाईया खुशी और रभी दोनों अपनी जान बचा के वाइठे हूं का बोलें सत्यापित कीजिए बतलब सिद्ध कीजिए सिद्ध कीजिए ये सुनो तुम लोग केवल टाइम आउट करना बस पर्मानेंट के लिए हाइड ना करना क्योंकि सब अपने ही साथ ही है एकदम से बलाक कर दोगे ति कभी अनबलाक नहीं होंगे इसलिए पांच मिनट के लिए होल्ड करना अगर फिर भी ये वही करें सब एकदम से कर देना देखो बच्चा इसको सत्यापित करना है इसमें का पहला पार्ट है यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब इक्वल यक्स प्लस वाई मतलब ये सर्वसमिका दी गई है बच्चा तुमको और इसको सिद्ध करना है ये लो ये एक आइडेंटी दी गई है आपको इसे प्रूब करना है प्रूब करके आपको इसको दिखाना है कि ये सही है ठीक है विपिन कुमार समझ में आ रहा है लाइब सॉंग निखिल को स्वाहा निखिल को भाई बता दो इसब ठीक है कि ने इनको बता दो पहले इनको होल्ड कर दो तो चलो देखो आप लोग यहाँ पे समझो अभी अभी मैंने आपको एक और सर्वसमिका बताया था ना नाइन नंबर को करने के पहले बच्चा देखो एक चीज समझो तुम यहाँ पे वो क्या है वो का है हमें पता है तुमको भी पता है इसका सूत्र जानते हो ना इसका सूत्र जानते हो ना कि नहीं जानते हो देखो मैं तुम्हें बताता हूं यहाँ समझो यक्स प्लस वाई इसका होल क्यूब यह क्या होता है बच्छेबाद देखो यहां से समजो थोडा सा समझो तो नरजा यहां समझो क्येते का फिल्क कीूब यह क्यो 9 यह राओंश क्योब का प्लस्ता ही क्योब्र ग्यांनी अची प्लस बीक्य खिलाक mee ब्रश्विंद के यह प्लस वाई पहले बता है कि नहीं पहले संदीब रावत पहले पढ़ाई कर लो फिर हम तुमसे बात करेंगे बाद में पहले पढ़ लो पढ़ लो पहले पढ़ लो यह होता है न तो हमें जो यह सूत्र दिया है जो सिद्ध करना इससे कोई मतलब नहीं है हम पहले यहां लिखेंगे इनको हटाओ किनारे मारो द दोलात बगल कर दो यहां पे लिखो हम जानते हैं अब का जानते हम हम यह फर्मूला जानते हैं इसको लिख दो आप उपर ले जाके चलो जो दिया है उसको दिये रहने दो हमें उसको सिद्ध करके दिखाना है बस हमें इसको लाके दिखाना है कि इतना बरावर इतना होता है हम जानते हैं यक्स प्लस वाई जालो जानते हैं अब देखो बेटा यहां से समझो बी नो देट ओके इंगलिस में लिखोगे बी नो देट अब देखो बच्चवा हम कहा करेंगे ना चुकि हमें इसको लाना है बरावर इसको अकले दिखाना है ना देखो यहां दिया है ना तो हम इसको इधर छोड़ देते हैं बाकी सारा टीम इधर ले आते हैं समझना तो यह यक्स प्लस वाई का होल क्यूब माइनस यह तीन यक्स वाई और यक्स प्लस वाई हो जाएगा और यह बराबर यह खलुआ और मोहन दोनों एक तरफ अकले बचेंगे सबको समझ मैं आ ना बेटा यह जितना मैंने अंडर लाइन किया है इन दोनों छोटकववा को छोड़ करके इधर साइड बाकी यह चाचा लोग इधर आ गये समझ मैं आ न सबको यह इतना जितना मैंने उपर फेंडर लाइन किया है यह इधर आ गया दूफरी साइड तो यहां पे चिन जो प्लस था बेटा माइनस हो गया और यह वैसे का वैसे रह गया अब देखो अब तुम कहानी समझो अब तुम कहानी समझो रियल वाली अब क्य होने वाला है इनको अगर हम एक बार इधर लाके लिखें फिर उनको उधर लिखें तो बात तो वही होगी बात तो वही होगी तो हम एक काम न करें इनको इधर उधर काहे को लिखें इनको ऐसे न रहने दें इनको हम आई से न रहने दे जाई से हैं ये क्यों नहीं लेकिन तुम लोग समझ भी तो न पाओगे चलो ठीक है इनको इधर ले आओ फिर इनको इधर ले आओ थोड़ा सा समझने में अटपटा लगेगा फिर तुम कहोगे समझ में नहीं आ रहा है इनको ऐसे लिखो मैंने पालहा बदल दिया बस बाकी कुछ नहीं करा है फिर पालहा बदला है इनको इधर ले आए हैं इन सबको उधर ले गए बस इसको सीधा करने के लिए उल्टा हो गया था अब देखो बच्चा यहां से तुम समझो अब यहां से तुम कहानी समझो पूरा क्या होने वाला है क्या होने वाला है अब तुम समझो मिटाएं इधर साइड में जगा है, हो जाएगा न यहां पर थोड़ा छोटा करके लिखेंगे आ जाएगा चलो अब उधर देखना, समझना देखो बच्चा इसमें यक्स प्लस वाई है इसमें भी एक्स प्लस वाई है है ना बेटा बीच में माइनस है तो हम क्या करेंगे ना हम इसमें यक्स प्लस वाई कॉमन ले सकते हैं बोलो ले सकते हैं कि नहीं सर्वेश कुमार कुंदन गुपता ले सकते हैं कि नहीं बोलो हाँ तो बच्वा हम कहा करेंगे इनको ऐसे लिख लेंगे चुप़े से यक्स का यह क्यूब और यह प्लस वाई का क्यूब इक्वल इसमें यक्स प्लस वाई कामन ले लेंगे मुझे लग रहा आये गा नहीं उसमें जगा है नहीं कैमरा थोड़ा उधर गुसकाता हूँ आये गरुको थोड़ा उधर खिसका के दिखा रहा हूँ टेंसन मत लेना जाना नहीं मैं एक अई स्क्रीन में पूरा दिखा अब भागना मत टेंसन मत लेना चलो ठीक है बड़ गई ना चलो ठीक है जगा बड़ गई अब समझो मुझे एक करी स्क्रीन पर दिखाना है पूरा हल तो बच्चा जब इसमें हम यक्स प्लस वाई कामन ले लेंगे बच्टा तो ये स्क्वायर में बचेगा अंदर में ना समझो यक्स प्लस वाई का होली स्क्वायर बचेगा और माइनस ये तीन यक्स वाई बचेगा बोलो दिख रहा है कि बाहर निकल गया फॉलो दिख रहा है ना यहां के बाद मैंने क्या किया इसमें से x प्लος y निकाला इसमें से x प्लस y निकाला तो देखो यह तीन गहात था एक निकल गया इस लिए दो गहात बछा कि इतना सबको समझ में आया बोलो यस सबको समझ में आया बोलो यस चलो अब देखो बात बन रही है सिस्टम सही हो रहा है न अब कि युकांत पढ़ाई कर लो भाईया कर लो पढ़ाई पर कर लो कर लो देखो जो समझेगा उसको समझ में आएगा जो ना समझेगा उससे बिल्कुल ना आएगा पेटा अब देखो एक चीज समझो यह यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब इक्वल देखो A प्लस B का whole square ये सूत्र जानते हो ललू कि नहीं पहले मुझे इमानदारी से बताओ ये सूत्र कितने बच्चे नहीं जानते ही बताओ ये सर्वसमिका जानते हो ना अब इसमें यही सर्वसमिका लगेगी बीच में यही वाली लगेगी थोड़ा छोटा-छोटा भले दिख रहा होगा न अभी मैं तुमको जूम करके दिखा दूँगा टेंसन मतलो अभी एक एक पॉइंट जूम कर दूँगा रुके रहो तो यह हो जाएगा पेटा यक्स प्लस य ऐसे रहेगा अंदर में सर्वसमिका लगजाएगी 2A स्कॉायर प्लस 2A भी हो जाएगा न rijम एक का मतलब इसमें 2 एकस ओई मैं और प्लस अधा का स्कॉायर का मतलब इसमें वाई का स्कॉायर और माइनस 3 एकस उए पूरा दिख रहा है ना पूरा दिख रहा है ना मैंने क्या किया इस सर्व समिका को ओपन किया इतना दूर इतना देखो इस्टेप बाई स्टेप जो समझ रहा है उसको समझ में आ रहा है और जिसको नहीं समझ नहीं समझ रहा है तो ठीक है कोई बात नहीं अभी मैं जूम करक चलो ओ धिकहे ना बच्चा तो लो इदर साइड का में तुम्हें जूम कर देता हूं यह लो इतना समझ लो फिर मैं अभी और उधर का दिखा दूँगा है चलो इतना समझ लो इतना समझ लो इतना पहले समझ लो फिर उधर का दिखा दूँगा पूरा दिखा दूँगा पहले इतना समझ लो तो बेटा देखो यह फाइनल में हो जाएगा एक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब इक्वल एक्स प्लस वाई अभी पूरा दिखा दूँगा एक बार में टेंसन मतलों अब यह प्लस 2xy और यह माइनस 3xy बेटा यह दोनों घट जाएगा तो दोनों घटेगा तो x का स्कॉयर माइनस xy और प्लस y का स्कॉयर बचेगा मुझे एक बात बताओ तुम्हें सिद्ध क्या करना था जो सिद्ध करना था वही आ गया ना लिखदो इती सिद्धम आता हा सिद्ध हुआ हो गया की नहीं हां बोलो हो गया सिद्ध की नहीं हो गया हो गया ना बच्चा अब चलो इनको मैं तुम्हें थोड़ा थोड़ा दिखा देता हूं स्क्रीन साट ले लो इतना मैं वह भी दिखा दे रहा हूं पीछे वाला जल्दी करो इतना स्क्रीन साट ले लो यह पहला इतना था यह पहला इतना था इधर साइड में जो अभी स्क्रीन पे दिख रहा है यह पहला था यह पहला था ठीक है और यह दूसरा भाग इधर साइड में लगाई इसमें खा question एक है दोनों को अगर मैं तुम्हें एक साथ में दिखाऊँ तो कुछ ऐसे बनेगा ये लो screen start ले लो अगर लेना चाहो तो मैं आगे बढ़ता हूँ अब इसको छोड़ के पूरा full screen में तुम्हें दिखरा चलो को गया ना अभी बच्चा लिख लिया चलो तो आपका ये nine number का पहला part हो गया ये बता इसका दूसरा part कौन कौन कर लेगा इसका दूसरा part कौन कौन बच्चा कर लेगा बोलो कर लोगे ना बेटा की नहीं कर पाऊगे यक्सक्यू प्लस यक्यू बराबर करी साइड आये तो नहीं तो माइनस होगा क्या देखो कोई question कर रहा है कि यह इधर साइड आयेगा तो माइनस होगा ठीक है मैं तुमारी बात समझ रहा हूं सुनो सुनो, देखो ये पूरा पूरा इस साइड आ रहा है न, और ये पूरा पूरा बेटा उस साइड जा रहा है, तो जब बराबर का लेना देना हो रहा है, तो कोई करजा नहीं होता है, समझ रहे हो ना अगर ये सिर्फ अकेले इधर आता इधर से उधर ना जाता कुछ तब तो माइनस होता लेकिन पूरा इधर कपथ उधर आ रहा उधर का उधर आ रहा मतलब कुर्शी बदली जारा है तुम मेरे पर बैट जाओ भजां कीशल्ग सबाइब बैट जाओं तो एसे में कोई माईनख नहीं होता है कि एंटीक एक सबी बच्चे का दूसरा पार्ट कर लेंगे ना, कि नहीं कर पाओगे भाबी। निम्निलिखित में से परतेख का गुड़नखंड कीजिये गुड़नखंड पीजिए देखो अब यहाँ पर आप समझो बच्चों गुड़नखंड मिन्स आपको जान रहे हो फैक्टर करना है लेकिन यह सिंपल से नंबर नहीं है यहाँ पर आपको equation दिये गए हैं उनके factor करने हैं थोड़ा सा इधर question कट रहा है मैं बलर कर रहा हैndaali तो मैं आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं जैसे मैं हटता हूं यह मुझे खोजने लगता है कहां गया कहां गया वह आदमी मुझे खोजने लगता है तुरंद छलो आफ देखो क्लियर है iOS sellout को इस में का फ़र्सि பार्ट है बच्चा 27vae क्यूब कि 125 जेड क्यूब कि इसका क्या करना है हमें गुड़न खंड करना है तो आप लोग कर लोगे पहले बताओ हां कि कर लोगे हो चचा लोग जल्दी जल्दी सभी साथी सेयर कर दो बाबू अभी सेख अंसिका सरोज सिवं बिसकर्मा जी कमेंट आपके आरे मुझे दिख रहे है ठीक है सबका कमेंट मुझे दिख रहे है राहुल जी आपका भी कमेंट आ रहे है ठीक है प्रिया मिस्रा सरी प्रियम मिस्रा सनी आदो हरी केस चलो ठीक है देखिए बच्चों इसमें एक आइडेंटी यूज होगी आप सबने पढ़ा होगा एक सर्वसमी का x का क्यूब प्लस y का क्यूब एक्स प्लस y और x का स्क्वाइर x y y स्क्वाइर सम्थिंग ऐसे था ना उसी आडेंटी का मैं तो उसी लिए बना हूँ आपको पढ़ाने के लिए और मैं पढ़ा भी रहा हूं आप लोग अपनी जिम्मेदारी समझिए देखिए मैंने पूरी विवस्था करके आपके लिए कलास इस्टार्ट कर दिया है कि आपकी कलास बंद नहीं होनी चाहिए लाइट चली जाए अ आपको पता भी नहीं चलेगा लाइट जा रही क्या रही चलो वाकी वीडियो क्वालिटी बहतर नहीं होती थी वह भी होने लगी और क्या चाहिए और हाँ जिनको मानिटर बनाया गया है देखो बाबु कोई भी किसी को बलाक नहीं करेगा यह बात अपने दिमाग में रख अगर किसी को मानिटर बनाया गया है तो तुम एक दूसरे को बलाक नहीं करोगे चलने शुरू कर जाए तो बच्चों आप लोग पिलीज निवेधन हैं सेयर कर दो जल्दी जल्दी सेयर कर दो हम सुरू करते हैं टाइम बिताना अच्छा नहीं है समय बहुत कीमती है बहु साथियों यह आईडिन्टी होती है आपने पढ़ा होगा सर्भसंका जी से बोलते हैं एक्स प्लस वाई का क्योड़ इक्वल एक्स प्लस वाई और दूसरे वाले कोश्ठक में आपका होता है स्क्वाईर में एक्स का स्क्वाईर माइनस एक्स वाई और प्लस वाई का स्क्वाईर यह होता ना बाबू होता है ना देखो यहां पे जो 150 प्लस पहले से लिखा था यह इसमें इक्स्ट्रा है इसको में मिठा देता हूं आप लोग सभी ये बताओ इसमें से कितने बच्चे हैं जिनको ये सर्वसमी का याद है इमांदारी से बताना जोट नहीं बोलना ललन बेटा याद था तुम्हें प्रिया सर्मा देर हो रही है अब देर हो रही है देखिए ये X का क्यूब है न मुझे ए लिख सकते ना भाईया लिख सकते ना बाबू तो 27 को हम 3 का क्यूब लिख सकते हैं तो इस तरह से इसे हम 3 और Y क्यूब को तो Y लिखी सकते हैं बोलो कितने में किसी को कोई दिक्कत है नहीं न प्लस 125 को लिख सकते हैं बाबु हम 5 का क्यूब साथ में जड लगा है तो 5 जड का क्यूब बस हो गई कहानी खतम पैसा हजम मान रख दो आ गया फटा फट मान रख दो बेटे आ गया तुरंत आ गया तुरंत राजकुमार चावरसिया कुछ समझ में आ रहा है प्रीती बिसकर्मा बहुत देर में आ रही हो कल से न मुर्गा बनाएंगे मुर्गा बनाएंगे कुकुड कों बोलना फड़ेगा याद रखना या तो टाइम से आओ X प्लस Y देखो बच्चा यक्स कमांग 3Y, Y कमांग 5Z तो ये 3Y प्लस 5Z ठीक है अब देखो बेटा यक्स का स्कुायर तो यक्स कमांग हमारे पास क्या है यहां से देख लो यक्स कमांग 3y x कमान है y कमान 5z है तो x कमान 3y है तो यह हमारा वाजाएगा 3y का स्क्वाइर ठीक है फिर y नहीं y नहीं मैनस और यह अलग दिखे इसलिए यहां पर मैं बढ़का कोश्ठक बना लेता हूं जिससे उधर का पार्ट अलग दिखे माइनस xy x कमान यहाँ से 3y साइड हो जाता हूँ बस उल्टा मैं लिख नहीं पाता हूँ x कमान देखो 3y और y कमान है 5z देखा x कमान रखा वेटा 3y और y कमान रखा 5z बीच में गुड़ा का चिन छीपा था मैंने गुड़ा का चिन लगा दिया अब देखो प्लस का साइन यहाँ पे लगेगा वाई का स्क्वाईर वाई का मान पाँच जेड यह हो जाएगा भाईया पाँच जेड का होल स्क्वाईर और यह बढ़के खोष्ठक बन पस यही तो करना था इसको थोड़ा सा सिंप्लिफाई कर लो एक लाइन थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा सिंप्लिफाई करना है रूबी दुवेदी और दीपक परजापती सावधान हो जाओ नहीं जमन लपोटा मारेंगी ना कानेस हवा निकल जाए जान लो समझ गए ना चलो यह ऐसे उतार लेंगे और यह तीन तरीका कितना हो जाएगा नो देखो इसको थोड़ा मैं अर्जेस्ट कर देता हूँ थोड़ा ज्यादा बड़ा खिंच दिया था तो यह हो जाएगा आपका नो य का स्कॉयर और माइनस यह तीन पचे पंदरा वाई जेड और प्लस यह पचम पचीस जेड का स्कॉयर यह हो गया अंसर लिख लो स्क्रीन साट ले लो जल दी से चलो स्क्रीन साट ले लीजिए हो गया कम्पलीट दिख तो रहा ना आप लोग को चलो अभी सेख कुमर समझ में आ रहा है रंजु देवी देखो कोई बातचीत ना करो जिसको बकेती करना है यहां से बाग जा बातचीत नहीं बाबु देखो पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो बातचीत नहीं प्रियम मिसरा पूछ रही यक्स कैसे आ रहा है यक्स घोड़ा पे सावार होके आया है नाद होके खुसी आ गई तुम खुसी सिंग आपकी सिकायत है कि आप लोगों को बेवजह बलाख करती हो तो भीया ऐसा ना करो चलो मैं इसको मिटा रहा हूँ अब मैं इसको मिटा रहा हूँ हो गया नोट कर लो नोट कर लो भाई चलो अब इसका सिकेंड पार्ट देखो जो बच्चा नहीं लिखा था वो वीडियो को थोड़ा बैट करके नोट कर लेगा ये बताओ सिकेंड पार्ट बताऊं या नहीं क्यों भाई पंचो सिकेंड पार्ट बताया जाए कि ना बताया जाए दूसरा पार्ट है 64 यम का क्यूब माइनस 343 यन का क्यूब कुंदन गुपता कह रहे है हाँ चौदरी साहब क्या कह रहे हो आयूस तिवारी खुसी का नाम मतलो बड़ी खतरनाक लड़की वह भलक कर देगी जान लो हाँ और खुसी तुम भी समझ लो जो भी माडरेटर बना है जो भी मानीटर बना है आज ठीक है वो किसी से चैटिंग नहीं करेगा अगर वो राफ लीला करना सुरू कर दिया ना तो फिर मेरी तो विजद की है इसी 65 कर देगा वैसे यूँ हां अगर जा फूट जा तो जान लो चैटिंग नहीं करेगा वही और वैसे तो कोई चैटिंग नहीं करेगा यहां पर चैट बाक्स नहीं पुला है कोई भी चैटिंग नहीं करेगा चलो इसको कर लोगे कितने बच्चे कर लेंगे देखो मैं इसको मिटा दिया मैं रेडी चलो इनको समस्य आतीन माडिरेटर नहीं दिख रहे को जल्दी दिखा हुआ है कि देखो यह फर्मूला लगा ओगे एक्स का क्यूब माइनस वाई का क्यूब किक्वाल एक्स माइनस वाई x-y और ये x का स्क्वाईर माइनस xy प्लस y का स्क्वाईर ये सर्वसमी का आप लोग जानते हो जानते हो ना भहिया इसको जानते हो ना चलो अब क्या करेंगे इस पे सारे मान रख देना है जोको 64 को आप क्यूब में कैसे लिख पाओगे 64 को आप क्यूब में कैसे लिख सकते हो बताओ अगर 3 का क्यूब करोगे तो 3,3,9,3,27 तो देखो बच्चा एक चीज यहां से समझ लो आप लोग ध्यान से समझो जिनको पढ़ना है कलास मत छोड़ के जाना देखो बच्चा यहां से समझ लो बाबू 64 को हम लिख सकते हैं 4 का क्यूब बोलो लिख सकते हैं की नहीं तो 64 की जगा पे हम लिखेंगे 4 का क्यूब और साथ में यम है तो 4 यम का क्यूब यानि 4 यम का क्यूब माइनस इसी तरह से बच्चा 343 को हम लिख सकते हैं साथ का क्यूब बोलो लिख सकते हैं की नहीं लिख सकते हैं की नहीं तो बच्चा हो यह हो जाएगा साथ यन का क्यूब अब हो गया देखो यहां से मुझे कोई बताए यक्स का मान कितना है कि अक्स का मान कितना है देखो बच्चा समझो जिनको पढ़ना है कलास छोड़ के ना जाना मैं बार बार बोल रहा हूं कि महुद मस्ती में ना रहो आप दूसरा काम कर लो यहां पर चेटिंग ना करो तीन माडरेटर नहीं आये हैं ठीक है अच्छा है यह सब करोगे वैसे पढ़ने वाले हैं नहीं फिर कहेंगे इनको तो खुद ही उलजा रहे हो तो मत उलजाओ इन्हें वैसे भी नहीं पढ़न पनोज ललन यादो जगदी स्पाल बेरी गुड तो देखो भाईया यक्स का मान फोर यम है बाबू वाई का मान देबन यन है ठीक है मैंने रख दिया यक्स का स्कॉयर यक्स का स्कॉयर का मतलब जान रहे हो फोर यम का स्कॉयर ये फोर यम का स्कॉयर एक चीज याद रखना बच्चा आचा मुझे एक बात बताओ तुम सब ही लोग बताओ एक देखो ध्यान से ध्यान से देखो एक बात बताओ बच्चा अगर मैं फोर यम का स्कॉयर लिखा और ब्रेकट बंद कर दिया समझ न यह इधर का side का काम है इससे नहीं मत्दब सवाल से और मैंने यह 4 M लिखा और इसका square bracket बहरे से बंद किया इन दोनों में क्या कोई अंतर है बोलो हाँ या नहीं क्या आपको लगता है कि इन दोनों में कोई अंतर है इससे नहीं मत्दब सवाल से बोलो करन मीना, अभी से कुमार, दी बेस पेटा इंटरनेट साही कर लो दी बेस इन में कोई अंतर है बोलता कै नहीं देखो मैं बताता हूँ ठीक है समझो देखो इसमें अगर अंदर में स्कॉयर लगा रहे हो इसका मतलब है बच्चा कि ये स्कॉयर केवल यम पे लगा है अगर ये स्कॉयर बाहर से लगा इसका मतलब ये स्कॉयर पूरे पे लगा है मतलब फोर और यम दोनों पे लगा है बात समझ में आई ना, ऐसे समझ लो अगर ये 4 यन यम है और इसमें square लगा है इसका मतलब ये square केवल यम पे लगा है ये यन पर और 4 पर लागू नहीं है ये यम पर और 4 पर लागू नहीं है लेकिन अगर ये 4 यन यम ऐसे है तो इसका मतलब ये सब पे है याद रखना इस बात को जैसे परदान मंतरी मोधी जी क लांच करते हैं तो पुरे देस के लिए होते हैं ऐसा नहीं फॉन करके तुम्हारेuit पास बोल दिए है उफ को एचा लगने का मतलब यह और बाहर लगने का मतलब जो था तो तुम देखी लिएए चलो बंटी सिंग भाई का कर रहे हो तुम कुछ गड़ बड़ कर रहे हो का चलो देखो समझो समझो यहाँ पे अब तो इसलिए बच्चा यहाँ पे बाहर से स्क्वाइर लगाओगे अंदर में नहीं माइनस यक्स कमान क्या है? 4 यम है इंटू वाई कमान क्या है? एक ए अनूप को भाई टाइम आउट कर दिया क्या बात है? एक बार इनको वार्निक बिना दिये टाइम आउट ना करो किसी को पहले एक बार बता दो एक बार बता दो भाई भाई रवी संकर क्या कर रहा है? सब को तुरंद फटा फटा रवी संकर कभी संकर भाई सबको टाइम आउट ना करो तुम गड़ बढ़ कर रहे हो अब चलो आगे बढ़ें ठीक है ना इतना चलिए ठीक है बेरी गुड बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड बेरी गुड चलो समझ में आया की नहीं देखो यक्स का स्कॉयर मतलब फोरियम का स्कॉयर माइनस यक्स वाई यक्स कमान फोरियम वाई कमान से बन यन और प्लस वाई का स्कॉयर मतलब से बन यन का स्कॉयर यह हो गया क्लियर आब देखो बच्चा इनको हल कर लो आंसर आ गया है इनको हल कर लो आंसर आ गया है आज मैं इन सब को क्ला छूड दिया हूँ इसलिए इनको कुछ न बोलो on आज इन सब के लिए इसन useless कोई कुछ न बोलो इन्हें देखने दो तो देखो यह 4 यम-7 यन और 4 का स्कॉर करोगे बच्चा तो 16 हो जाएगा यह हो जाएगा भाबू तो यह हो जाएगा 16 यम का स्कॉर माइनस यह 7,48 यम-यन देखो A, B, C, D किंते हो तो पहले क्या आता यम आता है क्या यन आता है यंफार मेंगो यंफार नानी है ना आता है ना ऐसा देखो समझो और प्लस साथ सता उन्चास यन का स्कॉयर यही तो अंसर है कि कुछ और है लिख लो भई मैजिकल वर्ड बेटा पढ़ लो पढ़ लो हाँ रभी संकर ठीक है अच्छा किया कल बोला था कल के लिए आज इन लोग का कुछ दूसरा आफर चल रहा है कल फिर अटाना रैगत बताऊंगा आज इन लोगों को कर लेने दो चलो इन लोगों को भी कभी कभी टाइम देना चाहिए लिख लो इस्क्रीन साट ले लो मैं मिटा रहा हूं तुरंत चल्दी करो तुरंत इस्क्रीन साट ले लो बाबू क्यों कुस्टिन होने के बाद आपके पास दस सिकंड का टाइम है पादर खान पढ़ाई कर लो भी तो कि यह सीकंड पार्ट हो गया इसका थार्ड़ पार्ट देखते हैं वैसे मुझे लग रहा है कि मुझे सारे पार्ट नहीं बताने चाहिए न पुछ पार्ट तो तुम लोग खुदसे भी करोगे है कि हम सब बता दें एकटकर तरफ Chun नहीं तो कुछ करोगे डी को तो क्या कह रहे तर्ड वाला बताओं कि नहीं मैजिकल वर्ड बैटा वीडियो बाद में देख लेना बी जी कल वर्ड को दे मैजिकल हो फिस भी पार्ट है यह नहीं है इसमें थार्ड है नहीं दो यह कुछिश्चन था तेर में आया हो तो फिर से देख लेना यह बताओ कितने बच्चा एंसी आर्टी किताब लिया है ना एंसी आर्टी बुक लिया है तो कुछिश्चन नंबर 11 खोलो इक्सरसाइब 2.5 परसना वली 2.5 है बिटा 2.5 इसको मैं कहां रखूं यहां पर जगा नहीं मेरे पास चलो यह रख देता हूं देखो इलेबर नंबर क्या कह रहा है गुडन खंड कीजिए क्या कह रहा है गुडन खंड कीजिए देखो समझो कुश्चन देखो क्या कह रहा है 27 एक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस जेड का क्यूब कुश्चन यहां में लिख रहा हूं 27 एक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस जेड का क्यूब यक्स का क्यूब, वाई का क्यूब, प्लस जेड का क्यूब, माइनस नाइन यक्स वाई जेड, ये बता इसके कितने बच्चे गुडन खंड कर लेंगे, कर लोगे न बाबू की नहीं, पढ़ाई कर लो बेटा, पढ़ाई कर लो, देखो इसमें क्या कर रहेंगे भाईया, इसमें एक नया सर्बसमिका लगेगा, अगर तुम पढ़े हो तूँ, एक नई नई सर्बसमिका लगेगी, नई नबेली, देखो कौन सी है वो, यहां समझो, देखो बच्चा, यह सूत्र होता है न एक कौन सा, यक्स का क्यूब, यक्स का क्यूब, और जेड का क्यूब, यह समझो पलस होता है, minus 3 yz ये बराबर होता है किसके जानते हो ये बराबर होता है x plus y plus z x का square कितने में आ जाएगा मुझे लग रहा कि नहीं आएगा आ जाएगा कि नहीं थोड़ा इधर लिखना पड़ेगा खीचके नहीं आएगा देखो बड़ा है ये ये सूत्र बड़ा है इसलिए मैं इसको यहाँ पर नहीं लिखना चाहता था कमेंट पर जादा ध्यान देने से दिमाग तुम लोग कर दोगे डिश्टर्ब देखो यहाँ पर x का square plus y का square plus z का square देखो बच्चा जिनके में जगा है एक है में लिख लेना सीधा सीधा ये सब सीधा सीधा है हमारे में जगा नहीं इसलिए में नीचे लिख रहा हूं ठीक है माइनस xy माइनस yz माइनस zx ये पूरा पूरा सर्वसमिका है बच्चा ये पूरा पूरा सर्वसमिका है ये और ये ये और ये दोनों बगल बगल रहेगा जगा नहीं इसलिए में नीचे उपर कर रहा हूं ठीक है राज गुपता समझ में आ रहा है पादर खान समझ रहो ना बच्चा चलो अब देखो हमें क्या करना भाया यह 27 यक्स का एक क्यूब है न इसको तोड़ लोगे 3 में य का क्यूब य जेड का क्यूब देखो यह सारा सेटलमेंट इसी पे लाके कर दोगे इस पे इसी के उपर लाके रख देना है सब ठीक है बात समझ में आ रही न तो चलो ठीक है आज इन सब को मैंने खुलम खुला छूट दे दिया है कमेंट करने के लिए चलो देखो तो 27 देखो इसको मैं उपर लिख देता हूँ समझो अब यह कुश्चन मैं इसके उपर लिख रहा हूँ समझो अब हल होने चल रहा है न देखो समझो कुश्चन नंबर 11 है 2.5 का देखो पेटा यह में कुश्चन है 27 यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब और प्लस जेड का क्यूब माइनस 9 यक्स यह कुश्चन है जिसका क्या करना है का गुड़न खंड करना है गुड़न खंड करना है ऐसे इसलिए लिखा जिससे यह सीधा सीधा तुमें दिखे देखो यक्स का क्यूब मतलब 27 यक्स क्यूब y का Q मतलब y का Q, z का Q मतलब z का Q, अब इसी में हमें क्या करना है? उपर वाले को तोड़ के सूत्र के रूप में इसको फैला देना बस समझ गए ना? आथ? समझ गए ना देखो तो 27 को बेटा हम लिख सकते हैं, 27 x Q को मैं लिख सकता हूँ कितना बोलो हां सभी बच्चे बोलो हां कितना लिख सकता हूं कि नहीं अगर लिख सकता हूं ति इस कलास को तुरंद लाइक करो देर ना करो जल्दी से फटा फट लाइक करो बाबु देखो 200 लाइक तो कम से कम पहुंचा दो अभी बर्जन टाइम में हम जल दी से सभी बच्चे एक बार दिल से लाइक करो आज मैंने चैटिंग करने की छूट दे दिया देखो किसी को कोई बलाक नहीं कर रहा है मैंने सारे माडरेटर को पीट पीट के बैठा दिया कोई किसी बच्चे को बलाक नहीं करेगा चलो देखो क्योंकि बहुत सारी सिकायतें आ रही थी तो हम तीन यक्स को क्यूब ये लिख सकते हैं 27 की जगा पे वाई का क्यूब प्लस जेड का क्यूब ठीक है समझ में आ रहा है न उसके बाद लेकिन एक चीज यहां पे होगा हमें इसे थोड़ा और नीचे लिखना था नहीं तो देखो यह आगे बढ़ेगा तो इसमें अटक जाएगा ना थोड़ा इसे और नीचे लिखना है देखो बड़े कुश्चन में थोड़ा थोड़ा अर्जेस्ट करना पड़ता है तो यहां पे अगर थोड़ा सा तुमने मिस्टेक किया ना तो बना बनाया काम चोपट हो जाता है देखो 27 को हम लिख सकते हैं 3x का क्यूब प्लस y का क्यूब प्लस z का क्यूब माइनस देखो बच्चा यह फार्मूला है ना तो 3 और यक्स का मान कितना है देखो हमें सारे मान मिल गए याद रखना यह यक्स का मान है यहीट का मान है कि लिकष दूं कहीं क्या मैं मांलिख देता हूं मानलिख लो समझने के लिए भूल जाते होना साइड में लिख लो देखो बच्चा यक्स कमान है 3x, y कमान है बेटा y, और z कमान है बाबू, z कमान है z बोलो यहाँ से याद कर लोगे की नहीं, अभी जहाँ काम लगेगा महीं रख देना, याद करके कहीं जाना नहीं, चलो ठीक है आप समझो, तो यक्स कमान 3x, y कमान y, z कमान z, अब यहाँ पर मान रख दो, देखो ना समझ में आएगा तो बताना थोड़ा कोईश्चन बड़ा है, थोड़ा कोईश्चन बड़ा है, समझ में ना आएगा तो बताना, तीन की जगा पे तीन लिखा, देखो अक्चुली समझो पहले, मुझे पता है बहुत से बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है, समझो, खंडे दिमाग से सोचो, ये में कुश्चन है उपर, कह रहा था कि इसका गुड़नखंड कीजिये, समझो, exercise 2.5 है, class 9th का NCERT Math, अगर आपके बुक से नहीं भी मिल रहा है, फिर भी तुम समझ लो गुड़नखंड करना, तुम्हें काम आएगा, मैं बता दूंगा कहा है, तुम्हारी किताब में, अभी पहले पढ़ लो, ठीक है, तो 2.5 का, question number 11 है, 11, ये गुड़नखंड करना है, नीचे मैंने जो लिखा है, ये एक सर्वसमिका है, ये मैंने जो लिखा है, ये क्या है, सूत्र है, देखो या आप लिखा है न बेटा सूत्र, ये पूरा एक सूत्र है, इसी में इस मान को लाके रखना है, समझ रहो ना, इसमें लाके चुपे से रख देना है, समझो, तो क्या करोगे, अब सूत्र के रूप में मैं जो भी हमारा कुईस्टन दिया है उसे उसी रूप में पिगलावा जैसे देखों इंटा पाथा जाता नहीं कि अधिकभी बनते देखें साचा में मिट्टी भर-हर के पलटते जाते हैं इंट बनता जाता तो ऐसा इस जो कूईस्टन का मेटेडियल है इसमें भ वहां से देख लो मैंने लिखा है तीन यक्स है वाई का मान रखोगे वाई है जेड का मान रखोगे जेड है मैंने इतना कर लिया अब क्या करना है बेटा उधर वाला मान रखना है क्या करना है उधर वाला मान रखना है ठीक है समझ रहे हो ना तो चलो कर लो उधर वाला मान रखलो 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 यह तो गुड़ा करोगे सब तो फिर उतने आ जाएगा भाई साहब इसका तो तुम गुड़ा करो तो फिर वही कुश्चन आ जाएगा आ जाएगा ना मतलब मेन हमें यह निकालना यह यह निकालना जया में उधर वाला इदर से कोई मतलब भी नहीं है तो चलो पराबर करो It is Yy. ब्रॉयों का 2 उतनी यक्स पर आपका हो जाएगा तीन ίक्स यक्स वाई की जगापर वाई जगापर जड़ समझे रहा हैं सर्म नगेत्स लग य क्यार गरीन-ध। जीलेट का स्क्वायर का मतलब इसक्वाइर ठीक है भी मैं द्खा़ दूंगा उधर करके डिन्2 मतलोग है अभी मैं उधर केवर करके भी दिखा दूंगा अब देखो माइनस यक्स यक्स कमान कितना है कोई बताएगा यक्स कमान कितना है बहुता का यह नहीं तुम कौन हो यक्स कमान कितना है यह लिखा नहीं हूं यक्स कमान तीन यक्स था न यक्स कमान यक्स कमान यक्स था याद रखना तो यहां पे हमने x का square y का square z का square कितना तो कर लिया अब ये x y ये y z और ये z x कमान रखना है बहुत ध्यान से देखोगे तब समझ में आएगा नहीं आएगा नहीं ऐसे तो x कमान बेटा 3x और y कमान y है तो y ही रख दोगे और minus y का और z कमान z है तो z रख दोगे अब उसके उधर नहीं दिखना चाहता है मैं थोड़ा छोटा करूँगा तो तुम्हें दिखेगा रुको थोड़ा सा थोड़ा सा रुको मुझे इसे जूम आउट करना पड़ेगा अब है भाई बहूँ जादा ना दिखेजा कुछ ये लो चलो जगह हो गई ना ठीक है खेल हुआ कुछ जगह हुई ना ठीक है आप देखो z y-xim and to zip जैड कमान क्या है जैड है बहु वहाँ लिखाऊ ना यक्स-कमान क्या है, 3 है, ये फाइनल में क्या हो जाएगा, जेड इन्टु 3 यक्स, मैंने 3 यक्स लिखा है, यहापे याद रखना, थोड़ा छोटा भले दिख रहा है, तो बच्चा अब इनको सब को एक में समेट लो, फाइनल में आपका अंसर आजाएगा थोड़ा जगा कम है इस वज़ा से मैंने यहां पर अर्जेस्ट किया है ठीक है थोड़ा जगा कम है तो मैं आप ऊपर का में कुश्चन कहो तो मिटा दूं देखो बहुत समझने वाला चीज है यहां पर मैंने तोड़ा गडबड किया यह बहुत बड़ा सर्वसमिका है मैं क्या करूं भई वहां से शुरू होके यहां तक खतम हो रहा है तो मैं लिखूं कहां आखिर इसको हाँ श्युए बड़ास धिरपाथि बैटा पढ़ाई कर लो राजा पढ़ाई कर लो अच्छा रहेगा यह आपका मेन इतना ही अंसर है अविञाद रखना यहाँ पर मैं इसको बराबर कर दे रहा हूं यह इतना अंसर है इसको हल करना है बर कि इसी को आप थोड़ा सा और हल कर लो, यह अंसर है, इतना मैंने गेरा है, ठीक है? तो अब मैं इसको मिटा करके उपर अंसर लिख देता हूं, स्ट्रीन सारट ले लो, इस्ट्रीन सार्ट ले लो, मैं मिटा करके आंसर लिख रहा हूं, उपर, सही हो गया हील रहा हूं मैं देखो भाई इंटरनेट खराब हो गया बाबू ये वाई फाई खराब हो गया ये मोबाईल से चल रहा है मुझे बताओ हील रहा हूं मैं चल रहा हूं देखो अगर कभी ऐसा होता है तो आप लोग भाग के मत जाया करो ऐसा कभी हो जाया तो भाग के मत जाया करो देखो फिर वो भी सही हो गया वाई फाई भी सही हो गया ये साले मैं क्या करू इनको बहुत परिसान करते हैं यार ये थोड़ा इंटरनेट गड़बड हो गया था चलो ठीक है अब तो सही चल रहा है न हाँ तो मैं क्या बोल रहा था आपको मैं ये बोल रहा था भाईया हो बाबु हो कि देखो इसको आगे हल करना था बस आंसर आ गया ना इसको करना था आंसर आ गया तो चलो यह मैंने पूरा-पूरा लिख दिया, अब यह आपका 3x का square हो जाएगा, 9x का square हो जाएगा, y का square plus z का square, minus 3x y minus y z minus z x, यह आपका answer हो गया, सबसे टॉप पे जो लिखा है, यह जो सबसे टॉफ पे लिखा है यह आपका final answer हो गया ठीक है इसको लिखलो यह आपका उत्तर हो गया ठीक है सबढ़ी समझ गए तो बोलो हाँ समझ गए तो जल्दी से बोलो हाँ यह answer हो गया उपर गौरो पंदे गौरो बैटपड़लो रेनु चोधरी तुम भी पढ़ाई नहीं कर रही हो पढ़ाई नहीं कर रही हो अब इसे एक कुमार तो इसक्रीन साथ लेलो मिटा देता हूं मैं देखो मुख्य कुईश्चन मैंने मिटाया है स्क्रीन से इस पे मुख्य कुईश्चन था इक्सरसाइड 2.5 कुईश्चन नमबर 11 था खलाफ 9 एंसे 8 इसका सारा सलूसन यह है पहली लाइन यह है जो की सूतर था सर्वसमिका थी यह मान मैंने लिखा था तुम्हें समझने के लिए यह मान मैंने इसलिए लिखा था कि तुम समझ जाओ यह आपका सर्वसमिका था यह मैंने मान रखा था पहली बार पूरा-पूरा यह एक लाइन में नहीं आ रहा है सीधा- सीधा इवले मैंने नीचे लिखा था आप लोगों की किताब में जगा है कउपी में तो यह जो मैं नीचे लिखाऊ इसको इसके सामने लिख लेना इसको मैंने हल किया है तो यह उपर अंसर लिखा है जो शुरू से देख रहा होगा वह समझ गया तो आप सभी बच्चे जल्दी से बताओ क्या आपको समझ में आया यास या नू समझ में आया ना बच्चा इकसरसाइज 2.5 के मैंने 11 कुष्चन अब तक साल्व कर दिये हैं 2.5 के 11 कुष्चन हो चुके हैं अब 12 नंबर कुष्चन होगा महेश गुपता बहुत अच्छे बाई अमित जी बेरी गुड देखिए जो बच्चे देर में जुड़े होंगे उन्हें ना समझ में आयेगा तो टाइम से जुड़ो बाबु टाइम से अगर आप टाइम से जुड़ोगे तो पका समझ में आयेगा देर में आओगे तो बीच में समझ में ना आयेगा ति करते अश्वनी जी आया समझ में ठीक है एय 45 राजन यादो रितिक पंड़े में भाजन है ने स्टड़ी किछ लोग मजा करने आते हैं क्या करोगे एह तूसरे कि मजा में क्यों खलन डाल रहे हो जो मज़ा करने आते हुए उन्हें करने दो यो पढ़ने आते हुए पढ़ने दो चलो और ट्वरी अजो आगे बढ़ा जाए फिर हानर आगे बढ़ा जाए चलो ठीक है तो बच्चा आपके 11 कुश्चन हो गए 12 नमबर कुश्चन बता दिया जाए कि नहीं 12 नमबर भी चलो मैं बताई देता हूँ आ जाये हो आप लोग तो कुश्चन नमबर 12 देखो तभी देखो प्यार से समझो तब बहतर है तो मैं वीडियो डालना सुरू कर दूँगा लाइब बंद कर दूँगा जान लो अगर आप लोग कलास को लाइक और शेयर नहीं करोगे रेगुलर टाइम पर देखो गे नहीं तो मैं फिर वीडियो डालना बंद शुरू कर दूँगा इतना टाइम बिताने से क्या मतलब भाई वीडियो बन जाएगा फटा फट चुटकियों में हाँ जल्दी से सभी बच्चे क्लास को लाइक करो तब तक मैं कोश्चन लिखता हूँ फटा फट लाइक करो बाबु देर ना करो कुश्चन नमबर 12 कहरा सत्यापित कीजिए सत्यापित कीजिए यक्स का क्यूब माइनस वाई का क्यूब माइनस जेड का क्यूब यह सारे चिन प्लस में है तीन यक्स वाई जेड यह बराबर है एक वटा दो यक्स प्लस वाई प्लस जेड और क्या है इसमें यक्स माइनस वाई का स्क्वाईर आगे दिखेगा क्या जहां तक दिखेगा लिख देता हूँ मुझे लग रहा है कि आगे नहीं दिखेगा तो मैं थोड़ा नीचे लिखूंगा आप नीचे यहां से देखो X-Y-Y-Y-Z-Y-Y-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z समझो समझो क्या कह रहा है कह रहा है सरत्यापित कीजिए या सिद्ध कीजिए इक्सरसाइज 2.5 परफना वली 12 समलो 5 परफन संक्या 12 NCRT गडित कच्छा 9 चलो समझो इनको सिद्ध करना वेटा ये आपका दायापद है ये बायापद है ये RHS है ये उलटा हो रहे है ये दाइना आत है इधर खड़ा होगा ये दाइना है ये RHS है ये LHS है तो हम RHS को ले करके हल करेंगे क्या करेंगे पर लिखो हल करेंगे और यह ले आएंगे कि कि अच्छा समझ रहा हो ना चलो हल करो यहां पर लिखो हल कि हल कि आरेचेस आरेचेस वाले पद्द से हम हल करेंगे यह लेचेस ले आएंगे आभा तिर पार्ठी केवल पढ़ाई कर लो नहीं बहुत मार पड़ेगी पढ़ लो तो आरेचेस पहले मैं उतारता हूं एक बटा दो क्याक्स प्लस वाई प्लस जेड यह मैंने उतारा पूरा पूरा याद रखना यहां पर बेटा यह मैंने यहां पर लिखा अब मैं इनको एक एक जो भी सूत्र है इनको ओपेन करता जाऊंगा समझते चलो अब यह माइनस बी का होल स्कॉयर का सूत्र में खुलेगा याद रखना ए माइनस बी का होल स्कॉयर तुम सबको पता है यह फर्मूल यह होता है एक एक स्कॉयर माइनस टू ए बी और धन बी का स्कॉयर यह सर्वसंगर जिनको नहीं पता है न कधो इसको देखलो नेए बहुत मार्ट बढ़ेगी यह सर्बसमिका जानते हो तुम की नहीं जानते यह देख लो इसी पराधारित यह सूत्र अब हम इसको इसमें रखेंगे इसमें भी लगाएंगे इसमें भी लगाएंगे और आगे बढ़ेंगे चलो तो यह हो जाया A काई स्कॉाइर माइनस टू A B तो टू यह तो बचबा मैंने एक में फार्मूला लगाया अभी अभी तो इन दो में लगाना है तो चलो ठीक है बीच में प्लस था तो मैंने प्लफ लगाया अब A काई स्कॉाइर मतलब Y काई स्कॉाइर गन B काई स्कॉाइर मतलब Z काई स्कॉाइर लेकिन मैंने फार्मूला इस रूप में लगाया है तो एक आई स्क्वाइर के बाद माइनस टू अबी तो यहाँ पर लिखो देखो कितना अंडरलाइन किया हूँ यहाँ देखो देख रहे हो यह इतना इसका माने बिटा जितना यह अंडरलाइन किया हूँ और यह किया हूँ इसकी जगा पर यह आया है अब जो दूसरा अंडरलाइन कर रहा हूँ इसकी जगा पर यह नीचे वाला आएगा एक आई स्क्वाइर माइनस टू एबी एबी के जगा पर वाई जड़ और धन B का स्कॉार मतलब Z का स्कॉार यानि जितना ये दुबारा अंडरलाइन किया हूँ उसका मान ये इतना आया इस तरह से आगे भी करते जाओ सत्यमतिवारी समझ में आ रहा है हां आ रहा समझ में सभी बच्चे कलास को लाइक करो बाबू देखो आपकी जिम्मेदारी है मैं बहुत मेनत कर रहा हूँ तुम्हें समझाने की भरपूर कोशिस कर रहा हूँ जल्दी जल्दी से सभी साथ ही लाइक करो फटा फट अब देखो बच्चा यहां पर प्लस की जगा पर प्लस लग जाएगा अगले वाले में भी ऐसे ही सुत्र खोल दोगे तो यह हो जाएगा एकाई स्कॉयर माइनस टू जेड यक्स यानि एबी और धन बी काई स्कॉयर यानि एक्स काई स्कॉयर कोनों गधा कर रहा और फास्ट करो अब तुमको समझ में वैसे ना आ रहा है मुझे लग रहा है और फास्ट करने को बोल रहा है हां मतलब इकना फास्ट जलो तो अब यह हो गया के लिए रांसर आपका आ गया है बस निकालना है देखो आंसर आपका आगया निकालना है देखो बेटा इनको थोड़ा हम और इधर खीचेंगे क्योंकि उधर जगा कम है यहां खीचेंगे एक बटा दो यह यक्स प्लस वाई प्लस जड़ ऐसे रहेगा यहां तुम समझो तीना पाल ए टीना तुमको आप टीना डिबबा बना देंगे याद रखना तुमारी इच्छा की प्रतिपूर्ती के लिए यह कलास नहीं है यह कलास चल रही है बच्चों के पढ़ने के लिए तो नंबर उंबर यहां पर ना दो नहीं तो कुछ गड़बड होगा तो फिर उसकी जिम्मेदारी भी आपको लेनी पड़े गीया कत बढ़ने दो इनको बला करो भाई ढूंड टूंड के बला करो इनको टीना डिबबा कहा गई है अराम खोर चुछ Kelman नंबर ले लो मेरा बिलिक रहा नहीं जा रहा है सबके नंबर ले लो जल्दी-जल्दी है तो लो देखो हमजो we arrived कि अब यह यक्स का है कि इसमें देखो और कहीं अप्सकाइब रहे है बोलो है पंदोश्चाल कु नहीं हाँ हाँ पुठ जा एप रहा है न यद यक्स का स्कॉएर देखों एक ये है एक्टायग यह कि उसके बाद देखो यहां पर समझते चलो Y का स्क्वाइर ूश और वाई का स्क्वाइर एक जगह और कहीं यह है तो कि कितना हो जाएगा दो गया का स्क्वाइर निकल गया इंटी न न की चक्र में हाँ अब यह आजार रुपए का विवस्ता ये गल्बण हो गया तो जलो समझो अब यह हो गया तो यक काई स्कॉर के तो तेको टल health के यह यै इसमें आए ये जेड़ काई स्कॉर तो यह जूड जाया एक गया और आए गण और यह चच्चा लोग जो अकले बचे थे माइनस टू एक्स वाई माइनस ये तू आई जेड और माइनस टू जेड एक्स ये ऐसे लिख दाएंगे बस हो गया देखो है ना कितना आसान अगर सिस्टम से करोगे बच्चा तो अच्छा है आसान है अब इसे कुमार पढ़ ले लंडे पढ़ ले बाई पढ़ ले पढ़ ले हाँ चलो देखो यहार आप लोग सुना करो भाई या ऐसे मजा नहीं आती फिर मुझे वो कुछ बोलना पढ़ता है उट पढ़ांगे अब देखो यहाँ पे दो है यहाँ पे दो है इसमें भी दो है इसमें भी दो है इसमें भी दो है सब में दो है तो सब में दो है तो हम यहाँ दो कामन ले सकते हैं जब दो कामन ले लेंगे भाई सहाब तो यह बचेंगे यह बचेंगे देखो बोलो बचेंगे न यह यक्स वाई बचेगा यह वाई जेड बचेगा और यह जेड यक्स बचेगा क्यों भाई यह बचेगा न बाबू यहां से दो से दो कट जाएगा तो क्या बचेगा वही बचेगा जो हमें लाना था सिद्ध करके यो हमें लाना था वही बचेगा बोलो बचेगा की नहीं देखो बच्वा नीचे दिख रहा है न यह बचा यक्स पलस वाई प्लस जड़ और यह बचा यक्स का स्क्वाईर y का square z का square minus x y minus y z minus z x मतलब आज तुम लोग number ले लो फिर कल से जिससे class में ना आओ ना यही मतलब है ना आज यहां से number ले लो कल से फिर video call पर देखो और दिखाओगे क्यों यही उद्देश है ना फिर मुझे देखने कौन आएगा कोई नहीं आएगा ना तुम लोग इसी लिए आए हो कमाल है भाई पढ़ लो यार लिख लो देखो हो गया यह बराबर लिख दो यह ले अचेयस देखो यह इतना बराबर क्यों आया पता है क्योंकि यह जो सर्बसमिका बेटा जो दिया गया था ना यह इसके बराबर यह इतना होता है जिसको ना समझ में आएगा बता देगा देखो जो नीचे फाइनल में आया है यह इतना ना अच्छुली यह जो नेचे आया बचा है यह इसका मान होता है किसका आरे यह इसका मान होता इसका यह सर्बसमिका है यह इडिंटी है बेटा इसका मान ये इतना होता जितना नीचे घे रहा है समझ में आया ना exercise 2.5 चल रहा है कर रहा है कि यदि x प्लस y प्लस z इक्वल 0 तो दिखाईए कि तो दिखाईए कि चलेगा चलेगा थोड़ा सरू को दिखाईए कि क्या दिखाने को बोल रहा देखो समझो x का क्यूब प्लस y का क्यूब प्लस z का क्यूब इक्वल 3xyz है तो दिखाईए कि यह x का क्यूब प्लस y का क्यूब प्लस z का क्यूब इक्वल 3xyz है यह दिखाना है सही आ रहा कि नहीं देखो भई यह बराबर के इधर कुछ नहीं लिखा है ठीक है यह बराबर चलो मैं यहां लगा देता हूँ बस मतलब यह जो है इसके बराबर है यह दिखाना है सभी बच्चे बताओ दिख तो रहा है सही ना देखो क्वालिटी चेंज कर लो बाबू आप लोग सेटिंग से 720 पर कर लोगे बढ़िया दिखेगा बसे दिख भी रहा है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है दिख रहा है मस्त दिख रहा है मस्त दिख रहा है राजा एकदम मस्त दिख रहा है चलो ठीक है तो यह क्या करना है दिखाना है हम सब को पता है आपको भी पता एक सर्बसमिका वह सर्बसमिका क्या है यहां पे लिखो सबी बच्चा पार्टी यहां पे लिखो तो थोड़ा इधर कैमरा जादा है मैं अभी उधर कर दूँगा यह सर्वसामिका है इसे लिखो सर्वसामिका देखो बच्चा यह सर्वसामिका है यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस जेड का क्यूब और माइनस का 3XYZ इक्वल यह आपका होता है X प्लस Y प्लस Z लिखते चलो फटापट यह पूरा अभी सर्बसमी का लिख रहा हूँ मैं आगे थोड़ा जगा कम है इसलिए मैं नीचे लिख दूँगा इसका अधा पार्ट X का स्क्वाइर, Y का स्क्वाइर, Z का स्क्वाइर माइनस XY ऐसे ही है ना YZ YZ माइनस ZX यह क्या है? यह आपका सर्बसमी का है इस तरह से आपका यह में सर्बसमी का है इसी की सहायता से हम इसको कर पाएंगे कुछ समझ पाए ना बच्चा? कह रहा है कि X प्लस Y प्लस Z बराबर 0 है तो हमें यह सिद्ध करके दिखाना है कि X का क्यों धन Y का क्यों धन Z का क्यों बराबर 3X Y Z के बराबर है ठीक है राम विश्वास जी कुछ समझ में आ रहा है देवान स्तिरपाथी, रोहित बिसकर्मा, सचिन, आयुस्तिवारी, नव्या गुपता सबको समझ में आ रहा है किसी को कोई दिक्कत नहीं न बच्चा चलो तो अब क्या करेंगे इस सर्वसंका को थोड़ा इधर लिखेंगे इधर साइड में थोड़ा जगा मुझे करनी थी लेकिन मैंने नहीं किया वो मैं तुम्हें दिखा देता हूँ इधर कुछ जादा ही यह गया हुआ है मुझे ऐसा लग रहा है यह लो, ठीक है, ओक है, आप चलो तो बच्चा देखो, अब क्या करना है जो अगर आप यक्स वाई जेड वाला जो मान है उसको जीरो कर दोगे तो क्या हो जाएगा पता है तुम्हें? यह को समझो इसको पहले यहाँ पे ऐसे लिख लेंगे हम सर्बसमिका पूरा-पूरा जो भी है इसी सर्बसमिका से हम हल करेंगे यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस जेड का क्यूब माइनस तीन यक्स वाई जेड यह ठीक है बराबर अब देखो कह रहा था कि यक्स प्लस वाई प्लस जेड जीरो है तो बराबर का जो यह इतना हिस्सा है यह जीरो हो जाएगा पेटा yz minus zx ये ठीक है इतना हो गया अब देखो बच्चा एक चीज़ समझो अगर इसमें 0 से गुड़ा करेंगे तो ये सब 0 हो जाएगा मतलब ये सब खतम हो जाएगा तो final में क्या बचेगा x का cube plus y का cube plus z का cube minus 3x yz बराबर ये 0 हो जाएगा अराधना समझ में आ रहा कुछ 34 सिंग्रॉल राजकुमार चोरसिया जी समझ में आ रहा कुछ बच्चा सब को चलो अब इधर का सब 0 हो गया तो बच्चा हमें सिद्ध क्या करना था ये बराबर x y z दिखाना था तो हम इसे लिख सकते हैं x का cube y का cube plus z का cube equal t x y z और यही हमें सिद्ध करना था अगर आप देखो तो यही सिद्ध करना था ना नीचे लिख दो आताहा सिद्ध हुआ आताहा सिद्ध हुआ या hence proved इंग्लिस वाले लिखेंगे ये सिद्ध हो चुका है इदर कुछ नहीं है केवल बराबर का चिंधा लगा इदर इसके इदर कुछ नहीं है जहां कट रहा है तुसीला सर्मा अभी अभी जुडी हो ना तो देर में जितनी बार आओगी सर्मा जी उतनी बार फिर से तो नहीं होगा यहां पर हाँ इसलिए अब टाइम से आओ कलास में तो अच्छा रहेगा चलो तो इसको लिख लो आप लोग उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं सब कुछ अच्छा है मस्त है बेतर है बेतरीन है ठीक है देखिए मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कुष्चन आपका परस्ना वली चल रहा है बच्चा दो दसमलो 5 कक्छा 9 की NCRT गडित है कुष्चन नंबर 13 है 13 है तेरा नंबर कुष्चन है कहरा कि यदि X प्लस Y प्लस Z बराबर 0 हो तो दिखाइए कि X का Q प्लस Y का Q प्लस Z का Q इक्वल 3XYZ यह सिद्ध करना है आधित्य परिहार जी गुड़ इबनिंग गुड़ इबनिंग देवांस विकास जी गुड़ इबनिंग तो बच्चा क्या करना है हमें एक सिंपल सा सर्वसमिका लिखना है यह सर्वसमिका होती है इसको तुम लोग को याद कर लेना चाहिए जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है यह सर्वसमिका तुम्हें याद रहना चाहिए बच्चा यह क्या है सूतर है बाबू यह सूतर है यह मैंने जीरो कर लिया इतने को और ये फाइनल में इधर का सब जीरो हो गया आगया उत्तर कितना ही करना था समझ में आया तो सभी बच्चे जल्दी से इसका स्क्रीन साट ले लीजिए फिर मैं मिटाता हूँ चलो जल्दी करो स्क्रीन साट ले लो हल हो चुका है मैं इसको मिटा के आगे बढ़ता हूँ जल्दी करो बच्चे चलो स्क्रीन साट ले लो हो गया चलो ठीक है मैं हट जाता हूँ स्क्रीन साट ले लो मिटा रहा हूँ जल्दी करो अराधना कुमारी पहले पढ़ लो सचीन ब्रो से बाद में मिल लेना अभी ये ब्रो तुम्हारे कहीं जाने वाले नहीं है चलो कुश्चन नंबर 14 कर लोगे की बताना पड़ेगा कर लोगे भाया जबता नंबर कर लोगे बताना पड़ेगा जोती सिंग्रॉल कुछ समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत देखो कुश्चन नंबर 14 कर लोगे सिवं मुझे पता है कि तुम कर लोगे कुश्चन नंबर 14 चलो कम से कम बहादुरी में बताए तो कहां कर लेंगे देखो बच्चा इसका जो पहला कुश्चन है मैं यहां लिख रहा हूं बाकी कुश्चन मैं पढ़ दूंगा यह माइनस 12 का क्यूब है और प्लस सेबन का क्यूब है और प्लस 5 का क्यूब है ठीक है करना क्या है वो समझ लो पहले यहां से क्या करना है वो समझ लो बच्चा कह रहा है कि वास्तों में घनों का परिकलन किये विना निम्नलिखित में से परतेक का मान ग्याद केजिए यानि जो यह घन के रूप में दिया गया वच्चा हमें इसको हल नहीं करना घन के रूप में मतलब हमें इसका क्यूब नहीं करना है लेकिन फिर भी इसका मान बताना है बड़ी भीडम बना है ना सोचो यानि इसको घन नहीं करना जैसे बारा का क्यूब का मान नहीं निकालना हमें 7-7-9-7-3-43 नहीं करना है लेकिन फिर भी मान निकालना है ऐसा करने को बोल रहा है क्या आपके पास NCRT किताबें हैं बच्चा अगर हैं तो चलो आगे बढ़ो देखो समझो अभी अभी हम यह बराबर 3XYZ होता है अभी अभी पढ़ा है ना लेकिन यह तब होता है बराबर जब यद यक्स प्लस Y प्लस Z इक्वल 0 हो तो याद रखना अगर यह कंडिशन नहीं है तो तुम इसको 0 नहीं कर सकते यह तो बनी बनाई सर्वसमिका है यह अभी जो बनी थी मतलब यह कोई पहले से दी नहीं गई इसको हम लोगों ने खुद से खो जा है तो इसमें कंडिशन है यह सभी का क्यूब करके 3XYZ के बराबर तो होगा लेकिन सर्थ है कि अगर यह एक्स Y प्लस Z तीनो 0 होगा तभी यह होगा नहीं तो नहीं होगा ठीक है सुसीला सर्मा क्लास का टाइम साम को 7 बजे से है डेली हर दिन साम को 7 बजे से है आज क्लास थोड़ा पहले हो गई बस चलो तो बच्चा अब हम पहले इसकी जांच करेंगे कि क्या यह X प्लस Y प्लस Z 0 है या नहीं है देख लेते हैं अगर 0 होगा तो हम इस आडेंटी को लगाएंगे अगर 0 नहीं होगा तो नहीं लगाएंगे तो इसको side में जाच कर लेते हैं चलो side में इसकी जाच कर लेते हैं कि ये 0 है कि नहीं है x plus y plus z equal 0 चलो check up करते हैं x कमान minus 12 है plus y कमान 7 है plus z कमान 5 है बराबर 0 minus 12 और देखो बच्चा 7 5 12 बराबर 0 ये plus minus 0 हो जाएगा बराबर 0 यानि ये जाच में सिद्ध हो गया कि ये 0 है यानि हमारे जो x plus y plus z जो मान हमने माना था वो 0 के बराबर है तो अगर है बेटा तो इनको हम 0 क्या कर सकते हैं 0 है तो हम इसका मान लगा सकते हैं अपना इस सर्वसम्ण का क्यूज कर सकते हैं चलो कर लेते हैं, यह माइनस बारा का क्यूब, प्लस यह सेवन का क्यूब, प्लस यह फाइब का क्यूब, इक्वल क्या हो जाएगा बच्चा, तीन गुड़ा, अब इसी कमान में निकालना हमें बस, यक्स कमान माइनस बारा, और य कमान पांच, और जेड कमान साथ, बस, बस बस मिल गया मिल गया चलो इन सब का गुड़ा कर लो बच्चा आप गुड़ा करोगे तो आपको मिलेगा माइनस 1260 कितना मिलेगा यह माइनस 1260 अंसर हो गया बस अब को समझ में आया देखो बच्चा सभी को टेलीगराम चैनल पे नोटिश दे दिया गया था आज दोपार में ही कि कलास आज साम पांच बज़े से होगी बच्चे तो कलास ये रोज साथ बज़े होती है हो सकता आप इसे बात में देख रहे हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है लाइब कर वने के बार भी आप देख सकते हो कोई दिक्कत नहीं हो प्राइब कर नहीं कि कोई प्राब्लम नहीं है डांटी देख सकत accountable कभी भी तो ठीक है लिख लो इसको अगले पार्ट पर चलते हैं इस स्क्रीन सार्ट ले लो आप लोग इसका सिकेंड पार्ट भी ऐसे ही है हाँ चलो सिकेंड पार्ट कर लोगे कि बताया जाए कुष्चन no.14 का सिकेंड पार्ट कर लोगे बहिए अब आब कर लोगे न देखो सीधा सा बात है यक्स का क्यूब प्लस भाई का Scripture — h gotta यह थी यथी एक्स outta हो जाए तब ठो कर लेना पहले जीरो के बराबर हो अगर हो जाता है सर्वसमिका लगादें उततर आ जाएम किखाने आ भया सूरज या दो निस्टर सूरज खाल तो सब ठीक ठाक लग रहा मुझे चलो कर लेना नहीं आएगा तो फिर बताना हम देखेंगे अगले परस्ण पर चलते हैं पंदरा नंबर पर क्योंकि खतम भी तो करना है नहीं तो फिर आई से हम जलाते रहें खतम ओबना करेगा पंदरा नंबर पर देखो क्या कह रहा है या नीचे दिये गए आयतों जिनमें उनके छेतरफल दिये गए हैं में से परतेक की लंबाई और चौड़ाई के लिए संभाव बेंजक लिखिए यानि नीचे जो ये आयत दिये गए है भाईया 25a काई स्क्वायर माइनस 35a और माइनस का बारा ये दिया है एक बार प्रस्न को फिर से पढ़ लो पहरा नीचे दिये गए आयतों जिनमें उनके छेतरफल दिये गए हैं में से परतेक के लिए में से परतेक की लंबाई और चोड़ाई के लिए संभाव बेंजक ज्याद कीजिए यानि ये हमें क्या दिया भाईया आयत का छेतरफल दिया बच्चा ये आयत का छेतरफल दिया है हमें लंबाई और चोड़ाई के लिए बेंजक निकालना है यानि एक प्रकारत ऐसे समझ कि हमें आयत का छेदरफल दिया है हमें लंबाई चोड़ाई निकालनी है हम लोगों ने बच्पन से बहुत पढ़ा अब तक कि बहुत पढ़ाना इसको कैसे निकालते हैं सबी जानते हो चलो फिलहाल देख लेते हैं कैसे होगा समझ लेते हैं जैसे अभी तक आप दुई घात समीकरन पढ़े हो सेम वैसे ही करेंगे तो बिटा देखो पचीस का बारा में गुड़ा कर लो बाबू तो पचीस का बारा में करके देख लो बारा पंचेस साथ अब बारा दुना यह चोविस तीस तीन सो आएगा ना यानि हमें कोई ऐसी दो गिंती खोजनी है जिसका गुड़ा करें तो तीन सो आजाए और जोड़ दें तो 35 आजाए माइनस का 35 आजाए कोई बताएगा यानि गुड़ा करने पर बेटा क्या आए 300 आए और अगर जोड़ें जोड़ करें तो माइनस का 35 आए कोई ऐसी दो गिंती कोई बताएगा देवान सिरपाथी कचीन कुमार बेटा पढ़ाई कर लो जिम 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 समझ में आ रहा ना चलो तो अब हम इसको तो ऐसे ही लिख देंगे जैसे भी दिया है 25 आई स्कुरेर माइनस देखो बच्चा 300 को हम लिख सकते हैं 20 और 15 के रूप में देखो बच्चा अगर माइनस का 20 और माइनस का 15 तुम करते हो तो माइनस का 35 आजाएगा क्यों भई आजाएगा की नहीं और इनका अगर गुड़ा कर लो तो 300 आजाएगा तो हम इसे लिख सकते हैं थोड़ा सार्ट कट में कर दे रहा हूं तुम लोग दिल नहीं लगा रहे हो स्कूइस्चन में इसलिए मैं थोड़ा सार्ट कर दे रहा हूं तो इसे मैं धारेक्ट कर दूंगा माइनस का ईसे और माइनस का पंदरह है सोचति है और प्लस का बारा यको इनमें दोनों में तुम कामन ले लोगे पांच यह तो आपका बचएगा पांच ए मैनस क्यार बचेगा पांच यहा पर तीन कामन ले लोगे तो पांच इ.्हार भचया है ठीक है समझने आ रहा ना बच्चा कुछ चलो हमें क्या निकालना था हमें आयत का लंबाई और चोड़ाई निकालना था इसके गुड़न खंड हो गया और 5-3 अधो बच्चा तो इस तरह से तुम कह सकते हो बटा यह क्या हो गया आपका अधिया हो गया चाड़ाई हो यही आंसर हो गया समझ में आ रहा ना दीपक कुछ समझ में आ रहा है लतियाना जाट लतियाना जाट भई नाम तो तुम्हारा बड़ा आजीव टाइप का है लिख लो स्क्रीन साट ले लो हो गया आपका कुश्चन नंबर 15 इक्सरसाइब 2.5 क्लास 9th NCRT मैथ यह फ़र्ष्ट पार्ट है 15 का इसमें और भी है अच्छा क्या कह रहे हो तुम्हें बलाक कर दें अब ना है लाक कर देना भाईया चलो ठीक है पढ़ना नहीं है तो फिर क्या मतलब है चलिए अगले पार्ट पर चलते हैं सिकेंड पार्ट इसमें का मुझे लग रहा है कि आप लोग कर सकते हो लेकिन टाइम नहीं आप लोग के पास बातचीत करने से तो मैं कर देता हूं ना क्योंकि आप लोग जरूरी बात कर रहे हो जरूरी बात कर रहे हो तो मैं हल कर देता हूं तुम लोग बात कर लो चलो इतना पटकेंगे ना उठाके खोपड़ी दिमाग सही हो जाएगा इकेंड पार्ट देखो बच्चा यह है 35 वाई का इस्वायर माइनस 13 वाई और माइनस 12 आये ही दिया है इनको खुद से करना यह होम वार्ख है जैसे अभी बताया हूं उसी आधार पे करो अब तक मैंने 27 कलास पढ़ा दिया है 28 पढ़ा दिया है मतलब एक महीना हो गया कलास चलते तो जो बच्चे पीछे की कलास नहीं देखे बेटा उनको समझ में कम आएगा इसलिए आप पीछे की सारी कलास देखो पहले पीछे की सारी कलास देखो प्लेलिस्ट में उपलब्ध है सब और हो सकता है इस क्लास के डिस्क्रेप्शन में भी आपको दिया गया हो लिंक जाके देख लेना यह होमवर्क है कर लेना आ जायेगा न भाईया जो बच्चे पीछे का वीडियो नहीं देखे हैं बेटा उन्हें समझ में आएगा कि नहीं मुझे नहीं पता है पीछे का वीडियो जरूर देख लो अब तक लगबग 28 वीडियो नहीं कलास हो चुकी है 28 लाइब कलास हो चुकी है इस प्रस्नावली का अंतिम कुश्चन क्लियर तो दिख रहा है न इस प्रस्नावली का लाश्ट कुश्चन देखो लास्ट कुईस्चन देखो क्या कह रहा इसमें गंदा लगा है खुदी हमारे स्क्रीन पर बले चली गई कुईस्चन नमबर सोला देखो अगला लेच्ट कह रहा कि घनाभो यानि क्यूब आइड जिनके आयतन नीचे दिये गए है कि विमाओं के लिए संभो बेंजक क्या है इनके लिए संभो बेंजक लिखना है बच्चा पहला क्या दिया है पहला आइटन दिया है तीन यक्स का स्क्राइर माइनस का बारा यक्स ये क्या है ये घनाभ है इसे क्यूबाइड बोलते है क्या बोनते हैं क्यूबाइड क्या होता बच्छबा देखो इसे देखें नहीं तुम कभी क्यूब और क्यूबाइड देखें ओना यह ऐसे होता है क्या क्यों को इसमें लंबाई चोड़ाएं उचाई सब दिया होगा तो बच्च बाका लिखोगे इनमें तू पता नहीं ये चल गाए अवाज वाज आ रही कि नहीं आ रही कुछ मालूम नहीं लिखो आयतन बराबर देखो ये तो आयतन आपका दिया है तो किताब में दिया है बाकि इसका जो सूत्र होता है पैलूम बराबर लंबाई गुर्ण चोडाई गुर्ण उचाई होता है यह हम सब को पता है तो हम क्या करेंगे पहले जो दिया है उसको लेकर के हल करते हैं कहीं पहुँचते हैं किसी मुकाम पर तो 3 यक्स का स्ट्वाइर माइनस 12 यक्स इसमें बेठा 3 यक्स कामन ले लेंगे x-4 बशेगा इसमें अगर तुम देखो तो इसमें 3 लोग आ गए 3 आ गया, 1 x आ गया 1 x-4 आ गया यानि हमारा ये मानलो लंबाई हो गया, चौड़ाई हो गया ये उच्छाई हो गया यं ला गया, भी आ गया, ऐसा गया और हमें यही निकालना था पहुलं समझ में आया न, आपको हमें यही निकालना था किश्री को कोई परिषांगी नहीं है हिसी पर्लम यह करेट करके तुम्हें नहीं लिखना यह अइसे नहीं लिखना है नीचे चाहे तो उसको लिख लेना कि टाकने ओर लिख लेना आता है सबका गुड़ा करोगे तो बनेगा वही चाहिए इसको इधर से या उसको उधर से दीपक कुछ समझ में आ रहा है आई एंसी परदोस जी कलास का टाइम शाम को चाथ बज़े से है आज सिर्फ कलास का टाइम बदला था बस सिर्फ उन्नीस अगस को ये कलास पाँच बज़े से थी क्योंकि हम कहीं इंपॉर्टेंट जगा जाने वाले हैं वहां से आपको फिलाल दिखाएंगे हम कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं सिर्फ आज के लिए टाइम बदला था रोज के लिए थोड़ी बदलता है आप लो जल्दी से देखो हो गया लिख लो तो ठीक है कितना हो गया मुझे लग रहा है कि अब बंद भी करना चाहिए का अरे ये खतम हो गया कमाल की बात है बंद करने की तो बात छोड़ो एक और बचाए इसमें इसमें पार्ट और बचाए देख में इसको तो कर लोगे आप लोग बताओ पहले मुझे तो यह बारा के वाई का स्कॉयर अब प्लस एट के वाई माइनस का 20 के पहले मुझे बताओ कि तुम लोग इसे कर लोगे की नहीं भाया अच्छर पार्टी कलास को लाइक नहीं कर रहा तुम लोग भाई हाँ देवास जी मिस्टर सूरज और सुसीला और कौन-कौन है यह आदित है जोती कलास को लाइक कौन करेगा हूँ दादा एंड दादियां कलास को कम से कम लाइक तो करो ना आप लोग रही नहीं आ रही है आवाज आवाज सही नहीं हारे फिर कोई आखत आई पां कि क्या करूं कभी कभी मुसीबत आ जाती है इसे बेटा समझने के लिए पढ़ना पढ़ता है दिमात लगाना पढ़ता है पसीने खोपड़ी से गिलता है ना हरे जगा से होते हुए नीचे जमीन तक आउसका है ऐसे नहीं आता है कि तूजा क्या कर रही हो फैप़ी बर्टे वेवे वी करो गे तोड़ी समझने आएगा पढ़ोगे तब आएगा ना तिक है आप देखो आप यह बीच का आपका दूधाद समिकरल बन गया इनके क्या करोगे आप बुड़न खंड कर लो और के तुड़ा करने पर 15 और घटाने पर 2 आए ऐसा कोई दो नमबर बताओ गुड़ा करने पर 15 आए और घटाने पर क्या आए दो आए तो देखो बेटा ऐसी इस्थिती में क्या करोगे तुम यह 3y का इस्थायर और प्लस देखो दो को हम लिख सकते हैं गुड़ा करने पर हमें 15 लाना है जो को हम लिख सकते हैं 5-3 लिख सकते हैं यानि यह बन जाएगा 5y माइनस का 3y और माइनस का 5 ते इसे पीछे पढ़े हो अभी तक अगर पढ़ेते तो ठीक है और नहीं पढ़ेते पीछे तो भगवानी भरोसे हो तुम्हें क्या करें तो फीला कह रहीं कि थोड़ा प्यार से समझाओ देखो इसमें ज़्यादा प्यार अगर आ जाएगे न तो फिर प्यार आने के बाद फिर समझने कम आता है बात यह है इसमें देखो common क्या लोगे इसमें common हो जाएगा भाई साहब आपका इनको मैं कोश्ठक में बंद कर दे तो 3y बचेगा और प्लस का 5 बचेगा माइनस 1 कामन ले लोगे तो 3y प्लस 5 इसमें भी बचेगा अब इस तरह से आपके दो ये नए नए फैक्टर आ गए एक तो ये 4 के पहले से ही था ये आपका 3y प्लस 5 और ये आपका y माइनस 1 हमें कितना बताना था इसमें लंबाई चोड़ाई और उचाई आएगा तीन आएगे ना तो ये आ गया लेओ आ गया नीचे थोड़ा जागा कम है लेकिन मैं इसा केते में सम्धियान करना जाबता हूं इसमें लिख दूंगा समझो यह 4 के एक हो जाएगा 3y प्लस 5 एक हो गया और आपका y माइनस 1 ओंग लिख लो बेटा यह हो गया यह हो गया आपका यह होगा आपका डन लिख लो थाकशापलो जल्दी जल्दी से देज ना करो बहुत जल्दी चाप लो बच्चा सभी लोग चाप लो चलो तो लो जाने तो टाइम हो गया वैसे भी तो आपका ये चैप्टर भी खतम हो गया बिटा हुँ इसक्रीन साट ले लो आवा जा रही होगी उमीद करते हैं वास में गंगना हो रही है अभी अमारे खोपड़ीम भी गंगना हो रही है यह बदलना है माइक्रोफोन बदल दूंगा मैं बरसान न रहू ठीक है चलो ठीक है तो यह हो गया खथम बिटा स्क्रींसाट ले लो जल्दी से फटा-फट सभी्स्क्रीन साट ले लो मैं इसको मिटाता हूँ बहुत जल्दी करो यह आपका टू अबहुपद खतम हो गया इक अब का कि आपका नया चेप्टर चलेगा चो भी चलेगा है वह ट्ज रा सक्रागल कि इस्पीमें कूडनेतको節 याद है कि नहीं आवा तो आ रहे ना आ रहे थोड़ा भी मै न लट्य आ पहुपद पहुपद खताम हां ओके डन इंगलिस में का बोलेगा इसे पॉलिनॉमियल नहीं यह हो गया भाई यह दाइंड अब कल एक नया चेत्पर चलेगा साम को साथ बज़े से कलास होगी आज साम साथ बज़े नहीं होगी बेटा आज साम साथ बज़े के बदले तुम्हें पढ़ाया हूँ ना अब मैं दो बार थोड़ी पढ़ाऊंगा अगली कल साम 7 वजे होगी, मैं ठीक ही, कल सुबह 7 वजे साइन्स होगी, बहुत बहुत थेंक्यू, सभी बच्चे कलास को लाइक करना और दोस्तों में सेयर ज़रूर करना बेटा, देखो जतना जयादा सेयर करोगे, उटना जयादा बच्चा आएगा, और जतना जयादा पड़ाएगा ओके चलो यह हो गया मैंने आपका जो नोट्स तयार किया है यह रखा हूं इसको मैं आपको पीडियार स्टडी के टेली गराम चैनल पर दे दूंगा यहां से सुन लो हाँ नौ बजे वाली चलेगी नौ बजे वाली बेसिक चलेगी जो को बेटा टेली गराम चैनल जरूर ज्वाइन कर लो तेली गराम पर सभी बच्चे पीडियार स्टडी सर्च करके ज्वाइन कर लें क्योंकि टेली गराम पर आप सबको सारी कलास के लिंक और सारी सुचनाय दी जाती है अगर आपको नहीं पता कि टेली गराम क्या है कैसे ज्वाइन किया जाता है तो आप यूटूब पर पीडियार स्टडी टेली गराम सर्च करके वीडियो देख लो यूटूब पर अगर तुम सर्च करोगे टेली गराम कोन मीन लगा करो जिन्जिन सुननने वाला नहीं है कि केबल सुनाता है इसकों पोलिए मुझे झें सना पडता है कि कि मैं कान में लगाता इसों यहां लगाता हूं मेरा खाली रहता है या सुननाने वाला mean काarlos